तो हाय एवरीवन, मेरा नाम pratik jagati और आज के इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे Ind as 101। That is, इस वीडियो के अंदर मैं आपको कंसेप्ट तो समझाऊंगा ही, और कंसेप्ट ऐसा नहीं एकदम इजी वे में समझाऊंगा कि Ind as 101 आपको बहुत इजी लगेगा। सीरियसली मैं बता रहा हूँ, मतलब मैंने इस तरीके से इसको अच्छी तरीके से एनालिसिस कर लिया है और मैंने थोड़ा सा इसमें एफर्ट भी दिया ताकि किस तरीके से मैं आपको समझाऊं कि आपको एकदम ईजी लगे और पानी की तरफ Ind as 101 को है ना बहा दो, है ना, एकदम अच्छे से Ind as 101 आपका क्लियर हो जाएगा। इसके अलावा मैं बता दूं इस स्टैंडर्ड के अंदर कुछ कुछ क्वेश्चन है, खासकर illustration number 15, illustration number 16, illustration number 17, यानी इलस्ट्रेशन 15, 16, 17 और टेस्ट your knowledge के अंदर क्वेश्चन नंबर 5 और क्वेश्चन नंबर 6 है जो कि हमारे क्वेश्चन बैंक में भी है। तो ये 5 क्वेश्चन के अंदर ही आने वाला रहेगा कोई क्वेश्चन, एंड एक्सपेक्टेड है कि कुछ कुछ बड़े बड़े क्वेश्चन भी है, तो एक्सपेक्टेड है कि वो क्या पता एक बड़ा क्वेश्चन आ जाए 16 नंबर का, क्योंकि इलस्ट्रेशन 16, 17 देखे तो बड़ा क्वेश्चन है, तो वो क्या पता पूछा जा सकता है 15-16 नंबर का। इसके अलावा टेस्ट your knowledge का क्वेश्चन में 5 6 भी, वो भी 8 से 12 नंबर का, 10 नंबर का क्वेश्चन पूछा जा सकता है एग्जाम में। तो इसीलिए ये वीडियो एक सिंगल वीडियो आपके लिए सफिशिएंट रहेगा, आपको कहीं और जाने की जरूरत नहीं पड़ेगी। मैं आपको एश्योरेंस देता हूँ एकदम अच्छे से जनरल वे में, एक होता है ना कि जनरल वे में आप समझ जाओगे, लॉजिकल वे में, और आपके सारे क्वेश्चंस भी बनेंगे और मैं क्वेश्चंस भी करवा दूंगा। ये 5 क्वेश्चंस तो कराऊंगा, इसके अलावा भी कुछ क्वेश्चंस लगेंगे इंपॉर्टेंट है, वो भी कर लेंगे। मतलब इस वीडियो के अंदर आप समझ लो आपका पूरा काम बन जाएगा। तो चलिए हम स्टार्ट करते हैं Ind as 101, that is Ind as का नाम है first time adoption of Ind as, और ये बहुत ही सिंपल Ind as है, सच्ची बता रहा हूं मैं आपको। चलिए शुरू करते हैं। चलिए तो हम Ind as 101 स्टार्ट करेंगे और यहाँ पर पहले मैं आपको बेसिक का अंडरस्टैंडिंग दूंगा कि Ind as 101 का काम क्या है, हम क्यों पढ़ रहे हैं Ind as 101, क्योंकि ये चीज़ समझ लोगे तो आगे स्टैंडर्ड बहुत ईजी हो जाएगा। समझिए मेरी बात। जैसे मान लीजिए फॉर एग्जांपल मेरी एक एंटिटी है जिसका नाम है जगाती लिमिटेड, एंड मैं पिछले कई सालों से मैं अकाउंटिंग स्टैंडर्ड फॉलो कर रहा हूँ। इंडियन अकाउंटिंग स्टैंडर्ड नहीं, जो प्रीवियस हम अकाउंटिंग स्टैंडर्ड पुराना वाला पढ़ते थे ना, वो अकाउंटिंग स्टैंडर्ड का अकाउंटिंग में अप्लाई कर रहा हूँ। जैसे ए एस इलेवन वगैरह ये सब था ना, प्रीवियस गैप भी हम इसे कहते हैं। क्या कहते हैं? प्रीवियस गैप, क्योंकि अब तो नया Ind as आ चुका है, तो मैं अकाउंटिंग स्टैंडर्ड फॉलो करते आ रहा था। अब क्या हुआ, मान लो फॉर एग्जाम्पल फाइनेंशियल ईयर 2002-3 से, that is 1 अप्रैल 2002 से फाइनेंशियल ईयर 2002-3 से अब मेरे पे Ind as एप्लीकेबल हो गया। यानी अब मैं अकाउंटिंग स्टैंडर्ड के हिसाब से फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स प्रिपेयर नहीं कर सकता, अब मुझे Ind as के हिसाब से फाइनेंशियल स्टेटमेंट प्रिपेयर करना होगा। कब से? 1 अप्रैल 2002 से। आप पूछोगे सर क्यों ऐसा क्यों करना पड़ रहा है? क्योंकि मान लो फॉर एग्जांपल अब मेरी कंपनी लिस्टेड एंटिटी हो गई है और या फिर मेरी कंपनी अनलिस्टेड है, लेकिन मेरी कंपनी का जो नेटवर्थ है, मेरी कंपनी का जो नेटवर्थ है वो हो चुका है 250 करोड़ या उससे ज्यादा का। तो ऐसा सिचुएशन में अब मेरे पे Ind as का प्रोविजन हिट करेगा। और ये तो हमने बेसिक अंडरस्टैंडिंग में भी पढ़ा, आपने भी पढ़ा होगा यहाँ पर, है ना, कि अगर मान लो फॉर एग्जांपल आपकी कंपनी लिस्टेड है और या फिर आपकी कंपनी का नेटवर्थ 250 करोड़ या उससे ज्यादा का है, तो आपको Ind as अप्लाई करना होता है, अकाउंटिंग स्टैंडर्ड आप अप्लाई नहीं कर सकते, आपको Ind as लगाना पड़ेगा। तो अब मुद्दा क्या है? अब मुद्दा ये है कि हमारा अब हम Ind as लगाएंगे, चलो ठीक है, 1 अप्रैल से मैं Ind as लगाऊंगा, बट इससे जस्ट पहले का जो मेरा बैलेंस शीट बना हुआ है वो तो एज पर अकाउंटिंग स्टैंडर्ड बना हुआ है। तो अब उसी को कैसे मैं फॉलो करते हुए आगे Ind as लगाऊं? मतलब जो मेरा एग्जिस्टिंग फाइनेंशियल पोजीशन है, जो मेरा एग्जिस्टिंग बैलेंस शीट है, वो कैसे बना हुआ होगा। जैसे मैं आपको एकदम अच्छे से समझाऊंगा, यहां पर टेंशन की कोई बात नहीं है। जैसे मान लो फॉर एग्जांपल फर्स्ट अप्रैल 2002, ठीक है, फर्स्ट अप्रैल 2002 को मैं Ind as बनाऊंगा, Ind as के हिसाब से फाइनेंशियल स्टेटमेंट प्रिपेयर करूंगा। इसके पहले के जो मेरे बैलेंस शीट बने हुए हैं वो भी, वो तो एएस के हिसाब से बने हुए हैं, अकाउंटिंग स्टैंडर्ड के हिसाब से बने हुए हैं। तो मुझे सबसे पहले क्या करना पड़ेगा, जो पुराना मेरा बैलेंस शीट है ना उसको मुझे बदलना पड़ेगा, उसको बदल के उसको मॉडिफाई करना पड़ेगा ताकि उस पर Ind as के प्रोविजन सारे लग जाए। तो उसके लिए हम करेंगे क्या, वो मैं आपको एकदम बेहतर तरीके से समझाऊंगा। मेरी बात सुनो, जैसे आपको पता है जब हम फाइनेंशियल स्टेटमेंट प्रिपेयर करते हैं तो हम दो साल का फाइनेंशियल स्टेटमेंट दिखाते हैं, एक करंट ईयर का दिखाते हैं, एक प्रीवियस ईयर का दिखाते हैं। कंपैरिजन पर्पस के लिए दो साल का फाइनेंशियल स्टेटमेंट तो बनाओगे। तो करंट ईयर मेरा कौन सा होगा, मेरे पे फर्स्ट अप्रैल 2002 से Ind as का प्रोविजन लगने वाला है, तो मेरा करंट ईयर होगा फर्स्ट अप्रैल 2002 से लेके थर्टी फर्स्ट मार्च 2003। तो ये तो मेरा करंट ईयर है, इस पे मैं क्या लगाऊंगा, Ind as के हिसाब से ही मैं फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स प्रिपेयर करूंगा। यानी Ind as के हिसाब से मेरा स्टेटमेंट ऑफ पीएल बनेगा, Ind as के हिसाब से मेरा कैश फ्लो स्टेटमेंट बनेगा और Ind as के हिसाब से मेरा बैलेंस शीट बनेगा। मैं Ind as के हिसाब से बनाऊंगा। अब मैं प्रीवियस ईयर का डेटा भी तो दिखाऊंगा, कंपैरिजन पर्पस के लिए मैं प्रीवियस ईयर का डेटा भी दिखाऊंगा। तो प्रीवियस ईयर का भी मुझे कंपैरेटिव में प्रीवियस ईयर का मुझे स्टेटमेंट ऑफ पीएल भी बनाना पड़ेगा, प्रीवियस ईयर का मुझे बैलेंस शीट भी बनाना पड़ेगा, प्रीवियस ईयर का मुझे कैश फ्लो स्टेटमेंट भी बनाना पड़ेगा, statement of changes in equity भी बनाना पड़ेगा, नोट्स टू अकाउंट्स, ये सारी चीजें बनेगी। तो ये प्रीवियस ईयर कौन सा होगा, फर्स्ट अप्रैल 2001 से लेके थर्टी फर्स्ट मार्च 2002, ये मेरा प्रीवियस ईयर होगा। यानी कहने का मतलब इस साल जब मेरे पे Ind as अप्लाई होगा तो मैं करंट ईयर का डेटा दिखाऊंगा और प्रीवियस ईयर का भी डेटा दिखाऊंगा, कंपैरेटिव्स है ना, लेफ्ट एंड राइट में रहता है। तो ये भी जो मेरा होगा ये भी मेरा Ind as के हिसाब से ही बनेगा, ये भी मेरा Ind as के हिसाब से बनेगा। तो यानी देखा जाए तो हमारा फाइनेंशियल स्टेटमेंट सिर्फ दो साल का बनता है यूजुअली, इससे ज्यादा कंपैरेटिव दिखा सकते हो अलग बात है, पर यूजुअली एक साल का कंपैरेटिव दिखाया जाता है। तो मेरा कहने का मतलब ये फर्स्ट अप्रैल 2002 से लेके थर्टी फर्स्ट मार्च 2003 तक का जो फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स बनेगा Ind as के हिसाब से बनेगा। इसका पिछला साल जो फर्स्ट अप्रैल 2001 से लेके थर्टी फर्स्ट मार्च 2002 तक है, ये भी आपका फाइनेंशियल स्टेटमेंट पूरा बनेगा, Ind as के हिसाब से बनेगा। पर इससे पुरानी तुम बैलेंस शीट बनाएंगे नहीं, उससे पुराना तो फाइनेंशियल स्टेटमेंट बनेगा नहीं। तो मुझे क्या चाहिए, इससे जस्ट पहले का जो मेरा बैलेंस शीट हो, फाइनेंशियल पोजीशन, क्योंकि पीएल भी अल्टीमेटली पीएल का भी नेट फिगर जो है वो अल्टीमेटली बैलेंस शीट के अंदर जाता है। तो मैं क्या चाहूंगा, इससे जस्ट पहले का मेरा जो बैलेंस शीट है वो Ind as के हिसाब से बन जाए।
और इसीलिए हम क्या करते हैं पता है, एक ओपनिंग Ind as balance sheet बनाते हैं। वो कौन सा बनाते हैं पता है, जो प्रीवियस ईयर होता है ना कंपेरेटिव, उसका फर्स्ट डे में, उसका फर्स्ट डे क्या, कब शुरुआत होगा, first April 2001 is the first day. तो हम क्या करेंगे, मैं सिंपल सी बात आपको समझाना चाहता हूं, हम बनाएंगे एक ओपनिंग Ind as balance sheet. हम बनाएंगे कि एक ओपनिंग Ind as balance sheet बनाएंगे, कौन से डेट में पता है, फर्स्ट अप्रैल 2001 को बनाएंगे। ये कौन सा डे हो गया, प्रीवियस ईयर का फाइनेंशियल स्टेटमेंट जो प्रिपेयर होगा उसका बिगिनिंग डे, फर्स्ट डे का। तो मैं क्या करूंगा, ओपनिंग Ind as balance sheet बना दूंगा फर्स्ट अप्रैल 2001 का। अब कैसे बनाएंगे हम ये, तो मेरी बात सुनो, आपने ऑलरेडी पहले थर्टी फर्स्ट मार्च 2001 को तो बैलेंस शीट बनाई होगा आपने, एएस के हिसाब से बैलेंस शीट बनाए रहे हो आपका, बनाया होगा आपने, तो उसी बैलेंस शीट को आपको मॉडिफाई करना है और मॉडिफाई करके उस बैलेंस शीट को आपको क्या करना है, Ind as के हिसाब से बैलेंस शीट बनाना है। तो वंस आपका फर्स्ट अप्रैल 2001 का बैलेंस शीट, सिर्फ कुछ नहीं, पीएल वगैरह कुछ नहीं बनाना है, सिर्फ आपका बैलेंस शीट अगर बन जाएगा फर्स्ट अप्रैल 2001 का Ind as के हिसाब से, जिसे हम ओपनिंग Ind as balance sheet कहते हैं, तो ये बनने के बाद फिर कोई टेंशन वाली बात ही नहीं है। फिर आप फाइनेंशियल ईयर 2001-2 को आप बनाओ Ind as के हिसाब से सब कुछ, है ना, और रेफर किसका लोगे, ये ओपनिंग Ind as balance sheet का रेफरेंस लोगे आप, और उसके बाद आप बना लोगे। यानी कहने का मतलब स्टैंडर्ड आपको ये कहना चाहता है कि देख भाई, दो साल का तो तू ऐसे भी फाइनेंशियल स्टेटमेंट प्रिपेयर करेगा, एक तो करंट ईयर और एक प्रीवियस ईयर, उससे जस्ट पहले का तो एक बैलेंस शीट बना ले, मॉडिफाइड बैलेंस शीट बना ले, जिसमें Ind as का सारा एडजस्टमेंट हो जाएगा। वो बैलेंस शीट ही अब तेरे लिए काम का बैलेंस शीट है। अब तू फिर उसी बैलेंस शीट को रेफरेंस लेके आगे जाके Ind as के हिसाब से फाइनेंशियल स्टेटमेंट बना। तो यहां पर जबकि अगर मेरे पे, अगर मेरे पे 2002-3 में Ind as अप्लाई होता है, यानी फाइनेंशियल ईयर 2002-3 में मैं फर्स्ट टाइम Ind as का अडॉप्ट करने वाला हूं, है ना, क्योंकि इस चैप्टर का नाम ही Ind as का नाम first time adoption of Ind as. अगर मैं Ind as first time adopt करने वाला हूं for the very first time, कब, फर्स्ट अप्रैल 2002 से लेके, यानी 2002-3 तो करंट ईयर का Ind as फाइनेंशियल स्टेटमेंट बनेगी, प्रीवियस ईयर का भी बनेगा 2001-2 का, क्योंकि कंपैरेटिव्स के लिए एक साल का दिखाते हैं, तो, अ, 2001-2 का भी आपका क्या बनेगा, फाइनेंशियल स्टेटमेंट बनेगा आपका प्रीवियस ईयर का। तो हम क्या करेंगे, उसके जस्ट पहले का एक बैलेंस शीट बना लेते हैं। अब पुराना बैलेंस शीट तो यूज नहीं कर सकते क्योंकि वो तो एएस के हिसाब से बैलेंस शीट है, तो हम एक नया बैलेंस शीट बनाएंगे, मॉडिफाइड बैलेंस शीट बनाएंगे जिसमें Ind as के प्रोविजन लगे हुए रहेंगे। और वही बैलेंस शीट हम कब का बनाएंगे, पिछले साल कंपैरेटिव्स का फाइनेंशियल ईयर से जस्ट पहले। या तो आप इसे फर्स्ट अप्रैल 2001 बोल दो या थर्टी फर्स्ट मार्च 2001 बोल दो, क्योंकि थर्टी फर्स्ट मार्च 2001 का नेक्स्ट डे ही तो फर्स्ट अप्रैल 2001 आता है। तो यानी अब मेरा, मुझे अब ये समझ में आ गया, अब मैं आपको एकदम अच्छे से समझा देता हूं कि मैं करने क्या वाला हूं।
मैं क्या करूंगा, फर्स्ट अप्रैल 2001 को opening Ind as balance sheet बनाऊंगा। कैसे बनाएंगे, अब आपका सवाल रहेगा सर बनाएंगे कैसे, यही तो हम ind as 101 में सीखेंगे कि opening ind as balance sheet बनाना कैसे, ये मैं आपको सिखाऊंगा अब ind as 101 में। तो फर्स्ट अप्रैल 2001 को जो थर्टी फर्स्ट मार्च 2001 में आपका बैलेंस शीट बना हुआ है उसका रेफर लेके उसको मॉडिफाई करेंगे, उसको ठीक ठाक करेंगे, क्योंकि वो एएस के हिसाब से बना हुआ है, उसको ठीक ठाक करके ind as का बैलेंस शीट बना देंगे। तो चलिए हमारा ind as balance sheet बन जाएगा फर्स्ट अप्रैल 2001 को। अब इसका रेफरेंस लेके 2001-2 में हम फाइनेंशियल स्टेटमेंट प्रिपेयर करेंगे, बैलेंस शीट बनाएंगे, पीएल बनाएंगे, कैश फ्लो स्टेटमेंट बनाएंगे, है ना। किसका रेफरेंस लेके, चलिए किसी कारण की वजह से स्क्रीन बंद हो गया था, चलिए हम वापस से शुरू करते हैं। मैंने क्या कहा, किसका रेफरेंस लेके बनाएंगे, ये opening ind as balance sheet का रेफरेंस लेके। तो ये हमारा पुराना बैलेंस शीट रहेगा, इसका रेफरेंस के हिसाब से हम 2001-2 का पूरा ind as लगा के फाइनेंशियल स्टेटमेंट बना लेंगे, है ना। अब मान लो पीएल में जो भी नेट प्रॉफिट रहेगा वो सारा बैलेंस शीट में जाएगा, तो इस opening ind as balance sheet का रेफरेंस लेके आगे बनते जाएगा आपका। और फिर आपका 2002-3 का भी आप क्या करोगे, बैलेंस शीट बना लोगे, पीएल बना लोगे, कैश फ्लो स्टेटमेंट बना लोगे। किसका रेफरेंस लेके, ये वाला बैलेंस शीट का रेफरेंस लेके आगे सिलसिला चलते रहेगा। तो यानी कहने का मतलब हमें एक पार्टिकुलर डेट पे सुधार करना होता है, वो पार्टिकुलर डेट हमारे क्या रहेगा, फर्स्ट अप्रैल 2001 रहेगा। इस डेट पे हम क्या करेंगे, सुधार करेंगे। तो वही चीज हम कहेंगे। और इसी डेट को पता है क्या, इसी डेट को हम क्या कहते हैं, first time transition to Ind AS। वो सारी चीजें मैं आपको यहाँ पर पढ़ा दूंगा, टेंशन की कोई बात नहीं है। अब आप देखो यहाँ पर, अब आपको आराम से समझ में आएगा। देखो अब मैं आपको समझाता हूँ। मान लो Jagati limited is now listed company and needs to prepare financial statements as per Ind AS। इसे ind as के हिसाब से बनाना फॉर द फर्स्ट टाइम, पहली पहली बार इसे ind as के हिसाब से बनाना कब, फर्स्ट अप्रैल 2002 से स्टार्टिंग होगा, दैट इज फाइनेंशियल ईयर 2002-3 में। तो जो फाइनेंशियल ईयर 2002-3 होगा वो आपका first Ind as annual financial statement, आपका first Ind as annual financial statement है ना, फर्स्ट अप्रैल 2002 से लेके थर्टी फर्स्ट मार्च 2003। अब कंपैरेटिव्स भी तो बनाएंगे प्रीवियस ईयर का कंपैरेटिव्स दिखाने के लिए, तो कंपैरेटिव्स हम कौन सा बनाएंगे, उसके जस्ट एक साल पहले का, फर्स्ट अप्रैल 2001 से लेके थर्टी फर्स्ट मार्च 2002, यानी 2001 2002 कंपैरेटिव्स होगा। और करंट एनुअल फाइनेंशियल स्टेटमेंट क्या है 2002-3। तो आपको क्या करना पड़ेगा, opening ind as balance sheet बनाना पड़ेगा। ये कौन सा डे में बनेगा, कंपैरेटिव जो बना रहे हो उसका पहला दिन का, यानी फर्स्ट अप्रैल 2001 का आप क्या करोगे, opening ind as balance sheet बनाओगे। तो वंस आपका फर्स्ट अप्रैल 2001 को opening ind as balance sheet बन जाएगा, उसका रेफरेंस लेके आप 2001-2 का फाइनेंशियल स्टेटमेंट बनाओ, फिर उसका रेफरेंस लेके आप 2002 का 3 और 2002-3 का फाइनेंशियल स्टेटमेंट बनाओ। तो ये जो डेट हमने निकाला है ना, यही डेट हमने जो निकाला इसी को हम क्या कहते हैं पता है, date of transition to Ind AS, date of transition to Ind AS। अब मैं आपको थोड़ा सा समझाने के लिए एक और रेफरेंस लेता हूं, मैं आपको थोड़ा सा आपको क्लियर करने के लिए। मान लो फॉर एग्जांपल आप एक अंकित लिमिटेड हो, आपको मान लो फर्स्ट अप्रैल 2008 से आपको आप पे ind as अप्लाई हो रहा है, फर्स्ट अप्रैल 2008 से आप पे ind as अप्लाई हो रहा है, तो आप क्या बोलोगे, आप बोलोगे सर 2008-9 जो है हमारा।
2008-9 हमारा करंट ईयर होगा जिसका फाइनेंशियल स्टेटमेंट बनेगा। 2007-8 हमारा प्रीवियस ईयर होगा जिसका हमारा फाइनेंशियल स्टेटमेंट बनेगा। तो डेट मीन्स आपका फर्स्ट टाइम, अ, जो transition to Ind AS, date of transition to Ind AS क्या होगा, यानी ओपनिंग Ind As बैलेंस शीट कब बनाओगे आप, ये प्रीवियस ईयर का फर्स्ट डे 2007-8, यानी फर्स्ट अप्रैल 2007 को आप ओपनिंग Ind As बैलेंस शीट बनाना। फिर इसका रेफरेंस लेके 2007-8 का और 2008-9 का आपका फाइनेंशियल स्टेटमेंट बन जाएगा। तो अब आपको समझ में आ गया कि ओपनिंग Ind As बैलेंस शीट हम कौन से डेट पे बनाएंगे। जिस डेट में हम ओपनिंग Ind As बैलेंस शीट बनाते हैं वही आपका डेट होता है date of transition to Ind AS, date of transition to Ind AS। तो ये सारा चीज मैंने यहाँ पर लिख रखा हुआ है, देखिए also called date of transition to Ind AS। अब मैं आपको बता रहा हूँ, अब मान लो फॉर एग्जाम्पल मैं आपको ये चीज मैं रब कर दे रहा हूँ, तो चलो इसको पड़ा रहने देता हूँ, इसको मैं रब कर दूंगा। एक बैलेंस शीट में आपको ये बैलेंस शीट में डेट नहीं लिखा हुआ है ना, रुक जाओ। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं जैसे कि मैंने थर्टी फर्स्ट मार्च 2001 का बैलेंस शीट रखा है, और ये जो बैलेंस शीट है ना, ध्यान से सुनना, ये प्रीवियस गैप का बैलेंस शीट है, यानी ओल्ड एस के हिसाब से बैलेंस शीट बना हुआ होगा, ऑलरेडी पहले आपने बनाया होगा, क्योंकि अब तो आप 2002-3 में Ind As लगा रहे हो, इससे पहले भी तो आपने एएस के हिसाब से बैलेंस शीट बनाया होगा ना। तो देखिए थर्टी फर्स्ट मार्च 2001 का आपका बैलेंस शीट बना हुआ है, ये पुराना अकाउंटिंग स्टैंडर्ड के हिसाब से बना हुआ पूरा बैलेंस शीट देख सकते हो आप यहाँ पर आपका शेयर कैपिटल ये एएस के हिसाब से पूरा बना हुआ आपका, है ना। टोटल 5330 आ रहा है, इधर भी टोटल 5330 आ रहा है, पूरा का पूरा बैलेंस शीट बना हुआ है। बताओ क्या ये बैलेंस शीट हमारे लिए काम का होगा? इस बैलेंस शीट को रेफरेंस लेते हुए अगर आगे हम काम करें ना, वो सही नहीं रहेगा, क्योंकि ये बैलेंस शीट Ind As के हिसाब से बना हुआ ही नहीं है, ये बैलेंस शीट तो अकाउंटिंग स्टैंडर्ड के हिसाब से बना हुआ है। अकाउंटिंग स्टैंडर्ड में तो क्लासिफिकेशन का तरीका भी अलग था, वहां पर तो बहुत सारी चीजों का क्लासिफिकेशन ही नहीं होता था। धीरे धीरे आपको पता चलेगा बहुत सारी चीजों का मेजरमेंट करने का तरीका अलग था, है ना, क्लासिफिकेशन करने का तरीका अलग था। तो बहुत, और इवन इनमें तो शेड्यूल 3 भी जो लगता था वो डिवीजन 1 का लगता था। तो ये बैलेंस शीट जो है ये एज पर Ind As नहीं है, इसलिए हमें जरूरत है सबसे पहले हम क्या करें, थर्टी फर्स्ट मार्च 2001 का बैलेंस शीट को रेफरेंस में लेते हुए हम 1/4/2001 का हम बनाए balance sheet, opening Ind As balance sheet बनाए। तो जब हम ओपनिंग Ind As बैलेंस शीट बनाएंगे तो ये सारे फिगर्स क्या पता बदल जाएंगे आपके, इवन मोस्टली जो एसेट्स एंड लाइबिलिटीज के फिगर है वो बदल जाएंगे। क्यों बदल जाएंगे? क्योंकि हम, अब हम उस पर Ind As लगा के हम बनाएंगे। तो हम कैसे करेंगे, जैसे मैं आपको एक एग्जाम्पल समझाता हूँ। मान लीजिए, मान लीजिए for example property plant and equipment आपको दिख रहा है थर्टी फर्स्ट मार्च 2001 को 12 लाख का प्रॉपर्टी प्लांट एंड इक्विपमेंट दिख रहा है। ये कैसे वैल्यू आया? ये आया अकाउंटिंग स्टैंडर्ड के हिसाब से। तो स्टैंडर्ड हमें ये कहता है, Ind as 101 हमें ये कहता है कि हम इस फिगर को नहीं मानेंगे। आप एक काम करो, बैक डेट में जाओ, जैसे Ind As 8 में हम रेट्रोस्पेक्टिवली जाते थे ना, आप बैक डेट में जाओ, पता करो किस दिन आपने मशीनरी खरीदा था, उस दिन से आप Ind as लगाते हुए आज की वैल्यू में पहुंचो। आप बोलोगे सर ये तो बहुत कठिन वाला काम है। जी हाँ, ये कठिन वाला काम है। आपको एक एक आइटम में क्या करना पड़ेगा पता है? जैसे प्रॉपर्टी प्लांट एंड इक्विपमेंट, मान लो ये एक मशीनरी है, ये मशीनरी मान लो मैंने आज से दस साल पहले खरीदा था, तो मैं दस साल पहले देखूंगा कि मेरा क्या कॉस्ट लगा था Ind as 16 के हिसाब से, और 10 साल पहले से मैं उस पर Ind as 16 लगाते हुए डेप्रिसिएशन, इंपायरमेंट वगैरह सब कुछ लगाते हुए आज की डेट का वैल्यू में पहुंचूंगा। और आज की डेट का वैल्यू अगर Ind as के हिसाब से 9 लाख रुपए आ रहा है तो मैं इसको 9 लाख रुपीस कंसीडर करूंगा, 12 लाख कंसीडर नहीं करूंगा, क्योंकि ओल्ड एएस के प्रोविजन अलग थे कुछ, Ind as के प्रोविजन अलग यहाँ पर, तो आपको पुराना फिगर निकालना पड़ेगा। इंटेंजिबल एसेट, इन्वेस्टमेंट प्रॉपर्टी सभी पे आपको क्या करना पड़ेगा, पुराना डेट में जाके रेट्रोस्पेक्टिवली Ind as लगाते हुए आज का करंट वैल्यू आपको निकालना पड़ेगा। यानी आप बोलोगे सर ये तो बहुत कठिन वाला काम है। जी हाँ, ये बहुत कठिन वाला काम है। एक एक आइटम पे आपको क्या करना पड़ेगा, रेट्रोस्पेक्टिवली एडजस्टमेंट करते हुए आप आओगे। तो यहां पर Ind as 101, अगर सोचो अगर Ind as 101 बोल देता आपको, हाँ ठीक है आपको ऐसे ही करना, आप ऐसे ही करो, रेट्रोस्पेक्टिवली सब में एक एक आइटम में एडजस्टमेंट करो, तो बात वहीं खत्म हो जाता है, Ind as भी खत्म हो जाता है, Ind as 101 का कोई रोल ही नहीं रहता। बट Ind as भी समझता है कि देखो ये तो कठिन वाला काम है, इतना आसान नहीं है, एक एक आइटम को बैक डेट उसका पता करो, उस डेट से फिर बाद में उस पर Ind as लगाते हुए आज की वैल्यू डिटरमाइन करो, ये तो बहुत कठिन वाला काम है, तो कुछ तो उपाय देना पड़ेगा। तो यहाँ पर स्टैंडर्ड ने क्या दिया, हमें बहुत सारी जगहों पे एग्जाम्पशन दिया है। उन्होंने एग्जाम्पशन ऐसा दिया, मान लो कि एग्जाम्पल लेता हूं कि property <clears throat> property plant and equipment में उन्होंने छूट दिया। आप एक काम करो, एदर आप रेट्रोस्पेक्टिवली आज का वैल्यू निकालो बैक डेट में जाके, या फिर आप प्रीवियस गैप कैरिंग अमाउंट को ही आज का वैल्यू डीम्ड वैल्यू मान लो, या फिर आप फेयर वैल्यू को डीम्ड वैल्यू मान लो। अलग अलग जगह पे अलग अलग रिक्वायरमेंट है, तो उसके लिए हमें पढ़ना पड़ेगा कहां कहां पर हमें एग्जाम्पशन मिला है। ऐसा नहीं कि हर आइटम में एग्जाम्पशन मिला है, बहुत सारे आइटम्स में तो आपको रेट्रोस्पेक्टिवली एडजस्टमेंट करते हुए आज की वैल्यू निकालनी पड़ेगी, बट बहुत सारे आइटम्स में आपको एग्जाम्पशन भी दिया गया है। कुछ मैंडेटरी एग्जाम्पशन है, कुछ आपके ऑप्शनल एग्जाम्पशन है। मैंडेटरी एक्सेप्शंस मतलब जहां पर आपको मैंडेटरीली आप रेट्रोस्पेक्टिव एडजस्टमेंट कर ही नहीं सकते, आपको मैंडेटरीली उस पर क्या करना पड़ेगा, जो Ind as 101 का गाइडेंस है उसको फॉलो करना पड़ेगा। ऑप्शनल एग्जाम्पशन में ऐसा है कि आप चाहो तो रेट्रोस्पेक्टिव एडजस्टमेंट करते हुए आज की वैल्यू निकालो, और या फिर आप एग्जाम्पशन ले सकते हो अगर आपका मन है तो। तो वो सारी चीजों पे अभी मैं आपके साथ डिस्कस करूंगा, वो सारी चीजें मैं आपको पढ़ाऊंगा। इसके लिए अब देखो यहां पर अब मैं आपको समझाने वाला हूं कि क्या एग्जाम्पशन है। देखो सबसे पहले आप देखो जनरल प्रिंसिपल क्या कहता है। Ind as 101 का जनरल प्रिंसिपल ये कहता है कि आप सारे Ind as लगाओ रेट्रोस्पेक्टिवली अपने ओपनिंग Ind as balance sheet पे।
जो आप ओपनिंग Ind as balance sheet बना रहे हो फर्स्ट अप्रैल 2001 का, उस दिन आप क्या करो, सारे जितने बैलेंस शीट के आइटम है, एसेट्स एंड लाइबिलिटीज जितने आइटम है, वो सारे आइटम को आप रेट्रोस्पेक्टिवली रीस्टेटमेंट करो। ये जनरल प्रिंसिपल है, रेट्रोस्पेक्टिवली रीस्टेटमेंट करना पड़ेगा। उससे क्या होगा, उससे ये लगेगा कि अच्छा चलो, इससे ये होगा कि आपका जो भी बैलेंसेस है ये लगेगा कि Ind as अप्लाई होते हुए आ रहा है, है ना। यहाँ पर देखो, that is it should carry the balances as if Ind AS has always been applied by the company in the past, क्योंकि हम बैक डेट से Ind as लगाते हुए रेट्रोस्पेक्टिव रीस्टेटमेंट कर रहे हैं, तो उससे क्या होगा, ऐसा फील आएगा ओपनिंग Ind as balance sheet में कि पुराने टाइम से ही, पास्ट से ही हम क्या करते हुए आ रहे, Ind as फॉलो करते हुए आ रहे। तो आपका एकदम ट्रू एंड फेयर प्रेजेंटेशन दिखेगा, उसमें कोई डाउट नहीं है। लेकिन बहुत सारी जगह पे हमें एग्जाम्पशंस दिया गया है, जो एग्जाम्पशंस मैं आपको पढ़ाऊंगा, कुछ मैंडेटरी एग्जाम्पशंस है, कुछ ऑप्शनल एग्जाम्पशंस है। अगर मैं सच्चाई बताऊं तो स्टैंडर्ड के अंदर बहुत सारे हैं, कुछ कुछ काम के नहीं जो बिल्कुल भी रेलेवेंट नहीं, जिसका कोई क्वेश्चन बनने का चांसेस ही नहीं है, मैं कुछ कुछ अवॉइड करूंगा। जो नेसेसरी है वो सारी चीजों को मैं डिटेल में पढ़ाऊंगा, टेंशन की कोई बात नहीं। जितना मैं करा रहा हूँ आंख बंद करके करके जाना, वो मोर देन सफिशिएंट होगा, होगा इवन आपके रियल लाइफ में भी, क्योंकि कुछ कुछ हेज अकाउंटिंग में कुछ एग्जाम्पशंस दिया हुआ है, कुछ कुछ आपका, आपका सीवियर इन्फ्लेशन से रिलेटेड उस पर हाइपर इन्फ्लेशन वगैरह इन सब चीज़ों से रिलेटेड एग्जाम्पशन दिया हुआ है जो आपके कोई काम का नहीं है, तो वो सारी चीज़ें मैं नहीं पढ़ाऊंगा यहाँ पर, ठीक है। एंड जितना मैं पढ़ा रहा हूँ वो more than more than more than sufficient है आपका, तो टेंशन की कोई बात नहीं है। अब ये एग्जाम्पशंस पढ़ाने से पहले मुझे आपको कुछ जनरल प्रिंसिपल्स पे थोड़ी सी और बात करनी है। वो चार पॉइंट मुझे आपके साथ डिस्कस करना और ये बहुत जरूरी है, ये मैं पहले आपको अच्छे से समझा देता हूँ। चलिए हम वन बाय वन डिस्कस करते हैं। चार पॉइंट है यहाँ पर, अ, जिसको, जिसको हमें ध्यान में रखना होता है जब हम ओपनिंग Ind as balance sheet बनाएंगे, यानी जनरल प्रिंसिपल जो Ind as का उसके हिसाब से जब हम ओपनिंग Ind as balance sheet बनाएंगे तो हम किन किन बातों का हम ध्यान रखेंगे। जैसे मान लो ऐसा हुआ होगा कि जब आप अकाउंटिंग स्टैंडर्ड, पहले तो आप क्या कर रहे थे, अकाउंटिंग स्टैंडर्ड्स फॉलो कर रहे थे। अब अकाउंटिंग स्टैंडर्ड्स के हिसाब से आपने क्या पता बहुत सारे एसेट्स एंड लाइबिलिटीज को रिकॉग्नाइज ही नहीं किया था, क्योंकि अकाउंटिंग स्टैंडर्ड अलाउ नहीं करता था रिकॉग्नाइज करने को। बट मान लो Ind as कहता है कि आपको वो पार्टिकुलर एसेट्स एंड लाइबिलिटीज का रिकॉग्निशन करना चाहिए। मैं कुछ कुछ एग्जांपल्स आपके साथ डिस्कस करता हूँ। जैसे मान लीजिए डेफर्ड टैक्स एसेट या डेफर्ड टैक्स लाइबिलिटी की हम बात करें, पहले ए एस ट्वेंटी टू हुआ करता था इनकम टैक्सेस, और A S twenty two income taxes में हम जब रिवैल्यूएशन करते थे ना एसेट्स का, तो एसेट्स का रिवैल्यूएशन वगैरह करते समय वहां पर हमें डीटीए डिटेल बताने की आवश्यकता नहीं पड़ती थी, क्योंकि हम इनकम अप्रोच फॉलो करते थे। बट अगर आप Ind as 12 पढ़ोगे तो भी Ind as 12 में अगर हम एसेट का रिवैल्यूएशन करते हैं तो कैरिंग अमाउंट ऑफ एसेट हमारा बढ़ जाता है, लेकिन हमारा टैक्स बेस तो वही का वही रहता है, तो जिसके चलते हमारा डीटीएल क्रिएट हो रहा है हमारा, है ना। तो यहाँ पर डीटीएल क्रिएट हो रहा है तो Ind as तो आपको डीटीएल रिकॉग्नाइज करने को कह रहा है, लेकिन एएस के हिसाब से तो कोई डीटीएल रिकॉग्नाइज ही नहीं होता था। तो ये वन ऑफ द एग्जाम्पल है जहां पर एएस के हिसाब से एसेट का रिकॉग्निशन नहीं होता था, पर Ind as के हिसाब से एसेट का रिकॉग्निशन होगा। मैं और बताना चाहता हूँ, अभी तो चलो एएस के अंदर भी फाइनेंशियल इंस्ट्रूमेंट्स Ind as का जैसा बन गया, बट पहले का अगर बात करूं, पहले जब आपका फाइनेंशियल इंस्ट्रूमेंट्स की भी अगर हम बात करें तो वहां पर हम अगर मान लीजिए ऑप्शन कॉन्ट्रैक्ट वगैरह हम करते थे ना, तो ऑप्शन कॉन्ट्रैक्ट में जो हम प्रीमियम वगैरह देते थे तो उससे रिलेटेड कोई डेरिवेटिव फाइनेंशियल एसेट या डेरिवेटिव फाइनेंशियल लाइबिलिटी हम क्रिएट नहीं करते थे। बट Ind as में अगर मान लीजिए मैंने कोई ऑप्शन खरीदा, उसके लिए मैंने प्रीमियम पे किया है, तो इनिशियली मैं क्या दिखाता हूँ, derivative financial asset to bank, मैंने फाइनेंशियल इंस्ट्रूमेंट्स आपको पढ़ा है। और या फिर अगर मैंने प्रीमियम लिया है तो मैं दिखाता हूँ bank to derivative financial liability, यानी derivative financial asset derivative financial liability का रिकॉग्निशन होता है एज पर फाइनेंशियल इंस्ट्रूमेंट। पर पहले ओल्ड एज के हिसाब से ऐसा कुछ भी नहीं था। तो Ind as के हिसाब से तो मैं डेरिवेटिव फाइनेंशियल एसेट या डेरिवेटिव फाइनेंशियल लायबिलिटी हमें रिकॉग्नाइज करना होता है। तो वही चीज यहाँ पर स्टैंडर्ड कहना कहना चाह रहा है कि आपको सारे वो एसेट्स एंड लायबिलिटीज रिकॉग्नाइज करने होंगे ओपनिंग Ind as balance sheet में, जो Ind as के हिसाब से आपका रिकॉग्नाइज करना होना चाहिए। यानी Ind as के हिसाब से अगर कोई items of assets and liabilities recognise होना चाहिए तो आप उसे रिकॉग्नाइज करोगे। आपने क्या पता एएस में रिकॉग्नाइज नहीं किया था, अब जबकि आप ओपनिंग एएस बैलेंस शीट नहीं बना रहे, आप opening Ind AS balance sheet बना रहे हो, तो वो बैलेंस शीट पूरा का पूरा Ind as के जैसा होना चाहिए। और इसलिए अगर Ind as के रिक्वायरमेंट के हिसाब से कोई एसेट्स एंड लायबिलिटीज का रिकॉग्निशन होना चाहिए तो आप रिकॉग्नाइज करोगे। मैं एक और एग्जांपल लेता हूं इंटेंजिबल एसेट का। आप देखोगे जो बिजनेस कॉम्बिनेशन में हमें इंटेंजिबल एसेट मिलता है, तो पुराने ओल्ड एएस की बात करें तो पुराने ओल्ड एएस में आप इंटेंजिबल एसेट्स को रिकॉग्नाइज नहीं करते थे। कौन सा, एक, एक Ind as 38 में मैंने पढ़ाया भी, बिजनेस कॉम्बिनेशन में भी हमने डिस्कस किया था। जैसे मान लीजिए आपका रिसर्च फेज चल रहा है, तो रिसर्च फेज में चल रहा हुआ अगर आपका कोई इंटेंजिबल एसेट है तो हम उसको रिकॉग्नाइज नहीं करते, और ओल्ड एएस में हम रिकॉग्नाइज करते भी नहीं थे क्योंकि वो तो रिसर्च फेज में, डेवलपमेंट फेज में तो है नहीं। लेकिन Ind as 103 हमें क्या कहता है कि भले वो रिसर्च फेज में हो, अगर वो डेफिनेशन ऑफ इंटेंजिबल एसेट को मीट करता है तो ऐसे सिचुएशन में हमें उस इंटेंजिबल एसेट का फेयर वैल्यू में हमें रिकॉग्नाइज करना चाहिए उसे, भले वो Ind as 38 का क्राइटेरिया फुलफिल ना करे, पर Ind as 103 के अंदर एक्सेप्शन है, एक्सेप्शन है कि आपको अगर उसका फेयर वैल्यू मेजरेबल है और उसने डेफिनेशन ऑफ इंटेंजिबल एसेट को मीट किया है तो भले वो रिसर्च फेज में क्यों ना हो, आप उस इंटेंजिबल एसेट को रिकॉग्नाइज करोगे। तो वही चीज यहां पर है कि एएस के हिसाब से क्या पता आपने इंटेंजिबल एसेट नहीं दिखाया, पर Ind as अगर कहता है कि रिकॉग्नाइज करना चाहिए तो आपको रिकॉग्नाइज करना पड़ेगा। तो ऐसे बहुत सारे पॉइंट है यहाँ पर, कुछ कुछ मैंने एग्जांपल आपके साथ डिस्कस किया कि जो अगर Ind as के हिसाब से कोई एसेट्स एंड लायबिलिटीज जो आपको रिकॉग्नाइज करना चाहिए पर आपने पहले एएस के हिसाब से रिकॉग्नाइज नहीं किया है, तो जब आप opening Ind as balance sheet बनाओगे तो वो पार्टिकुलर एसेट्स एंड लायबिलिटीज का आप रिकॉग्निशन करोगे। यानी कहने का मतलब ये जो आपका opening Ind as balance sheet बने उसके अंदर वो सारे आइटम्स आ जाए जो Ind as के हिसाब से अगर Ind as लगता तो आते ना, तो वो सारे आइटम्स वहां पर आ जाने चाहिए।
इसके अलावा पॉइंट नंबर टू की बात करें, अब मान लीजिए पॉइंट नंबर टू में हम बात करें, ऐसा हो सकता है कि एएस में आपने कोई पार्टिकुलर एसेट्स या लाइबिलिटीज रिकॉग्नाइज किया हुआ है, पर Ind as उसकी परमिशन नहीं देता, Ind as प्रोहिबिट करके रखा हुआ है कि आप उसे एसेट्स लाइबिलिटीज रिकॉग्नाइज नहीं कर सकते, तो ऐसा सिचुएशन में आपको डी रिकॉग्नाइज करना चाहिए। इसका भी एक एग्जांपल लेता हूँ, प्रपोज डिविडेंड। अगर मैं प्रपोज डिविडेंड की बात करूँ तो एज पर अकाउंटिंग स्टैंडर्ड अगर बोर्ड ने डिविडेंड को प्रपोज किया है, भले उसने भले उसका अप्रूवल नहीं हुआ शेयर होल्डर मीटिंग में, एनुअल जनरल मीटिंग में भले उसका अप्रूवल नहीं हो, लेकिन अगर बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स ने प्रपोज किया तो हम उसे क्या करते थे, लाइबिलिटी दिखा देते थे प्रपोज डिविडेंड को as per accounting standard. But as per Ind AS जब तक डिविडेंड आपका डिक्लेयर नहीं होगा, है ना, जब तक right to receive dividend establish नहीं हो जाता है, तब तक हम लाइबिलिटी उसे नहीं दिखाते, यानी प्रपोज डिविडेंड को दिखाया नहीं जाता है एज पर Ind as. तो स्टैंडर्ड ये कह रहा है कि वैसे सिचुएशन में आप जब अपना opening Ind as balance sheet बनाओगे और पुराने एएस के हिसाब से जो बैलेंस शीट बना हुआ है वहां पर अगर प्रपोज डिविडेंड को दिखाया गया तो आप उसे रिमूव कर दीजिए, आप उसे डी रिकॉग्नाइज कर दीजिए, क्योंकि Ind as उसकी परमिशन नहीं देता है। तो वही पॉइंट नंबर टू में लिखा हुआ है, देखिए, not recognise items as assets और लाइबिलिटीज not to recognise होना चाहिए, टू यहां पर लिखना छूट गया होगा, not to recognise items as assets और liabilities if Ind AS do not permit such recognition, जैसे कि एग्जांपल प्रपोज डिविडेंड हो गया। तीसरा वाला भी बहुत ही सिंपल है, ये है रिक्लासिफिकेशन की बात कर रहे हैं। रिक्लासिफिकेशन मैं आपको इसका भी एक सिंपल सा एग्जांपल समझाता हूँ, है ना। इसका एक सिंपल सा एग्जांपल ये है कि मान लीजिए मेरे पास एक लैंड एंड बिल्डिंग है, अगर वो लैंड एंड बिल्डिंग मैंने किसी को रेंट पे दिया है या ऑपरेटिंग लीज पे दिया है या फिर मैंने उसे हेल्ड कर दिया ऐसे कैपिटल अप्रिसिएशन पर्पस के लिए, अगर मैंने उसे हेल्ड करके रखा हुआ है, तो आपने Ind as पढ़ा है, Ind as 40 के अंदर वो जाता है और हम उस लैंड को प्रॉपर्टी प्लांट एंड इक्विपमेंट नहीं मानते, हम उसे इन्वेस्टमेंट प्रॉपर्टी मानते हैं। अगर मैं अपने लैंड को बिजनेस पर्पस के लिए यूज करूंगा तब तो वो प्रॉपर्टी प्लांट एंड इक्विपमेंट माना जाएगा, लेकिन अगर मैं उसे बिजनेस पर्पस के लिए यूज नहीं कर रहा, इन्वेस्टमेंट पर्पस के लिए यूज कर रहा हूं, तो वो प्रॉपर्टी प्लांट एंड इक्विपमेंट के अंदर नहीं आता, वो इन्वेस्टमेंट प्रॉपर्टी के अंदर आता है। बट पुराना एएस में कोई इन्वेस्टमेंट प्रॉपर्टी का कोई एएस हुआ ही नहीं करता था। पुराने अगर अकाउंटिंग स्टैंडर्ड की बात करें, प्रीवियस गैप की बात करें, तो वहां पर आपका अगर कोई लैंड एंड बिल्डिंग है, भले आपने उसे बिजनेस पर्पस के लिए यूज किया हो या फिर इन्वेस्टमेंट पर्पस के लिए आप यूज कर रहे हो, आप उस लैंड एंड बिल्डिंग को प्रॉपर्टी प्लांट एंड इक्विपमेंट ही दिखाते हैं। तो यहां पर ऐसा हुआ होगा कि मान लो जो थर्टी फर्स्ट मार्च 2001 को मेरा बैलेंस शीट है, उसके अंदर मैंने जो बैलेंस शीट बनाया हुआ भी ना, मान लो इसके अंदर 3 लाख का एक प्रॉपर्टी, एक लैंड है, मान लो इस 12 लाख के अंदर में से 3 लाख का एक लैंड है, वो लैंड मैंने इन्वेस्टमेंट पर्पस के लिए यूज कर रखा हुआ है, तो क्या मैं उसे पीपीई दिखाऊं? नहीं, मुझे उसे रिक्लासीफाई करना पड़ेगा, पीपीई से निकाल के मुझे उसे अलग से इन्वेस्टमेंट प्रॉपर्टी दिखाना पड़ेगा। तो वही चीज यहां पर कहना चाह रहा है पॉइंट नंबर 3 में कि अगर मान लीजिए प्रीवियसली आपने उसे अलग एसेट लाइबिलिटी या इक्विटी में दिखाया था, पर वो अब डिफरेंट टाइप का एसेट लाइबिलिटी या इक्विटी है, तो ऐसे सिचुएशन में आप रिक्लासिफिकेशन करो। जैसे पहले अपने पीपीई दिखा रखा था, बट अब वो इन्वेस्टमेंट प्रॉपर्टी दिखाना चाहिए, तो आप पीपीई से निकालोगे और इन्वेस्टमेंट प्रॉपर्टी में आप उसे डालोगे, है ना। तो री जहाँ जहाँ पर जरूरत पड़ेगी वहाँ पर हमें क्या करना पड़ेगा, रिक्लासिफिकेशन भी करना पड़ेगा हमें वहाँ पर। चलो पॉइंट नंबर थ्री भी हमारा क्लियर हो गया। फिर चौथा नंबर पॉइंट है point number four, that is measurement की बात करते हैं, ये मेजरमेंट की बात करते हैं। तो मेजरमेंट का भी मैं आपको एक एग्जांपल लेता हूँ। मेजरमेंट मतलब जो हम मेजरमेंट करने का तरीका होता है कि किस तरीके से मेजरमेंट करेंगे, वैल्यू। जैसे अगर मैं बात करूं पहले के टाइम में हम इन्वेस्टमेंट को कैसे मेजर करते थे, जो आपका, जो आपका फेयर वैल्यू रहता है और जो कॉस्ट रहता है विच एवर इज लोअर में हम इन्वेस्टमेंट को मेजर करते थे। आपको याद होगा ए एस थर्टीन अगर आप पहले पढ़ते थे तो ए एस थर्टीन में लिखा हुआ है कि आप जो सर्टेन इन्वेस्टमेंट्स है उसे हम मेजर करते थे किसमें, lower of cost and fair value, है ना, उसमें हम मेजर करते थे। बट Ind As में ऐसा कोई कंसेप्ट नहीं लोअर ऑफ कॉस्ट या फेयर वैल्यू। Ind As के अंदर क्या कंसेप्ट है आपका कि आप एफ बी टी पर अकाउंटिंग कर रहे हो, एफ बी टी ओ से अकाउंटिंग कर रहे हो कि एमोर्टाइज कॉस्ट बेस्ड अकाउंटिंग कर रहे हो, उस हिसाब से आप फेयर वैल्यू में नॉर्मली दिखाते हो इन्वेस्टमेंट्स को। अगर एमोर्टाइज कॉस्ट मेथड नहीं है आपका तो ऐसा सिचुएशन में ज्यादातर आपका फेयर वैल्यू मेजरमेंट होता है, एफ बी टी पे लिए एफ बी टी ओ से अकाउंटिंग आप करते हो, यानी बेसिकली फेयर वैल्यू में होता है। पर क्या पता आपने इन्वेस्टमेंट्स एएस के हिसाब से इन्वेस्टमेंट्स को दिखा रखा हुआ है और आपने उसे क्या किया हुआ है, लोअर ऑफ कॉस्ट या fair value whichever is lower में दिखा के रखा हो। तो क्या पता एक मेरा इन्वेस्टमेंट था वो फिफ्टी थाउजेंड का कॉस्ट का था, उसका फेयर वैल्यू आज की डेट में सेवेंटी थाउजेंड है, पर मैंने तो लोअर के चलते फिफ्टी थाउजेंड में दिखा के रखा हुआ है। लेकिन अब जब मैं opening Ind As balance sheet बना रहा हूं तो मुझे क्या करना पड़ेगा, एज पर Ind As मुझे उसे क्या करना पड़ेगा, रीमेजरमेंट करना पड़ेगा। बाकी फाइनेंशियल इंस्ट्रूमेंट्स के लिए हम सेपरेटली भी डिस्कशन करेंगे उसके टॉपिक के बारे में, बट आपको एक आइडिया मिल गया कि जहाँ जहाँ पर आपको मेजरमेंट में चेंजेस करने की आवश्यकता पड़ेगी, रीमेजरमेंट करना पड़ेगा, वहाँ पर भी आप करोगे, है ना। आप पुराना वैल्यू को साथ लेके नहीं चल सकते, आपको नया वैल्यू में रिकॉग्निशन करना पड़ेगा। तो ये चार चीजों को आपको ध्यान में रखना है। पहला पॉइंट ये था कि अगर मान लीजिए एएस के हिसाब से कुछ एसेट्स एंड लायबिलिटीज रिकॉग्नाइज नहीं हो रहे थे, पर Ind As के हिसाब से आपको उसे रिकॉग्नाइज करना चाहिए, तो आप उसे रिकॉग्नाइज करोगे। मान लो एएस के हिसाब से कुछ रिकॉग्नाइज किया हुआ था पर Ind As के हिसाब से उसे रिकॉग्नाइज नहीं करना चाहिए था, तो आप उसे डी रिकॉग्नाइज कर दोगे। तीसरा वाला रिक्लासिफिकेशन, मान लीजिए आपने कोई एसेट को पीपीई दिखा के रखा हुआ है पर वो दिखाना चाहिए investment property as per Ind AS, तो आप पीपीई से हटा के उसे क्या करोगे, इन्वेस्टमेंट प्रॉपर्टी आप दिखाओगे। फिर चौथा वाला मेजरमेंट, मान लीजिए आपने किसी आइटम को जिस तरीके से वैल्यू किया है Ind As में कुछ अलग प्रोविजन है वैल्यूएशन करने का, तो आप वैल्यूएशन में बदलाव करोगे, अलग तरीके से आप क्या करोगे, उसका वैल्यूएशन करोगे। सो I hope आपको ये चारों पॉइंट, चारों प्रिंसिपल आपको समझ में आ गया। अब हम क्या करेंगे, वन बाई वन एक एक करके हम डिस्कशन करेंगे। कुछ कुछ मैंडेटरी एग्जाम्पशन से, कुछ कुछ ऑप्शनल एग्जाम्पशन से जो आपको अप्लाई करना है। यानी कहने का मतलब मैंने आपको एक जनरल प्रिंसिपल अभी ये समझा दिया कि कोई भी आइटम को जब opening Ind As balance sheet बनाओगे, अभी हम सिर्फ opening Ind As balance sheet की बात कर रहे हैं, जब आप opening Ind as balance sheet बनाओगे तो सारे आइटम को क्या करोगे, बैक डेट में ले जाके रेट्रोस्पेक्टिवली रीस्टेटमेंट करके आज की डेट का वैल्यू पता करोगे, वो वैल्यू ही आपका opening Ind as balance sheet में आएगा। जो भी बैलेंस शीट के आइटम्स है उसकी मैं बात कर रहा हूँ, क्योंकि हम सिर्फ opening Ind as balance sheet बनाते, पीएल अकाउंट कैश फ्लो नहीं बनाते, सिर्फ opening Ind as balance sheet हमारा बनेगा। तो वो opening Ind as balance sheet retrospectively restate होके बनेगा आपका। बट कुछ कुछ जगह में एग्जाम्पशंस है, वो एग्जाम्पशंस मैं क्या करूंगा वन बाय वन मैं आपके साथ डिस्कस करूंगा। सबसे पहले पता है मैं आपके साथ सबसे जरूरी चीज फाइनेंशियल इंस्ट्रूमेंट से रिलेटेड जो एग्जाम्पशन है वो आपके साथ मैं डिस्कस करूंगा वन बाय वन। फिर उसका मैं समझा भी दूंगा कि बैलेंस शीट में उसका क्या इफेक्ट पड़ेगा, वो सारा चीज मैं आपको समझाऊंगा। मैं अभी आपके साथ करीबन करीबन आठ से दस पॉइंट के बाद में बात करूंगा। वो आठ से दस पॉइंट मैं आपको एकदम अच्छे से समझा दूंगा। उसके बाद जो बड़े बड़े क्वेश्चन है ना वो मैं आपको करवाऊंगा पूरा इफेक्ट दिखा के, और आपको पता चलेगा अच्छा रियल लाइफ में भी हम इसको कितना आराम से कितना अच्छे तरीके से हम कर सकते हैं अगर हमें Ind as 101 लगाना पड़ा। मान लो फॉर एग्जांपल आप सीए बन जाओगे, सीए बनने के बाद आप कॉर्पोरेट में जाओगे और उसको कोई एंटिटी का मान लीजिए First time Adoption होने वाला है इंड एस का, तो वो आपके पास आया कि आप हमें फर्स्ट टाइम अडॉप्ट करें हम इंड एस को, आप हमें opening Ind as balance sheet बना के दे दीजिए। तो बनाने के लायक तो रहोगे, एटलीस्ट थोड़ा सा ज्ञान रहेगा तो। तो उस ज्ञान के हिसाब से मैं आपको तरीके से समझा दूंगा, ध्यान से बने रहिए। अभी हम सबसे पहले डिस्कस करते हैं फाइनेंशियल इंस्ट्रूमेंट में, ये सबसे इंपॉर्टेंट टॉपिक है और इसके अंदर एक इलस्ट्रेशन 15 भी जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है, तो वो इलस्ट्रेशन 15 भी मैं आपको क्या करूंगा, करवा दूंगा मैं आपको। लेकिन इसके लिए मैं क्या करता हूँ, इसको थोड़ा एक बार रुक जाइए आप। तो यहाँ पर हम डिस्कस करेंगे फाइनेंशियल इंस्ट्रूमेंट्स का क्लासिफिकेशन और मेजरमेंट, दोनों अलग अलग चीज होते हैं। क्लासिफिकेशन जैसे कि हम क्या कैसे क्लासीफाई करोगे, क्योंकि फाइनेंशियल इंस्ट्रूमेंट्स में हमें क्लासिफिकेशन में हमने सीखा था कि फाइनेंशियल एसेट जो है उसे हम क्लासीफाई कर सकते हैं एमोर्टाइज कॉस्ट मेथड या फिर एफबीटीपीएल मेथड में क्लासीफाई करते हैं, या फिर हम एफबीटीओसीआई मेथड में क्लासीफाई करते हैं। और अगर मैं फाइनेंशियल लायबिलिटी की बात करूं तो उसे हम आइदर एमोर्टाइज कॉस्ट मेथड या एफबीटीपीएल मेथड के हिसाब से क्लासीफाई करते हैं। I hope financial instruments आपने पढ़ रखा होगा। बट पुराने जमाने की बात करूं, पहले का एएस, अभी तो एएस में भी जैसे Ind as का फाइनेंशियल इंस्ट्रूमेंट आ चुका है, पर पहले का एएस का बात करूं तो उस समय ऐसा कुछ भी नहीं था। एएस थर्टीन लगता था, नॉर्मल इन्वेस्टमेंट, दो टाइप का इन्वेस्टमेंट होता था, long term investment, short term investment, है ना। तो वहां पर तो ऐसा कुछ क्लासिफिकेशन था ही नहीं। तो अभी हम एक क्लासिफिकेशन की भी बात करेंगे और मेजरमेंट की भी बात करेंगे। तो स्टैंडर्ड क्या कहते हैं? स्टैंडर्ड सबसे पहले ये कहते हैं कि आपका जो भी फाइनेंशियल एसेट या फाइनेंशियल लायबिलिटी है, है ना, आप सबसे पहले तो आपको क्लासिफिकेशन करना पड़ेगा, क्योंकि क्या पता है एएस के हिसाब से तो आपका क्लासिफिकेशन नहीं हुआ होगा। तो यहाँ पर बहुत सारे आइटम्स होंगे, यहाँ पर जो मैंने बैलेंस शीट बना रखा है उसके अंदर बहुत सारे आइटम्स है। देखो कितने सारे नॉन करंट इन्वेस्टमेंट, ये सब फाइनेंशियल एसेट होंगे, करंट इन्वेस्टमेंट, ट्रेड रिसीवेबल्स, ये सारे फाइनेंशियल एसेट है। इसके अलावा long term borrowing, trade payables, ये सारी फाइनेंशियल लायबिलिटी है। तो बैलेंस शीट के अंदर जितने भी फाइनेंशियल एसेट या फाइनेंशियल लायबिलिटी के आइटम मिलेंगे, सबसे पहले पता है आपको क्या करना है, तो बस ज्यादा नहीं बोलूंगा, दो चीज आपको ध्यान में रखना है। सबसे पहले आप उसका क्लासिफिकेशन कर लीजिए। अब आप स्टैंडर्ड मानता है कि बैक डेट में जाके क्लासिफिकेशन, क्लासिफिकेशन करना पॉसिबल नहीं है, तो स्टैंडर्ड कहता है कि आप क्या करो, जिस दिन date of transition to Ind AS है ना, जिस दिन आप opening Ind AS balance sheet बना रहे हो उसी दिन आप क्लासीफाई कर लो, उसी दिन आप उसके फीचर्स चेक कर लो। क्योंकि फाइनेंशियल एसेट में amortise cost method, F B T P L, F B T O C I का हम फीचर चेक करके डिटरमाइन करते हैं हमें कैसे क्लासीफाई करना है। हम contractual cash flow characteristics test करते हैं, बिजनेस मॉडल टेस्ट करते हैं। अगर हमें दिखता है कि वो solely payment of principal and interest देने वाला है, उसके अलावा हमारा बिजनेस मॉडल है कि हम सिर्फ और सिर्फ इसको होल्ड करेंगे टिल मैच्योरिटी, और हमारा इंटेंशन सिर्फ कैश फ्लो जनरेट करने का ही है एंड होल्ड टिल मैच्योरिटी, हम एमोटाइज कॉस्ट मेथड लगाते हैं। अगर हमारा intention, uh, hold as well as sell भी हो सकता है तो हम क्या करते हैं, हम F B T O C accounting करते हैं, है ना। और अगर हमारा इंटेंशन ट्रेडिंग पर्पस या अदर पर्पस है तब हम एफ बी टी पी अकाउंटिंग करते हैं। तो वही आपको जो फीचर्स चेक करना होता है ना, जहां पर आप contractual cash flow characteristics test करते हो, बिजनेस मॉडल टेस्ट करते हो, ये आप कब करोगे, ये आप ट्रांजिशन डेट पे करोगे। Ind as का जो ट्रांजिशन डेट है यानी opening Ind as balance sheet वाला दिन, उस दिन आप टेस्ट करके डिटरमाइन कर लो कि वो पार्टिकुलर फाइनेंशियल एसेट को आपको कैसे क्लासीफाई करना है, एमोटाइज कॉस्ट मेथड लगाना है, एफ बी टी पे लगाना है कि एफ बी टी ओ सी आई लगाना है। और फाइनेंशियल लायबिलिटी तो एमोटाइज कॉस्ट मेथड लगाना है कि एफ बी टी पे लगाना है। चलो क्लासिफिकेशन तो हम कर लेंगे फाइनेंशियल इंस्ट्रूमेंट्स का सहारा लेके। जिस दिन आपने, अ, ट्रांजेक्शन किया, जिस दिन आपने इन्वेस्टमेंट किया है ना, वो डेट नहीं देखेंगे, डेट ऑफ ट्रांजेक्शन से मतलब नहीं है। हम ये फीचर कब चेक करेंगे, है ना, ये टेस्ट हम कब करेंगे, date of transition to Ind AS पे, है ना, उस दिन करेंगे। चलो क्लासिफिकेशन हमने कर लिया कब, फर्स्ट अप्रैल 2001, वही हमारा डेट ऑफ ट्रांजिशन है। उस दिन हमने क्लासिफिकेशन करके मान लो पता किया कि ये जो हमारा इन्वेस्टमेंट है इसको मैं F B T O C accounting कर, मान लो फाइनेंशियल एसेट्स को F B T O C accounting करना है और कोई फाइनेंशियल एसेट है तो उसमें एफ बी टी पी अकाउंटिंग करना है। ये क्लासिफिकेशन कर लिया। अब हम मेजरमेंट कैसे करेंगे, तो मेजरमेंट करने का दो ऑप्शन दिया स्टैंडर्ड ने आपको। पहला ऑप्शन तो स्टैंडर्ड ने आपको ये दिया कि आप एक काम करो, अगर आपके पास रिक्वायर्ड इन्फॉर्मेशन निकालना पॉसिबल है, अगर प्रैक्टिकेबिलिटी है कि आप इफेक्टिव इंटरेस्ट रेट वगैरह निकाल सकते हो, क्योंकि अगर कुछ ट्रांजेक्शन कॉस्ट वगैरह भी इनकर हुआ होगा तो आपको इफेक्टिव इंटरेस्ट रेट निकालना होता आपको पता होगा, है ना। तो हमारे पास एक उपाय कि हम बैक डेट में जाएंगे, जिस दिन हमने ट्रांजेक्शन किया था, जिस दिन हमने रियल में इन्वेस्टमेंट किया था, फाइनेंशियल एसेट्स खरीदा था मान लो, उस डेट में जाके हम क्या करेंगे, पूरा अकाउंटिंग करेंगे। और पूरा अकाउंटिंग करके फिर बाद में ट्रांजिशन डेट पे, डेट ऑफ ट्रांजिशन में हम क्या करेंगे, हम उसका वैल्यू डिटरमाइन करेंगे, मेजरमेंट करेंगे। ये एक लॉन्ग प्रोसेस है। एक तो रेट्रोस्पेक्टिवली आप ऐसे कर सकते हो, दूसरा अगर आपके लिए इम्प्रैक्टिकेबल है, अगर आप बोलोगे नहीं यार हम इतना झमेला नहीं पालेंगे, इतना झंझट हमसे नहीं हो पाएगा, तो स्टैंडर्ड आपको एक छूट देता है। वो बोलता है आप एक काम करो, जो date of transition to Ind AS है ना, आज के दिन यानी आज फर्स्ट अप्रैल 2001, जिस दिन आप ओपनिंग इंटरेस्ट बैलेंस शीट बना रहे हो, आज का जो फेयर वैल्यू है उसी को ही डीम्ड वैल्यू मान लो।
जैसे मैंने चार साल पहले एक फाइनेंशियल एसेट खरीदा था, उस टाइम तो मैंने लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट दिखा दिया था एएस थर्टीन के हिसाब से। अब आज फर्स्ट अप्रैल 2001 को सबसे पहले मैं क्लासिफिकेशन करूंगा, तो मैंने क्लासिफिकेशन किया कि ये फाइनेंशियल एसेट को मैं मेजर करूंगा एफबीटीओसीआई में। ये फाइनेंशियल एसेट मेरा क्लासिफिकेशन होगा किसमें, एफबीटीओसीआई अकाउंटिंग लगाऊं, मैं क्लासीफाई करूंगा इसे एफबीटीओसीआई। और इसका जो मैं वैल्यू मेजरमेंट करूंगा, इसका मेरे पास दो उपाय है। एक तो मैं क्या करूंगा, आज के डेट का ही फेयर वैल्यू ले लूंगा, जो मेरा आज का डेट का फेयर वैल्यू है वो मैं डाल दूंगा, बात खत्म। मान लो आज के डेट में उसका फेयर वैल्यू है फाइव लाख रुपीज, तो मैं अपने ओपनिंग इंडेक्स बैलेंस शीट में उस फाइनेंशियल एसेट को फाइव लाख में दिखाऊंगा, पुराना जो वैल्यू वो नहीं दिखाऊंगा, फाइव लाख में दिखाऊंगा। अब बोलोगे आपसे डिफरेंस आएगा कुछ, क्योंकि क्या पता पहले मैंने लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट करके फोर लाख दिखा के रखा था, मान लो पहले मैंने अपने बैलेंस शीट में फोर लाख दिखा के रखा था, अब ओपनिंग इंडेक्स बैलेंस शीट बना रहा हूं तो फेयर वैल्यू आज उसका फाइव लाख है, तो मैंने फाइव लाख रुपीज दिखा दिया, तो वन लाख का डिफरेंस आएगा। तो वन लाख का जो भी डिफरेंस आएगा वो रिटेन अर्निंग से एडजस्ट होगा, हमारा जो इक्विटी है ना, इक्विटी रिटेन अर्निंग से एडजस्ट हो जाएगा। अब मैं फोर लाख से कम कर दूंगा, डी रिकॉग्नाइज कर दूंगा पुराना वैल्यू, फाइव लाख दिखा दूंगा, तो यहाँ तो वन लाख का एसेट बढ़ा है ना, तो वन लाख में रिटेन अर्निंग में डाल दूंगा। स्टेटमेंट ऑफ पीएल तो बनेगा नहीं, जो भी आपका चेंजेस होगा उसका इफेक्ट हम कहाँ दिखाते हैं, रिटेन अर्निंग में दिखाते हैं। तो इसलिए यहाँ पर दो उपाय है। अब इससे रिलेटेड एक क्वेश्चन भी है, इलस्ट्रेशन फिफ्टीन। इस क्वेश्चन में इन्होंने क्या किया, रेट्रोस्पेक्टिवली जो एडजस्टमेंट है वो इन्होंने करा है, जो कि मैं आपको समझा दूंगा, क्योंकि बाकी फेयर वैल्यू में तो कोई टेंशन वाली बात ही नहीं है। क्वेश्चन में आपको मेंशन किया हुआ रहेगा, क्वेश्चन में आपको मेंशन किया हुआ रहेगा कि आपको कौन सा लेना है, क्योंकि वो तो एंटिटी का चॉइस है ना कि एंटिटी क्या लेना चाहती है। एक प्रकार से ये चॉइस दिया गया ind as 101 में कि एंटिटी चाहे तो रेट्रोस्पेक्टिव रीस्टेटमेंट कर सकती है, अगर उनके लिए इम्प्रैक्टिकेबल हो तो ऐसा सिचुएशन में वो क्या करेगी, फेयर वैल्यू लेगी, ऐसा सिचुएशन में वो फेयर वैल्यू लेगी, ठीक है। तो यहाँ पर ध्यान रखना, अगर प्रैक्टिकेबल हो तो आप रेट्रोस्पेक्टिव एडजस्टमेंट ही कीजिए, लेकिन इम्प्रैक्टिकेबल हो तो ही आप फेयर वैल्यू लोगे। तो फेयर वैल्यू लेना तो टेंशन वाली बात ही नहीं, आज का फेयर वैल्यू डिटरमाइन कर लो एज पर ind as 113 और डाल दो, बात खत्म। हाँ, झमेला तो तभी जब हम रेट्रोस्पेक्टिव रीस्टेटमेंट करेंगे, तो वही मैं आपको इलस्ट्रेशन 15 में अभी पढ़ाने वाला हूँ। चलिए हम इलस्ट्रेशन 15 अभी करते हैं, चलिए शुरू करते हैं। First April 2001 Sigma limited issued thirty thousand six percent convertible debentures of face value rupees hundred per debentures at par. कहना क्या चाहता है देखो, फर्स्ट अप्रैल 2001 को, अब मेरी बात सुन लो, फर्स्ट अप्रैल 2001 से ये कंफ्यूज मत होना कि ये ट्रांजिशन डेट है, वो तो मैंने अपने एग्जाम्पल में लिया था, date of transition to Ind AS हमने फर्स्ट अप्रैल 2001 पकड़ा था हमारे एग्जाम्पल में। ये तो भी ICAI का क्वेश्चन है, तो ऐसे यहाँ पर बताएगा date of transition to Ind AS क्या है, किस दिन first Ind AS opening balance sheet बनेगा, क्वेश्चन बताएगा मैं। फिलहाल क्वेश्चन ये कह रहा है कि फर्स्ट अप्रैल 2001 को मैंने कन्वर्टिबल डिबेंचर इशू किया, मैं सिग्मा लिमिटेड हूँ, मैंने कन्वर्टिबल डिबेंचर इशू किया, कितना, थर्टी थाउजेंड डिबेंचर्स और रुपीज हंड्रेड ईच, यानी कितने हो गए थर्टी लाख रुपीज का।
थर्टी लाख रुपीस का मैंने कन्वर्टिबल डिबेंचर इशू किया, मैं सिक्स परसेंट का इंटरेस्ट दूंगा एट पार है। डिबेंचर्स रिडीम होंगे, the debentures are redeemable at a premium of ten percent on thirty first March two thousand five, यानी थर्टी फर्स्ट मार्च 2005 यानी चार साल के बाद, क्योंकि फर्स्ट अप्रैल 2001 को हमने डिबेंचर्स इशू किए और ये रिडीम कब होंगे? थर्टी फर्स्ट मार्च 2005 यानी 2002, 2003, 2004, 2005, चार साल के बाद ये रिडीम होंगे at a premium of ten percent, यानी जो थर्टी लाख रुपीस मैंने लिया है वो तो दूंगा ही, साथ में टेन परसेंट प्रीमियम भी दूंगा, यानी थर्टी प्लस और टेन परसेंट थ्री लाख, थर्टी थ्री लाख मैं टोटल आपको चुकाऊंगा। यानी आज मैं आपसे थर्टी लाख रुपीस ले रहा हूँ, फ्यूचर में मैं आपको सालाना सिक्स परसेंट इंटरेस्ट तो दूंगा ही, थर्टी लाख का सिक्स परसेंट कितना, वन लाख एट्टी थाउजेंड तो मैं फ्यूचर में सालाना आपको दूंगा ही। इसके अलावा मैं क्या करूंगा, फ्यूचर में आपको थर्टी लाख की जगह थर्टी थ्री लाख रुपीस दूंगा, थ्री लाख रुपीस एक्स्ट्रा से प्रीमियम मैं आपको दूंगा। या फिर ये या तो रिडीम होगा और या फिर ये कन्वर्ट हो जाएंगे into ordinary shares at the option of the holder. तो ये होल्डर के पास ऑप्शन है कि वो रिडम्पशन करवाएगा कि कन्वर्ट करवाएगा into equity shares. The interest rate for equivalent debentures without conversion right would have been ten percent. यानी कोई कन्वर्सन राइट अगर नहीं होगा, प्लेन डिबेंचर्स अगर होगा तो उसका टेन परसेंट होता कब, फर्स्ट अप्रैल को ही। यानी ये तब का इंफॉर्मेशन चाहिए हमें ऐसे भी। तो फर्स्ट अप्रैल को अगर मान लो आपका इक्विवेलेंट डिबेंचर्स में आपका इंटरेस्ट क्या रहता, जो आपका प्लेन डिबेंचर्स है उसमें इंटरेस्ट रेट क्या रहता, टेन परसेंट रहता। अब देखो क्वेश्चन है, मैं बता दिया, date of transition to Ind AS क्या बताया, फर्स्ट अप्रैल 2003 है। यानी date of transition to Ind AS है फर्स्ट अप्रैल 2003, मतलब 2003 फोर कंपैरेटिव वाला ईयर होगा जिसमें प्रीवियस ईयर का फाइनेंशियल स्टेटमेंट बनेगा, 2004-5 यहाँ पर क्या होगा, एनुअल फाइनेंशियल स्टेटमेंट बनेगा करंट ईयर। तो हमें कैसे पता चला फर्स्ट अप्रैल 2003, मतलब date of transition to Ind AS, मतलब इस दिन ओपनिंग Ind as बैलेंस शीट बनता है, और ओपनिंग Ind as बैलेंस शीट कब बनता है, प्रीवियस ईयर का फर्स्ट डे में। तो प्रीवियस ईयर का फर्स्ट डे फर्स्ट अप्रैल 2003 को अगर ओपनिंग Ind as बैलेंस शीट बनेगा तो 2003-4 आपका प्रीवियस ईयर होगा, 2004-5 आपका करंट ईयर होगा। सब कुछ बता दे रहा हूं खोल के आपको। Suggest how should Sigma Limited account for this compound financial instrument on the date of transition, present value six percent और टेन परसेंट का मैं दिया हुआ है। पूछा कि कैसे करा जाएगा, तो जैसे कि यहाँ पर देखो दो चीज मैंने आपको समझाया था, ये फाइनेंशियल लायबिलिटी है, मैंने आपको समझाया था। एक तो हम क्लासिफिकेशन करेंगे, कब, जिस दिन ओपनिंग Ind as बैलेंस शीट बनाएंगे उस दिन हम क्लासिफिकेशन करेंगे कि इसको हमें क्या दिखाना है, एफ बी टी पी एल दिखाना है, एफ बी टी ओ सी दिखाना है, क्या दिखाना है, अमोर्टाइज्ड कॉस्ट मेथड लगाना है, वो क्लासिफिकेशन का सारा काम हम करेंगे। और फिर बाद में हम क्या करेंगे, मेजरमेंट दो तरीके से कर सकते हैं, एक तो रेट्रोस्पेक्टिव रीस्टेटमेंट करो और या फिर फेयर वैल्यू। फेयर वैल्यू तो क्वेश्चन में दिया हुआ नहीं, बट रेट्रोस्पेक्टिव रीस्टेटमेंट करना यहाँ पर पॉसिबल लग रहा है क्योंकि डेटा सारा दिया हुआ जो हम कर लेंगे। तो सबसे पहले तो हमें क्या करना है, हमें जिस दिन हम ओपनिंग Ind as बैलेंस शीट बनाएंगे उस दिन का मुझे as per old previous GAAP के हिसाब से, एएस के हिसाब से मुझे जानना है कि क्या कैरिंग अमाउंट है। तो उसके लिए मैं थोड़ा सा वर्किंग करके आपको दिखाता हूं। मैं देखो वो क्या रहा है, पुराने एएस के हिसाब से अगर हम बात करें जीरो या चार साल का टर्म है।
तो मैंने क्या किया, थर्टी लाख रुपीस आपसे उधार लिया है, ठीक है, आपको मैं वन लाख एट्टी थाउजेंड सालाना इंटरेस्ट दूंगा, ठीक है, और लास्ट में मैं आपको थर्टी थ्री लाख रुपीस दूंगा, थर्टी लाख नहीं थर्टी थ्री लाख रुपीस मैं आपको दूंगा। तो पुराना एएस के हिसाब से पता है कोई इफेक्टिव इंटरेस्ट रेट नहीं निकाला जाता था, पर आज की डेट में तो हम क्या करते हैं, नया फाइनेंशियल इंस्ट्रूमेंट के हिसाब से हम क्या करते हैं, इन सबको प्रेजेंट वैल्यू में पुल करते हैं यूजिंग, अ, जो आपका टेन परसेंट रेट है उससे हम पुल करते हैं, और अगर आपका कुछ भी मान लो ट्रांजेक्शन कॉस्ट वगैरह होता है तो हम इफेक्टिव इंटरेस्ट रेट निकालते हैं, वो सारा काम करते हैं। पर पहले के जमाने में ये सब कुछ भी नहीं हुआ करता था, ठीक है। तो पहले के जमाने में हम क्या करते, जो इंटरेस्ट हमारा हम देंगे वही सीधा इंटरेस्ट एक्सपेंस दिखा दिया जाता था, तो यही सीधा हर साल इंटरेस्ट एक्सपेंस दिखा दिया जाएगा, ये सारा इंटरेस्ट एक्सपेंस दिखा दिया जाएगा। अब मेरी बात सुनो, जीरो ईयर क्या है, फर्स्ट अप्रैल 2001 जिस दिन इंस्ट्रूमेंट इशू हुआ, thirty first March two thousand two first year का होगा, thirty first March two thousand three second year का होगा। तो कहने का मतलब date of transition to Ind AS हमारा थर्टी फर्स्ट मार्च 2003 यानी फर्स्ट अप्रैल 2003 है। तो हमें यहाँ का कैरिंग अमाउंट जानना पड़ेगा, यानी थर्टी फर्स्ट मार्च 2003 का अगर आप कैरिंग अमाउंट जान जाओगे, फाइनेंशियल लाइबिलिटी का क्या है, जो आपका, अ, डिबेंचर्स उसका क्या कैरिंग अमाउंट है, तो आपको पता चल जाएगा कि ओल्ड एएस के हिसाब से क्या कैरिंग अमाउंट है। तो हम पता है क्या करते हैं, पुराने एएस में हम क्या करते थे, अगर मान लो थर्टी लाख रुपीस आपने आज डिबेंचर दिखा के रखा हुआ है, फ्यूचर में आपको उससे ज्यादा देना है, तो हम क्या करते हैं, स्ट्रेट लाइन बेसिस में हम उसे हम खर्चा दिखा देते, बोरिंग कॉस्ट, और कैपिटलाइज करते जाते। जैसे कहने का मतलब मैंने तो आज थर्टी लाख रुपीस लिए है, तो मैं आज एंट्री तो यही पास करूंगा, bank account debit to debentures thirty lakh का, है ना, पुराने एएस के हिसाब से। बट फ्यूचर में तो मुझे थर्टी थ्री लाख रुपए चुकाना है, यानी देखा जाए तो फ्यूचर में मुझे थर्टी लाख नहीं थर्टी थ्री लाख चुकाना है, थ्री लाख एक्स्ट्रा चुकाना है। तो ये थ्री लाख को हम क्या करते हैं, over the period of the debenture का जो टर्म है हम उसे कैपिटलाइज कर देते हैं, एमोटाइज करते हैं। तो हम कैसे करेंगे, हम हर साल क्या करेंगे, फर्स्ट ईयर में भी हम क्या करेंगे, थ्री लाख है, चार सालों में बटेगा, तो हर साल सेवेंटी फाइव थाउजेंड रुपीज हम क्या करेंगे, हम बोरिंग कॉस्ट का खर्चा दिखाएंगे, लाइबिलिटी में कैपिटलाइज करेंगे। तो यहां पर भी क्या होगा, बोरिंग कॉस्ट टू डिबेंचर दिखा दिया जाएगा, कितने का, पॉइंट सेवन फाइव लाख का। और यहां पर भी, यहां पर भी हम क्या करेंगे, बोरोइंग कॉस्ट टू डिबेंचर दिखा देंगे पॉइंट सेवन फाइव लाख का। समझ आया? तो ऐसे करके हम क्या करेंगे, थर्टी लाख जो है इसमें हर साल डिबेंचर पॉइंट सेवन फाइव लाख से बढ़ जाएगा, तो यहाँ पर होगा थर्टी पॉइंट सेवन फाइव लाख, यहाँ पर होगा थर्टी वन पॉइंट फाइव लाख, फिर यहाँ पर होगा थर्टी टू पॉइंट टू फाइव लाख, फिर यहाँ पर अल्टीमेटली थर्टी थ्री लाख हो जाएगा और लास्ट में थर्टी थ्री लाख चुका देंगे। तो इस तरीके से हम ओल्ड एएस में करते थे। तो आप बताओ उस हिसाब से आपका सेकेंड ईयर एंड में कैरिंग अमाउंट ऑफ डिबेंचर क्या होगा?
क्या होगा मुझे बताओ, 30 लाख है ही, प्लस पॉइंट सेवन फाइव लाख दो बार होगा, है ना, यानी 31.5 लाख आपका कैरिंग अमाउंट ऑफ डिबेंचर होगा, जो मैंने तरीके से आपको निकाल के सिखाया। 75,000, 75,000 हर साल हम ऐड करते जाएंगे। तो मुझे ये समझ में आया कि 31 मार्च 2003 को मेरा कैरिंग अमाउंट ऑफ डिबेंचर कितना है, 31,50,000 है, यानी 1 अप्रैल 2003, 31 मार्च 2003 यानी 1 अप्रैल 2003 उस दिन मेरा कैरिंग अमाउंट ऑफ डिबेंचर रहेगा 31,50,000। तो वही मैंने किया, देखो carrying amount of debenture on transition date, ये एज पर ईयर्स है, ठीक है, प्रीवियस गैप भी लिख सकता हूं मैं यहाँ पर, प्रीवियस गैप के हिसाब से, एएस के हिसाब से आपका कैरिंग अमाउंट ऑफ डिबेंचर कब, ट्रांजिशन डेट को, यानी 31 मार्च 2003, 1 अप्रैल 2003 को, है ना, आपका क्या रहेगा 30 लाख तो है ही, प्लस देखो, अ, 3 लाख जो है उसका 2 साल का हिस्सा 1,50,000 हमने जोड़ दिया, जो कि मैंने 2 साल का हिस्सा जोड़ा था यहाँ पर। तो अब आई थिंक आपको समझ में आ गया कि 31,50,000 कैसे आ गया। अब ये तो कैरिंग अमाउंट आ गया हमारा। अब हमें क्या करना है, ये हमारे बैलेंस शीट में दिख रहा होगा, जो एएस के हिसाब से हमने बैलेंस शीट बनाया है, ओल्ड एएस के हिसाब से बैलेंस शीट बनाया है, उसमें ये कैरिंग अमाउंट हमारे बैलेंस शीट में दिख रहा होगा। अब हम इसे नहीं ले सकते, हमें क्या करना पड़ेगा, हम इंडेक्स बना रहे, ओपनिंग इंडेक्स बैलेंस शीट बना रहे, तो क्या ये फिगर ले, ये फिगर नहीं ले सकते। दो उपाय है, एक तो फेयर वैल्यू लो, फेयर वैल्यू दिया होगा ना, ये रेट्रोस्पेक्टिवली रीस्टेटमेंट करो। तो रेट्रोस्पेक्टिवली रीस्टेटमेंट करने के लिए हमें बैक डेट में जाना पड़ेगा। बैक डेट यानी कब, जिस दिन हमने डिबेंचर इशू किया था, 1 अप्रैल 2001 को। तो देखो 1 अप्रैल 2001 को हम हिसाब लगाएंगे कि हमारा अल्टीमेटली, अ, जो डिबेंचर इशू किया उसके अंदर लाइबिलिटी कंपोनेंट कितना, इक्विटी कंपोनेंट कितना, वो सारा हिसाब लगाएंगे। तो हम बैक डेट में जा रहे हैं 1 अप्रैल 2001, जिस दिन हमने डिबेंचर इशू किया उस दिन हम बैठ के देखेंगे। तो उस दिन हम बैठ गए और हमने देखा कि आगे जाके 4 साल तक 1,80,000 दिया जाएगा और एंड में 33 लाख दिया जाएगा। तो ये फ्यूचर के कैश आउटफ्लोज हैं, है ना, हर साल का इंटरेस्ट और एंड में 33 लाख। अब इन सबको हम क्या करेंगे, प्रेजेंट वैल्यू में पुल करेंगे। कौन से रेट से, 10% रेट, जो कि आपका रेट ऑफ इंटरेस्ट है, ये आपका दिया हुआ क्वेश्चन में देखिए आप कहां पर गया, ये देखिए इंटरेस्ट रेट है इक्विवेलेंट डिबेंचर, प्लेन डिबेंचर का जिसमें कन्वर्सन राइट ना हो 10%, तो इसी 10% से हम पुल करेंगे। अब मैंने क्या किया, क्वेश्चन है जबकि हमें दिया हुआ 10% के मामले में ये चारों दिया हुआ है, तो 4 साल का कैपिटलाइज फिगर आता है 3.17। तो मैंने क्या किया, या तो आप सीधा इसको पुल कर लेना कैलकुलेटर में, मैंने क्या किया 1,80,000 में 3.17 लगा दिया क्योंकि 4 बार है, और थर्टी थ्री लाख तो एक ही बार है, इसमें लास्ट ईयर का पॉइंट सिक्स एट लगा दिया, तो मेरा इससे आ गया two eight one four six double zero. यही मेरा देखा जाए तो present value future cash outflow है। तो जो present value future cash outflow अपने फाइनेंशियल इंस्ट्रूमेंट में पड़ा है, ये क्या मेरा लाइबिलिटी कंपोनेंट है। तो two eight one four six double zero back date में जाके मुझे पता चला ये मेरा लाइबिलिटी कंपोनेंट। तो देखो फर्स्ट अप्रैल 2001 को मेरा क्या रहेगा, डेट कंपोनेंट यानी लाइबिलिटी कंपोनेंट मेरा इतना रहेगा और मेरा इक्विटी कंपोनेंट इतना रहेगा। तो मैं डिबेंचर्स को दो हिस्से में दिखाऊंगा, इक्विटी के अंदर डिबेंचर्स में दिखाऊंगा two eight one, sorry equity के अंदर डिबेंचर्स दिखाऊंगा one eight five four double zero का, और लाइबिलिटी के अंदर डिबेंचर्स दिखाऊंगा two eight one four six double zero का। अल्टीमेटली ये हो जाएगा हमारा थर्टी लाख। अब मुद्दा ये है कि हमें फर्स्ट अप्रैल 2001 में थोड़े ना हम ओपनिंग इंडेक्स बैलेंस शीट बना रहे हैं, हम तो कब बना रहे हैं, हमारा ओपनिंग इंडेक्स बैलेंस शीट कब बनेगा, फर्स्ट अप्रैल 2013 को, दो साल के बाद। फर्स्ट अप्रैल 2001 में नहीं बनेगा, फर्स्ट अप्रैल 2003 का दो साल के बाद हमें बनाना है। तो आपने पढ़ा था कि इक्विटी का फिगर तो वैसा का वैसा रहता है, क्योंकि इक्विटी में रीमेजरमेंट नहीं होता है, फाइनेंशियल इंस्ट्रूमेंट में अच्छे से पढ़ा हुआ है। अगर आपको रिवीजन वीडियो भी देखना है तो यूट्यूब में आप रिवीजन वीडियो देख सकते हो, बाकी क्लास में तो मैंने पूरे अच्छे से डिटेल में खोल के पढ़ाया हुआ है। तो यहाँ पर आप देखिए इक्विटी रीमेजरमेंट होता नहीं है, वो तो इक्विटी में चला गया, तो ये वैसा का वैसा दो साल के बाद भी अगर आप झांकोगे तो इक्विटी तो वैसा का वैसा ही मिलेगा, लेकिन जो आपका लाइबिलिटी है ये वैसा का वैसा नहीं रहेगा, इस पर हर साल इंटरेस्ट चढ़ेगा। जो इफेक्टिव इंटरेस्ट रेट जो हमारा रहेगा कौन सा, टेन परसेंट से खींचा तो टेन परसेंट इसमें हर साल इंटरेस्ट चढ़ेगा और जो भी पेमेंट हम करेंगे वो माइनस होगा। तो देखिए हमने टेन परसेंट से खींचा था ना, तो अब देखिए हम फर्स्ट ईयर में क्या करेंगे, two eight one four six double zero हमारा जीरो ईयर का लाइबिलिटी का वैल्यू है, इस पर टेन परसेंट इंटरेस्ट चढ़ा दिया हमने, minus one lakh eighty thousand first year में पेमेंट कर देंगे, माइनस कर दिया। फिर सेकेंड ईयर पे इस पर इंटरेस्ट चढ़ा देंगे one point eight one zero, minus कर देंगे एक लाख अस्सी हज़ार हम माइनस कर देंगे। तो सेकेंड ईयर का हमारा वैल्यू आता है three zero two seven double six triple six. मतलब हमने क्या किया, पहले बैक डेट में जाके हिसाब किया, फिर बाद में उस पर जो भी आपका इंडेक्स लगना, इंडेक्स के हिसाब से इंटरेस्ट चढ़ाया, पेमेंट माइनस किया, तो सेकंड ईयर का हमारा वैल्यू आ गया three zero two seven triple six. यानी देखा जाए तो आपका जो डेट कंपोनेंट होगा फर्स्ट अप्रैल 2003 को, कब, फर्स्ट अप्रैल 2003 को जिस दिन आप ओपनिंग इंडेक्स बैलेंस शीट बनाओगे उस दिन आपका डेट कंपोनेंट क्या होगा, जो ओपनिंग वैल्यू उसमें इंटरेस्ट चढ़ाओगे पेमेंट माइनस करोगे, इंटरेस्ट चढ़ाओगे पेमेंट माइनस करोगे, आपका डेट कंपोनेंट इतने का होगा और इक्विटी कंपोनेंट तो ये रहेगा। तो ये आपकी फिगर है कब के, date of transition to Ind AS का ये फिगर है, ये फिगर आपका बैलेंस शीट में आना चाहिए। अब ये बैलेंस शीट जो है मैं काम करता हूं, मैं इसको करता हूं रब, मैं आपको करके दिखाता हूं, वो ज्यादा आपके लिए ज्यादा बेहतर रहेगा, सही रहेगा। देखो ओपनिंग इंडेक्स बैलेंस शीट में बोलूंगा, सबसे पहले पुराना एएस के हिसाब से बैलेंस शीट में क्या डेटा था, मान लो पहले ओल्ड एएस था, है ना, मान लो एएस के हिसाब से बैलेंस शीट था, एएस के हिसाब से, एएस के हिसाब से बैलेंस शीट था, उसमें क्या फिगर था, thirty one lakh fifty thousand था। तो पहले दिख रहा था डिबेंचर्स लाइबिलिटी के अंदर।
पहले आपका वैल्यू दिख रहा था thirty one lakh fifty thousand, हम ये वैल्यू नहीं दिखाएंगे, हम इसको डी रिकॉग्नाइज करेंगे, तो इसको मैं ब्रैकेट में डाल देता हूँ, ठीक है। इसको हम करेंगे डी रिकॉग्नाइज, इसको डी रिकॉग्नाइज करेंगे क्योंकि अब ये हटाएंगे, इसकी जगह पे हम दिखाएंगे डिबेंचर्स कितने का, डिबेंचर्स दो अलग अलग दिखाएंगे, जो ये वैल्यू है ना और ये वाला one eight five four double zero का इक्विटी के अंदर डिबेंचर्स दिखाएंगे और लाइबिलिटी के अंदर दिखाएंगे three zero two seven triple six. यानी कहने का मतलब ये डी रिकॉग्नाइज होगा और ये दोनों रिकॉग्नाइज होगा हमारा। तो हो गया रेट्रोस्पेक्टिव रीस्टेटमेंट, पुराना वाला हटा दिया, नया जो फिगर आज के डेट में होना चाहिए वो डाल दिया, और जो भी डिफरेंस होगा वो प्लस हो या माइनस हो वो रिटेन अर्निंग में हम एडजस्ट कर देंगे। तो अब देखिए हमने क्या किया, हम three zero two seven triple six का लाइबिलिटी दिखा रहे हैं डिबेंचर्स में, plus one eight five four double zero का हम इक्विटी के अंदर डिबेंचर्स दिखा रहे हैं, ये टोटल हम दिखा रहे हैं, और डी रिकॉग्नाइज कितना कर रहे हैं, thirty one lakh fifty thousand कर रहे हैं, तो difference six three zero double six का आ रहा है, तो ये रिटेन अर्निंग में जाएगा। तो डिफरेंस में क्या आ रहा है आपका, आप जितना लाइबिलिटी डी रिकॉग्नाइज करो उससे ज़्यादा रिकॉग्नाइज करो तो रिटेन अर्निंग में लॉस आएगा। आप देख लो अब आपका बैलेंस शीट मैच करेगा। इसको आपको क्या करना है, माइनस कर देना है, क्योंकि हम ये क्या कर रहे हैं, हम डी रिकॉग्नाइज कर रहे हैं, इसे हम डी रिकॉग्नाइज कर रहे हैं। पुराना जो दिखाया हुआ था वो डी रिकॉग्नाइज हो रहा है और ये नया से हम रिकॉग्नाइज है ना, और ये बैलेंसिंग फिगर हो गया। तो हमारा ये देखो, अब मैंने आपको समझा दिया, यानी ओपनिंग इंडेक्स बैलेंस शीट में ये तीन चीजें आएगी देखा जाए तो, और ये तीन चीजों को देख लो, ये तो हट जाएगा, ये तो हट जाएगा आपका, ये तीन चीजें आएगा और ये तीन चीजों का इफेक्ट भी thirty one lakh fifty thousand ही हो रहा है। देख लो आप, one eight five four double zero plus three zero two seven triple six minus six three zero double six, thirty one lakh fifty thousand ही होगा, क्योंकि हमें जितना उड़ाना है उतना ही तो हमारा इफेक्ट जाना चाहिए। तो जो भी बैलेंसिंग फिगर का इफेक्ट होगा वो रिटेन अर्निंग में एडजस्ट कर दोगे आप। तो अब आपका ये नया फिगर चलेगा आगे जाके, ये वाला और ये वाला। तो आपको समझ में आया? हाँ एकदम अच्छे से समझ में आ गया हमें। तो ये क्वेश्चन मैंने पूरा करवा दिया आपको यहाँ पर। यानी यहाँ पर हम क्या कर रहे हैं, रेट्रोस्पेक्टिव रीस्टेटमेंट कर रहे हैं। उसके लिए मैंने आपको सबसे पहले क्या बोला, आप कैरिंग अमाउंट निकालो, डिबेंचर्स पुराना वाला कैरिंग अमाउंट निकाल लिया। अब रेट्रोस्पेक्टिवली हम बैक डेट में जाके फर्स्ट अप्रैल 2001 को मैंने लाइबिलिटी निकाला और इक्विटी निकाला, क्योंकि थर्टी लाख का ये लाइबिलिटी तो बचा हुआ इक्विटी होगा, ये निकाल लिया मैंने। अब क्या करूं, इक्विटी तो वैसा का वैसा ही रहेगा दो साल के बाद भी ओपनिंग इंटरेस्ट बैलेंस शीट में, लाइबिलिटी में इंटरेस्ट चढ़ेगा, पेमेंट माइनस होगा करके ये वाला दो फिगर आ गया, ये दो फिगर रिकॉग्नाइज कर दो, पुराना वाला हटा दो, रिटेन अर्निंग में डिफरेंस आ जाएगा, बात खत्म। अब ऑल्टरनेटिव टू क्या है, आप फाइनेंशियल एसेट या फाइनेंशियल लाइबिलिटी को फेयर वैल्यू में भी दिखा सकते हो, बट फेयर वैल्यू तो यहाँ पर करने को बोला नहीं, तो आवश्यकता नहीं है। अगर फेयर वैल्यू दिया हुआ रहता तो उस हिसाब से भी हम दिखा देते, जो एंटिटी का चॉइस है। अगर इम्प्रैक्टिकेबल होता तो फेयर वैल्यू में दिखाते, यहाँ पर तो प्रैक्टिकेबल है, पॉसिबल है, तो हमने पॉसिबिलिटी के हिसाब से हमने ये बैलेंस बना लिया, बात खत्म, simple as simple as that. तो ये क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में आठ नंबर का क्वेश्चन ये पूछा जा सकता है और मैंने आप लोग को ये क्वेश्चन अच्छे से करवा दिया। अब मैं आपको बस एक चीज़ बता देता हूँ, आप एग्जाम में इफ पॉसिबल फॉर यू आप थोड़ा सा इस स्टेटमेंट बेसिस में भी आप लिख दीजिएगा। मैंने इसको बैलेंस शीट अप्रोच से समझा दिया है, आपके लिए अगर पॉसिबल हो तो आप इसको स्टेटमेंट हिसाब से लिख दीजिएगा, मैं यहाँ पर छोड़ दे रहा हूँ, ठीक है। बाकी आपको मेरे क्वेश्चन बैंक में दिख जाएगा ये। देखो यहाँ पर वही लिखा जो मैंने किया है, टी रिकॉग्नाइज करो डिबेंचर थर्टी वन लाख फिफ्टी थाउजेंड से, क्या नहीं किया, ये रहा, किया मैंने, मैंने प्रैक्टिकली समझाया। फिर इन्होंने क्या बोला, three zero two seven triple six का रिकॉग्नाइज करो, ये रहा, मैंने किया three zero two seven triple six का डिबेंचर। फिर इक्विटी कंपोनेंट में भी आप one eight five four double zero का रिकॉग्नाइज करो, मैंने ये रख किया यहाँ पर भी, और डिफरेंस जो है ये रिटेन अर्निंग में डेबिट करो, ये भी हमने किया। तो जो इन्होंने लिख रखा हुआ है ना वो मैंने करा भी, ऐसा नहीं, नहीं किया। और ये आठ नंबर का क्वेश्चन है, तो जो मैंने पांच टॉप क्वेश्चन बोला इसके अंदर, इलस्ट्रेशन फिफ्टीन, सिक्सटीन, सेवनटीन और टीवाईके का क्वेश्चन फाइव सिक्स, उसमें से एक क्वेश्चन मैंने करवा भी दिया आपको। एंड बहुत ही जरूरी है, बहुत ही इंपॉर्टेंट था फाइनेंशियल इंस्ट्रूमेंट का टॉपिक, वो मैंने आपको करवा दिया अच्छे से। अब एक और इंपॉर्टेंट टॉपिक है, दैट इज गवर्नमेंट लोन्स। मैं गवर्नमेंट ग्रांट की बात नहीं कर रहा, मैं बात कर रहा हूँ गवर्नमेंट लोन्स की, यानी गवर्नमेंट कितनी बार हमें लोन देता है डिस्काउंटेड रेट पे, यानी कंसेशनल इंटरेस्ट रेट पे लोन देता है, तो उसका अकाउंटिंग ट्रीटमेंट एएस में क्या होता था वो डिस्कस करेंगे, इंड एस में क्या हमें करना है वो हम डिस्कशन करेंगे अभी। चलिए point number two, government loans का हम अच्छे से डिस्कशन करते हैं। गवर्नमेंट लोन्स की बात करो, मैं एंटायरली गवर्नमेंट ग्रांट की बात नहीं कर रहा। गवर्नमेंट लोन्स का मतलब गवर्नमेंट हमें लोन दे रही है। मान लो फॉर एग्जांपल गवर्नमेंट ने मुझे दस लाख रुपए का, टेन लाख रुपए का गवर्नमेंट ने मुझे लोन दिया, और उन्होंने जो मुझे लोन दिया इंटरेस्ट फ्री लोन दिया, या फिर मान लो दो तीन परसेंट का इंटरेस्ट लिया, जबकि मार्केट में इंटरेस्ट रेट है टेन परसेंट, बट गवर्नमेंट ने मुझे लोन दिया है, या तो इंटरेस्ट फ्री लोन दिया है या फिर मान लो फाइव परसेंट इंटरेस्ट लिया उन्होंने, तो क्या कंसेशनल दे रहे हैं? हाँ, मार्केट में, मार्केट में जबकि रेट है टेन परसेंट और गवर्नमेंट मुझे फाइव परसेंट में लोन दे रही है, तो मतलब कहीं ना कहीं गवर्नमेंट ने मुझे कम इंटरेस्ट रेट मेरे से लिया, डेट मीन्स कुछ पार्ट उसमें गवर्नमेंट ग्रांट भी है। बट अगर मैं पुराने ओल्ड अकाउंटिंग स्टैंडर्ड की बात करूं, प्रीवियस गैप की बात करें, तो वहां पर हम जितना, अगर मान लो गवर्नमेंट ने हमें टेन लाख रुपीस लोन दिया, भले सस्ते दाम में लोन दिया हो, हम उसे गवर्नमेंट ग्रांट नहीं मानते थे, हम सीधा उसे लोन ही मानते थे टेन लाख रुपीस का। और जो इंटरेस्ट, मतलब जो इंटरेस्ट हमसे गवर्नमेंट ले रही है वो इंटरेस्ट एक्सपेंस हम हर साल दिखाते थे, बात खत्म। जैसे मान लो फॉर एग्जाम्पल पुराने एएस की बात करूं, आप गवर्नमेंट हो, आपने मुझे टेन लाख रुपीस लोन दिया है और आप मेरे से फोर परसेंट इंटरेस्ट मांग रहे हो, जबकि मार्केट में रेट है टेन परसेंट, तो टेन लाख का फोर परसेंट आप मेरे से कितना मांग रहे हो, फोर्टी थाउजेंड सालाना मांग रहे हो। तो मैं शुरुआत में दिखा दूंगा bank account debit to loan, पूरा टेन लाख का लोन दिखा दूंगा, और हर साल जो मैं आपको फोर्टी थाउजेंड इंटरेस्ट दे रहा हूँ वही मैं सीधा इंटरेस्ट एक्सपेंसेस टू लोन दिखाऊंगा मैं, और एंड में जब टेन लाख पे कर दूंगा टेन लाख दिखा दूंगा। तो ये पुराना ओल्ड अकाउंटिंग स्टैंडर्ड में ऐसा अकाउंटिंग होता था। बट आपको पता होगा अगर आपने इंडस ट्वेंटी पढ़ा है, इंडस ट्वेंटी में हम ऐसा नहीं करते। इंडस ट्वेंटी में हम क्या करते हैं, वहां पर हम सेग्रीगेट करते हैं।
हम गवर्नमेंट ग्रांट को अलग से निकालते हटा के, और बाकी जो लोन का पार्ट है उसको हम अलग से निकालते, सेपरेट किया जाता है। यानी कुछ पोर्शन को सेपरेट करके लोन माना जाता है जिसपे ind as 109 लगता है फाइनेंशियल इंस्ट्रूमेंट, और कुछ पार्ट को सेपरेट करके उसको गवर्नमेंट ग्रांट माना जाता है। हम उसके लिए क्या करेंगे, जितना भी फ्यूचर का आउटफ्लो है, जैसे मुझे अगर आपको 4 साल तक 40,000, 40,000, 40,000, 40,000 इंटरेस्ट देना है और एंड में 10 लाख रुपीस देना है और मार्केट रेट ऑफ इंटरेस्ट 10% है, तो सबको 10% से पुल करूंगा, जो प्रेजेंट वैल्यू आएगा वही लोन होगा, बाकी का रिमेनिंग जो है वो मेरे लिए क्या ग्रांट है, उसको मैं ग्रांट को अलग से दिखाता हूं, लोन को मैं अलग से दिखाता हूं। तो यहां पर देखो कॉन्ट्राडिक्ट हो रहा है, एएस का अकाउंटिंग कुछ अलग है, ind as का अकाउंटिंग कुछ अलग है। तो ऐसा सिचुएशन में मान लो अगर आपका कोई लोन आज भी 31 मार्च को या फिर date of transition to Ind AS, जिस दिन आप ओपनिंग ind as बैलेंस शीट बना रहे हो, उस दिन आपका बैलेंस शीट में जो लोन दिख रहा होगा गवर्नमेंट लोन, वो तो एज पर अकाउंटिंग स्टैंडर्ड बना हुआ है। मुझे तो अभी ओपनिंग ind as बैलेंस शीट बनाना है, मेरा बैलेंस शीट तो ind as के हिसाब से होना चाहिए, तो मैं क्या करूं? तो इसमें स्टैंडर्ड आपको दो बात कहता है। वो कहता है आप एक काम करो, अगर आपके लिए प्रैक्टिकेबल है, अगर आप रिक्वायर्ड इंफॉर्मेशन ऑब्टेन करा हुआ है आपने जब आपको लोन मिला था, यानी जब मान लो आज से 2-3 साल पहले आपको लोन मिला था, उस वक्त क्या रेट ऑफ इंटरेस्ट था मार्केट का, अगर सारा रिक्वायर्ड इंफॉर्मेशन ऑब्टेनेबल है तब तो आप रेट्रोस्पेक्टिव रीस्टेटमेंट करो, रेट्रोस्पेक्टिव रीस्टेटमेंट करो। और अगर आपके पास ऑब्टेनेबल नहीं है, रिक्वायर्ड इंफॉर्मेशन आप ऑब्टेन नहीं कर सकते, तो ऐसा सिचुएशन में आप क्या करो, जितना एएस के हिसाब से गवर्नमेंट लोन दिख रहा है उतना ही दिखाओ, बट आगे से प्रोस्पेक्टिवली आप क्या करो, ind as 109 अप्लाई करो। मुझे पता आपको थ्योरेटिकली बोलने पर समझ नहीं आया, पर अभी मैं आपको एग्जाम्पल कराऊंगा तो आपको पूरा खुल के क्लियरली आपको समझ में आएगा, टेंशन की कोई बात नहीं। मैं आपको दो एग्जाम्पल कराऊंगा, एक तो एग्जाम्पल कराऊंगा और एक इलस्ट्रेशन के अंदर जो पार्ट है वो दोनों कराऊंगा। उससे दोनों अप्रोच जो गवर्नमेंट लोन के अंदर दो तरीका है, दो ऑप्शन है, वो दोनों ऑप्शन आपका क्लियर हो जाएगा एकदम अच्छे तरीके से। चलो देखो, मान लो 2002 में, इन 2002 कंपनी ने रिसीव किया लोन 1.25 करोड़ का at below market rate of interest from government. मैं कंपनी हूं, मुझे 1.25 करोड़ का लोन मिला है 2002 में और ये मार्केट रेट ऑफ इंटरेस्ट से कम दाम में मुझे मिला है। आगे अमाउंट रिपे कब करना है, 31 मार्च 2009 को मुझे आपको रिपेमेंट करना है गवर्नमेंट को 1.25 करोड़। तो यहाँ पर क्या ग्रांट है, देखा जाए तो ind as की भाषा में समझे तो ग्रांट है, क्योंकि below market rate of interest, जो मार्केट का रेट ऑफ इंटरेस्ट है उससे कम दाम में लोन मिला है। आगे देखते हैं, date of transition to Ind AS क्या है, 1 अप्रैल 2005। ये इस दिन आपका ओपनिंग ind as बैलेंस शीट बनेगा, क्योंकि ये date of transition to Ind AS है, इस दिन आपका ओपनिंग ind as बैलेंस शीट बनेगा। और उस दिन कैरिंग अमाउंट ऑफ लोन जो है 1 करोड़ है एज पर अकाउंटिंग स्टैंडर्ड। इस दिन आपका ये क्या हो गया, एज पर अकाउंटिंग स्टैंडर्ड हो गया। मैं लिख देता हूँ यहाँ पर एज पर प्रीवियस गैप या अकाउंटिंग स्टैंडर्ड, दोनों लिख सकते हैं, मैंने लिख दिया, एस लिख दिया।
है ना, एज पर एएस। कंपनी ए ने अकाउंट किया इस लोन को इक्विटी, हालाँकि एएस के हिसाब से भी लाइबिलिटी होता पर फिर भी क्वेश्चन ये एग्जांपल भी बुक में है, तो उन्होंने इसे इक्विटी किया। तो हम सबसे पहले क्लासिफिकेशन करेंगे एज पर इंड एएस। तो मेरी बात सुनो, डेट ऑफ ट्रांजिशन में आपको इसे क्लासीफाई करना है, ये इक्विटी या लाइबिलिटी है। अगर ये गवर्नमेंट लोन आपका फ्यूचर में पेएबल है तो डेट मीन्स ये इक्विटी है, नहीं है, ये लाइबिलिटी है। क्यों? क्योंकि थर्टी फर्स्ट मार्च 2009 को मुझे चुकाना पड़ेगा, मेरे पे ऑब्लिगेशन है टू पे कैश, है ना, मुझे फ्यूचर में पैसा देना 1.25 करोड़। तो देखा जाए तो फाइनेंशियल इंस्ट्रूमेंट में पड़ा है, जहां पर भी हमारा ऑब्लिगेशन है टू पे इन फ्यूचर, वो हमारा फाइनेंशियल लाइबिलिटी होता है, इक्विटी नहीं होता। इक्विटी का मतलब हमारा डिस्क्रिशन रहता है, हम पे करेंगे कि नहीं करेंगे, पर यहाँ पर तो हमें देना ही पड़ेगा, वापस से लौटाना ही पड़ेगा पैसा। तो ये सबसे पहली बात, ये इक्विटी नहीं है, ये लो, ये फाइनेंशियल लाइबिलिटी है। तो वही हम पहले क्लासिफिकेशन करेंगे। सिंस अमाउंट आपका रिपेबल होगा थर्टी फर्स्ट मार्च 2009 को, तो हम क्या करेंगे, इसे फाइनेंशियल लाइबिलिटी मानेंगे। और date of transition to Ind AS में, यानी फर्स्ट अप्रैल 2005 को, जिस दिन आपका ओपनिंग इंडेक्स बैलेंस शीट बनेगा, उस दिन हम इसे क्लासीफाई करेंगे as what, as financial liability हम इसे क्लासीफाई करेंगे, जो कि हम फाइनेंशियल इंस्ट्रूमेंट्स में हमने पढ़ रखा हुआ है। इसलिए कंपनी को क्या करना पड़ेगा, रिक्लासीफाई करने का करना पड़ेगा। जो अभी ये इक्विटी में दिखा के रखा है ना गवर्नमेंट लोन को, इसे इक्विटी से निकाल के फाइनेंशियल लाइबिलिटी में डालना पड़ेगा। मान लो एएस के हिसाब से अगर आपने इक्विटी में दिखा के रखा है, आप इक्विटी में नहीं दिखा सकते, आपको क्लासीफाई करके इसको फाइनेंशियल लाइबिलिटी बनाना पड़ेगा। अब दूसरी बात हम क्या करते हैं पता है, हम फाइनेंशियल लाइबिलिटी तो इसको दिखा देंगे। एक अप्रोच ये कहता है अगर आप रेट्रोस्पेक्टिव रीस्टेटमेंट करोगे अच्छी बात है, आप करो, और अगर आप रेट्रोस्पेक्टिव रीस्टेटमेंट नहीं करना चाहते तो ऐसे सिचुएशन में आप क्या करो, जो आपका एज पर अकाउंटिंग स्टैंडर्ड जो आपका कैरिंग अमाउंट ऑफ लोन दिख रहा है ना, ये देखो जो आपका कैरिंग अमाउंट ऑफ लोन दिख रहा है एज पर अकाउंटिंग स्टैंडर्ड कितना दिख रहा है, यानी आपका पुराना बैलेंस शीट में 1 करोड़ का कैरिंग अमाउंट ऑफ लोन दिख रहा है, आप अपने नए बैलेंस शीट में भी 1 करोड़ ही दिखाओ। मतलब हाँ, मतलब ओपनिंग इंडेक्स बैलेंस शीट बनाओगे वहां पर भी आप 1 करोड़ दिखाओ तो उससे कोई फर्क नहीं आएगा, कोई रिटेन अर्निंग में इफेक्ट नहीं जाएगा, क्योंकि पहले भी 1 करोड़ दिख रहा था, अभी भी 1 करोड़ दिखेगा। कब? अगर आपको रेट्रोस्पेक्टिव रीस्टेटमेंट नहीं करना है तो। रेट्रोस्पेक्टिव रीस्टेटमेंट पता है हम कब करते हैं? जब हमारे पास जितना रिक्वायर्ड इन्फॉर्मेशन हमें चाहिए वो अगर ऑब्टेनेबल है तब हम रेट्रोस्पेक्टिव रीस्टेटमेंट करते हैं। मान लो अगर हम रेट्रोस्पेक्टिव रीस्टेटमेंट नहीं करना चाहते, हमें बस क्लासिफिकेशन प्रॉपर करना पड़ेगा। अगर वो क्लासीफाई एज फाइनेंशियल लाइबिलिटी होगा तो इक्विटी की जगह हम फाइनेंशियल लाइबिलिटी दिखाएंगे। और दूसरी बात हम क्या करेंगे, हम उसी वैल्यू को कोई चेंज नहीं करेंगे, कोई बदलाव नहीं करेंगे, उसी वैल्यू को ही हम क्या करेंगे, लोन दिखा देंगे। ऐसा क्यों करने को बोल रहे हैं? स्टैंडर्ड बोलता है कि अगर आप रेट्रोस्पेक्टिव रीस्टेटमेंट नहीं करोगे हम आपको गवर्नमेंट ग्रांट अलग से दिखाने को नहीं देंगे।
अगर आप मान लो यहाँ पर आप पूरा इससे थोड़ा भी कम दिखाओगे तो बाकी तो गवर्नमेंट ग्रांट हो जाएगा। तो स्टैंडर्ड बोलता है गवर्नमेंट ग्रांट दिखाने को नहीं दिया जाएगा। अब आपको अगर गवर्नमेंट ग्रांट अलग से दिखाना है तो आप रेट्रोस्पेक्टिव रीस्टेटमेंट करो, और अगर आपको गवर्नमेंट आप रेट्रोस्पेक्टिव रीस्टेट अगर आप रेट्रोस्पेक्टिव रीस्टेटमेंट नहीं करोगे, हम आपको गवर्नमेंट ग्रांट दिखाने को नहीं देंगे। आप रेट्रोस्पेक्टिव रीस्टेटमेंट नहीं करोगे तो जितना लोन का वैल्यू पहले दिखाया था वन करोड़, उतना ही आप वन करोड़ दिखाओगे आगे भी। ओपनिंग इंडेक्स बैलेंस शीट में भी आपका लोन ऐसे फाइनेंशियल लायबिलिटी वन करोड़ ही दिखेगा। और हम क्या करेंगे, हमें एक इफेक्टिव इंटरेस्ट रेट निकालना पड़ेगा। क्यों? क्योंकि फ्यूचर में देखो हमें 1.25 करोड़ चुकाना है। फ्यूचर में हमें क्या करना है, 1.25 करोड़ चुकाना है। देखो आज फर्स्ट अप्रैल 2005 है, क्वेश्चन के हिसाब से समझा रहा हूँ। आज फर्स्ट अप्रैल 2005 है, इस दिन हमने जो एएस के हिसाब से कैरिंग अमाउंट ऑफ लोन था वही हम carrying amount of loan one crore दिखा दे रहे हैं। हमें चुकाना कब है, हमें पैसे सरकार को चुकाना है थर्टी फर्स्ट मार्च 2009 को, यानी चार साल के बाद हमें 1.25 करोड़ चुकाना है। तो हम क्या करेंगे, इस 1.25 करोड़ को ऐसे रेट से पुल करेंगे कि 1 करोड़ आ जाए, वही तो इफेक्टिव इंटरेस्ट रेट होता है, जिसे हम आईआरआर भी कहते हैं, इंटरनल रेट ऑफ रिटर्न। तो वही आपका इफेक्टिव इंटरेस्ट रेट हो गया। अब आप बोलोगे सर अगर ऐसा हुआ तो अगर यहाँ पर भी 1 करोड़ है तब इफेक्टिव इंटरेस्ट रेट जीरो होगा फिर, है ना। अगर यहाँ पर भी 1 करोड़ ही होता पेएबल आपका फ्यूचर में तब इफेक्टिव इंटरेस्ट रेट जीरो होता, जबकि आपको सरकार को 1.25 करोड़ देना है तो 1.25 करोड़ यहाँ पर है, और आपका आज का कैरिंग अमाउंट ऑफ लोन तो as per old previous GAAP के हिसाब से, जो एएस के हिसाब से, वही आपका कैरिंग अमाउंट ऑफ लोन होगा। हम क्या करेंगे, इफेक्टिव इंटरेस्ट रेट निकाल लेंगे। चलो फाइव आपको निकालना आता है 5.74% के आसपास अप्रोक्सीमेटली। इसके बारे में मैं डिस्कशन नहीं करूंगा, ये हमने बहुत अलग अलग जगह पे पढ़ाया हुआ है। तो अब यहाँ पर इस बेसिस में हम क्या करेंगे, एमोर्टाइजेशन टेबल बनाएंगे। यानी पहली बात तो ये मैं आपको सिंपल सी बात बताता हूँ, जब आप ओपनिंग इंडेक्स बैलेंस शीट बनाओगे, जब आप ओपनिंग इंडेक्स बैलेंस शीट बनाओगे आप क्या करोगे, आपका मान लो पहले से लोन दिख रहा है, आपने इक्विटी के अंदर दिखा के रखा हुआ है, एज पर एएस आपने इक्विटी के अंदर गवर्नमेंट लोन दिखा के रखा हुआ है, कितना, 1 करोड़। तो आप इसको हटाओ, ये हम नहीं दिखा सकते, आपको पहले इसको लाइबिलिटी में क्लासीफाई करना पड़ेगा कि आपका पेएबल है, इक्विटी से निकाल के लाइबिलिटी में क्लासीफाई करो और लाइबिलिटी के अंदर आप गवर्नमेंट लोन्स दिखाओ, कितने का, 1 करोड़ का दिखाओ। तो जितना 1 करोड़ आपने डी रिकॉग्नाइज किया उतना का आप दिखा रहे हो तो रिटेन अर्निंग में कोई इफेक्ट नहीं पड़ेगा। तो ओपनिंग इंडेक्स बैलेंस शीट का तो काम हो गया हमारा, यही हमें ओपनिंग इंडेक्स बैलेंस शीट में करना है। अब आगे जाके क्या करेंगे, prospectively after date of transition to Ind AS, हम आगे जाके क्या करेंगे, ये जो 1 करोड़ का हमारा कैरिंग अमाउंट है इस पर हर साल इंटरेस्ट चढ़ाएंगे, जिस रेट से पुल किया वो चढ़ेगा, तो 5.74% के हिसाब से हर साल इंटरेस्ट चढ़ेगा, इंटरेस्ट आपका लाइबिलिटी को बढ़ाएगा, इस पर इंटरेस्ट हर साल चढ़ाते जाएंगे। पेमेंट तो आपका हो नहीं रहा रेगुलरली हर साल, एंड में पेमेंट होगा सीधा, तो हर साल चारों साल आप क्या करोगे, इंटरेस्ट चढ़ाओगे, एंड में आपका टोटल अमाउंट लाइबिलिटी बन जाएगा 1 करोड़ 25 लाख बन जाएगा, और उतना पेमेंट कर दोगे आपका नील हो जाएगा। यानी ये जो मैंने लोन दिखाया हुआ है इस पे हर साल मैं इंटरेस्ट चढ़ाऊंगा, पेमेंट तो हर साल कुछ होना नहीं, हर साल इंटरेस्ट चढ़ाते चढ़ाते ये चार साल के बाद 1.25 करोड़ हो जाएगा और चार साल के बाद बैंक से 1.25 करोड़ निकाल के इनको पैसे दे दूंगा, 1.25 करोड़, बात खत्म। तो ये किस्सा यहाँ पर होना है जो मैंने आपको समझा, ये एक तरीका है। एक और तरीका मैं आपको बता रहा हूँ, पर ये वन ऑफ द तरीका है। एक तरीका ये जहां पर आप प्रोस्पेक्टिवली करना चाहते हो, आप रेट्रोस्पेक्टिव रीस्टेटमेंट नहीं करना चाहते। तो हमने देखो रेट्रोस्पेक्टिव कुछ ये नहीं, प्रोस्पेक्टिवली किया, जो आज का ओल्ड प्रीवियस गैप में जो कैरिंग अमाउंट है हमने वही ले लिया, वही हमने ओपनिंग इंडस बैलेंस शीट में डाला, हमने कुछ बदलाव नहीं किया, बस फ्यूचर का आपका जो पेमेंट होना है उस हिसाब से हमने एक इफेक्टिव इंटरेस्ट रेट निकाल लिया, वही इंटरेस्ट रेट हम हर साल चढ़ाते जाएंगे और एंड में उतना पेमेंट करना है जितना पेमेंट करना है, माइनस नील हो जाएगा आपका। ये सिंपल सी बात है। ये अमोर्टाइजेशन टेबल तो आप बहुत सारी जगह में सीखे हो, Ind as 116 में सीखा है आपने, फाइनेंशियल इंस्ट्रूमेंट में सीखा है, बहुत सारी जगह पे सीखा है। इसलिए Ind as 101 लास्ट में करना होता है, बाकी सब चीजें करने के बाद आप करोगे तब आपको ये समझ में आएगा, अदरवाइज ये समझ में नहीं आएगा। तो ध्यान रखिए लास्ट में करना होता है। अब इसके अलावा मैं एक और चीज कराऊंगा आपको यहाँ पर, एक तो ये तरीका हो गया, इसके अलावा एक और तरीका है जिसके लिए मैं क्वेश्चन बैंक का सहारा लेता हूँ। एक क्वेश्चन है, उस क्वेश्चन से एक एक्सट्रैक्ट मैं निकाल के आपको पढ़ाऊंगा। उससे फायदा क्या होगा, आगे जाके फिर मुझे वो कराना नहीं पड़ेगा, आगे जब वो पूरा क्वेश्चन भी कराऊंगा मैं, 16 मार्क का क्वेश्चन आ सकता है ये, पता है बहुत बड़ा क्वेश्चन है इलस्ट्रेशन 16। पर पता है जब हम सब कुछ समझ के यहाँ पर पहुंचेंगे ना तो आप बोलोगे सर बिल्कुल भी टफ नहीं है, एग्जाम में आराम से हो जाएगा। लेकिन इसका जो एक हिस्सा है वो हिस्सा मैं आपको अभी करा देता हूँ। इसमें हम क्या करेंगे पता है, रेट्रोस्पेक्टिव रीस्टेटमेंट करेंगे। यहाँ पर हम क्या करेंगे, रेट्रोस्पेक्टिव रीस्टेटमेंट करेंगे। तो रेट्रोस्पेक्टिव रीस्टेटमेंट कैसे करेंगे, देखो यहाँ पर वेट डेफरल लोन, वेट का मतलब ही सरकार का रिलेटेड जो वैल्यू एडेड टैक्स है सरकार का हो गया, ये समझ लो ये गवर्नमेंट लोन ही है। ये क्या गवर्नमेंट लोन है। देखो क्या लिखा हुआ है, the VAT deferral loan of rupees sixty lakh was obtain on thirty first March two thousand one. मैं आपको बता दूं यहाँ पर हमें एक हेल्प लेना पड़ेगा क्योंकि उस क्वेश्चन में दिया हुआ डेटा सारा, क्वेश्चन में date of transition to Ind AS हमें दिया हुआ है फर्स्ट अप्रैल 2001, क्योंकि first time adoption of Ind AS है आपका फर्स्ट अप्रैल 2001 आपका date of transition to Ind AS है। देख लेता हूँ, यस फर्स्ट अप्रैल 2001 है। तो मैं यहाँ पर लिख देता हूँ date of transition to Ind AS first April 2001 है। अब देखो आपने थर्टी फर्स्ट मार्च 2001 को वैट डेफरल लोन आपका दिख रहा है 60 लाख का। ऑब्वियसली बात है, पहले एएस के हिसाब से था, एएस के हिसाब से आपका 60 लाख दिख रहा है। For setting up a business in a backward region with a condition to create certain defined targets for employment of local population of that region. Loan में देखो कोई इंटरेस्ट नहीं है, loan does not carry any interest, सरकार ने आपको मुफ्त पे लोन दिया है। और ये रिपेबल कब होगा, 5 साल के बाद रिपेबल होगा। In accordance with Ind AS 101 discount factor जो इसमें लगना चाहिए वो 10% लगना चाहिए। अकॉर्डिंगली इन्होंने बता दिया जो fair value of the loan है वो 3725528 है, ये भी इन्होंने बता दिया।
एक बार रुक जाओ, मैंने सॉल्यूशन का पार्ट तो नहीं निकाल लिया ना? यस, नहीं, क्वेश्चन का ही पार्ट है, ठीक है। 3725528 है। द एंटिटी चूजेस टू एक्सरसाइज, देखो आप बोल रहे हैं, जैसे दो ऑप्शन था ना, एक मैंने कहा रेट्रोस्पेक्टिवली कर सकते हो अगर आपके पास रिक्वायर्ड इन्फॉर्मेशन निकालना पॉसिबल है, और दूसरा प्रोस्पेक्टिवली कर सकते हो। यहाँ पर देखो एंटिटी ने क्या चूज किया, the entity chooses to exercise the option given in paragraph B eleven of Ind AS 101, that is the entity chooses to apply the requirements of Ind AS 101 and Ind AS 20 accounting for government grants and disclosure of government assistance. ये सब बकवास लिखा है, सीधा लिख देता है retrospectively. As required information had been obtained at the time of initial accounting for VAT deferral loan. मतलब जब आपने इनिशियल अकाउंटिंग किया तब रिक्वायर्ड इन्फॉर्मेशन जो चाहिए तब वो आपका ऑब्टेन किया हुआ है और आप रेट्रोस्पेक्टिवली करना चाहते हो। तो अगर आप रेट्रोस्पेक्टिवली करना चाहते हो तो ऐसा सिचुएशन में आप क्या करते हो, आप देखते हो कि फ्यूचर में क्या लोन देना है। जैसे मैं आपको समझा ही देता हूँ, ये लोन आपने कब लिया, थर्टी फर्स्ट मार्च 2001 को लिया। कितना लिया आपने लोन, 60 लाख लिया, ठीक है। अब फर्स्ट ईयर में, second year, third year, fourth year, fifth year आपको कुछ नहीं चुकाना, सीधा फिफ्थ ईयर में आप 60 लाख चुकाओगे। इंटरेस्ट फ्री लोन है, आपको कुछ भी नहीं चुकाना। तो हम क्या करते हैं, हम, हमें जो पैसा फ्यूचर में चुकाना है उसका प्रेजेंट वैल्यू तो हमारा लाइबिलिटी होता है। हर साल हमें इंटरेस्ट तो कुछ भी नहीं देना है, इंटरेस्ट तो हमें कुछ भी नहीं देना है हर साल, है ना, नो इंटरेस्ट, कोई भी साल हमें इंटरेस्ट देने की आवश्यकता नहीं है, हमें बस सीधा 60 लाख एंड में देना है। और आपका मार्केट रेट ऑफ इंटरेस्ट कितना है, 10% है। तो मैं क्या करूंगा, 60 लाख को 10% से पुल कर लूंगा, डिवाइडेड 1.10, एक दो तीन तीन चार पाँच, three seven two five five two eight आ रहा है। तो मेरा जिस दिन मैंने लोन लिया उस दिन इनिशियली, जिस दिन मैंने लोन लिया उस दिन मेरा इसका फेयर वैल्यू ऑफ लोन कितना आ रहा है, 3725528 आ रहा है। तो हमने, मैंने आपको पढ़ाया है ऑलरेडी फाइनेंशियल इंस्ट्रूमेंट में, है ना, मैंने आपको पढ़ाया था कि अगर मान लो फॉर एग्जांपल, हमने गवर्नमेंट ग्रांट में भी पढ़ाया ये चीज़ कि अगर मान लो फॉर एग्जांपल हमें लोन मिलता है कंसेशनल रेट पे, तो हम देखते हैं कि कितना फेयर वैल्यू ऑफ लोन है। फेयर वैल्यू ऑफ लोन हमें पता चला ये है, कैसे पता चला, क्योंकि फ्यूचर में हमें 60 लाख चुकाना है जिसका present value market rate of interest के हिसाब से आ रहा है, उस हिसाब से हमारा ये लोन आया फेयर वैल्यू ऑफ लोन। तो हम क्या बोलेंगे, जो हमें पैसा मिला है बैंक में, कब थर्टी फर्स्ट मार्च 2001 को मिला है ना, 60 लाख रुपीज जो हमें पैसा मिला है बैंक में, हम दिखाएंगे लोन कितने का, 3725528 का हम लोन दिखाएंगे, बाकी का बचा हुआ गवर्नमेंट ग्रांट दिखाया जाएगा।
Double two seven four four seven two. और हम क्या करेंगे, ये लोन में हर साल इंटरेस्ट चढ़ाएंगे, पेमेंट कुछ होगा तो माइनस करेंगे, और गवर्नमेंट ग्रांट जो है इसको over the period of the loan amortise किया जाता है। इसे हम डेफर्ड गवर्नमेंट ग्रांट दिखाते हैं, है ना, डेफर्ड लाइबिलिटी अलग से हम दिखा देते हैं, डेफर्ड गवर्नमेंट ग्रांट, और इसे over the period of the loan amortise करते हैं। ये कंसेप्ट आपको पता है कब समझ में आएगा, जब आप Ind as 20 अगर आपका पढ़ा हुआ है तो। तो हम ऐसा करते हैं, अब हमें क्या करना है, date of transition to Ind as में पहुंचना है। तो आप बताओ date of transition to Ind as क्या फर्स्ट अप्रैल 2001 ही तो है, इसका वेरी नेक्स्ट डे, जिस दिन आपने ये अकाउंटिंग किया उसका नेक्स्ट डे ही है, तो ये लोन ये वही का वही आपका ओपनिंग Ind as बैलेंस शीट में जाएगा। हाँ, अगर date of transition to Ind as आपका सेकंड ईयर के बाद होता, मान लो सेकंड ईयर एंड में आपका date of transition to Ind as होता, तो हम क्या करते हैं, 3725528 जो रहता आपका, उस पर फिर हम इंटरेस्ट चढ़ाते 1.10, और अगले पेमेंट तो कुछ किया नहीं फर्स्ट ईयर में, सेकंड ईयर का भी इंटरेस्ट चढ़ा देते हैं, तो ये वाला फिगर फिर आपका क्या रहता, लोन होता आपका ओपनिंग Ind as बैलेंस शीट वाला दिन। पर पता है खुशी की बात क्या, इस क्वेश्चन में आपने जिस दिन आपको गवर्नमेंट से लोन मिला है उसका वेरी नेक्स्ट डे आपका date of transition to Ind as है। तो थर्टी फर्स्ट मार्च, ये एंट्री भी मैं कब का कर रहा हूँ, ये एंट्री मैं कर रहा हूँ थर्टी फर्स्ट मार्च 2001, और मेरा डेट ऑफ ट्रांजिशन क्या है टू Ind as क्या है मेरा फर्स्ट अप्रैल 2001। तो हम क्या करेंगे, हम फर्स्ट अप्रैल 2001 को जो हमारा ओपनिंग Ind as बैलेंस शीट बनेगा उसके अंदर लाइबिलिटी के अंदर हम दिखाएंगे लोन, है ना, नॉन करंट लाइबिलिटी ही होगा क्योंकि 5 साल के बाद देना है, नॉन करंट लाइबिलिटी के अंदर हम दिखाएंगे कितना, लोन फ्रॉम गवर्नमेंट कितना दिखा देंगे, 3725528 दिखा देंगे। क्यों वैसा का वैसा, क्योंकि उसका वेरी नेक्स्ट डे आपका ओपनिंग Ind as बैलेंस शीट बन रहा है, ये हमने दिखा दिया। बाकी ये गवर्नमेंट ग्रांट जो ये भी वही का वही दिखाएंगे, और आगे जाके हर साल हम एमोटाइज करेंगे। अगर 5 साल टेन्यूर है तो 5 सालों में ये एमोटाइज होगा। तो अभी हम क्या करेंगे, नॉन करंट लाइबिलिटी में कुछ हिस्सा दिखाएंगे फोर्थ फिफ्थ, और करंट लाइबिलिटी में एक हिस्सा दिखाएंगे। ये भी Ind as 20 में मैंने आपको पढ़ाया है, क्यों, क्योंकि इसका एक हिस्सा जो है 5 हिस्से में से एक हिस्सा तो अगले साल ही हम ट्रांसफर कर देंगे ना पीएनएल में। तो हम इसमें क्या दिखाएंगे पता है, गवर्नमेंट ग्रांट जो है नॉन करंट लाइबिलिटी के अंदर भी जाएगा फोर बाई फिफ्थ, और आपका करंट लाइबिलिटी के अंदर भी जाएगा वन बाई फिफ्थ।
ये भी आपको इंड एस 20 में आपने पढ़ा हुआ है, है ना, क्योंकि इसका पांच हिस्से होंगे, पांच साल का लोन है, पांच हिस्सा होगा, पांच हिस्सा का चार हिस्सा नॉन करंट लाइबिलिटी होगा क्योंकि ये second year, third year, fourth year, fifth year में एमोटाइज होगा, पर एक हिस्सा तो फर्स्ट ईयर में एमोटाइज हो जाए इसलिए वो करंट लाइबिलिटी हो गया। तो double two seven, double two seven double four seven two ना, into four divided by five, one eight one nine five, चार हिस्सा ये हो गया और एक हिस्सा हो गया फोर फाइव फोर एट नाइन। तो हमने ये दिखा दिया। तो यानी कहने का मतलब जो आपका पुराना सिक्सटी लाख का लोन दिख रहा था वो हम हटा के हम ये दिखाएंगे यहाँ पर। चलो वो भी मैं दिखा देता हूँ, वो जो पुराना लोन दिख रहा था आपका, पहले जो लोन दिख रहा था सिक्सटी लाख का, इसको हम हटा देंगे और इसकी जगह पे हम ब्रेकअप दिखाएंगे, लोन कितने का है, गवर्नमेंट ग्रांट कितने का, ये ब्रेकअप दिखाएंगे। कब दिखा सकते हैं? जब हम रेट्रोस्पेक्टिव रीस्टेटमेंट करेंगे तब हम दिखा सकते हैं। मैं आपको एक बात बता देता हूँ, एग्जाम में ऐसा माइट भी पॉसिबल होगा कि आपका जो लोन है ना वो थोड़ा सा पहले डेट का दे देगा। यहां पर पता है क्या हुआ, फर्स्ट अप्रैल 2001 आपका date of transition to Ind AS है, उसके एक दिन पहले का लोन ऑब्टेन दिखा दिया। तो इसलिए यहां पर जो हमने निकाला यही पूरा का पूरा आपका इधर चला गया फिगर। बट सोचो अगर यहाँ पर डेट जो है वो थर्टी फर्स्ट मार्च 2001 की जगह मान लो थर्टी फर्स्ट मार्च 1999 होता, दो साल पहले का बैक डेट होता, तो ऐसे सिचुएशन में ये वाला फिगर लोन में नहीं जाता। फिर हम क्या करते, दो साल का जो इंटरेस्ट चढ़ाना है वो चढ़ा के सेकेंड ईयर का हम फिर लोन निकालते हैं, कितना होगा amortise value of loan second year का, है ना, अनएमोटाइज वैल्यू जो भी है सेकेंड ईयर का कैरिंग अमाउंट ऑफ लोन निकालते हैं, वो फिर लोन में जाता। और गवर्नमेंट ग्रांट में भी हम दो हिस्से का हटा देते, क्योंकि दो हिस्सा तो राइट ऑफ हो चुका रहेगा ना, तो दो हिस्से का गवर्नमेंट, अ, अ, जो ग्रांट है वो भी हटा के बाकी का जो बचा हुआ है वो हम ओपनिंग इंटरेस्ट बैलेंस शीट में दिखाते हैं। तो आप बोलोगे तो अगर दो मिनट लगे मैं आपको समझा देता हूँ। यहाँ पर जैसे मान लो, अगर मान लो ये होता आपका दो साल बैक डेट का होता, 1999 का अगर ये होता लोन, तो हमारा ये वैल्यू भी आता थर्टी फर्स्ट मार्च 1999 का आता, और हमें तो फर्स्ट अप्रैल 2001 का चाहिए, है ना, ट्रांजिशन डेट ये तो दो साल के बाद का चाहिए। तो हम क्या करते हैं फिर जो आपका फर्स्ट अप्रैल 2001 का हम लोन कितना मानते पता है, 3725528 रहता, इस पे इंटरेस्ट चढ़ता पहले साल का चढ़ गया। अब पेमेंट तो फर्स्ट ईयर कुछ कर नहीं रहे, सेकेंड ईयर का भी इंटरेस्ट चढ़ता, सेकेंड ईयर में कुछ इंटरेस्ट कर नहीं रहे, पेमेंट, पेमेंट तो कुछ कर नहीं रहे, सेकेंड ईयर भी इंटरेस्ट चढ़ेगा सिर्फ। तो सेकेंड ईयर के एंड में लोन आपका रहता है four five zero seven triple eight.
पेमेंट कुछ कर नहीं रहे इसलिए सिर्फ इंटरेस्ट चढ़ा रहा हूँ मैं। मुझे पता है इससे थोड़ा टाइम हमें ज़्यादा लग रहा है, पर इससे क्लैरिटी आ जाएगी, कल को क्वेश्चन थोड़ा सा घुमा के भी पूछेगा तो आप कर पाओगे आराम से। ये हमारा लोन का वैल्यू होगा। और गवर्नमेंट ग्रांट क्या होगा? गवर्नमेंट ग्रांट जो double two seven four four seven two आपको दिख रहा है ना, इंटू थ्री बाई फाइव होगा ये, क्योंकि दो साल का एमोटाइज हो चुका रहेगा फर्स्ट ईयर सेकंड ईयर का, है ना। Double two seven four four seven two into three by five, one three six four six eight three. ये आपका, ये आप लोन दिखाते और ये आप ग्रांट दिखाते। इस ग्रांट में भी एक हिस्सा आपका, तीन हिस्सा भी है, दो हिस्सा तो राइट ऑफ हो चुका, तीन हिस्सा, एक हिस्सा आपका करंट लाइबिलिटी में आता गवर्नमेंट ग्रांट में, दो हिस्सा आपका नॉन करंट लाइबिलिटी में आता। तो ये सारी चीजें तो इंडस ट्वेंटी में सिखाया हुआ आपको। तो ये सारे फिगर फिर बाद में आपके वहां पर जाते हैं और जो पुराना लोन है वो राइट ऑफ करोगे, और अगर कुछ फर्क आता है, कुछ डिफरेंस आता है तो वो रिटेन अर्निंग से एडजस्ट होगा। हालांकि यहाँ पर कोई फर्क नहीं आया क्योंकि जिस डेट का लोन था उसी डेट में ही बाइफर्केशन हुआ है, पर आगे होने से फर्क क्या पता आ सकता है, तो फर्क जो आएगा वो रिटेन अर्निंग में एडजस्ट होगा। तो I hope आपको अब ये समझ में आ चुका रहेगा कि जो मैं आपको समझाना चाहता हूँ वो आपको समझ में आ गया होगा, है ना। तो ये मैंने दोनों चीज सिखा दी आपको। अगर आप रेट्रोस्पेक्टिव रीस्टेटमेंट करोगे तो वही सेम चीज है, आप बैक डेट में जाके सब कुछ करके आज के डेट का वैल्यू निकालिए। और अगर आप रेट्रोस्पेक्टिव नहीं करना चाहते तो जो आपका लोन का वैल्यू है वही लोन का वैल्यू आप रखिए नया वाला, और इफेक्टिव इंटरेस्ट रेट निकाल के कैलकुलेशन कर लीजिए, डेट्स it, बस बात खत्म। तो अब देखिए, अब आप थ्योरी पढ़ोगे तो आपको समझ में आएगा। फर्स्ट टाइम एडॉप्टर, ये क्यों लिखा है फर्स्ट टाइम एडॉप्टर, इसका मतलब कि इसको मैं बहुत सारी जगह में एफ टी ए शॉर्टकट में भी लिखूंगा, यानी जो फर्स्ट टाइम एडॉप्ट कर रहा है इंडस उसकी बात कर रहा है। साल classify shall classify all government loans received as a financial liability और equity as per Ind AS 32 financial instrument. A first time adopter shall apply requirements of Ind AS 20 and Ind as 109 prospectively. Prospectively का मतलब वही हमने यहाँ पर prospectively तो किया, जो कैरिंग अमाउंट है वही का वही रखा और आगे का प्रोस्पेक्टिव एडजस्टमेंट किया। प्रोस्पेक्टिवली हमें करना है यहाँ पर, ठीक है। तो government loans existing on the date of transition to Ind AS and shall not recognise, देखो यहाँ पर shall not recognise any corresponding benefit और गवर्नमेंट लोन as a government grant. ये रेट नहीं, गलती से लिख दिया, रेट नहीं ग्रांट है, आप ग्रांट नहीं दिखा सकते। अगर आप प्रोस्पेक्टिवली करोगे तो आपको जो भी बेनिफिट मिला आप उसको ग्रांट नहीं दिखा सकते। लेकिन आपके पास अगर रिक्वायर्ड इन्फॉर्मेशन आप निकाल सकते हो, जो भी इन्फॉर्मेशन चाहिए वो अगर आपने ऑब्टेन किया है तो आप रेट्रोस्पेक्टिवली भी कर सकते हो, क्योंकि रेट्रोस्पेक्टिवली करने के लिए हमें इन्फॉर्मेशन की जरूरत पड़ेगी, है ना। उस डेट में, जिस डेट में लोन इशू किया गया था उस डेट में क्या रेट ऑफ इंटरेस्ट था, मार्केट रेट ऑफ इंटरेस्ट, वो सारा डेटा चाहिएगा। अगर वो डेटा पॉसिबल है तो ठीक है, आप रेट्रोस्पेक्टिवली करो, अगर नहीं है तो फिर प्रोस्पेक्टिवली करो। तो ये दोनों पॉइंट थ्योरी में जो लिखा हुआ है उसको मैंने प्रैक्टिकल अंदाजे से करवाया। एग्जाम में दो में से एक ही क्वेश्चन पूछा जाएगा, दोनों मैंने आपको करवा दिया है। आई होप अब आप दोनों क्वेश्चन आराम से समझ संभाल लोगे और गवर्नमेंट लोन मैंने आपको एकदम अच्छी तरीके से क्लियरली समझा दिया। अब नेक्स्ट मैं आपको समझाऊंगा शेयर बेस्ड पेमेंट ट्रांजेक्शन, बहुत ही सिंपल है ये। चलिए शेयर बेस्ड पेमेंट ट्रांजेक्शन के रिगार्डिंग डिस्कस करते हैं। तो जैसे कि ind as 102 आपने पढ़ रखा होगा, जहां पर हम शेयर बेस्ड पेमेंट्स का जो ट्रांजेक्शन होता है उसके अंदर दो चीज़ें हमने देखी थी। एक equity settled share based payments होते हैं जिसे हम इसॉप्स भी कहते हैं, है ना, और एक हो गया लायबिलिटी सेटल्ड, यानी कुछ कुछ शेयर बेस्ड पेमेंट रिजर्व में जाते हैं जो इक्विटी सेटल्ड वाले रहते हैं, और जो कैश सेटल्ड वाले रहते हैं वो जाते हैं शेयर बेस्ड पेमेंट लायबिलिटी के अंदर। दोनों की बात करेंगे, पर फिलहाल सबसे पहले मैं बात करूंगा किसकी, इक्विटी सेटल्ड की बात करूंगा मैं। तो इक्विटी सेटल्ड के मामले में जहां पर हम मतलब अपने एम्प्लॉयज़ को वादा करते हैं कि आप 3-4 साल हमारी कंपनियों में काम कीजिए, वेस्टिंग कंडीशन सेटिस्फाई कीजिए, उसके बाद हम आपको है ना शेयर्स देंगे, डिस्काउंटेड प्राइस में शेयर्स देंगे, कम दाम में शेयर्स देंगे, ऐसे करके हम ग्रांट करते हैं। अब मान लो for example date of transition जो है, date of transition date to Ind AS जो है आपका, यानी ओपनिंग इंडेक्स बैलेंस शीट बनाने से पहले ही मान लो मैंने अपने एम्प्लॉय से कहा कि आप हमारी कंपनी में काम कीजिए, हम आपको शेयर्स देंगे। तो आपको याद होगा अकाउंटिंग स्टैंडर्ड जब हम पढ़ते थे एएस में, वहां पर शेयर बेस्ड पेमेंट्स के मामले में हम इंट्रिंसिक वैल्यू निकाला करते थे। कैसे निकालते थे? जैसे मान लीजिए फॉर एग्जांपल मैंने, आप मेरे एम्प्लॉय हो, मैंने आपको कहा कि आप मेरी कंपनी में काम करो, मैं आपको 500 शेयर्स दूंगा और आपका एक्सरसाइज प्राइस है जो सिर्फ 10 रुपया रहेगा, ten rupees will be the exercise price, आपको सिर्फ 10 रुपये देने हैं पर शेयर और हम आपको 500 शेयर्स देंगे। जबकि उस टाइम में उसका मार्केट प्राइस ऑफ शेयर्स जो है ग्रांट डेट में, जब मैंने आपको ग्रांट किया, ग्रांट डेट में मान लो उसका मार्केट प्राइस जो है वो 50 रुपीज है, तो हम क्या कहते थे कि 10 रुपये में हम आपको शेयर्स देंगे, एक्सरसाइज प्राइस आपका 10 रुपये रहेगा, बट मार्केट प्राइस 50 रुपीज है, 10 की जगह 50 रुपीज मार्केट प्राइस है, तो हमारा 40 रुपीज का नुकसान हो रहा है ना। तो ये 40 रुपीज को हम कहते थे intrinsic value of option, shares नहीं, इंट्रिंसिक वैल्यू ऑफ ऑप्शन कहते थे। और इसी को ही हम ऐसे खर्चा बुक करते थे ओवर द वेस्टिंग पीरियड. मान लीजिए 4 साल की वेस्टिंग पीरियड है तो 4 सालों में टेन रुपीज टेन रुपीज करके 40 रुपीज का खर्चा, 40 रुपीज का खर्चा 4 सालों में बढ़ जाएगा, ऐसे करके हम खर्चा बुक करते थे। ये हमारा तरीका पहले होता था। बट आपने ind as 102 पढ़ा है, यहाँ पर आपने देखा होगा इंट्रिंसिक वैल्यू का कंसेप्ट ही नहीं यहाँ पर। यहाँ पर हम क्या कभी भी जब हम शेयर बेस्ड पेमेंट में इक्विटी सेटलमेंट में जब हम खर्चा निकालते तब हम क्या कभी भी जो एक्सरसाइज प्राइस है और मार्केट प्राइस से कंपेयर करते नहीं, हम यहाँ पर निकालते हैं फेयर वैल्यू ऑफ ऑप्शन, यानी जो मैंने आपको ऑप्शन दिया है उसका फेयर वैल्यू क्या है। मतलब इस ऑप्शन को अगर मैं किसी और को बेचूं, एम्प्लॉय के अलावा किसी और को दूं, तो वो मुझे क्या पैसा देगा, इसका क्या फेयर वैल्यू है। क्योंकि शेयर्स थोड़े ना मैंने आज आपको दे दिया, आप तो पहले कंडीशन सेटिस्फाई करोगे, फ्यूचर में आपको शेयर्स मिलेंगे। इसलिए मार्केट प्राइस का कंसेप्ट नहीं है, एक्सरसाइज प्राइस मार्केट प्राइस का कंसेप्ट नहीं है। अब है फेयर वैल्यू, शेयर्स भी नहीं, ऑप्शन का फेयर वैल्यू, यानी जो मैंने आपको राइट दिया है, जो मैंने अधिकार दिया, उसका फेयर वैल्यू हम चेक करते हैं। तो देखो फर्क है, पहले एएस में हम एक्सरसाइज प्राइस मार्केट प्राइस का जो डिफरेंस है इंट्रिंसिक वैल्यू को कंसिडर करते थे। अब हम क्या करते हैं, फेयर वैल्यू ऑफ ऑप्शन को कंसिडर करते हैं। तो फर्क तो है ना, तो इस फर्क का हम क्या करें, तो उसके लिए स्टैंडर्ड आपको गाइडेंस देते हैं। स्टैंडर्ड आपको दो बात बोलते हैं, बोलते हैं कि यहाँ पर दो चीजें, एक तो आपका मान लो ऐसा हुआ होगा कि date of transition to Ind AS, यानी date of transition to Ind AS वहां या उससे पहले तक, उसके पहले ही आपका ऑप्शन वेस्ट हो चुका रहेगा। ऑप्शन वेस्ट हो चुका रहेगा मतलब एम्प्लॉय ने अपनी वेस्टिंग कंडीशन सेटिस्फाई कर दी। मान लो फॉर एग्जाम्पल, मान लो समझाता हूं, फर्स्ट अप्रैल क्या हो गया, फर्स्ट अप्रैल 2001 आपका ओपनिंग इंडेक्स बैलेंस शीट बना रहे हैं, ये date of transition to Ind AS है फर्स्ट अप्रैल 2001। मान लीजिए मैंने क्या किया, फर्स्ट अप्रैल 1995 को मैंने ऑप्शन ग्रांट किया, मैंने एम्प्लॉय को ऑप्शन ग्रांट किया और मैंने उनको बोला आप हमारी कंपनी में चार साल तक काम कीजिए, फोर इयर्स तक आप हमारी कंपनी में काम कीजिए और फिर हम आपको शेयर्स देंगे। तो कंपनी में एम्प्लॉय ने फोर इयर्स काम कर लिया, थर्टी फर्स्ट मार्च 1999 में इन्होंने वेस्टिंग कंडीशन सेटिस्फाई कर दिया, बट हमने उनको शेयर्स नहीं दिया अभी तक। क्यों नहीं दिया पता है? क्योंकि हमने एक्सरसाइज पीरियड रखा है और चार पांच साल का एक्सरसाइज पीरियड है, यानी आने वाले वेस्टिंग कंडीशन सेटिस्फाई करने के बाद इसके बाद वो और फर्दर चार सालों में कभी भी एक्सरसाइज कर सकते, और मान लो उन्होंने अभी तक एक्सरसाइज नहीं किया इस ऑप्शन को, तो यहाँ पर क्या हुआ, फर्स्ट अप्रैल 2001 को हम अगर देखें तो यहाँ पर इससे पहले देखो वेस्टिंग कंडीशन तो सेटिस्फाई हो गई, ऑप्शंस तो सारे वेस्ट हो चुके हैं क्योंकि कंडीशन सेटिस्फाई हो गया, लेकिन उन्होंने अभी तक एक्सरसाइज नहीं किया। तो हम क्या करें, वेस्टेड ऑप्शंस के मामले में हम क्या करें, तो स्टैंडर्ड कहता है वेस्टेड ऑप्शंस के मामले में वो कुछ अलग गाइडेंस कहता है। वो कहता है कि आप एक काम करो, जो ऑप्शंस वेस्ट हो चुके हैं ना उसमें आप वही इंट्रिंसिक वैल्यू के हिसाब से जो आपने एसबीपीआर में दिखा के रखा हुआ है शेयर बेस्ड पेमेंट रिजर्व में, आप वही रहने दो, आप बदलो मत। हाँ, एक शर्त पे आप बदल सकते हो, अगर मान लो जब आपने ऑप्शन ग्रांट किया था उस समय आपने ऑप्शन का फेयर वैल्यू पब्लिकली डिस्क्लोज किया या शेयर्स का फेयर वैल्यू, ऑप्शन ही शेयर्स का फेयर वैल्यू या ऑप्शन का फेयर वैल्यू आपने पब्लिकली डिस्क्लोज किया, या फिर मान लो जो लिस्टेड एंटिटीज है जिन्होंने पब्लिकली डिस्क्लोजर किया है शेयर्स का फेयर वैल्यू ग्रांट डेट पे, तो ऐसे सिचुएशन में फिर भी वो इंडस 102 अप्लाई कर सकते। कैसे इंडस 102 अप्लाई कर सकते वो मैं सिखाऊंगा। मतलब मुझे फिलहाल आपको ये समझाना है जो ऑप्शंस ऑलरेडी वेस्ट हो चुके हैं ट्रांजिशन डेट ऑफ Ind as में, ऑलरेडी वो वेस्टेड हो चुके हैं, उसमें स्टैंडर्ड कहता है कि आपको चेंज करने की आवश्यकता नहीं, आप पुराना इंट्रिंसिक वैल्यू मेथड के हिसाब से जो आपने वैल्यूएशन किया उसी को पड़ा रहने दो, Ind as 102 लगाने की आवश्यकता नहीं है। हाँ, अगर आपने ग्रांट डेट पे, ग्रांट डेट कौन सा है, फर्स्ट अप्रैल 1995, जब आपने ऑप्शंस ग्रांट किया था एम्प्लॉय को, अगर आपने ग्रांट डेट में पब्लिकली डिस्क्लोज किया फेयर वैल्यू को, है ना, उस टाइम का जो फेयर वैल्यू था, तो ऐसे सिचुएशन में बात अलग है। मैं आपको बता दूं, इक्विटी सेटल्ड में हम फेयर वैल्यू ग्रांट डेट का लेते हैं ऑप्शन का, और बाद में लेटर ऑन चेंज को भी कंसिडर नहीं करते। लाइबिलिटी वाले में फिर भी कंसिडर करते हैं, पर इक्विटी वाले में हम कंसिडर नहीं करते लेटर ऑन चेंज। जो ग्रांट डेट का फेयर वैल्यू होता है वही हम कंसिडर करते हैं आगे भी खर्चा बुक करने के लिए। तो वही ग्रांट डेट में जो फेयर वैल्यू अगर आपने पब्लिकली डिस्क्लोज किया तो अलग बात है, अदरवाइज आप क्या करो, पुराना वाला ही चलाते रहो। तो वही यहाँ पर लिखा हुआ देखिए, not required to apply Ind as 102 service payment. Ind as 102 apply करने की जरूरत नहीं। कौन सी इंस्ट्रूमेंट में, जो इक्विटी इंस्ट्रूमेंट्स, जो इक्विटी इंस्ट्रूमेंट वेस्ट हो चुके before date of transition to Ind AS, यानी फर्स्ट अप्रैल 2001 आपका ट्रांजिशन डेट टू Ind as है, उससे पहले अगर वो वेस्ट हो चुके तो आपको वहां पर Ind as 102 लगाने की आवश्यकता नहीं है। लेकिन अगर आपने फेयर वैल्यू जो है ग्रांट डेट पे पब्लिकली डिस्क्लोज किया था तो ऐसा सिचुएशन में Ind as 102 आप लगा सकते हो। पर यूजुअली मैं बता दूं सारी एंटिटी क्या करती है, वो Ind as 102 अप्लाई नहीं करती। कौन झंझट पालेगा, कौन आपका इतना माथा पच्ची करेगा, जरूरत नहीं है, है ना। क्योंकि यहाँ पर आपको जरूरी नहीं, आप चाहो तो आपको पब्लिकली डिस्क्लोज किया हुआ फेयर वैल्यू उस टाइम में, तो आप चाहो तो Ind as 102 लगा सकते हो। तो अब एग्जाम पर्पस के लिए ध्यान में रखो, जो ऑप्शंस ऑलरेडी वेस्ट हो चुके हैं उस पर आपको Ind as 102 लगाने की आवश्यकता नहीं है, पुराना इंट्रिंसिक वैल्यू के हिसाब से जो दिख रहा है वही दिखेगा। लेकिन जो इक्विटी इंस्ट्रूमेंट अभी तक वेस्ट नहीं हुआ है, जो बाद में वेस्ट होगा, यानी वो चलते आ रहा, अभी तक उनका वेस्टिंग कंडीशन सेटिस्फाई नहीं हुआ है, वो कैसे, मान लो फॉर एग्जांपल मैंने फर्स्ट अप्रैल 1995 को ही मैंने ऑप्शंस दिए आप लोग को, पर मैंने वेस्टिंग कंडीशंस कुछ एम्प्लॉय के लिए 10 साल रख दिया, 10 ईयर्स, तो अभी ट्रांजिशन डेट तक अभी तक पूरा वेस्टिंग कंडीशन सेटिस्फाई नहीं हुआ है, तो मतलब ऑप्शंस नॉट येट वेस्टेड, तो ऐसे मामले में आपको Ind as 102 लगाना ही पड़ेगा, आप नजरअंदाज नहीं कर सकते। तो अभी तक इससे हमने क्या सीखा कि for equity settled share based payment जो ऑप्शंस ऑलरेडी वेस्ट हो चुके हैं उस पर आपको Ind as 102 नहीं लगाना, और जो ऑप्शंस आपके वेस्ट नहीं हुए उस पर तो आपको Ind as 102 लगाना ही पड़ेगा। हाँ, एक एक्सेप्शन था यहाँ पर कि अगर आपने पब्लिकली फेयर वैल्यू को डिस्क्लोज किया था ग्रांट डेट पे, तब आप वेस्टेड वाले में भी Ind as 102 लगा सकते हो। अब इसमें पता है ज्यादा क्लैरिटी कब मिलेगी, ज्यादा क्लैरिटी तब मिलेगी जब मैं आपको एक क्वेश्चन का हिस्सा जो है ये मैं आपको यहाँ पर करवा दूंगा। देखो यहाँ पर एक पॉइंट नंबर 4 का हिस्सा है, ये मैं आपको करवा दूंगा, आपको पूरी क्लैरिटी आ जाएगी आपकी।
यही मजा आपको पता है। अभी हम क्या कर रहे हैं ना, अभी हम जिस तरीके से पढ़ाई कर रहे हैं उससे फायदा क्या होगा पता है, क्वेश्चंस भी साथ साथ में हो जा रहा है डिस्कशन, आपकी क्लैरिटी भरपूर तरीके से हो जाएगी, आपको कोई चीज़ की परेशानी नहीं होगी। देखो यहाँ पर आप, the retain earnings of the company contain the following. ESOP reserve है 20,000 का, ये as per accounting standard ESOP reserve कितने का दिखा रहा है। अब ईसॉप रिजर्व को अब आज के डेट में हम शेयर बेस्ड पेमेंट रिजर्व कहते हैं। ईसॉप रिजर्व नाम बदल जाएगा क्लासिफिकेशन में, ईसॉप रिजर्व की जगह बैलेंस शीट में एसबीपीआर दिखा देना, share based payment reserve. Share based payment reserve कितने का है आपका, 20,000 का, ये आपका एएस के हिसाब से दिख रहा है बैलेंस। कंपनी ने क्या किया, ग्रांट किया 1000 options to employees out of which 800 have already vested, यानी इसमें से क्या हुआ, 800 ऑप्शंस ऑलरेडी वेस्ट हो चुका है, यानी 200 अनवेस्टेड है। देखो 1000 ऑप्शन है ना टोटल, 800 वेस्टेड हो चुके हैं और 200 अभी तक वेस्ट नहीं हुए। Company followed an intrinsic value method as per accounting standard, मैंने कहा ना इंट्रिंसिक वैल्यू लगाया जाता है। कंपनी ने फॉलो वही किया, intrinsic value method for recognition of ESOP charge and recognise 12,000 towards the vested option and 8,000 आपका नॉन वेस्टेड के लिए। चलो तो यहाँ पर मैं क्या करता हूँ, ये जो 20,000 है ना, इसका दो हिस्से है, इसमें 12,000 वेस्टेड ऑप्शन का है और रुपीज 8,000 जो है ये आपका अनवेस्टेड ऑप्शन का है, और ये इंट्रिंसिक वैल्यू में 20,000 कैलकुलेट किया गया है, जो आपके बैलेंस शीट में भी 20,000 है। आगे क्या लिखा, If fair value method had been followed in accordance with Ind AS 102, अगर पहले से ही फेयर वैल्यू मेथड फॉलो किया जाता है ind as 102 के हिसाब से, तो कॉरेस्पॉन्डिंग चार्ज इसका पता है कितना होता, 15,000 होता वेस्टेड का, और अनवेस्टेड का 9,000 होता। मतलब अगर फेयर वैल्यू लगता पहले से ही तो इसका कितना होता, 15,000 होता, और इस पे अगर फेयर वैल्यू लगता पहले से तो इसका कितना होता, 9,000 होता। ये बोलना चाहता है। देखिए 15,000 होता और 9,000 होता वेस्टेड और अनवेस्टेड शेयर्स का respectively. Company intends to avail Ind as 101 exemption of for share based payment for not restating the ESOP charge as per previous GAAP for vested options. तो बोल रहे कि वेस्टेड ऑप्शंस के लिए ind as 102 नहीं लगाना चाहते। मैंने कहा ना वेस्टेड ऑप्शन में दो चीजें, या तो ind as 102 मत लगाओ, है ना, एग्जाम्पशन ले लो, और अगर आप ind as 102 लगाना चाहते हो लगाओ, प्रोवाइडेड वहां पर आपने पब्लिकली डिस्क्लोज किया हो फेयर वैल्यू। तो इन्होंने तो मैं क्लियरली बता दिया कि इन्होंने एग्जाम्पशन लिया कि ये रीस्टेट नहीं करेंगे। तो कौन से वाले में, वेस्टेड ऑप्शंस में रीस्टेट नहीं करेंगे, अनवेस्टेड में तो करना ही पड़ेगा आपको रीस्टेट। तो यहां पर नो रीस्टेटमेंट, तो मतलब कंटिन्यू करेंगे Old figure of rupees twelve thousand, है ना, नो रिस्टेटमेंट, यानी आप यहाँ पर ind as 102 नहीं अप्लाई करोगे, नॉट अप्लाइड, आप ind as 102 यहाँ पर अप्लाई नहीं करोगे, लेकिन यहाँ पर तो करना ही पड़ेगा। ये अनवेस्टेड ऑप्शंस में ind as 102 should be applied, और अगर ind as 102 अप्लाई होगा तो उस हिसाब से आपको कितना दिखाना पड़ेगा, 9000 दिखाना पड़ेगा। यानी कहने का मतलब यहां पर तो आप 12,000 से काम चला लोगे पुराने वाले से, क्योंकि आपको ind as 102 नहीं लगाना, प्रीवियस फिगर को आप दिखा दीजिए, है ना, क्योंकि आप रिस्टेटमेंट नहीं करना चाहते। पर यहां पर आपको रिस्टेटमेंट करना ही पड़ेगा, ind as 102 लगाना ही पड़ेगा। अब ये फेयर वैल्यू नया वाला दिखाओगे यहाँ पर आप, तो टोटल आपका कितना दिखना चाहिए, देयरफॉर टोटल एसबीपीआर कितना दिखना चाहिए in opening ind as balance sheet, बताओ कितना दिखना चाहिए, 12,000 प्लस 9,000 यानी 21,000 दिखना चाहिए। तो हम क्या करेंगे, हम जो अपना opening ind as balance sheet बनाएंगे, हम उसमें ट्रांजिशन डेट में जो बनाएंगे उसमें हम क्या करेंगे, देखो सबसे पहले तो जो इसॉप रिजर्व दिख रहा है 20,000 का, ये आपका दिख रहा है, इसको आप डी रिकॉग्नाइज करोगे, इसको आपको डी रिकॉग्नाइज करना है। ये 20,000 को डी रिकॉग्नाइज करके आप एसबीपी रिजर्व दिखाओगे, शेयर बेस्ड पेमेंट रिजर्व दिखाओगे, कितने का, 21,000 का दिखाओगे। अब डिफरेंस आ रहा है ना 1000 रुपए का, तो वो 1000 रुपए का डिफरेंस आप क्या करोगे, रिटेन अर्निंग में, 1000 रुपए का डिफरेंस जो है वो रिटेन अर्निंग में डाल दिया, बात खत्म। यानी कहने का मतलब इसको मैं अब काटा जो इसको मैं हटा देता हूँ, जो मैंने काटा है इसको, ये ब्रैकेट में जाएगा, यानी ये डी रिकॉग्नाइज हो जाएगा। तो देखो पहले का 20,000 हमने डी रिकॉग्नाइज कर दिया, उसकी जगह में 21,000 का एसबीपीआर दिखा दिया और 1000 का फर्क आएगा, 1000 का फर्क रिटेन अर्निंग में डाल देंगे, बात खत्म। देखो कितनी अच्छी तरीके से मैंने आपको समझा दिया क्वेश्चन के साथ। तो शेयर बेस्ड पेमेंट रिजर्व याद रहेगा? हाँ सर याद रहेगा। वेस्टेड ऑप्शन के मामले में आपको ind as 102 अप्लाई नहीं करना। हाँ अगर आपने, अगर आपने डिस्क्लोज किया था फेयर वैल्यू ग्रांट डेट पे पब्लिकली तो आप कर सकते हो, और अनवेस्टेड जो नॉन वेस्टेड अभी तक जो वेस्ट हुई नहीं उसमें तो आपको हमेशा ind as 102 लगाना ही पड़ेगा। ind as 102 लगाना मतलब फेयर वैल्यू ऑफ ऑप्शन लेना पड़ेगा आपको। तो यहाँ पर वही हुआ, आपका 12,000 तो वही का वही रख दिया हमने, क्योंकि यहाँ पर क्वेश्चन में बोला कि ये, अ, रीस्टेटमेंट नहीं करना चाहते जो आपके वेस्टेड ऑप्शन है उसके मामले में, है ना, ये ind as 102 अप्लाई नहीं करेंगे तो 12,000 का 12,000 ही रहने दिया। लेकिन जो आपका अनवेस्टेड ऑप्शन का जो 8,000 था, 8,000 की जगह हम फेयर वैल्यू लेंगे जो 9,000 है, इसमें तो ind as 102 लगेगा ही, 12,000 प्लस 9,000 21,000 होगा, 21,000 हम दिखा देंगे, 20,000 आपका पहले से दिखाया हुआ था, अब 21,000 दिखाएंगे तो 1000 का फर्क ही हमने दिखा। यानी अब आपको आई थिंक समझ में आ गया अच्छी तरीके से, है ना। तो मैंने आपको इसॉप भी अच्छे से समझा दिया, आई होप आपको पूरी क्लैरिटी मिल गई है। अब मैं आपको एक बात और बता देता हूं, जो आपके और liability settled share based payment जो है उसमें एनकरेज किया जाता है। एनकरेज मतलब आपको करना ही पड़ेगा। It is encourage to apply Ind as 102 to both vested and non vested option. यानी आप एक चीज ध्यान में रखना, जो इक्विटी सेटल्ड होगा उसमें तो वेस्टेड में आप क्या करोगे, इंट्रिंसिक वैल्यू पुराना वाला ले लेना और नॉन वेस्टेड में फेयर वैल्यू लोगे। लेकिन जो लाइबिलिटी सेटल्ड वाले होंगे वहाँ पर आपको दोनों मामले में फेयर वैल्यू लेना पड़ेगा। और यहाँ पर हम फेयर वैल्यू ग्रांट डेट का नहीं लेंगे, आपका ताजा फेयर वैल्यू लेंगे, क्योंकि आपने पढ़ा होगा ind as 102 में कि जहाँ पर भी लाइबिलिटी सेटल्ड होता है मतलब वहाँ पर हमें कैश देना होता है, और वहाँ पर आपका फेयर वैल्यू बदलते रहता है तो हमारा जो ऑप्शन का वैल्यू भी बदलते रहता है, क्योंकि हमें हमारे ऊपर लाइबिलिटी बढ़ती रहती है। तो आपका जो ओपनिंग इंडेक्स बैलेंस शीट बनाने वाला दिन का जो फेयर वैल्यू है हमें देखा जाए तो वो लेना पड़ेगा in case of liability settlement, और बोथ वेस्टेड और नॉन वेस्टेड में हम वही वाला लेंगे। ठीक है, डन। तो ये मैंने आपको अच्छे से समझा दिया, ये पूरा क्लियर हो चुका आपका, शेयर बेस्ड पेमेंट अच्छे से क्लियर हो चुका है। अब मैं आपको पढ़ाऊंगा deem cost for PP intangible assets and investment property. देखो प्रॉपर्टी प्लांट एंड इक्विपमेंट हो गया, इंटेंजिबल एसेट्स हो गया, इन्वेस्टमेंट प्रॉपर्टी हो गया। तो इस मामले में स्टैंडर्ड क्या कहते हैं, इस मामले में स्टैंडर्ड बोलता है आप एक काम करो, एक तो आप ऐसा कर सकते हो कि PP intangible assets RU asset में आप रेट्रोस्पेक्टिव रीस्टेटमेंट करो, बैक डेट में जाओ, जाके वहाँ से इंड एस 16 लगाते हुए आपको कॉस्ट मॉडल, रिवैल्यूएशन मॉडल जो भी लगाना है वो सारा चीज लगाते हुए आज के वैल्यू में पहुंचो। फॉर ऑल पीपी हो, इंटेंजिबल एसेट्स हो, आरयू एसेट हो, आप इन सब में क्या कर सकते हो, रेट्रोस्पेक्टिव रीस्टेटमेंट कर सकते हो। या फिर अगर आपको रेट्रोस्पेक्टिव रीस्टेटमेंट करने की, करने का मन नहीं है, आप एक और काम कर लो, आपका जो डेट ऑफ ट्रांजिशन है यानी जिस दिन आप ओपनिंग इंडेक्स बैलेंस शीट बना रहे हो उस दिन का फेयर वैल्यू कोई डीम कॉस्ट मान लो। यहाँ पर मैं आपको बताऊं तीन उपाय दिया होगा आपको। स्टैंडर्ड क्या बोल रहा है, for PP intangible assets ROU assets, ये तीनों में आरओयू एसेट्स भी तो एक प्रकार का पीपीई है, बस फर्क इतना है कि आरओयू एसेट कौन सा है, हमने लीज में लिया कोई एसेट, तो वो आरओयू एसेट का फीचर जो रहता है ना, वंस वो आरओयू एसेट रिकॉग्नाइज हो जाता है उसके बाद उसके सारे फीचर पीपीई वाले रहते हैं। तो इसलिए ध्यान रखना, पीपीई हो गया, इंटेंजिबल एसेट्स हो गया, आरओयू एसेट्स हो गया, इन तीनों के मामले में आप क्या क्या कर सकते हो, एक तो रेट्रोस्पेक्टिव रीस्टेटमेंट करना, जिस दिन खरीदा था, जिस दिन लीज पे लिया था उस दिन से जाके बैक डेट में जाके कैलकुलेशन करते हुए आज का डेट का वैल्यू पता करो, रेट्रोस्पेक्टिव रीस्टेटमेंट। दूसरा, आप आज डेट ऑफ ट्रांजिशन आज के दिन का फेयर वैल्यू ले लो। तीसरा, आप एक काम करो, कोई झंझट मत पालो, जो प्रीवियस गैप कैरिंग अमाउंट है उसी को डीम कॉस्ट मान लो। सबसे सरल उपाय ये है, मेरा एएस के हिसाब से मान लो 10 लाख रुपए से PPE property plant and equipment मेरा एएस के हिसाब से 10 लाख रुपए से, मैं ind as के हिसाब से भी 10 लाख मान लूंगा डीम्ड, बात खत्म।
और यहाँ पर ये अलाउ इसलिए भी किया जा रहा है क्योंकि ज्यादा फर्क नहीं है। अगर आप ओल्ड एएस देखोगे इन सब स्टैंडर्ड में, ओल्ड एएस और नया Ind as में कुछ ज्यादा मेजर, मेजर फर्क नहीं है, इसलिए यहाँ पर प्रीवियस गैप कैरिंग अमाउंट भी आपको अलाउ किया जाता है। और या फिर फेयर वैल्यू ले लो या फिर रेट्रोस्पेक्टिव रीस्टेटमेंट कर लो। बस एक चीज का ध्यान रखना, अगर आप प्रीवियस गैप कैरिंग अमाउंट लगाओगे, ये वाला मेथड लगाओगे, तो ये मेथड आपके सारे क्लास में लगेगा। जैसे फैक्ट्री बिल्डिंग 5 है, एक में आप प्रीवियस गैप लोगे तो सारे फैक्ट्री बिल्डिंग में आपको वही लेना पड़ेगा, प्रीवियस गैप ही लेना पड़ेगा। आपने Ind as 16 में पढ़ा था अलग अलग क्लासेस है ना, पानी में चलने वाले शिप्स का अपना क्लास होता है, फैक्ट्री इक्विपमेंट का अलग क्लास होता है अपना, ऑफिस इक्विपमेंट का अपना अलग क्लास होता है, फर्नीचर एंड फिक्सचर अलग क्लासेस के हो गए। तो with in furniture and fixture एक आइटम को अगर आप प्रीवियस गैप कैरिंग अमाउंट लगाओगे तो सभी में आपका प्रीवियस गैप कैरिंग अमाउंट लगेगा। वही लिखा हुआ है देखिए, can be applied only if applied to all of the assets classes and items therein. यानी सारे क्लासेस, क्लासेस के अंदर जितने आइटम है वो सारे पे आपका प्रीवियस गैप कैरिंग अमाउंट लगेगा। बट फेयर वैल्यू के मामले में और रेट्रोस्पेक्टिव रीस्टेटमेंट में ऐसा नहीं है, इसमें आइटम बाय आइटम बेसिस है। मतलब, मतलब मान लो सेम क्लास के अंदर दो प्लांट है, एक प्लांट में आप रेट्रोस्पेक्टिव रीस्टेटमेंट लगाना चाहते हो लगाओ, दूसरे में फेयर वैल्यू लगा लो। लेकिन अगर एक में प्रीवियस गैप लगेगा तो सारे आइटम में ही प्रीवियस गैप लग जाएगा। तो अब ऐसा नहीं कर सकते एक में फेयर वैल्यू लगा दिया एक प्लांट में और दूसरे प्लांट में प्रीवियस गैप नहीं, क्योंकि प्लांट एक सेम क्लास के अंदर हो गए, है ना। तो अगर एक प्लांट में प्रीवियस गैप लगेगा तो सभी में प्रीवियस गैप लगेगा। हाँ, लेकिन एक प्लांट में आप रेट्रोस्पेक्टिव रीस्टेटमेंट करना चाहते हो, दूसरे में फेयर वैल्यू लगाना चाहते हो, लगा सकते हो, क्योंकि रेट्रोस्पेक्टिव रीस्टेटमेंट और फेयर वैल्यू के मामले में आइटम बाय आइटम बेसिस है, क्लास बेसिस नहीं। तो I think आपको समझ में आ गया कि सर तीन, तीन उपाय हमारे पास, कब कब, पीपीई, इंटेंजिबल एसेट्स और आरओयू एसेट में हम क्या कर सकते हैं, हम चाहे तो रेट्रोस्पेक्टिव रीस्टेटमेंट कर सकते हैं, या फिर हम चाहे तो फेयर वैल्यू ले सकते हैं ट्रांजिशन डेट का, जिस दिन ओपनिंग Ind as बैलेंस शीट बनेगा उस दिन का, और या फिर हम जो पुराना प्रीवियस गैप का कैरिंग अमाउंट है उसी को डीम कॉस्ट मान लेंगे। ये तीन उपाय हमारे पास है। बट आपको मैं बता दूं, इन्वेस्टमेंट प्रॉपर्टी के मामले में आपके पास तीन उपाय नहीं है। इन्वेस्टमेंट प्रॉपर्टी के मामले में आपके पास दो ही उपाय है, आइदर आप रेट्रोस्पेक्टिव रीस्टेटमेंट करो या फिर आप प्रीवियस गैप का कैरिंग अमाउंट लो। आप फेयर वैल्यू नहीं लगा सकते। पता है क्यों? क्योंकि आपको पता होगा Ind as 40 जब हम पढ़ते हैं तो वहां पर हम कॉस्ट मॉडल ही हम लगाते हैं, रिवैल्यूएशन मॉडल अलाउड नहीं है। इसी वजह से स्टैंडर्ड कहता है कि इन्वेस्टमेंट प्रॉपर्टी के मामले में आप सिर्फ और सिर्फ या तो प्रीवियस गैप कैरिंग अमाउंट ले लो और या फिर आप क्या कर लो, आप रेट्रोस्पेक्टिव रीस्टेटमेंट कर लो। फेयर वैल्यू का स्कोप नहीं यहाँ पर। Ind as 40 जबकि परमिट करता है ओनली कॉस्ट मॉडल, इसलिए first time adopter can not apply fair value on date of transition, ये अप्लाई नहीं कर सकता। हाँ, आप क्या क्या कर सकते हो, रेट्रोस्पेक्टिव रीस्टेटमेंट कर लो, प्रीवियस गैप कैरिंग अमाउंट भी आप यूज कर सकते हो। तो बताओ ये वाला भी एकदम अच्छे से क्लियर हो गया, एकदम अच्छे से डन। और ये मैं इसका भी एक पार्ट मैं आपको क्वेश्चन से करवा देता हूँ फटाफट से।
इसका भी एक हिस्सा है जो मैं आपको करवा देना चाहता हूँ। ये देखिए, यहाँ पर आपको एक प्रॉपर्टी प्लांट एंड इक्विपमेंट दिख रहा है क्वेश्चन में, कितने का 13450 000 का प्रॉपर्टी प्लांट एंड इक्विपमेंट दिख रहा है। अब यहाँ पर इन्होंने कुछ कुछ डेटा दिया मैं in relation to property plant and equipment. सबसे पहले इन्होंने क्या बोला, property plant and equipment comprise land held for capital appreciation purpose. Capital appreciation purpose के लिए हेल्ड किया है, मतलब बिजनेस पर्पस नहीं, तो मतलब इसमें क्या लगेगा, ये इन्वेस्टमेंट प्रॉपर्टी क्लासीफाई होगा। कितने का, costing rupees four lakh fifty thousand and was classified as investment property. यानी इसके अंदर 4,50,000 का जो वैल्यू है वो इन्वेस्टमेंट प्रॉपर्टी क्लासीफाई होना चाहिए। डन, हमें ये पता चला। आगे देखते हैं, ये तो एक्सचेंज डिफरेंस का लाइन है, काम नहीं है। There was no asset retirement obligation, काम नहीं है। अब ये वाला लाइन काम का हमारे लिए। देखिए, the management intends to adopt deemed cost exemption for using the previous GAAP carrying values as deemed cost as at the date of transition for PP and investment property. यानी पीपी और इन्वेस्टमेंट प्रॉपर्टी के लिए क्या क्या ले सकते हैं, तो रेट्रोस्पेक्टिव रिस्टेटमेंट कर सकते हैं, फेयर वैल्यू ले सकते हैं, प्रीवियस गैप ले सकते हैं। ये क्या बोल रहे हैं, हम कौन सा लेंगे, प्रीवियस गैप कैरिंग वैल्यूज लेंगे। तो ठीक है, एकदम टेंशन की कोई बात नहीं, एकदम सरल उपाय लिए इन्होंने, प्रीवियस गैप यानी जो ये है वही ले लेंगे, बस इसमें फर्क क्या आएगा, अब ये पीपी जो है ये कितना दिखा सकते हैं, 4,50,000 हटा दो, 1 करोड़ 30 लाख की आप पीपी दिखा सकते हो, बाकी इन्वेस्टमेंट प्रॉपर्टी आप दिखाओगे 4,50,000 का। यानी वैल्यूज दोनों मिला के यही होगा, क्योंकि प्रीवियस का गैप कैरिंग अमाउंट आप ले रहे हो, बस आपको सेग्रीगेट तो करना पड़ेगा क्योंकि पीपी अलग से दिखाते हैं, इन्वेस्टमेंट प्रॉपर्टी हम अलग से दिखाते हैं, तो दोनों का सेग्रीगेशन करना होगा, जो कि मैं आपको यहाँ पर आंसर में भी दिखा देता हूँ। ये देखिए, इन्होंने पीपी दिखाया 1 करोड़ 30 लाख, इन्वेस्टमेंट प्रॉपर्टी दिखाया 4,50,000। तो देखो मैं कितना सारा हिस्सा इसका साथ साथ करवा दे रहा हूँ, आगे जाके फिर आपको परेशानी नहीं आएगी। जब मैं आगे आपको क्वेश्चंस वो कराऊंगा ना, आपको बिल्कुल भी परेशानी नहीं आएगी। अब मैं और कुछ देख लेता हूँ, और भी कहीं पर प्रॉपर्टी प्लांट एंड इक्विपमेंट का कुछ हिस्सा है तो मैं आपको करवा दूंगा, वो भी देख लेता हूँ एक बार। चलो ये देखिए, यहाँ पर भी प्रॉपर्टी प्लांट एंड इक्विपमेंट है और इंटेंजिबल एसेट्स भी है, 20 लाख 2 लाख का। इसके मैटर में इन्होंने क्या बोला देखो, property plant and equipment consist a class of asset as office building whose carrying amount is rupees 10 lakh. तो एक क्लास ऑफ एसेट है, मैंने बोला ना एक, एक क्लास ऑफ एसेट में आप सेम लगा सकते हो प्रीवियस गैप का मामला में, हालांकि फेयर वैल्यू और रेट्रोस्पेक्टिव तो अलग अलग में भी लग जाता है। However, the said fair value, the fair value of the said office building as on the date of transition is rupees 15 lakh. Company wants to follow revaluation model. Revaluation model अगर आप लगाना चाहते हो फेयर वैल्यू ले लो आप। Assets accounting policy in respect of its property plant and equipment for the first Ind AS annual financial statement. तो ये क्या करना चाहता है, इसके अंदर 20 लाख का टोटल है।
जिसमें से एक क्लास ऑफ एसेट है 10 लाख का, जिसमें ये फेयर वैल्यू लगा के 15 लाख दिखाना चाहता है। दिखाओ, कोई दिक्कत नहीं है। बाकी क्लास में ये प्रीवियस गैप लगाए, ये रेट्रोस्पेक्टिव लगाए, जो लगा लगा लेंगे, हम एज्यूम कर ले रहे बाकी में ये प्रीवियस गैप लगा रहा है, तो बाकी का 5 लाख का 5 लाख ही रहेगा। और कर सकते हैं ऐसा क्योंकि ये अलग क्लास है, है ना, अलग अलग क्लास में अलग अलग पॉसिबिलिटी है। मतलब एक क्लास में प्रीवियस गैप लगेगा तो उस क्लास के अंदर जितने आइटम उसमें प्रीवियस गैप लगेगा, तो ये मान रहे अलग क्लास है। तो यहाँ पर हम 15 लाख इसको दिखा देंगे, इसका 5 लाख दिखा देंगे, तो कितना हो जाएगा? अच्छा रुक जाओ, गलती हो गई, गलती हो गई। 20 लाख में से 10 लाख आपका इधर है और 10 लाख आपका इधर है, तो इस 10 लाख को हम 15 लाख दिखा रहे हैं, बाकी ये जो 10 लाख है इसको 10 लाख का 10 लाख ही पड़ा रहने देंगे। मैंने गलती से वहाँ 5 लाख लिख दिया था क्योंकि 20 में से 10 को 15 करो, बाकी 10 10 ही रहेगा, तो दोनों मिला के कितना हो जाएगा 25 लाख। ये हम 25 लाख का दिखा देंगे, बात खत्म। फिर इंटेंजिबल एसेट्स का भी देख लेते हैं। बोलो fair value of intangible assets बता दिया 2,50,000 है। हाउएवर देखो ना क्या लिखा हुआ है, the management is reluctant to incorporate the fair value changes in the books of account. Management fair value नहीं दिखाना चाहता, मत दिखाए, कोई बात नहीं, कोई जबरदस्ती थोड़ा है। आप फेयर वैल्यू दिखाओ, प्रीवियस गैप कैरिंग अमाउंट दिखाओ, या रेट्रोस्पेक्टिव स्टेटमेंट करो। ये रिलक्टेंट है, बोलते हैं फेयर वैल्यू दिखाना नहीं चाहते, बाकी रेट्रोस्पेक्टिव के लिए कोई डेटा है नहीं, तो मान लेंगे प्रीवियस गैप कैरिंग अमाउंट ही दिखाना चाहते हैं। तो यहाँ पर ये 2 लाख का 2 लाख ही रहेगा, प्रीवियस गैप कैरिंग अमाउंट ही पड़ा रहेगा। तो आप ध्यान से पढ़ना, ऐसा नहीं कि हड़बड़ी कर देना, फेयर वैल्यू दिया और सीधा ले लिया, आगे का लाइन पढ़ना जो लिखा हुआ है। फेयर वैल्यू ये नहीं लगाना चाहता, रिलक्टेंट का मतलब नहीं लगाना चाहता, ठीक है। तो यहाँ पर देखना 2 लाख का 2 लाख ही रहेगा आंसर में। ये देखो इंटेंजिबल एसेट्स 2 लाख और 25 लाख ये रहा, तो दोनों हमारा ठीक है। मैंने 25 लाख ही लिया था, 2 लाख तो मैंने यहाँ पर भी ये करवा दिया। तो आपको मैंने इससे रिलेटेड भी जो PP, intangible assets, ROU asset और इन्वेस्टमेंट प्रॉपर्टी के मामले में भी जो कंसेप्ट था वो मैंने आपको सिखा डाला है ना, डन, ये भी हमने कर लिया। अब ज़्यादा कुछ बचा नहीं है। अब है investment in subsidiaries, joint venture and associates, ये भी बहुत सिंपल है, ये भी हम करेंगे। फिर बिजनेस कॉम्बिनेशन थोड़ा सा मुझे टाइम देना है, एनसीए टाइम देना है, फिर ज़्यादा है नहीं, ज़्यादा कुछ बचेगा नहीं अब हमारा। अब हम फटाफट ये कंसेप्ट कुछ कुछ देखते हैं, फिर हम क्वेश्चंस में जंप करेंगे। चलिए अभी मैं आपको समझाऊंगा investment in subsidiaries, joint ventures and associates, यानी जो भी आपका इन्वेस्टमेंट होता है ना सब्सिडरीज में, जहाँ पर आपका कंट्रोल एस्टैब्लिश होता है, जॉइंट वेंचर्स या फिर एसोसिएट्स होते हैं, तो वहाँ पर हम इन्वेस्टमेंट को कैसे मेजर करेंगे सेपरेट फाइनेंशियल स्टेटमेंट में। तो सबसे पहले तो मैं आपको बता दूँ Ind as क्या कहते हैं। Ind as 27 हम अप्लाई करते हैं फॉर सेपरेट फाइनेंशियल स्टेटमेंट में, और Ind as ये कहते हैं आपको कि आपका जो भी इन्वेस्टमेंट हो रहा है सब्सिडरीज में, जॉइंट वेंचर या एसोसिएट्स में, आपके पास दो रास्ते हैं। एक तो या तो आप कॉस्ट में दिखा दो, और या फिर आप क्या करो Ind as 109 के हिसाब से एफ बी टी पे या एफ बी टी ओ से अकाउंटिंग कर लो, ये आपने Ind as 27 में पढ़ रखा है। तो ये तो हमें समझ में है। अब प्रॉब्लम क्या है, देखिए प्रॉब्लम ये है, अगर हम ओल्ड अकाउंटिंग स्टैंडर्ड की बात करें तो ओल्ड अकाउंटिंग स्टैंडर्ड में तो ऐसा हुआ होगा कि जो आपका इन्वेस्टमेंट इन सब्सिडरीज का रिलेशन, अ, एएस के हिसाब से रिलेशन एस्टेब्लिश ही नहीं हो रहा था। मैं इसका एक एग्जांपल ले रहा हूँ। मान लीजिए फॉर एग्जांपल मैंने आपकी कंपनी में 45% शेयर होल्डिंग कर रखा हुआ है, 45% शेयर होल्डिंग कर रखा हुआ है, तो as per old accounting standard की अगर हम बात करें तो वहाँ पर 50% से ज़्यादा वोटिंग राइट होने पर ही कंट्रोल एस्टेब्लिश माना जाता है, तभी अब मेरे सब्सिडरी कहलाओगे। तो उस बेसिस में क्या पता मेरे सब्सिडरी नहीं कहला रहे हो और उसको मैंने नॉर्मल लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट की तरह रख रखा हुआ है, वहाँ पर कोई सब्सिडरी का रिलेशन ही नहीं है, या फिर मतलब दूसरा रिलेशन कुछ भी एस्टेब्लिश नहीं करके नॉर्मल तरीके से रख रखा हुआ है। अब Ind as 27, अगर हम Ind as की बात करें तो Ind as के हिसाब से हमने ये पढ़ा हुआ है कि मान लो मेरे पास 45% का वोटिंग राइट है और बाकी सभी के पास एकदम होता है ना छोटे छोटे एक होता है ना पूरा मतलब पूरा स्कैटर्ड है, मतलब बहुत सारे होल्डर्स पे स्कैटर है, किसी का 0.1% किसी का 0.2% है, है ना। तो बहुत सारे लोगों के पास स्कैटर्ड हुआ हुआ, किसी के पास भी अच्छा खासा स्टेक नहीं है। तो उसके चलते मैं कह सकता हूँ कि मेरे पास कंट्रोल है, क्योंकि बहुत सारे जो इन्वेस्टर्स है बाकी के पास तो छोटा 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 प्रोपोर्शनेट शेयर होल्डिंग है, मेरे पास 45% शेयर होल्डिंग है, तो उस हिसाब से मेरा क्या होता है, कंट्रोल मेरा एस्टेब्लिश हो जाता है और मैं फिर उसे सब्सिडरी मानूंगा। बट एएस में उसे सब्सिडरी नहीं माना गया था। एक और एग्जांपल लेता हूँ, ऐसा भी हो सकता है कि मान लीजिए फॉर एग्जांपल जब हमने पुराना एएस की बात करें, हमने इन्वेस्टमेंट इन सब्सिडरीज कंसिडर किया, बट वहां पर अगर मान लीजिए हमने कोई कंटिंजेंट कंसिडरेशन देने का बात बोला, मतलब मैंने आपको क्या कहा कि मैं आपका सब्सिडरीज को एक्वायर करूंगा, आपको बदले में मैं 50 लाख रुपीस तो कैश दूंगा, मैंने कहा है, तो 50 लाख रुपीस मैंने कॉस्ट दिखा के रखा हुआ है। इसके अलावा मैंने आपको ये भी कहा कि आने वाले 2 साल में मेरा अगर अच्छा खासा प्रॉफिट हुआ तो मैं आपको कंटिंजेंटली और 10 लाख रुपए एक्स्ट्रा से दूंगा। तो ये 10 लाख रुपीस एक्स्ट्रा से कंटिंजेंट कंसिडरेशन मैंने आपको देने का वादा किया। और मान लीजिए वो प्रोबेबल नहीं था एट द टाइम ऑफ, मतलब जो एक्विजिशन हुआ था उस टाइम में प्रोबेबल नहीं था कि मुझे आपको देना पड़ेगा, तो as per old accounting standard अगर वो कंसिडरेशन प्रोबेबल नहीं होता तो हम उसको अकाउंटिंग नहीं करते, उसको हम कंसिडर नहीं करते। तो हमने क्या किया, एएस के हिसाब से 50 लाख की कॉस्ट माना, 10 लाख को कॉस्ट नहीं माना, क्योंकि प्रोबेबिलिटी नहीं था कि हमारा कंटिंजेंट कंसिडरेशन हमारा आउटफ्लो होगा। बट अगर मैं Ind as की बात करूँ तो Ind as में प्रोबेबल हो या ना हो मैटर नहीं करता। Ind as 103 में हमने पढ़ रखा हुआ है, अगर कंटिंजेंट कंसिडरेशन है भले वो प्रोबेबल ना हो, लेकिन अगर आपका उसका जो भी फेयर वैल्यू, आपको fair value part of consideration लेना पड़ता है। मान लीजिए उसका फेयर वैल्यू 2 लाख रुपीस है, तो 2 लाख रुपीस मेरा पार्ट ऑफ परचेज कंसिडरेशन होगा, पार्ट ऑफ कॉस्ट आएगा मेरा, तो इसलिए Ind as के हिसाब से वो कॉस्ट का हिस्सा बनेगा। तो वही स्टैंडर्ड आपको कहना चाहता है, स्टैंडर्ड आपको ये कहना चाहता है कि आपने एएस में बहुत सारा अलग अलग तरीके से क्या होगा, गंद मचा रखा है। आपको क्या करना अभी Ind as 101 आपको ये कहता है कि जो फर्स्ट टाइम एडॉप्टर है उसे उन सभी इन्वेस्टमेंट को क्या करना पड़ेगा, या तो कॉस्ट में मेजर करेगा एज पर Ind as 27, Cost as per Ind AS 27 के मतलब जो भी आपका कॉस्ट है वो पूरा कॉस्ट आपको लेना पड़ेगा। भले आपका कंटिंजेंट कंसीडरेशन है तो उसका फेयर वैल्यू भी लोगे, बाकी सारी चीजों को मिला के आप कॉस्ट में मेजर कीजिए, है ना, एज पर Ind as 27। और या फिर आप क्या करो, फेयर वैल्यू जो आपने जिस दिन ओपनिंग Ind as बैलेंस शीट बना रहे हो उस दिन का फेयर वैल्यू, या फिर प्रीवियस गैप कैरिंग अमाउंट भी यहाँ पर अलाउ किया जा रहा है। आप बोलोगे नहीं यार हमें इतना झंझट में नहीं पड़ना, तो ठीक है, आप जो पुराना प्रीवियस गैप में जो आपका बैलेंस शीट में दिख रहा है इन्वेस्टमेंट का कॉस्ट है, आप उसको भी ले सकते हो। तो आपके पास यहाँ पर तीन उपाय है। क्या, एक तो आप Ind as 27 के हिसाब से कॉस्ट डिटरमाइन कर लो कि क्या आपका कॉस्ट लगा है, कितना पैसा कैश दे रहे हो, कितना शेयर्स दे रहे हो, कोई कंटिंजेंट कंसीडरेशन भी दे रहे हो तो उसका फेयर वैल्यू क्या है, उस हिसाब से पूरा कॉस्ट डिटरमाइन कर लो। दूसरा, आप फेयर वैल्यू ले लो on the date of transition to Ind AS, और तीसरा प्रीवियस गैप कैरिंग अमाउंट ले लो। इन तीनों में से कोई भी आप लेके आप उसको डीम कॉस्ट मान के आप उसको दिखा सकते हो। अब बोलोगे कोई डिफरेंस आ रहा है, जैसे फेयर वैल्यू लोगे, कॉस्ट एज पर Ind as 27 लोगे, कुछ डिफरेंस भी तो आ सकता है जो ऑलरेडी रिकॉर्डेड है और जो आप अभी रिकॉर्ड करना चाहते हो। प्रीवियस गैप लोगे तो कोई डिफरेंस नहीं आएगा, बाकी दो जगह में तो डिफरेंस आ सकते हैं, तो वो रिटेन अर्निंग से आप एडजस्टमेंट करोगे। चलिए ये मैंने आपको समझा दिया। अभी मैं आपको समझाऊंगा एक जॉइंट अरेंजमेंट, ये इसका क्वेश्चन भी मिलेगा आपको यहाँ पर, आगे जाके इसका हम क्वेश्चन भी करने वाले हैं, पर मैंने एक एग्जाम्पल अच्छा सा फ्रेम कर लिया आपको समझाने के लिए, कोई टेंशन की बात नहीं है। जैसे मैं आपको बता दूं, जॉइंट अरेंजमेंट की अगर हम बात करें तो हम यहाँ पर कंसोलिडेशन पर्पस की बात करें, जब हम कंसोलिडेटेड फाइनेंशियल स्टेटमेंट बनाते हैं तो आपको मैं याद दिला दूं एएस का प्रीवियस गैप याद दिला दूं। प्रीवियस गैप में जब हम अकाउंटिंग स्टैंडर्ड AS 27 की अगर हम बात करें तो AS 27 में हमने पढ़ा था कि कोई भी आपका इन्वेस्टमेंट हुआ है जॉइंट वेंचर में, मान लीजिए मैं एक pratik jagati हूँ और एक पंकज जगाती, हम दोनों एंटिटीज ने मिलकर एक कंपनी को एक्वायर किया और हम दोनों का मान लीजिए उसमें 50% 50% वोटिंग राइट है, मेरा भी 50% वोटिंग राइट है, पंकज जगाती का भी 50% वोटिंग राइट है, हम दोनों का 50% वोटिंग राइट है। तो हम क्या करते हैं, कंसोलिडेशन करने के लिए जितने एसेट्स और लाइबिलिटीज है उन सबका 50% हिस्सा मैं अपने बुक्स में दिखा देता हूं, पंकज जगाती भी उन सबका 50% हिस्सा अपने बुक्स में दिखा देता है। कैसे मैं आपको समझा रहा हूं, जैसे मान लीजिए property plant and equipment 1 lakh का था, तो मैंने 50% अपने बुक्स में 50,000 दिखा दिया प्रोपोर्शनेटली, और पंकज जगाती अपने बुक्स में प्रोपोर्शनेटली 50,000 दिखा देगा। मैंने मान लीजिए इंटेंजिबल एसेट्स मान लीजिए 60,000 का था, मैंने 30,000 दिखा दिया, पंकज जगाती 30,000 दिखा देगा। इन्वेंट्रीज मान लीजिए 30,000 का था, मैंने 15 दिखा दिया, वो 15 दिखा देगा। रिसीवेबल्स मान लीजिए 40,000 का था, मैंने 20 दिखा दिया, वो 20 दिखा देगा। और लोन आपका 36,000 का था, मैंने 18 दिखा दिया, पंकज जगाती ने 18 दिखा दिया। पेबल्स 10,000 का था, मैंने 5,000 दिखा दिया, पंकज ने 5,000 दिखा दिया। तो यहाँ पर बेसिकली हमने क्या किया, हमने प्रोपोर्शनेटली सारे एसेट्स एंड लाइबिलिटीज दिखा दी। एक बार मैं हटा देता हूँ, प्रोपोर्शनेटली हमने सारे एसेट्स एंड लाइबिलिटीज दिखा दिए। अब मैंने मान लो मुझे प्रोपोर्शनेट एसेट्स एंड लाइबिलिटीज दिखाना का मौका मिल गया, मुझे कितना दिखाने का मौका मिला, 1,15,000 माइनस 23,000 इन 92,000 का मैंने एसेट दिखा दिया। मान लीजिए फॉर एग्जांपल ये बिजनेस को ये 50% एक्वायर करने के लिए मैंने 98,000 पे किया, कितना कंसीडरेशन दिया मैंने, 98,000 का मैंने कंसीडरेशन दिया। मान लेता हूं मैं, मेरा कैश से भी कम कर देता हूँ।
मेरा जो कैश है वो 98,000 से कम हो गया। मतलब मैंने 50% एक्वायर करने के लिए जॉइंट वेंचर में मैंने 98,000 पे किया। मैं एक्स्ट्रा तो बैलेंस शीट बना रहा हूँ, ठीक है, मेरा अपना बैलेंस शीट होगा वो अलग है। अब मैंने बाकी जितने एसेट्स एंड लाइबिलिटीज थे इंडिविजुअली मैंने अपना प्रोपोर्शनेट शेयर दिखा दिया एज पर ए एस 27। तो अब देखो मैंने एसेट्स कितने का दिखाया, 1,15,000 माइनस 23,000, मैंने देखा जाए तो आपका, अ, 1,15,000 माइनस 23,000, हाँ मैंने देखा जाए तो 92,000 का नेट एसेट्स दिखाया और मैंने बदले में पैसे दिए 98,000, यानी 98,000 का मुझे एसेट्स मिला प्रोपोर्शनेटली, और मैंने 98,000 पे किया, तो ज़्यादा मैंने कितना पे किया, 6,000 ज़्यादा मैंने पे किया, तो जितना मैंने ज़्यादा पे किया वो मैं गुडविल दिखा दूंगा। इस तरीके से मैंने गुडविल दिखा दिया। तो ये हम ओल्ड एएस में करते थे, बट अगर मैं आपको याद दिलाऊं, अगर आप बात करोगे Ind As की, तो Ind As में हमने पढ़ा हुआ Ind as 28, जहां पर भी आपका इन्वेस्टमेंट इन जॉइंट वेंचर या फिर एसोसिएट्स में इन्वेस्टमेंट होता है, आप सिंगल वैल्यू, सिंगल वैल्यू का एक आइटम दिखाते हो जिसके अंदर गुडविल वगैरह सब कुछ रहता है। मतलब आप ये देखते हो कि ओवरऑल आपने कॉस्ट कितना इनकर किया है, सिंगल वैल्यू ही आप दिखाओगे, और आगे जाके इक्विटी मेथड लगाते हुए जितना आपका एसेट्स है वो सारा आप दिखाते हो। मतलब अलग से प्रोपोर्शनेटली आपको दिखाना अलाउड नहीं है एज पर Ind as 28 की अगर हम बात करें, investment in associates and joint venture consolidation purpose के लिए Ind as 28 का भी वीडियो मैंने यूट्यूब में भी डाल रखा हुआ है, एंड आप चाहो तो देख सकते हो। एंड आपने तो कोर्स में देखा ही होगा Ind as 28, आपको क्लियरली समझ में आ गया होगा मैं क्या कहना चाहता हूँ। तो वहां पर इन्वेस्टमेंट इन जॉइंट वेंचर को हमें एज पर Ind as 28 हमें अलाउड नहीं है सिंगल सिंगल वैल्यू दिखाने का, हमें एक, एक, एक सिंगल वैल्यू दिखाना पड़ता है, हम बहुत सारे इंडिपेंडेंटली वैल्यू नहीं दिखा सकते। तो वैसे आपको करना पड़ेगा। अब आपने तो वैसा किया नहीं है। अब तब Ind as 101 आपको क्या कहता है, वो ये कहता है आप एक काम करो, जितने आपके एसेट्स हैं इंक्लूडिंग गुडविल, उसका एक सिंगल वैल्यू डिटरमाइन करो कितना आ रहा है, वही आप इन्वेस्टमेंट इन जॉइंट वेंचर दिखा दो। जैसे कि हम यहाँ पर कहेंगे कि देखो ये कैश तो हम नहीं लेंगे, ये तो मैंने कंसीडरेशन दिया, इसको मैं हटा देता हूँ, ये कैश इसका हिस्सा नहीं है, तो मैंने कंसीडरेशन दिया, इस 98,000 का इफेक्ट तो ये सारा आ रहा है। मतलब हम ये देखेंगे ऑल एसेट्स माइनस लाइबिलिटीज करोगे तो आपका 98,000 आएगा, 6,000 को भी इंक्लूड करके, इंक्लूडिंग गुडविल, क्योंकि इन्वेस्टमेंट इन जॉइंट वेंचर जो हम दिखाते हैं इंक्लूडिंग गुडविल दिखाते हैं और ये एट कॉस्ट दिखाते हैं इनिशियली देखा जाए तो, तो ये 98,000 का हम दिखा देंगे यहाँ पर। यानी कहने का मतलब हमने क्या किया, हम इनिशियल इन्वेस्टमेंट को कैसे मेजर करेंगे, aggregate of carrying amount of assets and liabilities that entity had previously proportionately consolidated including goodwill. तो आप देखो 50 30 15 20, 1,15,000 माइनस 23,000 92,000 होगा, प्लस गुडविल भी ऐड कर देंगे 6,000, तो 98,000 कम इन्वेस्टमेंट इन जॉइंट वेंचर दिखा देंगे। इसके बाद हमें एक चीज़ और करना होगा, हमें इंपेयरमेंट टेस्टिंग करना होगा। भले इंडिकेशन ऑफ इंपेयरमेंट हो या ना हो, हमें इसका इंपेयरमेंट टेस्टिंग करना जरूरी है, क्योंकि हमने एग्रीगेट वैल्यू उठा के डाला है एएस वाला, तो इंपेयरमेंट होना चाहिए इसका, तो इसका इंपेयरमेंट करेंगे। अब मान लीजिए इंपेयरमेंट करने पर हम क्या करेंगे, रिकवरेबल अमाउंट निकालेंगे, है ना, और कंपेयर करेंगे कैरिंग अमाउंट से, तो हमें पता चला कि इसका रिकवरेबल अमाउंट जो वो नाइन्टी, मान लो इसका रिकवरेबल अमाउंट आ रहा है एटी फाइव थाउजेंड, कितना आ रहा है रिकवरेबल अमाउंट एटी फाइव थाउजेंड आ रहा है, तो हम क्या करेंगे थर्टीन थाउजेंड का इंपेयरमेंट लॉस बुक करेंगे और अल्टीमेटली इसको फिर एटी फाइव थाउजेंड में दिखाएंगे। और ध्यान से सुनना, ये इंपेयरमेंट लॉस जो है ना ओपनिंग इंडेक्स बैलेंस शीट में पीएल में नहीं जाएगा, रिटेन अर्निंग में जाएगा, क्योंकि ओपनिंग इंडेक्स बैलेंस शीट हम बना रहे हैं और यहाँ पर जो भी फर्क होगा वो फर्क सारा रिटेन अर्निंग से एडजस्टमेंट होगा, पीएल से नहीं होगा, क्योंकि स्टेटमेंट ऑफ पीएल बन ही नहीं रहा, सिर्फ एक बैलेंस शीट ही बना है। तो हम देखिए क्या करा हमने, इंपेयरमेंट टेस्टिंग किया और जो भी इंपेयरमेंट का इफेक्ट है वो रिटेन अर्निंग में हमने दिखा दिया। सो आई होप आपको ये समझ में आ गया जॉइंट अरेंजमेंट का मामला। यहाँ पर ये लिखा हुआ देखिए, transition from proportionate consolidation to equity method, क्योंकि ए एस ट्वेंटी सेवन के हिसाब से प्रोपोर्शनेट कंसोलिडेशन कर रहे थे, इंड एस ट्वेंटी एट के हिसाब से हम इक्विटी मेथड लगा रही है, ए एस ट्वेंटी सेवन के हिसाब से हम करते थे और इंड एस ट्वेंटी एट के हिसाब से हम इक्विटी मेथड लगाते हैं। तो वही इक्विटी मेथड में हमने क्या किया, सारे assets minus liabilities including goodwill करके हमने एक सिंगल वैल्यू दिखा दिया। फिर इंपेयरमेंट टेस्टिंग किया, इंपेयरमेंट लॉस हुआ तो बुक कर दिया, उसको रिटेन अर्निंग में हमने इफेक्ट डाल दिया। आई होप आपको पूरा ये अच्छी तरीके से अब समझ में आ गया। इसका क्वेश्चन भी वो मैं लास्ट में कराऊंगा, बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है और जरूरी क्वेश्चन है, वो क्वेश्चन एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट हो सकता है, थोड़ा सा वहाँ पर ट्विस्ट भी है कुछ, तो वो करवाऊंगा, आपको अच्छे से समझ में आ जाएगा, टेंशन की कोई बात नहीं। पर फिलहाल मैं आपको business combination, non controlling interest ये मैं आपको पढ़ा देता हूँ। हाँ, ये आपको पढ़ाने से पहले मैं सोच रहा हूँ एक काम करता हूँ, ये वाला टॉपिक पढ़ा देता हूँ, क्यूमुलेटिव ट्रांसलेशन डिफरेंस। आप यहाँ पर हम बात करें इंड एस 21 की और ए एस इलेवन की हम बात करेंगे यहाँ पर, उसका रिलेशन मैं आपको भी समझा दूंगा। चलिए क्यूमुलेटिव ट्रांसलेशन डिफरेंस हम समझते हैं। इसका कंसेप्ट समझने के लिए आपको ए एस इलेवन का हम रेफरेंस लेंगे, साथ के साथ इंड एस 21, क्योंकि पहले के ज़माने में यानी प्रीवियस गैप के अंदर ए एस इलेवन फॉलो किया जाता था, जहां पर फॉरेन एक्सचेंज हम ए एस इलेवन में पढ़ते थे। और अब हम इंड एस ट्वेंटी, इंड एस के अंदर हम इंड एस 21 में पढ़ते हैं फॉरेन एक्सचेंज के बारे में। मैं बता दूं दोनों के अंदर कंसेप्ट में बहुत सारी जगह डिफरेंसेस हैं। जैसे कि पुराना ए एस इलेवन की बात करें तो वहाँ पर हम जो होम करेंसी हम डिटरमाइन करते थे कि आपका होम करेंसी क्या, अगर आप इंडिया में रहते तो आपका होम करेंसी रुपया है तो रुपया में आप फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स प्रिपेयर करते थे। अदर देन रुपया अगर कोई भी आपका ट्रांजेक्शन हो रहा है तो उसे हम फॉरेन करेंसी ट्रांजेक्शन मानते थे और इंड एस ए एस इलेवन हम लगाते थे। बट अगर आप इंड एस की बात करोगे तो इंड एस में होम करेंसी करके ऐसा कोई कंसेप्ट नहीं। इंड एस में हमें फंक्शनल करेंसी डिटरमाइन करना होता है और फंक्शनल करेंसी रुपया के अलावा कुछ और भी हो सकता है। मतलब अगर आप ए एस फॉलो करते थे, इंडिया में रहते थे, तो रुपया आपका होम करेंसी हुआ करता था, जिसे आप फंक्शनल बोल सकते हो, रुपया आपका हुआ करता था। बट अब इंड एस के हिसाब से आप इंडिया में रहते हो फिर भी आपका रुपये के अलावा दूसरा भी कोई फंक्शनल करेंसी हो सकता है। तो इट माइट बी पॉसिबल कि पहले के ज़माने में आपने होम करेंसी को ध्यान में रखते हुए आपने रुपया के बेसिस में फाइनेंशियल स्टेटमेंट प्रिपेयर किया था। बट अब आपका Ind as लगने के बाद आपको फंक्शनल करेंसी डिटरमाइन करना पड़ेगा, क्या पता वो अदर देन रुपी हो। तो कंसेप्ट तो देखिए बहुत सारी जगह में वेरी करेंगे एएस और Ind as के अंदर। इसके अलावा भी अगर हम बात करें ट्रांसलेशन डिफरेंस की, जैसे कि यहाँ पर हम पढ़ रहे हैं क्यूमुलेटिव ट्रांसलेशन डिफरेंस, यानी ये फॉरेन करेंसी ट्रांसलेशन डिफरेंस की बात करें, जैसे कि हमारे जो फॉरेन ऑपरेशंस होते हैं, हमारे ब्रांचेस होते हैं, सब्सिडरीज होते हैं, जॉइंट वेंचर्स होते हैं ना, तो वो सारे हमारे ऑपरेशन से जो कि अदर देन अगर फंक्शनल करेंसी में ऑपरेट हो रहे तो उसे हम फॉरेन ऑपरेशन कहते हैं एज पर Ind as. और अगर मैं एएस की बात करूँ तो रुपया के अलावा कोई और अगर आपका दूसरी कंट्री में अगर कोई आपका ऑपरेशन है जिसे हम फॉरेन ऑपरेशन कहते थे, तो आपका जो फॉरेन ऑपरेशन को हम कंसोलिडेशन पर्पस के लिए ट्रांसलेशन करते हैं और उससे आपका ट्रांसलेशन डिफरेंस होता है, उसे हम एफसीटीआर कहते हैं। अगर मैं एएस की बात करूं तो एएस में हम चेक करते थे इंटीग्रल है या नॉन इंटीग्रल फॉरेन ऑपरेशन है। इंटीग्रल फॉरेन ऑपरेशन में तो हम पीएल में डालते थे जो भी ट्रांसलेशन डिफरेंस आता था। नॉन इंटीग्रल के मामले में हम क्या करते थे, एफसीटीआर करके एक नया अलग से हेड में दिखाते थे। और पहले के टाइम में तो ओसीआई करके भी वैसा कुछ नहीं होता था। अब एफसीटीआर के अंदर आप दिखा देते थे, अलग से रिजर्व आप क्रिएट कर देते थे। तो अभी Ind as के अंदर लेकिन ओसीआई का कंसेप्ट है आपका, फिर वो रिक्लासिफाइबल भी होता है कि जब आपका डिस्पोजल हो जाता है फॉरेन ऑपरेशन तब आप क्या करते हो, ओसीआई को रिक्लासीफाई करके पीएल के थ्रू रूट करते हो। तो यानी कहने का मतलब ये कि एएस के अंदर कंसेप्ट्स अलग थे, Ind as के अंदर कंसेप्ट्स अलग है। अब मुद्दा ये कि जो ट्रांसलेशन डिफरेंस, मान लो एफसीटीआर आपके बैलेंस शीट में opening Ind as balance sheet जब आप बना रहे हो, आपके बैलेंस में मान लो एफसीटीआर वन लाख का दिख रहा है, तो इस वन लाख का क्या करें? तो मेरी बात सुन लो, ये एसेट या लाइबिलिटी नहीं है। ये जो एफसीटीआर का बैलेंस है ये रिजर्व है, ये ना ही एसेट है ना ही लाइबिलिटी है। और इसी वजह से इसका प्रीवियस गैप कैरिंग अमाउंट आप नहीं ले सकते, आप फेयर वैल्यू भी नहीं ले सकते। जैसे कि प्रॉपर्टी प्लांट एंड इक्विपमेंट के मामले में ये समय हमने देखा था कि प्रीवियस गैप भी ले सकते हैं, फेयर वैल्यू भी ले सकते हैं। फेयर वैल्यू तो इसका डिटर्मिनेबल ही नहीं होगा, पहली बात है ना। प्रीवियस गैप में भी कैसे प्रीवियस गैप ले ले, क्योंकि ये कोई एसेट्स या लाइबिलिटीज थोड़े ना है कि प्रीवियस गैप ले ले, इसको प्रीवियस गैप भी आपको नहीं लेना चाहिए। तो आपको करना क्या है, स्टैंडर्ड आपको दो बात बोलता है। स्टैंडर्ड आपको ये बोलता है, एक तो आप ऐसा कर सकते हो, आप एक काम करो, सबसे बेस्ट रहेगा आपका जो भी फॉरेन करेंसी ट्रांसलेशन डिफरेंस है उसको जीरो कर दो आप। अगर मान लो वन लाख का फॉरेन करेंसी ट्रांसलेशन डिफरेंस है, पूरा का पूरा डी रिकॉग्नाइज कर दो और with a corresponding adjustment to retain earning, क्योंकि सारा ओपनिंग Ind as बैलेंस शीट में जो भी एडजस्टमेंट होगा वो रिटेन अर्निंग के साथ ही एडजस्टमेंट होगा। आप एफसीटीआर को जीरो बना दो और आप जितना आपका एडजस्टमेंट है वो रिटेन अर्निंग के साथ आप कर दो। और मैं बता दूं क्वेश्चंस भी जो आगे हम करने वाले हैं वहां पर ज्यादातर यही अप्लाई किया करा गया है और रियल लाइफ में भी ज्यादातर यही अप्लाई किया जाएगा, क्योंकि कौन माथापच्ची ज्यादा करेगा। तो पहला उपाय तो ये है कि आप क्या करो, जो भी आपका ट्रांसलेशन डिफरेंस है, एफसीटीआर का बैलेंस है, आप उसको क्या करो, पूरा का पूरा जीरो कर दो। अगर वन लाख का एफसीटीआर है तो एफसीटीआर वन लाख से डेबिट कर दो to retain earning, retain earning में डाल दो, बात खत्म, किस्सा खत्म।
दूसरा उपाय, आप अगर ऐसा नहीं करना चाहते, आप रेट्रोस्पेक्टिव रीस्टेटमेंट करो, आप बैक डेट में जाओ, वहां से Ind as 21 लगाते हुए आओ और पूरा किस्सा करो, बैक डेट में जाके रेट्रोस्पेक्टिव रीस्टेटमेंट भी आप चाहो तो कर सकते हो। तो ये दो ऑप्शन आपके पास है, जो दोनों मैंने आपको बता दिया कि आप क्या-क्या कर सकते हो। अब इसके अलावा मुझे एक चीज और बताना है, जैसे कि मान लो Ind as हमें क्या कहता है कि जब आप फॉरेन ऑपरेशन को डिस्पोज करोगे तो उससे रिलेटेड जो भी ट्रांसलेशन डिफरेंस है वो क्लासीफाई होगा पीएल में। अब मान लो ओपनिंग Ind as balance sheet बनाते समय मैंने एफसीटीआर का बैलेंस को जीरो बना दिया, रीसेट करके जीरो कर दिया मैंने उसको। अब सब्सिक्वेंटली जो आपका फॉरेन ऑपरेशन था जिससे रिलेटेड एफसीटीआर को आपने जीरो कर दिया, अब सब्सिक्वेंटली अगर आप उस फॉरेन ऑपरेशन को डिस्पोज कर दोगे तो उससे रिलेटेड एफसीटीआर तो है ही नहीं, तो फिर काहे का पीएल में रिक्लासीफाई करना, क्योंकि एफसीटीआर को तो उससे रिलेटेड जो पुराना एफसीटीआर है वो तो आपने ऑलरेडी जीरो कर ही दिया है ना, तो फिर उसको अब उस पीएल में रिक्लासीफाई करने का कोई तर्क ही नहीं बनता है। हाँ, बाद में after opening Ind as balance sheet बाद में अगर आपका कोई ट्रांसलेशन डिफरेंस अराइज हुआ है तो वो ट्रांसलेशन डिफरेंस आपके बुक्स में होगा, उसको अब भले ही फिर बाद में आप क्या कर सकते हो, आप रिक्लासीफाई टू पीएल कर सकते हो, पर जो ऑलरेडी आपने राइट ऑफ कर दिया उसको फिर बाद में रिक्लासिफिकेशन टू पीएल का कोई सेंस ही नहीं बनता, क्योंकि वो एग्जिस्ट ही नहीं करता। तो वो वाली बात इन्होंने बोला गया है, गेन और loss on subsequent disposal of foreign operation shall exclude this differences that arose before transition. Transition से पहले जो भी ट्रांसलेशन डिफरेंस है उसको जबकि आपने जीरो कर दिया एग्जाम्पशन लेके, तो आप उसको फिर बाद में पीएनएल में नहीं दिखाओगे क्योंकि वो है ही नहीं, तो दिखाने का कोई तर्क ही नहीं बनता है। तो ये चीज मैंने आपको समझाया। दूसरा चीज मैंने ये कहा कि अगर आप बोलोगे कि नहीं सर हम तो, अ, एफसीटीआर को जीरो नहीं करना चाहते, हम रेट्रोस्पेक्टिव रीस्टेटमेंट करना चाहते हैं, तो ठीक है, Ind as 21 के हिसाब से आपका जो भी ट्रांसलेशन डिफरेंस है आप ओसीए में दिखाओगे, फिर उसे सेपरेट कंपोनेंट ऑफ इक्विटी में आप दिखाते हो, और जब आप डिस्पोज करते हो तो वो क्यूमुलेटिव ट्रांसलेशन डिफरेंस जो आपका ओसीआई में पड़ा हुआ उसको रिक्लासीफाई करोगे पीएल के अंदर, तो वो Ind as 21 का पूरा रेट्रोस्पेक्टिव रीस्टेटमेंट करके आप पूरा वो काम करोगे, तो वो आपके ऊपर है। पर इसका बेस्ट, अ, यही रहेगा, अगर एग्जाम में भी कुछ ना बोले आप, बेस्ट यही चीज रहेगा कि आपको, और मैं 100% श्योर हूँ एग्जाम में यही बोला जाएगा, आपको कुछ भी नहीं बोला जाएगा, या फिर बोला जाएगा कि आप उसे रीसेट करो जीरो पे, क्योंकि Ind as 21 back date पे लगाना और सब कुछ फंक्शनल करेंसी सारा चेंज करके सब कुछ करना वो लॉन्ग प्रोसेस है, कोई भी एंटिटी नहीं चाहेगी ऐसा करना, क्योंकि उनके लिए बहुत ज़्यादा लॉन्ग प्रोसेस हो जाएगा फिर वो। तो आप एकदम एग्जाम के लिए एकदम बेस्ट मैं बता रहा हूँ, सिंपल सा प्रोसेस ये रखोगे, जो भी क्यूमुलेटिव ट्रांसलेशन डिफरेंस है, जो भी एफसीटीआर का बैलेंस है, आप ओपनिंग Ind as balance sheet में उसे क्या करोगे, रिसेट कर दोगे जीरो में, जितना भी बैलेंस है उसको जीरो कर दो और उसका कॉरेस्पॉन्डिंग एडजस्टमेंट क्या करोगे, रिटेन अर्निंग में डाल दोगे। इसका एक क्वेश्चन का हिस्सा भी है, वो भी मैं चाहता हूं कि मैं आपको साथ के साथ ही आपको करवा देता हूं, ज्यादा अच्छा रहेगा।
ये देखिए यहाँ पर दिया हुआ है, ये देखो क्यूमुलेटिव ट्रांसलेशन डिफरेंस। आपको एक बड़ा सारा क्वेश्चन जो मैं बाद में करवाने वाला हूँ ना, उसका पॉइंट देखिए साथ के साथ हमारा होते जा रहा है। मेन सारे पॉइंट्स तो साथ के साथ हो ही गए हमारे, वैट डेफरल लोन हो ही गया, ईसॉप हो ही चुका हमारा, क्यूमुलेटिव ट्रांसलेशन डिफरेंस, सारे बड़े बड़े पॉइंट हो गए। बाद में इसको करवाने में मेहनत ही नहीं लगेगी मुझे। देखो company had a non integral foreign branch, non integral foreign branch था ए एस इलेवन के हिसाब से। नॉन इंटीग्रल के मामले में जो भी होता है आप एफसीटीआर में दिखाते हो, इंटीग्रल तो पीएल में जाता है। तो ट्रांसलेशन डिफरेंस आपका आया कितने का, वन लाख का, और वो आपने वन लाख दिखा के रखा है एज पर ए एस इलेवन। अब इंड एस आप एडॉप्ट कर रहे हो फर्स्ट टाइम, और कंपनी क्या चाहती है, ind as 101 का एग्जम्पशन लेना चाहती है of resetting the cumulative translation difference to zero. तो ये क्या करेगा, जो एफसीटीआर का वन लाख का क्रेडिट बैलेंस होगा, अब ये क्या करेगी, एफसीटीआर को वन लाख से डेबिट कर देगी, तो एफसीटीआर अपने आप जीरो हो जाएगा, और इसका कॉरेस्पॉन्डिंग एडजस्टमेंट कहाँ किया जाएगा, रिटेन अर्निंग्स वन लाख। यानी कहने का मतलब बैलेंस शीट के अंदर आपका एफसीटीआर दिख रहा था वन लाख का, आप इसे डी रिकॉग्नाइज करोगे और इसकी जगह में इसका जो वैल्यू है ये रिटेन अर्निंग में आप डाल दोगे, बात खत्म। यानी एफसीटीआर से निकाला, रिटेन अर्निंग में डाला, किस्सा खत्म। तो मैंने क्यूमुलेटिव ट्रांसलेशन डिफरेंस आपको अच्छे से समझा दिया। एंड अब मैं आपको समझाऊंगा long term foreign currency monetary item, ये थोड़ा सा इंपॉर्टेंट है, जो क्वेश्चन बन सकते हैं, तो ये हम अच्छे से करेंगे अभी। चलिए समझते long term foreign currency monetary items. मैं आपको बैकडेट में लेके जाता हूँ, मतलब एएस में लेके जाता हूँ। अकाउंटिंग स्टैंडर्ड क्या कहता था, देखिए मान लो फॉर एग्जांपल मैं लोन लेता हूँ बाहर से, है ना, तो बाहर से अगर मैं लोन लूंगा, मैं इंडिया में रहता हूँ, मेरा फंक्शनल करेंसी मान लो रुपया है, और एएस के हिसाब से भी मान लो मेरा होम करेंसी रुपया है, और मैंने क्या किया, बाहर से यूएस से डॉलर में लोन लिया, तो आगे जाके फ्यूचर में मुझे डॉलर में ही तो चुकाना पड़ेगा। मान लो मैंने फाइव हंड्रेड डॉलर का लोन लिया है, और जब मैंने लोन लिया था फाइव हंड्रेड डॉलर, तब रुपी पर डॉलर का भाव चल रहा था फिफ्टी रुपीज़। तो अगर मैं एकदम अच्छे से आराम से समझाऊंगा आपको, मैं ध्यान से सुनो एकदम आप अच्छे से। मैंने फाइव हंड्रेड डॉलर का क्या किया, लोन लिया, ठीक है, पचास रुपये का भाव चल रहा है, तो इसका इक्विवेलेंट रुपया कितना हुआ, ट्वेंटी फाइव थाउजेंड रुपीज़ हुआ। तो ट्वेंटी फाइव थाउजेंड का रुपीज़ का मैंने इक्विवेलेंट लोन लिया। अब इन फ्यूचर बाद में मुझे लोन को चुकाना भी तो पड़ेगा। अब मान लो एक साल के बाद भी मेरा लोन फाइव हंड्रेड डॉलर ही ड्यू है, इंटरेस्ट को एक बार हटा दो, मैं प्रिंसिपल अमाउंट की बात कर रहा हूँ, मेरा फाइव हंड्रेड लोन ही ड्यू है। बट पता है अब क्या हो गया, अब आपका फिफ्टी फोर रुपीज़ पर डॉलर आपका एक्सचेंज रेट हो गया। तो अगर मैं फाइव हंड्रेड डॉलर चुकाने को जाऊंगा तो मैं तो पहले डॉलर खरीदूंगा ना, क्योंकि मैंने जब लोन लिया, लो, लोन लिया था तो किसी पर्पस के लिए लोन लिया था, तो वो पर्पस मैंने अचीव कर लिया, मशीन खरीदना था, कुछ खरीदना था, जो भी एक्स वाई जेड। अब फ्यूचर में जब मैं डॉलर चुकाने को जाऊंगा मेरे पास तो रुपया होगा, तो मुझे तो खरीदना पड़ेगा। तो अगर मैं खरीदना चाहूंगा तो फिफ्टी फोर रुपीज़ देखिए मुझे खरीदना पड़ेगा, यानी आगे जाके अगर फिफ्टी फोर हो जाएगा रुपी पर डॉलर तो मुझे कितना पैसा चुकाना पड़ेगा, मुझे चुकाना पड़ेगा I think twenty seven thousand rupees.
तो आप देखो प्रॉब्लम क्या है, जो मेरा पेबल, जो मेरा पेबल 25,000 का लोन था, क्योंकि हम अपने फाइनेंशियल स्टेटमेंट जब प्रिपेयर करते हैं तो वहां पर हम बैलेंस शीट में रुपी में ही सारे आइटम्स दिखाएंगे। भले मैंने फाइव हंड्रेड डॉलर का लोन लिया, पर मैं इनिशियली दिखाऊंगा रुपीज ट्वेंटी फाइव थाउजेंड का लोन है, क्योंकि मैं अपने फंक्शनल करेंसी में दिखाऊंगा या होम करेंसी में दिखाऊंगा। अब मुझे पेबल 25,000 की जगह 27,000 दिखाना पड़ेगा, मतलब मेरा लाइबिलिटी जो है वो 2,000 से बढ़ गया। तो ये जो लाइबिलिटी है 2,000 से जो हमारा बढ़ा है, इसका कॉरेस्पॉन्डिंग इफेक्ट हम कहाँ दिखाएं? आपको समझ नहीं आ रहा तो मैं बैलेंस शीट के थ्रू समझाता हूँ। मान लो मैंने एक मशीन खरीदा है उधार लेके, पाँच सौ डॉलर उधार लेके मैंने मशीन खरीदा और फिफ्टी रुपीज़ इसका भाव था। मैंने ट्वेंटी फाइव थाउजेंड रुपी का लोन दिखा दिया, मशीन भी मान लो ट्वेंटी फाइव थाउजेंड रुपीज़ में मैंने खरीद लिया। अब कल को फिर बाद में मेरा पेबल फाइव हंड्रेड डॉलर ही है, लेकिन रेट फिफ्टी फोर करके हो गया, तो मुझे ट्वेंटी सेवन थाउजेंड चुकाना पड़ सकता है। तो टू थाउजेंड का मेरा एक्सचेंज लॉस आया। तो ये जो टू थाउजेंड का मेरा एक्सचेंज लॉस आया, ये लॉस को मैं कहाँ दिखाऊं? तो पहला इंस्टेंस में तो ए एस इलेवन भी ये बोलता है कि जो भी आपका एक्सचेंज गेन या लॉस आएगा आप उसे पी एल में ही दिखाओ, आप उसे पी एल में दिखाओ, हम पी एल में चार्ज कर देंगे टू थाउजेंड रुपीज़। पर आपको याद दिला दूं, पुराने टाइम की बात है, टू थाउजेंड सेवन एट की बात है, उस टाइम में क्या हुआ था, एक्सचेंज रेट में बहुत ज़्यादा काफ़ी फ्लक्चुएशंस आया था, अचानक से एक्सचेंज रेट बढ़ गया था और सभी के सभी एमसीए के पास पहुंच गए थे कि रहम करो, बचाओ हमें, बचाओ, इतना ज़्यादा भारी नुकसान हुआ हमारा, आप हमें बचा लो, नहीं तो पीएल बहुत ज़्यादा इंपैक्टेड हो जाएगा। मैं इसके लिए एग्जांपल समझा रहा हूँ। मान लो फॉर एग्जांपल मैंने वन लाख डॉलर बोरो किया था थर्टी रुपीज़ करके, तो मुझे चुकाना कितना पड़ेगा, थर्टी लाख रुपीज़ चुकाना पड़ेगा। अब कल को बाद में अचानक से फिफ्टी रुपीज़ हो गया, तो मुझे अब वन लाख डॉलर जो है मुझे फिफ्टी रुपीज़ करके चुकाना पड़ेगा, है ना। तो मेरा फिफ्टी लाख रुपीस हो गया, जो थर्टी लाख का मैंने लोन लिया था, अब वो लोन मुझे फिफ्टी लाख रुपीस का हो गया, मुझे फिफ्टी लाख चुकाना पड़ेगा, मतलब ट्वेंटी लाख रुपीस का एक्सचेंज डिफरेंस आ गया। तो अब यहाँ पर एमसीए के पास पहुंच गए, बोले रहम करो हमारे, हम इतना ज़्यादा पीएल में ट्वेंटी लाख दिखा देंगे तो हमारे तो फाइनेंशियल स्टेटमेंट पूरा बिगड़ जाएगा, लोग आके जूते मारेंगे हमें, बोलेंगे आप क्या काम कर रहे हो, आपका तो पीएल नेगेटिव दिख रहा है, तो स्टॉक एक्सचेंज में तहलका मच जाएगा। तो एमसीए ने भी सोचा और इस बारे में बहुत सोचा और फिर उन्होंने इंट्रोड्यूस किया पैरा 46, और साथ ही साथ थोड़े टाइम के बाद, एक साल के बाद वापस एक विंडो खोला पैरा 46 से। तो उन्होंने पैरा 46 और पैरा 46 ए लॉन्च किया, जहां पर कोई भी बंदा चाहे तो ये ऑप्शनल था, कोई भी बंदा चाहे तो उस ऑप्शन को अवेल कर सकता है, और एक बार ये अवेल कर लेगा तो ये इरिवोकेबल है कि आप उस ऑप्शन को आपको फिर चलाना है। ऐसा नहीं कि एक बार आप पैरा 46 का ऑप्शन अवेल करोगे फिर बाद में वापस से पीएल में जाना चाहोगे, ऐसा नहीं है, अब इरिवोकेबल था आपका। तो ये पैरा आप अगर अवेल कर लोगे तो ऐसे सिचुएशन में ये आपका जो नुकसान है आपको इसे पीएल में नहीं दिखाना, आप कैपिटलाइज कर सकते हो। कहाँ कैपिटलाइज कर सकते हैं? अगर आपने स्पेसिफिक पर्पस लोन लिया तो स्पेसिफिक पर्पस में मशीनरी पे आप कैपिटलाइज कर दो। चलो मैं इसका एक बैलेंस शीट इसी फिगर के साथ बनाता हूं। मैं।
चलो थोड़ा सा टाइम लगेगा समझाने में, समझा देता हूँ। मान लो मैंने लोन लिया था वन लाख डॉलर का थर्टी रुपीज़ करके, तो थर्टी लाख का मेरा लोन था, मैंने मशीनरी भी थर्टी लाख का दिखा दिया था। अब एक साल के बाद ईयर एंड में एक्सचेंज रेट फिफ्टी हो गया वन लाख डॉलर का, तो मेरा जो लोन है वो लोन मेरा फिफ्टी लाख का हो चुका है, तो मेरा ट्वेंटी लाख का एक्सचेंज लॉस आया। तो एक्सचेंज लॉस ट्वेंटी लाख का आप पीएल में दिखा सकते हो, चार्ज कर सकते हो, पर अगर आपने पैरा 46 या पैरा 46 ए लिया है तो आप इस एक्सचेंज लॉस का दो चीज कर सकते हो। अगर आपने स्पेसिफिक पर्पस के लिए लिया, जैसे मशीन खरीदने के लिए, तो मशीन को आप कैपिटलाइज कर दो ट्वेंटी लाख से, तो ये आपका फिफ्टी लाख का मशीन बन जाएगा। और ये over the period of the life machine depreciation होगा, तो मशीन के साथ साथ ये एमोटाइज वैल्यू भी, ये जो सॉरी ये जो एक्सचेंज लॉस भी जो है ये भी डेप्रिसिएशन हो जाएगा। मान लो मशीन की लाइफ और रिमेनिंग आठ साल बची हुई है, तो हम जो थर्टी लाख को आठ सालों में डेप्रिशिएट करते हैं, अब फिफ्टी लाख को आठ सालों में डेप्रिसिएशन किया जाएगा। तो थ्रू डेप्रिसिएशन ये आपका क्या होगा, ये आपका ओवर द पीरियड आपका एक्सचेंज लॉस एमोटाइज हो जाएगा। एक ये तरीका। दूसरा, अगर मान लो आपने जो लोन लिया, मान लो ऐसा है आपने मशीन खरीदने के लिए लोन नहीं लिया, जनरल पर्पस के लिए लोन लिया, तो ऐसे सिचुएशन में भी स्टैंडर्ड आपको गाइड करता था, वो कहता था आप एक काम करो, आपका एक्सचेंज लॉस आप पीएल में दिखाते ना, पीएल में मत दिखाओ, आप पैरा 46 या पैरा 46 ए लिया आपको पीएल में दिखाने की आवश्यकता नहीं है, मशीनरी भी कुछ है नहीं लिया हुआ तो उसमें भी आप कैपिटलाइज नहीं कर सकते। आप एक नया हेड बनाओ F C M I T D A, एक नया से अलग रिजर्व का हेड बनाओ, F C M I T D A में आप क्या करो, दिखा दो ट्वेंटी लाख का जो आपका है आ, मतलब लॉस हुआ है exchange loss F C M I T D A में दिखा दो। इसका फुल फॉर्म क्या है, foreign currency monetary item translation difference account. एक अलग से आपने हेड बनाना है, उसमें आपने डाल दिया। और फिर क्या करो, जितना आपका लोन का टर्म है, मान लो दस साल, पंद्रह साल, बीस साल, जितना आपका लोन का टर्म है उस टर्म के हिसाब से आप इसको एमोटाइज करो। मान लो लोन का टर्म है दस साल, तो दस सालों में हर साल इसमें से पीएल में टू लाख रुपीस आप एमोटाइज करते जाओ, यानी हर साल F C M I T D A account debit to PL, आप सॉरी हाँ टू पीएल, आप पीएल में हर साल इसे क्या करोगे, चार्ज करते जाओगे, ट्रांसफर करते जाओगे। सॉरी ये ब्रैकेट में रहेगा तो ये नेगेटिव बैलेंस रहेगा, है ना, F C M I T D A negative balance रहेगा, ब्रैकेट में रहेगा। और या फिर आप इसे इस साइड में भी दिखा सकते हो, राइट साइड में आपने इधर दिखा दिया तो आपका ये मतलब पॉजिटिव बैलेंस दिखेगा इस साइड में, क्योंकि हमने इसे एमोटाइज नहीं किया, जैसे हम प्रीपेड एक्सपेंस दिखाते हैं ना उसी तरीके से। आप इसको फिर क्या करोगे, over the term of the loan आप इसे पीएल में चार्ज करो, और पीएल में चार्ज करने के लिए आपको एंट्री फिर ऐसे करनी होगी, PL account debit to F C M I T D, है ना, PL account debit to F C M I T D A करके आप इसको पीएल में चार्ज कर सकते हो। तो ये दो उपाय आपके पास है जो आपको दिया गया है। अब मुद्दा ये कि ये तो हमने समझ में आ गया, हमें ये हमें समझ में आ गया, और इसके बारे में मैंने पूरा कहानी भी लिखा हुआ, अब आपको यहाँ पर पूरा समझ में आया। देखो आप ए एस इलेवन के हिसाब से जो भी फॉरेन करेंसी एक्सचेंज गेन या लॉस हुआ है in relation to long term foreign currency monetary item, यानी लॉन्ग टर्म के लिए आपने लोन लिया है, तो ए एस इलेवन आपको दो चीज कहता था, या तो पीएनएल में सीधा चार्ज करो जो भी एक्सचेंज लॉस आ रहा है, और या फिर आप पैरा 46 46 ए का ऑप्शनल एग्जाम्पशन लोगे तो आप कैपिटलाइज कर सकते हो। तो इसमें दो तरीके हैं। अगर मान लो आपने जो लोन लिया है वो प्रॉपर्टी प्लांट एंड इक्विपमेंट या इंटेंजिबल एसेट खरीदने के लिए लिया है, तो आप क्या करो, जो भी एक्सचेंज लॉस आएगा आप कॉस्ट ऑफ द एसेट में ऐड कर दो। इसका मैंने बैलेंस शीट भी बना के रखा है। जैसे मान लो फॉर एग्जांपल मैंने फाइव हंड्रेड डॉलर का लोन लिया फिफ्टी रुपीज़ करके, ट्वेंटी फाइव थाउजेंड मुझे पैसे मिले और इस ट्वेंटी फाइव थाउजेंड से मैंने मशीनरी खरीद लिया, तो मेरा बैंक से पैसा गया, मैंने पीपीई खरीद लिया ट्वेंटी फाइव थाउजेंड का। अब मेरा पेएबल भी कितना है, ट्वेंटी फाइव थाउजेंड का, फाइव हंड्रेड डॉलर इंटू फिफ्टी। अब बाद में आगे जाके एक्सचेंज लॉस आया मेरा, तो जो मेरा एक्सचेंज लॉस आया बाद में, ठीक है, ये टू थाउजेंड का एक्सचेंज लॉस आया क्योंकि रुपी पर डॉलर बढ़ गया, तो ये एक्सचेंज लॉस को मैं क्या करूंगा, पीपीई में कैपिटलाइज कर दूंगा। तो मेरा अब पीपीई कितना बन जाएगा, ट्वेंटी सेवन थाउजेंड बन जाएगा। और ये जो पीपीई ये मेरा एमोटाइज किया जाएगा थ्रू डेप्रिसिएशन, यानी एक्सचेंज लॉस भी पीएल में चार्ज होगा, डेप्रिसिएशन के थ्रू थोड़ा थोड़ा करके पीएल में चार्ज होगा आपका। एक ये तरीका। दूसरा, अगर मान लो आपने लोन लिया किसी अदर पर्पस के लिए, जनरल लोन आपने लिया कोई अदर पर्पस के लिए, तो आप क्या करोगे, अब आपका तो कोई एसेट है नहीं, एसेट के पर्पस के लिए लिया नहीं है, आप एक F C M I T D A account create करोगे, वहां पर आप डालोगे। तो यहां पर आप देखो ये रहा, ये ब्रैकेट में जाएगा, आपका नुकसान है, है ना। तो एक्सचेंज लॉस टू थाउजेंड का जो नुकसान हुआ है, आप क्या करोगे, मशीन तो आपने खरीदा नहीं, जनरल पर्पस के लिए लिया आपने, तो आप इसे F C M I T D में डाल देना और आगे जाके over the term of the loan आप क्या करोगे, एमोटाइज करोगे ओवर लोन टर्म। यानी दस साल का लोन है तो आप हर साल two hundred, two hundred rupees PL में चार्ज करोगे। तो ये तो बात हो गई एएस में ऐसा करने को बोला गया था। अब आप पहली पहली बार ओपनिंग इंडेक्स बैलेंस शीट बना रहे हो, First time adoption of Ind AS आपका हो रहा है, पहली पहली बार आप ओपनिंग इंडेक्स बैलेंस शीट बना रहे हो, तो आप क्या करोगे, ये क्वेश्चन अराइज होता है। तो उसके लिए स्टैंडर्ड आपको दो बात कहता है। एक तो स्टैंडर्ड आपको ये बोलता है कि एकदम ईजिएस्ट बात आपको ये बोलता है, वो कहता है कि अगर आपका F C M I T D A में बैलेंस है, आप इस बैलेंस को पूरा आज के आज एमोटाइज कर दो। मान लो आज ओपनिंग इंडेक्स बैलेंस शीट बनाने वाले दिन F C M I T D A two thousand का दिख रहा है, तो आप पूरा का पूरा रिटेन अर्निंग के साथ एडजस्टमेंट कर दो, बात खत्म, किस्सा खत्म। पूरा का पूरा आप क्या करो, रिटेन अर्निंग के साथ एडजस्टमेंट कर दो। और अगर आप बोलोगे कि नहीं ये एक्सचेंज लॉस पीपीई के अंदर दिख रहा है, तब तो कोई एडजस्टमेंट की बात ही नहीं आती है, फिर तो आप ये पीपीई का तो आप करोगे, मैंने पीपीई ऑलरेडी सिखाया है, पीपीएम में आप प्रीवियस गैप कैरिंग अमाउंट को भी कंटिन्यू कर सकते हो, पीपीई के मामले में आप फेयर वैल्यू भी ले सकते हो, या फिर पीपीई के मामले में आप रेट्रोस्पेक्टिव रीस्टेटमेंट करो। तो ये एक्सचेंज लॉस जो है इसका कोई काम नहीं है, क्योंकि ये ऑलरेडी पीपीई में कैपिटलाइज हो चुका है। तो पीपीई का ट्रीटमेंट आपको सिखाया गया है, तो जैसा पीपीई का ट्रीटमेंट आपको सिखाया गया उस हिसाब से आप पीपीई का वैल्यू निकालोगे। प्रीवियस गैप कैरिंग अमाउंट चलाना चाहते हो ट्वेंटी सेवन थाउजेंड पूरा चला लो, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, है ना। और या फिर अगर आप फेयर वैल्यू लेना चाहते हो फेयर वैल्यू ले लो, रेट्रोस्पेक्टिव रीस्टेटमेंट करना चाहते हो रेट्रोस्पेक्टिव रीस्टेटमेंट कर लो। हाँ, रेट्रोस्पेक्टिव रीस्टेटमेंट करोगे जब आप, तब आप ये एक्सचेंज लॉस को उसमें कैपिटलाइज नहीं कर सकते, क्योंकि इंडस तो उसकी अलाउंस देता ही नहीं आपको।
तो आप ऐसा कर सकते हो। मुद्दा इसका नहीं है जब आपने एक्सचेंज लॉस को पीपीई में कैपिटलाइज किया उसका मुद्दा नहीं है, मुद्दा ये है अगर आपने एक्सचेंज लॉस को एफसीएमआई टीडीए में दिखा के रखा हुआ है तो, तो ऐसे सिचुएशन में आपके पास क्या उपाय है? एक तो पहला उपाय ये है कि आप क्या करो, आप पूरा का पूरा उसे जीरो बना दो, रिटेन अर्निंग से एडजस्टमेंट कर दो। या फिर दूसरा उपाय ये आप कंटिन्यू करो एग्जिस्टिंग पॉलिसी को। एग्जिस्टिंग पॉलिसी मतलब ये F C M I T D को आप दिखा सकते हो एज पर ए एस इलेवन जैसा आपने दिखाया है ना, आप एग्जिस्टिंग स्कीम को कंटिन्यू कीजिए और ये 2000 को जैसे आप पहले ओवर द लोन टर्म आप एमोटाइज कर रहे थे वैसे आप कंटिन्यू चला सकते हो, कोई दिक्कत वाली बात नहीं। यानी यहां पर आपको स्टैंडर्ड ind as 101 छूट देता है कि आप चाहो तो एग्जिस्टिंग जो आपका चल रहा है कारनामा, जो आपकी पॉलिसी चल रही है उसको आप कंटिन्यू कीजिए, कोई प्रॉब्लम वाली बात नहीं है। तो मैंने ये आपको समझाया, वापस से रिपीट कर रहा हूँ, इस म-, इस मैटर में तो कोई दिक्कत है ही नहीं क्योंकि ये ऑलरेडी एक्सचेंज लॉस पीपीई में कैपिटलाइज हो रहा है। मैटर है जब आप F C M I T D A account create कर रहे हो तो, तो ऐसा सिचुएशन में दो बात होगी। जब आप F C M I T D A create करोगे दो बात होगी यहाँ पर। फर्स्ट टाइम एडॉप्टर जो है वो अकाउंटिंग पॉलिसी को कंटिन्यू कर सकता है फॉर एग्जिस्टिंग लोन्स, है ना, जो आपने कैपिटलाइज किया अंडर पैरा 46 46 है, वह उस सेंस में आपका क्या होगा, या तो एमोटाइज करोगे थ्रू डेप्रिसिएशन या ओवर द लोन टर्म आप एमोटाइज करोगे। जैसे मैंने कहा ना पीपीई भी पूरा का पूरा आप ये इसी को कंटिन्यू करो प्रीवियस गैप और आप चलाओ अपना डेप्रिसिएशन करो और F C M I T D A को भी रखो और आप चलाओ, इसको आप एमोटाइज करो ओवर द लोन टर्म. दूसरा उपाय ये है कि जो आपका F C M I T D A balance है उसको आप जीरो करके उसका कॉरेस्पॉन्डिंग एडजस्टमेंट कर दो रिटेन अर्निंग के साथ, बात खत्म, ये आप कर सकते हो। पर मैं आपको एक बात और बता देना चाहता हूं, ये जो आप कंटिन्यू करना चाहते हो ना एग्जिस्टिंग लोन का, जो एग्जिस्टिंग पॉलिसी, ये उसी में होगा जिसपे आपने पहले ऑप्शन लिया है पैरा 46 46 ए का। अब कोई बंदा आएगा बोलेगा नया ताजा से आज के डेट में ओपनिंग इंडेक्स बैलेंस शीट में, यार मुझे तो पहले पता ही नहीं था, मैं आज पैरा 46 46 से लेना चाहता हूं, नहीं मिलेगा भाई। वो तो पहले के टाइम की बात थी, 2007 2010 की बात थी। उस टाइम में जिसने पैरा 46 46 से लिया था उनको ये ऑप्शन है, बाद में तो ये विंडो तभी बंद हो गया था, उसके बाद तो ये विंडो खुला ही नहीं है। तो अभी नया से तो लेने का कोई सवाल ही नहीं उठता है। और आप अगर बोलो नहीं सर हम रेट्रोस्पेक्टिव जाएंगे तो रेट्रोस्पेक्टिव में पैरा 46 लगाएंगे, वो भी पॉसिबल नहीं है, क्योंकि आप रेट्रोस्पेक्टिव जाओगे तो आप ind as लगाओगे और ind as में तो पैरा 46 पैरा 46 का कोई जिक्र ही नहीं है। तो कहने का मतलब अगर कोई बोलेगा नहीं मैं तो एकदम रेट्रोस्पेक्टिव रीस्टेटमेंट करूंगा, अगर आप रेट्रोस्पेक्टिव रीस्टेटमेंट करोगे तो पैरा 46 46 का रोल ही नहीं है, क्योंकि ind as में ऐसा कुछ ज्ञान है ही नहीं। और आप बोलोगे कि नहीं हम ना ये जो पैरा 46 46 से हम अभी नया से लेना चाहते हैं, तो है ही नहीं अभी, वो तो पहले था, पहले जब जिसने लिया उसकी बात हो रही है, यानी पहले जिसने ये लिया था, जो ये पॉलिसी चलाते आ रहे उनकी बात हो रही है, जो पहले से चलाते आ रहे उनको चलाने का कंटिन्यूटी का ऑप्शन दिया गया है, या तो वो कंटिन्यूटी चलाते रहे और या फिर वो पूरा का पूरा राइट ऑफ कर दे, दो में से एक चीज वो कर सकते हैं। सो आई होप आपको समझ में, आप कंटिन्यू करो या फिर पूरा का पूरा राइट ऑफ कर दो आप। तो इससे रिलेटेड दो तीन क्वेश्चन है, वो दो तीन क्वेश्चन मैं आपको करवा दूंगा एंड आपका इसे पूरा का पूरा क्लैरिटी भी आ जाएगा आपका। सिंपल सिंपल क्वेश्चन है, वो मैं पहले करा देता हूँ, पहले मैं टी वाई के के क्वेश्चंस करवा देता हूँ आपको मैं।
ये रहा क्वेश्चन नंबर थ्री देखो आप। Y limited is a first time adopter of Ind AS, date of transition क्या है, फर्स्ट अप्रैल 2005 है, लेकिन वन अप्रैल 2000 को, फर्स्ट अप्रैल 2000 को उसने लोन लिया था सेवन ईयर का, यूएस डॉलर वन लाख का लोन लिया था। अब यहाँ पर डेट में मत फंसना, क्योंकि एएस में जो डेट है पैरा 46 46 ए, ए लेने की, उसके डेट में मत फंसना। अगर बोला है क्वेश्चन है कि ऑप्शन अवेल किया तो मतलब मान लेना ऑप्शन अवेल किया। It has been exercising the option provided in para 46 46 A. ये ऑलरेडी एक्सरसाइज कर चुका है ऑप्शन जो पैरा 46 46 ए में दिया गया था ना ए एस इलेवन का, ये इसने एक्सरसाइज कर चुका है ये। और ये क्या कर रहा है, जो भी एक्सचेंज लॉस आता है वो एमोटाइज करते हैं in respect of the of this loan over the balance period of such loan. यानी इसने यहाँ पर इन्होंने ये तो बताया नहीं कि स्पेसिफिक पर्पस लोन है, तो ये बोल ही रहा है कि ओवर द लोन टर्म ये एमोटाइज कर रहा है, मतलब इसने F C M I T D account create किया हुआ होगा, तो इसका जो भी एक्सचेंज लॉस रहता है वो F C M I T D A के अंदर जाता है। आगे, on the date of transition to Ind AS, Y Limited wants to discontinue the accounting policy as per previous GAAP and follow the requirements of Ind AS 21 with respect to recognition of foreign exchange difference, whether the company is permitted. Yes, कर सकता है। मतलब ये करना, इसके पास दो उपाय है, either F C M I T D A जो क्रिएट किया उसको कंटिन्यू रखो, या फिर पूरा का पूरा डिसकंटिन्यू करके राइट ऑफ कर दो। तो ये डिसकंटिन्यू करना चाहता है, मतलब इसे क्या करना पड़ेगा, जो भी इसका F C M I T D A में बैलेंस है उसको पूरा का पूरा राइट ऑफ करेगा with a corresponding adjustment to retain earning, और आगे प्रोस्पेक्टिवली आगे इंड एस 21 चलाते रहेगा, बात खत्म, किस्सा खत्म, है ना। देखिए क्वेश्चन पढ़ते हैं। Ind AS 101 provides that a first-time adopter may continue the policy adopted for accounting of exchange difference arising from translation of long-term foreign currency monetary item recognized in the financial statement for the period ending immediately before the beginning of first Ind AS. Ind AS 101 gives an option to continue the existing policy. Ind AS 101 आपको ऑप्शन देता है एग्जिस्टिंग पॉलिसी को कंटिन्यू करने का। Hence Y Limited may opt for discontinuance of accounting policy. यहाँ पर लिखना था कि ये भी ऑप्शन है कि आप चाहो तो डिसकंटिन्यू करके इंड एस 21 लगा सकते हो। ए, सबसे इंपॉर्टेंट लाइन यहाँ पर अब आता है, ऐसे सिचुएशन में जो भी क्यूमुलेटिव अमाउंट आपका F C M I T D A में है, है ना, foreign currency monetary item translation difference account के अंदर जो भी आपका अमाउंट लाई कर रहा है, आप उसे डी रिकॉग्नाइज कर दो with a corresponding adjustment against retain earning. तो ये लाइन सबसे इंपॉर्टेंट है जो मैंने मार्क किया आपका, ये लाइन आपके एग्जाम में देखना चाहिए। अगर आप डिसकंटिन्यू करोगे तो जो भी F C M I T D A का बैलेंस है वो आप एडजस्टमेंट कर दोगे विथ रिटेन अर्निंग। अगर मान लीजिए F C M I T D A reserve है जिसमें नेगेटिव बैलेंस है तो रिटेन अर्निंग डेबिट होगा, है ना। मैक्सिमम केसेस में रिटेन अर्निंग डेबिट ही होगा यहाँ पर, क्योंकि आपका F C M I T D में ज़्यादातर लॉसेस ही रहते हैं, तो लॉसेस को आप एडजस्टमेंट करोगे तो रिटेन अर्निंग को डेबिट ही करोगे आप। डन। तो ये क्वेश्चन मैंने आपको करवा दिया अच्छे से। अब और भी कोई क्वेश्चन है क्या देख लेता हूँ।
ये क्वेश्चन नंबर 4 भी करवा देता हूँ। A company has chosen to elect the deemed cost exemption in accordance with Ind as 101. However, it does not wish to continue with its existing policy of capitalizing exchange fluctuation on long-term foreign currency monetary items to PPE. यानी ये क्या कर रहा था, पहले इसने पैरा 46, 46 ए का ऑप्शन ले रखा था और जो भी एक्सचेंज लॉस आता था वो ये पीपीई के अंदर कैपिटलाइज करता था। It does not want to elect the exemption available as per Ind AS 101. In such a case, how would the company be required to adjust the foreign exchange fluctuation already capitalized to the cost of PPE? यानी पूछना चाह रहे हैं कि जो आपका पीपीई के अंदर ऑलरेडी कैपिटलाइज हुआ हुआ फॉरेन एक्सचेंज फ्लक्चुएशन है उसका क्या एडजस्टमेंट करना है? कुछ नहीं करना है। मैंने कहा ना आपका पीपीई मान लो 50,000 का था, उसमें आपने एक्सचेंज लॉस मान लो 10,000 का कैपिटलाइज कर रखा हुआ है। अब आपका पीपीई कितने का दिखेगा, 60,000 का मान लो एज पर एएस दिख रहा है। तो आपके पास पीपीई के लिए ट्रीटमेंट क्या है, इस पीपीई को आप फेयर वैल्यू में दिखा दो या फिर आप रेट्रोस्पेक्टिव रीस्टेटमेंट करो, और अगर आप प्रीवियस गैप लेना चाहते हो तो प्रीवियस गैप आप ये लो। ये कोई F C M I T D नहीं कि आप उसे रिसेट करोगे, है ना, आप जीरो करोगे। ये आपका पीपीई के अंदर घुसा हुआ है। तो पीपीई अगर आप प्रीवियस गैप लेना चाहते हो तो प्रीवियस गैप लेके 60,000 पूरा दिखा दो और आगे जाके आपको इंड एस 21 लगाना लगाओ, कौन रोके। तो यहाँ पर आपको कोई एडजस्टमेंट करने की आवश्यकता नहीं है इन केस ऑफ पीपीई। और आप इंड एस 21 आगे लगाना चाहते हो आप लगाओ बे, बे, बेझिझक, कोई टेंशन वाली बात नहीं है। समझ में आया? कोई टेंशन वाली बात नहीं है। तो वही चीज यहाँ पर ज्ञान लिखा हुआ है, आप खुद से रीड कर लेना, आपको समझ में आ जाएगा। क्वेश्चन ने इतना ही बोला है कि पीपीई के अंदर फॉरेन एक्सचेंज लॉसेस कैपिटलाइज किया गया था। अब ये बंदा चाहता है इंड एस 21 अप्लाई करना, ठीक है वो करे इंड एस 21 अप्लाई, और पूछ रहा है कि पीपीई में जो ऑलरेडी कैपिटलाइज हुआ हुआ उसका क्या करना है, कुछ नहीं करना है, क्योंकि अब ये अलग से दिख ही नहीं रहा, अब तो एक सिंगल वैल्यू दिखेगा पीपीई का 60,000। और पीपीई का ट्रीटमेंट हमें पता है, अगर आप प्रीवियस गैप लेना चाहते हो पूरा 60,000 ले सकते हो, आपको ऐसा नहीं कि प्रीवियस गैप में 50,000 लेना है, पूरा का पूरा 60,000 आप प्रीवियस गैप में ले लीजिए, बात खत्म, किस्सा खत्म। चलो तो क्वेश्चन नंबर 4 भी मैंने आपको करवा दिया। 3 वाला क्वेश्चन ज़्यादा इंपॉर्टेंट था, अगर आएगा तो क्वेश्चन नंबर 3 आ सकता है। एक दो क्वेश्चन और है वो भी मैं आपको बता देता हूँ फटाफट से। क्वेश्चन नंबर 13, ये भी सेम क्वेश्चन है। Y Limited is a first time adopter of Ind AS. The date of transition is 1 April 2005. On 1 April 2001 इसने लोन लिया 1 लाख का और ये एक्सरसाइज कर ऑप्शन पैरा 46 46 ए का, जहां पर एक्सचेंज डिफरेंस को ये एमोर्टाइज कर the over the period of the loan. अब ट्रांजिशन डेट में कंपनी क्या करना चाहता है, कंटिन्यू करना चाहता है same accounting policy with regard, regard to amortising the exchange difference. तो वहां पर बोला था कि ये डिसकंटिन्यू करना चाहता है, यहाँ पर बोल रहा है कंटिन्यू करना चाहता है, तो करो ना, कौन रोका कंटिन्यू, कंटिन्यू करो। जो आपका F C M I T D A में जो बैलेंस है, है ना, वो बैलेंस आप कंटिन्यू रखो आगे और over the period of the loan आप उससे एमोर्टाइज करना। आप कंटिन्यू भी, यानी इलस्ट्रेशन 13 में कंटिन्यू कर रहे हैं तो करे, कौन रोका है। और टी वाई के वाले क्वेश्चन में जो अभी मैंने आपको करवाया उस टीवाई के क्वेश्चन के अंदर ये क्या कर रहा है पता है, ये कंटिन्यू नहीं कर रहा है, ये बोल रहा है कि हम डिसकंटिन्यू की बात कर रहे हैं। तो डिसकंटिन्यू करोगे तो F C M I T D को डी रिकॉग्नाइज करना, कंटिन्यू करोगे तो कंटिन्यू चलाना, आगे over the period of the loan आप एमोटाइज करोगे जितना टर्म है उस हिसाब से, बात खत्म। तो ये क्वेश्चन भी मैंने आपको करवा दिया। फिर एक और क्वेश्चन है, घटिया सा क्वेश्चन है, पर मैं आपको जरूर से एक बार गो थ्रू कराऊंगा कितना घटिया सा क्वेश्चन पूछा गया, आप भी देखो एक बार। Illustration 12, Y limited is a first time adopter of Ind AS, date of transition है 1 April 2001। On the date of transition there is a long term foreign currency monetary liability of rupees 60 crore, 10 million converted हुआ एक्सचेंज रेट 60 में, ये 21 काट देना, ये गलती से आया, आईसीए में भी आया हुआ, ये आईसी के मैटर में भी गलती से ही है। तो वन डॉलर इक्वल 60 है तो 10 मिलियन डॉलर 60 करोड़ होगा। तो ये आपका फॉरेन करेंसी मॉनेटरी लाइबिलिटी आपका इतने का दिख रहा है। एक्यूमुलेटेड एक्सचेंज डिफरेंस जो है ना on the date of transition नील है आपका। अच्छा, आपका एक्सचेंज डिफरेंस कुछ है ही नहीं, नील है। क्यों? क्योंकि वाई लिमिटेड ने ए एस इलेवन फॉलो किया है, जहां पर ये ऑप्शन पैरा 46 46 का ऑप्शन इसने एक्सरसाइज नहीं किया है, नहीं किया इसने, मतलब इसने पैरा 46 46 का ऑप्शन अवेल ही नहीं किया। और ये क्या करता था, जो भी एक्सचेंज डिफरेंस होता था सारा का सारा पीएल में दिखाता था। ठीक है, अच्छी बात है, पैरा 46 46 से लिया ही नहीं इसने। अब पूछ रहा है company wants to avail the option under para 46 of AS 11 prospectively और retrospectively on the date of transition to Ind AS। नहीं मिलेगा। कैसे मिलेगा? आपने पहले लिया हुआ रहता तो आप कंटिन्यू कर सकते थे। अब पता है, अब ये जागा है सो के, अब ये सो के उठा है, अब बोलता है डेट ऑफ ट्रांजिशन में मैंने पहले तो पैरा 46 लिया नहीं था, अब मैं लूंगा। भाई नहीं मिलेगा, तूने पहले लिया हुआ रहता तो उससे तू कंटिन्यू कर सकता था इधर, और या फिर तू पूरा का पूरा डी रिकॉग्नाइज करता, तूने पहले लिया हुआ ही नहीं है। अब ये रेट्रोस्पेक्टिवली की बात आएगी तो भाई रेट्रोस्पेक्टिवली तू जाके भी नहीं कर सकता, क्योंकि रेट्रोस्पेक्टिव करेगा तो ind as 21 के हिसाब से करेगा, और ind as 21 में तो पैरा 46 ए है ही नहीं आपका, तो ये रेट्रोस्पेक्टिवली भी नहीं कर सकता। और बोल रहा है प्रोस्पेक्टिवली, प्रोस्पेक्टिवली भी तू नहीं कर सकता, क्योंकि तूने पहले से लिया हुआ रहता तो तू आगे कंटिन्यू कर पाता ना, तूने तो पहले से लिया हुआ ही नहीं तो तू आगे कंटिन्यू कैसे करेगा। मतलब समझ आना, नए से कोई नहीं ले सकता, जो पहले से ये ऑप्शन अवेल करते आ रहे वही आगे कंटिन्यू कर सकते हैं। इसने पहले ये ऑप्शन नहीं लिया तो बाद में ही नहीं ले सकता। उसी का सारा ज्ञान यहाँ पर लिखा हुआ, आप जस्ट गो थ्रू कर लेना, आपको समझ में आ जाएगा। तो मैंने पूरा ये सारे क्वेश्चन भी इससे रिलेटेड मैंने आपको करवा दिए। अब ज्यादा कुछ कंसेप्ट बचा नहीं है। अब मैं आपको क्या कराऊंगा, एक तो एस्टिमेट्स का कंसेप्ट आपको मैं कराऊंगा, और उसके अलावा फिर बचेगा एक अच्छा बिजनेस कॉम्बिनेशन का रीस्टेटमेंट और एनसीआई, ये दो टॉपिक बचेगा, और फिर कुछ मेजर, मेजर कुछ है ही नहीं अब आपका। चलो एस्टिमेट्स हम पहले देखते हैं, ये भी सिंपल है।
नेक्स्ट एस्टिमेट्स, ये भी काफ़ी सिंपल है। जैसे कि हमें बहुत सारी जगह पे एस्टिमेट्स बनाना होता है ना, प्रोविजंस वगैरह बनाते हैं, प्रोविजंस भी एस्टिमेशंस के बेसिस में होते हैं। अब देखिए एएस में और Ind As में बहुत सारी जगह में एस्टिमेट्स लगभग सिमिलर रहते हैं, बट बहुत सारे मामलों में Ind As में एस्टिमेट्स करने का तरीका अलग भी होता है। जैसे अगर हम देखेंगे पहले एएस में कंस्ट्रक्टिव ऑब्लिगेशंस को इतना महत्व नहीं दिया जाता था, है ना, सिर्फ लीगल ऑब्लिगेशंस वगैरह को महत्व दिया जाता था, उस बेसिस में एस्टिमेशन किया जाता था। बट अब अगर हम बात करें Ind As में तो कंस्ट्रक्टिव ऑब्लिगेशंस को भी इंपॉर्टेंस दिया जाता है एंड उस बेसिस में आपका एस्टिमेट्स, उसका भी एस्टिमेट्स हम करते हैं, प्रोविजंस वगैरह बनाते हैं। और भी कई सारे मामलों में हमारा जो एस्टिमेशंस बनता है वो थोड़े से डिफरेंट वे में बनता है एज़ कंपेयर टू एएस। यहाँ पर इतना ज़्यादा कोई मेजर हमें उसमें डीप जाने की ज़रूरत नहीं, बस हमें ये समझना है कि एस्टिमेट जो है आप ये चेक करोगे कि Ind As के हिसाब से प्रॉपर बना कि नहीं। इसके लिए सबसे पहले आप ये चीज़ देखोगे कि क्या आपने एस्टिमेट्स प्रीवियस गैप के हिसाब से बनाया है। अब बोलोगे नहीं सर प्रीवियस गैप के हिसाब से तो एस्टिमेशन बनाने की ज़रूरत नहीं थी, एस्टिमेशन करने की ज़रूरत नहीं थी, हमने एस्टिमेशन ही किया। तो ठीक है आप एस्टिमेट कर लो, अभी आप एस्टिमेट बना लो, लेकिन एस्टिमेट जब आप करोगे तो ध्यान रखना जिस डेट में वो एस्टिमेशन होना था उस डेट के रेलेवेंट डेटा को देखते हुए आप एस्टिमेशन करोगे, ना कि करंट डेटा को। यानी अगर मैं बात करूं ओपनिंग Ind As बैलेंस शीट अगर आप बना रहे हो यहाँ पर, तो ओपनिंग Ind As बैलेंस शीट आप बना रहे हो वो तो दो साल का बैक डेट का बना रहे हो। मान लो आज आप वो टू थाउजेंड टू थ्री में, करंट ईयर आपका टू थाउजेंड टू थ्री है, प्रीवियस ईयर टू थाउजेंड वन टू है, तो फर्स्ट अप्रैल टू थाउजेंड वन को आपको वहां पर बैलेंस शीट में एस्टिमेट्स आपका दिखना है। तो अगर उस दिन बैलेंस शीट में आपका एस्टिमेट्स दिखना है तो आपके पास तो अभी टाइम थोड़ा ज़्यादा है, क्योंकि फर्स्ट अप्रैल 2001 को आपका एस्टिमेट करना है, ठीक है, क्योंकि उस दिन आपका ओपनिंग Ind As बैलेंस शीट बन रहा है। बट अभी आप खड़े हो टू थाउजेंड टू थ्री में, तो आपको तो समय मिल गया ना, उस समय मिलने की वजह से आपके पास और ज़्यादा इन्फॉर्मेशन आ गया और ज़्यादा डेटा आ गया, बट आप उसका यूज़ नहीं कर सकते। मतलब आप अगर फर्स्ट अप्रैल 2001 को एस्टिमेट करो तो उतने टाइम तक का जो रेलेवेंट डेटा आपके पास है उसके बेसिस में ही आप एस्टिमेट्स करोगे। तो वही लिखा हुआ है, अगर एस्टिमेट्स का रिक्वायरमेंट नहीं था गैप के हिसाब से, प्रीवियस गैप के हिसाब से, Ind As के हिसाब से रिक्वायरमेंट है, तो आप एस्टिमेट करोगे, लेकिन कंडीशन जो आप रिफ्लेक्ट करोगे वो उस रेलेवेंट डेट का होना चाहिए, ना कि करंट डेट का होना चाहिए। डन, ये हमने समझा। अब ऐसा भी हो सकता है कि आपका एस्टिमेट प्रीवियस गैप के हिसाब से आपने बनाया बट उसमें कुछ एरर्स थे, मिसस्टेटमेंट था, ओमिशन था, कुछ था, एरर्स थे, जैसे कि हमने Ind As 8 में एरर्स पढ़ा हुआ है, तो वहां पर एविडेंस ऑफ एरर है, मतलब वहां पर एरर का एविडेंस मिल रहा है, तो मानेंगे वो एस्टिमेट बन के भी कोई काम का नहीं है, तो उस एस्टिमेट को हटाओ, आप नया एस्टिमेट बनाओ। यानी देखो दो बातों में, अगर आपने एस्टिमेट नहीं किया है तो आप एस्टिमेट करो, और अगर आपने एस्टिमेट किया पर गलत किया है तो भी आप एस्टिमेट बनाओ। तो मतलब मुझे समझ में आया कि कब मैं एस्टिमेट बनाऊंगा। पहला केस में एस्टिमेट्स।
not done और या फिर एस्टिमेट्स डन बट एरर है, तो इन दोनों सिचुएशन में हम एस्टिमेट करेंगे रिफ्लेक्टिंग रेलेवेंट डेट कंडीशन को रिफ्लेक्ट करते हुए हम क्या करेंगे, एस्टिमेट करेंगे। ये आपको समझ में आया। अब आप बोलोगे नहीं सर एस्टिमेट हमने किया और कोई एरर भी नहीं था, एस्टिमेट हमने किया कोई एरर भी नहीं था और वो Ind as के हिसाब से था, ठीक है, आप उसी एस्टिमेट को आगे कंटिन्यू करो, कोई टेंशन वाली बात नहीं। लेकिन आप ऐसा बोल रहे हो कि सर हमने एस्टिमेट बनाया, एरर नहीं था, बट वो Ind as के प्रोविजन के हिसाब से मैच नहीं कर रहा था, कुछ कुछ मतलब जगह में कंसिस्टेंट नहीं है, Ind as के हिसाब से मैच नहीं कर रहा है, तो ठीक है आप एडजस्टमेंट कर दो, नेसेसरी एडजस्टमेंट करके Ind as के हिसाब से मैचिंग करवा दो। तो वही सिंपल सा ज्ञान लिखा हुआ यहाँ पर देखो, सिंपल सी बात है, कब आपको पुराना एस्टिमेट यूज करना है, जब प्रीवियस गैप में एस्टिमेट बना है और उसमें कोई एरर नहीं है और वो Ind as के हिसाब से कंसिस्टेंट है, तब तो पुराना एस्टिमेट आप यूज कर लो। दूसरी बात, मान लो आपने एस्टिमेट किया ही नहीं है और या फिर एस्टिमेट किया पर उसमें एरर है, आपको नया एस्टिमेट बनाना पड़ेगा। मान लो आपने एस्टिमेट प्रीवियस गैप में किया है, कोई एरर भी नहीं है, लेकिन वो Ind as के हिसाब से कंसिस्टेंट नहीं है, तो आप बस एडजस्टमेंट, नेसेसरी एडजस्टमेंट करके उसको Ind as के हिसाब से कंसिस्टेंट बना दो। तो एकदम आराम से इस टेबल से आपको समझ में आ जाएगा। इसका कोई क्वेश्चन भी होगा आप खुद से कर लेना, आप आराम से कर पाओगे। ये मैंने बहुत अच्छी तरीके से आपको समझा दिया। तो ये सारा चीज़ समझाने के बाद अब मुझे आपको क्या पढ़ाना पता है, मुझे आपको पढ़ाना बिजनेस कॉम्बिनेशन और एनसीआई, ये दो टॉपिक पढ़ाने के बाद किस्सा खत्म हो जाएगा लगभग आपका। एक दो को टॉपिक बचेगा तो लास्ट में देखेंगे, वो इतने नेसेसरी नहीं है। ये कराने के बाद फिर मुझे जो बड़े बड़े क्वेश्चन है वो मैं आपको कराऊंगा और Ind as 101 अल्टीमेटली सिंपल हो जाएगा एंड बिल्कुल भी टेंशन की कोई बात नहीं है। एंड आगे जाके कंसेप्ट तो आपने क्लियर कर ही लिया, आगे जाके क्वेश्चंस तो एकदम आसान लगने वाले। जिस डीप वे में हमने कंसेप्ट सीखा उसके कंपेरिजन में क्वेश्चंस तो आगे बहुत ही आसान मिलने वाले आपको। चलो चलिए बिजनेस कॉम्बिनेशन शुरू करते हैं। चलिए हम नेक्स्ट बिजनेस कॉम्बिनेशन समझेंगे और साथ साथ नॉन कंट्रोलिंग इंटरेस्ट, ये दोनों एक साथ हम कर लेंगे। तो बिजनेस कॉम्बिनेशन के मामले में Ind as 101 आपको क्या कहते हैं कि Ind as 101 ये कहता है कि बिजनेस कॉम्बिनेशन के मामले में आपको नया Ind as Ind as 103 लगाने की आवश्यकता नहीं है, मतलब आपको रीस्टेटमेंट करने की आवश्यकता नहीं है। जो आपके प्रीवियस गैप कैरिंग वैल्यू है ना, वही आप सारे लेके कंटिन्यू चलाओ, मतलब आप चला सकते हो, ऐसा आपको रीस्टेटमेंट करने की जरूरत नहीं। लेकिन अगर आप बोलोगे नहीं हम रेट्रोस्पेक्टिवली रीस्टेटमेंट करना चाहते हैं, ठीक है करो, कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन इसमें एक शर्त है। आप अगर रेट्रोस्पेक्टिव रीस्टेटमेंट करोगे तो जिस डेट में आप किसी बिजनेस कॉम्बिनेशन को रेट्रोस्पेक्टिवली रीस्टेटमेंट करोगे उसके बाद के लेटर ऑन जितने भी आपके बिजनेस कॉम्बिनेशन हुए वो सारे के सारे आपको रीस्टेटमेंट करने होंगे। समझ में नहीं है? चलो मैं समझाता हूँ। मान लो एक कंपनी है जिसने वन फोर नाइनटीन नाइनटी में भी किसी बिजनेस को एक्वायर किया था, वन फोर नाइनटीन नाइनटी टू में भी एक बिजनेस को एक्वायर किया था, बिजनेस कॉम्बिनेशन किया था, वन फोर नाइनटीन नाइनटी फाइव में भी किया था, वन अप्रैल 1999 में भी किया था। आज ये one April 2001 date of transition to Ind AS है। तो पहले एएस लगा के आपने बिजनेस कॉम्बिनेशन किया था। अब मान लो आप कहना चाहते हो कि जो बिजनेस कॉम्बिनेशन 2 है ना, आप इसको रीस्टेट करना चाहते हो, तो आपको अलाउ किया जाएगा, आप इसको रेट्रोस्पेक्टिवली रीस्टेटमेंट करिए। अगर आप इसको रेट्रोस्पेक्टिवली रीस्टेटमेंट करोगे तो इसके बाद वाले जितने भी बिजनेस कॉम्बिनेशन है सभी को रेट्रोस्पेक्टिवली रीस्टेटमेंट करना पड़ेगा। हाँ, ये पहले वाला को छोड़ सकते हो आप। अगर आप बोलोगे हम यहां से करना चाहते हैं, ये वाला करना चाहते हैं बिजनेस कॉम्बिनेशन 3, तो बिजनेस कॉम्बिनेशन 3 करोगे तो उसके बाद वाले भी सारे बिजनेस कॉम्बिनेशन रिस्टेटमेंट होंगे, पहले वाले को इग्नोर किया जा सकता है। बट ज़्यादातर एंटिटी यही चाहेगी, कौन इतना झमेला पालेगा, तो एंटिटी ज़्यादातर ये चाहेगी कि वो रीस्टेटमेंट ना करे। और स्टैंडर्ड भी आपको ये कहता है फर्स्ट इंस्टेंस में कि हाँ, आपको जरूरत नहीं बिजनेस कॉम्बिनेशन को रीस्टेटमेंट करने की, जो आपके प्रीवियस गैप कैरिंग वैल्यू से वही सारे के सारे आप चलाइए, कंटिन्यू कीजिए। और अकॉर्डिंगली अगर आप वही के वही सारे वैल्यू चलाओगे तो अकॉर्डिंगली आपका गुडविल भी सेम रहेगा, आपका अल्टीमेटली गुडविल एनसीआई भी सेम ही रहेगा उसके हिसाब से। बट अब इसमें एक बात जरूर आता है, एक मुद्दा जरूर आता है, एक पॉइंट ये आता है कि जैसे कि हमने देखा था कि पुराने बिजनेस कॉम्बिनेशन की अगर हम बात करें तो जो इंटेंजिबल एसेट्स एक्वायरी ने जिस इंटेंजिबल एसेट्स को रिकॉग्नाइज नहीं किए, क्योंकि मान लीजिए वो उसमें आपका, अ, रिसर्च फेज चल रहा था, डेवलपमेंट फेज था नहीं, जिसके चलते उन्होंने रिकॉग्नाइज नहीं किया। बट अभी ind as 103 के हिसाब से हमें उसे रिकॉग्नाइज करना चाहिए। तो मैंने एकदम आपको जनरल प्रिंसिपल स्टार्टिंग में पढ़ाया था, चार प्रिंसिपल, जहां पर एएस के हिसाब से रिकॉग्निशन नहीं हुआ पर Ind as के हिसाब से रिकॉग्नाइज होना चाहिए। तो वैसे सिचुएशन में आप उस पार्टिकुलर इंटेंजिबल एसेट्स को रिकॉग्नाइज करोगे और उसका कॉरेस्पॉन्डिंग इफेक्ट आप रिटेन अर्निंग के साथ दिखा देना, आपको रिकॉग्नाइज करना पड़ेगा। यानी कोई ऐसे एसेट्स है जो पहले रिकॉग्नाइज नहीं हुए, अब वो रिकॉग्नाइज होना चाहिए। आप बोलोगे sir previous GAAP carrying amount, तो प्रीवियस गैप तो उसका जीरो रहेगा क्योंकि आपने तो रिकॉग्नाइज ही नहीं किया, बाकी सारे के तुम प्रीवियस गैप ले लेंगे, अब इसका तो आपने रिकॉग्नाइज किया नहीं है, तो ठीक है आप इसमें नया Ind as के हिसाब से उसका वैल्यू निकालो ट्रांजिशन डेट पे, एज पर Ind as आप उसका इंटेंजिबल एसेट का वैल्यू निकालोगे और वो वैल्यू आप दिखाओगे और उसका कॉरेस्पॉन्डिंग इफेक्ट आप क्या करोगे, रिटेन अर्निंग के साथ आप दिखा देना। ये आपको समझ में आया। अब इसके अलावा मैं एक और चीज आपको समझाना चाहता हूं, दैट इज व्हाट, हाँ देखिए, when exemption is used the balance of assets and liabilities as per previous GAAP shall be carried forward, ये आपका कैरी फॉरवर्ड होने वाला है। और आपका मेरी बात ध्यान से सुन लो, एनसीआई और डेफर्ड टैक्स का मेजरमेंट कैसे होगा। देखिए एनसीआई क्या होता है, एनसीआई बेसिकली हम क्या दिखाते हैं, जितने ऑल एसेट्स एंड लायबिलिटीज हैं, यानी जो नेट एसेट्स में अगर एनसीआई वालों का 40% हिस्सा है तो नेट एसेट का 40% हम दिखाएंगे। तो ये एनसीआई तो आखिर में अपने आप ही निकल जाएगा, इसमें टेंशन की कोई बात ही नहीं है। क्योंकि एनसीआई आप कैसे निकालोगे, आप मान लीजिए आपने प्रीवियस गैप कैरिंग वैल्यू लिए सारे, तो प्रीवियस गैप के जो आपके एसेट्स एंड लायबिलिटीज का कैरिंग वैल्यू वो रहेगा। अब आपने कोई इंटेंजिबल एसेट्स भी अलग से रिकॉग्नाइज किया है तो उसका भी वैल्यू रहेगा। तो टोटल नेट एसेट्स देख लो आप, उस नेट एसेट्स में फिर आप देखो कि एनसीआई के पास कितना प्रोपोर्शन है। अगर उनके पास 40% है तो नेट एसेट्स का 40% आप एनसीआई दिखा देना, बात खत्म। तो ये एनसीआई तो डिपेंड करेगा बाकी अदर एसेट्स एंड लायबिलिटीज के बेसिस में। अब आप बोलोगे सर एनसीआई तो हमारे पास Ind as के हिसाब से फेयर वैल्यू प्रोपोर्शनेट दोनों है। तो ये अभी आप प्रीवियस गैप ले रहे हो, आप तो रीस्टेटमेंट कर नहीं रहे हो, तो प्रीवियस गैप के हिसाब से फिर नेट एसेट्स का एनसीए दिखाना आप, तो नेट एसेट्स का प्रोपोर्शन आप एनसीए दिखाओगे। और डेफर्ड टैक्स के मामले में भी ये देखोगे कि आपका सरकार के हिसाब से आपका कितना टैक्स बेस बन रहा है सारे एसेट्स का और लाइबिलिटीज का, और आपके हिसाब से कितना कैरिंग अमाउंट है एसेट्स एंड लाइबिलिटीज का, उस हिसाब से आपका डेफर्ड टैक्स निकलेगा। तो ये तो दोनों बाद में निकलेंगे, एनसीआई का वैल्यू और डेफर्ड टैक्स का वैल्यू वो डिपेंड करेगा सारे अदर एसेट्स एंड लाइबिलिटीज का वैल्यू आपने क्या डिटरमाइन किया है, गवर्नमेंट का टैक्स बेस क्या, उसके हिसाब से अपने आप ही आपका निकल के आ जाएगा। तो इसमें कोई टेंशन की बात नहीं, यानी एनसीआई डेफर्ड टैक्स डिपेंड करेगा बाकी अदर एसेट्स एंड लाइबिलिटीज का क्या आपने वैल्यू दिखाया उसके ऊपर डिपेंड करेगा। और बाकी अदर एसेट्स एंड लाइबिलिटीज आप कैसे दिखाओगे, अगर आप रीस्टेटमेंट नहीं करोगे तो प्रीवियस के आप कैरिंग वैल्यू ले लोगे एसेट्स एंड लाइबिलिटीज का, कोई अगर एसेट्स पहले से रिकॉग्नाइज नहीं हुआ तो उसको रिकॉग्नाइज कर दोगे, है ना। और कोई अगर एसेट्स रिकॉग्नाइज हुआ एएस के हिसाब से पर Ind as के हिसाब से नहीं होना चाहिए, उसे आप डी रिकॉग्नाइज करना। तो जो भी आपके एसेट्स एंड लाइबिलिटीज रहेंगे उसके बेसिस में आप एनसीए डिटरमाइन करोगे, उसी के बेसिस में आप डेफर्ड टैक्स डिटरमाइन करोगे, बात खत्म यहाँ पर। लेकिन अगर आप बोलोगे नहीं हम रीस्टेटमेंट करना चाहते हो तो ठीक है आप करो, बैक डेट में जाके रीस्टेटमेंट करो और बैक डेट से आप Ind as 103 को लगाते हुए आओ और उसके हिसाब से आज आपका डेट ऑफ ट्रांजिशन में जो आपके एसेट्स के और लाइबिलिटीज के वैल्यू रहेंगे उस हिसाब से आप उसको रिकॉग्नाइज करोगे और बाकी उसके अकॉर्डिंगली आपका एनसीए और डेफर्ड टैक्स निकलेगा। तो वो आप करना, उसमें भी मेहनत का काम है, आप बैक डेट में जाके आप करोगे, बात खत्म। तो दोनों चीज आपके पास है, ठीक है। पर यूजुअली मैक्सिमम केसेस में यहाँ पर क्या अप्लाई किया जाता है, रीस्टेटमेंट नहीं करना ही ज्यादा सूटेबल रहता है, उससे आपका कष्ट कम होगा, मेहनत कम लगेगी आपको। चलो डन। अब एक और पॉइंट है, एक और मुद्दा आपको करवाना है, मुझे आपको समझाना है, इसका एक क्वेश्चन भी है और वो क्वेश्चन क्या पता एग्जाम में आ सकता है, मैं आपको अच्छे से समझा देना चाहता हूँ ताकि वो क्वेश्चन कराना ना पड़े। मैं आपको बता भी देता हूँ कौन सा क्वेश्चन है, वो क्वेश्चन फिर आपको मैं नहीं करवाऊंगा, आप खुद ही कर सकोगे। फिर रुक जाओ, मैं देख लेता हूँ कौन सा क्वेश्चन मैं कह रहा हूँ। यस, इलस्ट्रेशन नंबर, रुक जाओ, यस इलस्ट्रेशन नंबर फाइव, टाइम मिलेगा तो करवा भी दूंगा एक बार डिस्कस, पर मैं आपको समझा देना चाहता हूँ। मान लीजिए ऐसा भी तो हो सकता है कि पहले एएस के हिसाब से बात कर रहा हूँ मैं, मैंने मान लीजिए नाइनटीन नाइन्टी फाइव में मैंने एक कंपनी के 45% शेयर्स खरीदे थे। अब उस टाइम में कंट्रोल एस्टैब्लिश हो नहीं रहा था एएस के हिसाब से, क्योंकि 50% से ज़्यादा वोटिंग राइट चाहिए, उसके हिसाब से कंट्रोल एस्टैब्लिश नहीं हो रहा था और मैंने उसको कंसोलिडेट किया नहीं। और या फिर मान लो वो मेरी सब्सिडरी थी पर एएस की रिक्वायरमेंट ही नहीं थी, प्रीवियस गैप की रिक्वायरमेंट नहीं थी, मैंने कंसोलिडेशन नहीं किया। अब date of transition to Ind AS में तो मुझे कंसोलिडेट करना पड़ेगा ना, मैंने पहले नहीं किया क्योंकि date of transition to Ind AS के हिसाब से वो मेरी सब्सिडरी है और मुझे उसको कंसोलिडेट करना चाहिए, पर प्रीवियस गैप के हिसाब से मैंने उसको कंसोलिडेट नहीं किया, तो अब मैं क्या करूं? तो ऐसे सिचुएशन में मुझे आज कंसोलिडेट करना होगा और आज कंसोलिडेट करने के लिए मुझे क्या करना पड़ेगा, मुझे सब्सिडरी के सारे एसेट्स एंड लायबिलिटीज के वैल्यू चाहिए। तो मैं कैसे डिटरमाइन करूंगा, मैं क्या करूंगा, सबसे पहले यहां पर सुनो मेरी बात, सबसे पहले तो मुझे सब्सिडरी का पे Ind as 101 लगा के सब्सिडरी का ओपनिंग Ind as balance sheet बनाना पड़ेगा, उस डेट का Ind as बैलेंस शीट बनाना पड़ेगा।
अगर सब्सिडरी भी एएस फॉलो कर रही है तो उसका Ind as बैलेंस शीट मुझे प्रिपेयर करना पड़ेगा। एक बार मैंने सब्सिडरी का, यानी पहले कंसोलिडेट नहीं होगा, भाड़ में गया पहले कंसोलिडेशन, पहले सब्सिडरी को पकड़ो और सब्सिडरी के सारे एसेट्स एंड लायबिलिटीज को रीस्टेटमेंट करो, जहां पर आपको Ind as 101 का एग्जाम्पशन लगाना है, एग्जाम्पशन लगाओ। जैसे पीपी वगैरह में बहुत सारी जगह में हमें एग्जाम्पशन मिला है, तो Ind as 101 का सारा ज्ञान लगा के आप उस सब्सिडरी पे, आप उस सब्सिडरी का मतलब Ind as बैलेंस शीट बना दो Ind as 101 के हिसाब से। हमने सब्सिडरी का पूरा Ind as बैलेंस शीट बना दिया। अब डेट ऑफ ट्रांजिशन में जो उनके एसेट्स एंड लायबिलिटीज के बैलेंसेस हैं वो सीधा उठा के हम कंसोलिडेट करेंगे। तो वो सारा उठा के हमने कंसोलिडेट किया और अल्टीमेटली अब क्या होगा, अब हम देख लेंगे, अब हमें पता चल जाएगा कि नेट एसेट्स कितना आ रहा है हमारे पास, क्योंकि सब्सिडरी के कौन से, क्या उसके बुक्स वाले ले रहे? नहीं नहीं, पहले सब्सिडरी को Ind as के हिसाब से उसका बैलेंस शीट बनाएंगे, फिर उसके एसेट्स एंड लायबिलिटीज जो Ind as से निकले हुए एसेट्स एंड लायबिलिटीज के फिगर्स है वो सारे हम पुल करेंगे और हम देखेंगे हमारा कॉस्ट कितना लगा है, जो हमें मिल जाएगा हमारे सेपरेट फाइनेंशियल स्टेटमेंट में। कॉस्ट वो भी एज पर Ind as 27, मैंने कॉस्ट भी आपको पढ़ा दिया था, इन्वेस्टमेंट इन सब्सिडरीज वगैरह का जो cost as per Ind as 27 कैसे निकलेगा मैंने आपको पढ़ाया था। मैंने कहा था प्रीवियस गैप ले लो आप, है ना, या फिर आप फेयर वैल्यू को डीम कॉस्ट मान लो, और या फिर आप एज पर Ind as 27 आप कॉस्ट डिटरमाइन कर लो। तो वो सारा मैंने आपको सिखाया, आपको मैं बता भी देता हूँ। ये रहा Ind as 27 के हिसाब से आप फेयर वैल्यू लोगे, प्रीवियस गैप लोगे या cost as per Ind as 27, इन अकॉर्डिंगली आप कॉस्ट आपको पता चल जाएगा कि आपका सब्सिडरी में कितना का कॉस्ट लगा हुआ है और नेट एसेट आपको कितना मिला हुआ है, और अकॉर्डिंगली उसी नेट एसेट्स के बेसिस में आप ये डिटरमाइन कर लोगे कि एनसीआई का कितना हक जाएगा प्रोपोर्शनेटली। मान लो मेरा अभी 45% वोटिंग राइट है, 55% किसी और का है, तो वो 55% तो एनसीआई हुआ, क्योंकि अब तो 45% में भी कंट्रोल हो सकता है Ind as के हिसाब से, तो बाकी एनसीआई का जो स्टेक है वो अलग से दिखा दूंगा। अब मैं देख लूंगा कि मुझे कितना नेट एसेट में इंटरेस्ट मिल रहा है और मैंने कितना पेमेंट किया, उसके हिसाब से गुडविल या कैपिटल रिजर्व आ जाएगा, बात खत्म। तो यहाँ पर वही चीज लिखा हुआ आप देखिए, यहाँ पर आप देखिए Ind as 101 prescribes that when past business combination are not restated and a parent entity had not consolidated an entity as a subsidiary in accordance with its previous GAAP के हिसाब से उन्होंने कंसोलिडेशन किया ही नहीं, ये रिक्वायरमेंट नहीं थी, क्या पता। Then the subsidiaries assets and liabilities included in parent CFS, यानी सब्सिडरी का कौन सा वैल्यू का एसेट्स एंड लायबिलिटीज इंक्लूड किया जाएगा, उस सब्सिडरी का हमें क्या करना पड़ेगा पता है, सब्सिडरी का एसएफएस हमें प्रिपेयर करना पड़ेगा। As if it was a first time adopter of Ind AS, यानी Ind as के हिसाब से उसका हम एसएफएस प्रिपेयर करेंगे और उस हिसाब से हम उसके एसेट्स एंड लायबिलिटीज का वैल्यू डिटरमाइन करके हम अपने बैलेंस शीट में पुल करेंगे, तो हमें नेट एसेट पता चल जाएगा। अब मान लो नेट एसेट्स 1000 करोड़ का हमें मिला, इसमें से 55% एनसीआई का है, तो 550 करोड़ एनसीआई का है, तो मतलब हमें 450 करोड़ का नेट एसेट्स में हमारी हिस्सेदारी है, यानी पेरेंट का interest in those adjusted carrying amount, मान लो 450 करोड़ का पेरेंट का इंटरेस्ट है यहाँ पर, और हमारा इन्वेस्टमेंट लगा हुआ है मान लो यहाँ पर 600 करोड़ का।
जो हमने पेरेंट के सीएफएस में हमारा दिखेगा एज पर हमारा जो इन्वेस्टमेंट लगा हुआ है, ये मैंने आपको जैसे इस तरीके से आप डिटरमाइन करोगे, मैंने जो पढ़ा है आपको ऑलरेडी पहले से, ये रहा, आप इसके बेसिस में डिटरमाइन कर लोगे, है ना। तो जो भी आपने अपने एसएफएस में डाला हुआ है, सेपरेट फाइनेंशियल स्टेटमेंट में जो भी आपने कॉस्ट डाला हुआ है डिटरमाइन करके, तो वो आपका मान लो 600 करोड़ है, तो इन दोनों का जो डिफरेंस होगा उसके हिसाब से आपका आ जाएगा 150 करोड़ का गुडविल आ जाएगा। तो एनसीआई आप देखो, एनसीआई आपने 550 करोड़ यहाँ पर ऐसे निकाला, डेफर्ड टैक्स आपका अकॉर्डिंगली निकल जाएगा, और गुडविल भी आपको मैंने बता दिया जितना नेट एसेट्स पे हिस्सा हमें मिला है, कितना हमने पेमेंट किया, उस हिसाब से हमारा गुडविल भी आ जाएगा। तो I think आपको बिजनेस कॉम्बिनेशन समझ में आ गया अच्छी तरीके से। हालांकि इसमें इसके रिलेटेड ज़्यादा कोई क्वेश्चन है नहीं तो टेंशन की कोई बात नहीं है, पर फिर भी मैंने आपको बेस्ट कोशिश किया समझाने का। मैं फिर से एक बार रिवाइज करा देता हूँ क्योंकि थोड़ा सा टफ लग सकता है आपको। मैंने आपको ये समझाया था बिजनेस कॉम्बिनेशन के मामले में आपको रीस्टेटमेंट नहीं करना। अब प्रीवियस गैप कैरिंग वैल्यू सारा ले लीजिए, बात खत्म। और कोई अगर ऐसा आइटम है एसेट्स या लाइबिलिटीज जो आपने पहले रिकॉग्नाइज ही नहीं किया, आप रिकॉग्नाइज करना चाहते हो, तो एज पर Ind as उसकी वैल्यू निकालो और रिकॉग्नाइज कर लो। फिर अकॉर्डिंगली आप देख लो कितना एसेट्स एंड लाइबिलिटीज जो आपका है बुक में, उसके अकॉर्डिंगली अपने आप ही आपका एनसीआई निकल जाएगा और डेफर्ड टैक्स भी आपका निकल जाएगा। अब आप बोलोगे अब गुडविल वगैरह तो जो पहले का बैलेंस है वो रहेगा रहेगा। हाँ ऐसा है कि आपको इंपेयरमेंट टेस्टिंग करना पड़ेगा। जैसे मैंने इन्वेस्टमेंट के मामले में बताया था कि इन्वेस्टमेंट इन सब्सिडरी वगैरह के मामले में भी इंपेयरमेंट टेस्टिंग करते हो, वैसे गुडविल का भी आपको मैंडेटरीली इंपेयरमेंट टेस्टिंग करना है, क्योंकि गुडविल भी आप प्रीवियस गैप का ले रहे हो, है ना। तो गुडविल का भी आपको इंपेयरमेंट टेस्टिंग करना पड़ेगा यहाँ पर। तो आप उसका इंपेयरमेंट टेस्टिंग करोगे, अगर कुछ इंपेयरमेंट होना है तो इंपेयरमेंट आप निकालोगे, बात खत्म। अब अगर आप रीस्टेटमेंट करोगे तो एक बिजनेस कॉम्बिनेशन को रीस्टेटमेंट किया तो बाद के सारे बिजनेस कॉम्बिनेशन आपके रीस्टेटमेंट होंगे और उसके हिसाब से अपने आप ही डेफर्ड टैक्स, एनसीआई, गुडविल का वैल्यू निकलेगा अकॉर्डिंगली। अब आप बोलोगे सर पहले तो हमने एएस के हिसाब से बनाया नहीं था, सीएफएस बनाया नहीं था, अब बनाना चाहते हैं, तो पहले सब्सिडरी का एसएफएस जो है उसको बनाओ, पहले सब्सिडरी के एसेट्स एंड लायबिलिटीज को Ind as के हिसाब से बनाओ, फिर उसको पुल करोगे एंड फिर अकॉर्डिंगली आप पुल करने पर आप देखोगे कि कितना नेट एसेट्स हमें मिला है आफ्टर एलोकेटिंग टू एनसीआई हमें कितना मिला है और हमारा इन्वेस्टमेंट कितना लगा, उस हिसाब से आपका गुडविल या कैपिटल रिजर्व आपका आ जाएगा। तो यहाँ पर वही लिखा हुआ डीम कॉस्ट ऑफ गुडविल आपका या कैपिटल रिजर्व भी हो सकता है आपका, वो डिपेंड करेगा कितना इंटरेस्ट आपको मिला और कितना आपने इन्वेस्टमेंट किया, उसके हिसाब से आपको मिलेगा। अब मुद्दा आता है नेक्स्ट नॉन कंट्रोलिंग इंटरेस्ट का। नॉन कंट्रोलिंग इंटरेस्ट समझाने से पहले मुझे आपको एक बहुत बड़ी चीज समझाना है मुझे आपको, वो चीज़ ये है कि आपको याद होगा अगर हम एएस की बात करें तो एएस में नॉन कंट्रोलिंग इंटरेस्ट शब्द नहीं था, वहां पर था माइनॉरिटी इंटरेस्ट। अब माइनॉरिटी वर्ड थोड़ा सा खटकता है तो उन्होंने बोला माइनॉरिटी वर्ड यूज नहीं करेंगे, उनको बुरा लग जाएगा, माइनॉरिटी की जगह वर्ड यूज करने लगे नॉन कंट्रोलिंग इंटरेस्ट। यानी माइनॉरिटी इंटरेस्ट और नॉन कंट्रोलिंग इंटरेस्ट दोनों सेम ही चीज़ है, बस नाम अलग अलग है और कुछ भी नहीं है, ठीक है, नाम अलग अलग है। जैसे आजकल हम कहते हैं ना कि प्रेम नाम है आपका, उसको प्रेम बना देते हैं, अलग अलग टाइप का, मतलब एक होता है ना कि मतलब मॉडर्नाइजेशन का जमाना आ गया आपका, तो वो वही वाली चीज़ यहाँ पर है। तो आपका यहाँ पर पहले माइनॉरिटी इंटरेस्ट था, अब नॉन कंट्रोलिंग इंटरेस्ट है, पर दोनों चीज सेम ही है। पर हाँ, इसका अकाउंटिंग में थोड़ा सा फर्क है, मेजरमेंट में थोड़ा सा फर्क है। आपको पता है एएस में क्या होता था?
अगर मान लो माइनॉरिटी इंटरेस्ट का नेगेटिव बैलेंस आ रहा है तो माइनॉरिटी इंटरेस्ट को जीरो दिखाते थे, कभी भी नेगेटिव नहीं दिखाते थे, कभी भी नेगेटिव नहीं दिखाते थे। मान लो हमारा नेट एसेट्स नेगेटिव चल रहा है, नेट एसेट्स हमारा फिफ्टी करोड़ नेगेटिव चल रहा है, माइनस फिफ्टी करोड़ है नेट एसेट्स, तो उस अगर माइनॉरिटी मान लो थर्टी परसेंट है तो हमें देखा जाए तो नेगेटिव फिफ्टीन परसेंट दिखाना चाहिए, फिफ्टी करोड़ का thirty percent one five fifteen crore हमें माइनॉरिटी इंटरेस्ट नेगेटिव दिखाना चाहिए। पर एएस अलाउ नहीं करता था, एएस बोलता था हम माइनॉरिटी इंटरेस्ट को कभी भी नेगेटिव नहीं रख सकते थे, आप उसको जीरो रखो, नेगेटिव नहीं कर सकते। वो बाकी का जो भी आपका नुकसान है वो आप या तो अपने कैपिटल रिजर्व में नेगेटिव दिखाओ, आप अपने रिजर्व एंड सरप्लस में नेगेटिव दिखाओ, लेकिन आप माइनॉरिटी को नेगेटिव नहीं रख सकते। बट Ind as में ऐसा नहीं, Ind as कहता है कि अगर एनसीआई नेगेटिव है तो नेगेटिव रखो, कोई डाउट नहीं, एनसीआई नेगेटिव है तो नेगेटिव रखो। तो ये एक कॉन्ट्राडिक्ट करता है दोनों जगह में, यानी एएस में आप नेगेटिव, एएस के अंदर minority interest can never be negative, पर Ind as के अंदर माइनॉरिटी इंटरेस्ट यानी नॉन कंट्रोलिंग इंटरेस्ट Ind as के अंदर नेगेटिव हो सकता है। अब मुद्दा क्या है, एनसीआई में क्या बोलना चाहता है, एनसीआई में आपको स्टैंडर्ड ये बोलना चाहता है कि आप क्या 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 कर सकते हो। स्टैंडर्ड आपको ये बोलना चाहता है कि उसके लिए डिपेंड करेगा कि आपने Ind as 103 में क्या किया। अगर आपने Ind as 103 को रीस्टेटमेंट नहीं किया है तो ऐसे सिचुएशन में आपका माइनॉरिटी इंटरेस्ट जो है वो प्रीवियस गैप के हिसाब से आएगा, और प्रीवियस गैप के हिसाब से वो भी कभी नेगेटिव नहीं होगा, क्योंकि आपने तो प्रीवियस गैप का अगर आपने सारे कैरिंग अमाउंट लिए और प्रीवियस गैप में तो माइनॉरिटी इंटरेस्ट कभी नेगेटिव होता नहीं, तो आपका ऐसा सिचुएशन में माइनॉरिटी इंटरेस्ट नेगेटिव नहीं होगा आपका। तो अगर आपने रीस्टेटमेंट नहीं किया है तो एनसीआई कभी भी date of transition to Ind AS में एनसीआई नेगेटिव आप नहीं रख सकते, भले नेट एसेट्स आपका नेगेटिव हो, आप एनसीआई को नेगेटिव नहीं रख सकते क्योंकि आप प्रीवियस गैप कैरिंग अमाउंट उठा रहे हो। तो अगर ध्यान से सुनो, अगर बिजनेस कॉम्बिनेशन रीस्टेटमेंट नहीं हुआ है तो एनसीआई नेगेटिव नहीं होगा date of transition to Ind AS में। हाँ, उसके बाद फर्दर अगर आपका नुकसान होता है, फर्दर यानी date of transition to Ind AS के बाद में लेटर ऑन बाद में अगर आपका नुकसान होता है तो उसका एलोकेशन एनसीआई को भी जाएगा, वो नेगेटिवली भी हो सकता है, नेगेटिव भी हो सकता है, but date of transition to Ind AS में तो नहीं होगा क्योंकि आप पुराना एएस को ही प्रीवियस गैप कैरिंग अमाउंट ही आप उठा रहे हो। लेकिन अगर आप Ind as 103 को रेट्रोस्पेक्टिवली आपने रीस्टेटमेंट किया है, तो अगर Ind as 103 के हिसाब से आप रेट्रोस्पेक्टिवली रीस्टेटमेंट कर रहे हो तो ऐसा सिचुएशन में तो बैक डेट में जाके Ind as लगाते हुए आ रहे हो ना, तब तो आपका सारे फिगर्स आपके Ind as के हिसाब से निकलेंगे, तो एनसीआई भी Ind as के हिसाब से निकल सकता है और आपका वो नेगेटिव हो सकता है। यानी अगर बिजनेस कॉम्बिनेशन रीस्टेट नहीं होगा तो डेट ऑफ ट्रांजिशन में एनसीआई नेगेटिव नहीं होगा। अगर बिजनेस कॉम्बिनेशन रीस्टेटेड हो रहा है तो डेट ऑफ ट्रांजिशन में एनसीआई डिपेंड करेगा, वो नेगेटिव भी हो सकता है पॉजिटिव भी हो सकता है, वो डिपेंड करेगा बाकी एसेट्स एंड लायबिलिटीज के हिसाब से। तो वही चीज यहाँ पर देखो नॉन कंट्रोलिंग इंटरेस्ट में यहाँ पर लिखा हुआ है। जैसे आप देखिए, मान लो आपका first April 2001 date of transition to Ind AS है, इस दिन आपका एनसीआई का बैलेंस आ रहा है two lakh fifty thousand previous GAAP के हिसाब से।
प्रीवियस गैप के हिसाब से। और हमने सारे एसेट्स एंड लायबिलिटीज भी प्रीवियस गैप के हिसाब से लिए और एनसीआई भी हमारा यही का यही आ गया हमारा, और इसी को ही हमने उठा लिया, सीधा बात खत्म। अब लेटर ऑन बाद में, बाद में ये बाद में क्या आ गया, फर्स्ट अप्रैल 2001 तो हमारा date of transition to Ind AS है। अब 2001 2002 प्रीवियस ईयर हो गया, 2002 2003 करंट ईयर हो गया आपका। तो प्रीवियस ईयर में आपका total comprehensive income, total comprehensive income का मतलब क्या होता है, इसका मतलब profit and loss plus OCA दोनों का इनकम मिला के उसको टोटल कंप्रहेंसिव इनकम बोलते हैं। यानी profit and loss plus other comprehensive income, इन दोनों को मिलाते तो टोटल कंप्रहेंसिव इनकम होता है। अगर आपका टोटल कंप्रहेंसिव इनकम 10,50,000 नेगेटिव है तो एनसीआई का हम देखेंगे कि कितना है। एनसीआई अगर 25% है मान लो, तो इसका, इस नुकसान का 25% एनसीआई को एलोकेट करेंगे। तो देखो 2,50,000 पहले से था एनसीआई, अब लॉस जितना हुआ उसको एलोकेट कर दिया तो एनसीआई आगे नेगेटिव हो सकते हैं। फर्दर भी और नुकसान हुआ 4 लाख तो उसका 25% 1 लाख एलोकेट होगा, एनसीआई आगे नेगेटिव हो सकते हैं। लेकिन date of transition to Ind AS में एनसीआई नेगेटिव नहीं होगा अगर आपने रिस्टेटमेंट नहीं किया तो। रिस्टेटमेंट करोगे तो नेगेटिव हो सकता है, वो अलग बात है। तो वही चीज यहाँ पर इन्होंने लिखा हुआ है, A first time adopter shall apply below requirements of Ind AS 110, pro-, 110 prospectively from the date of transition to Ind AS. Prospectively इसलिए कहना चाहता है कि अगर आपने रीस्टेटमेंट नहीं किया है तो जो आपके ind as 110 के रिक्वायरमेंट है वो भी आप प्रोस्पेक्टिवली करोगे। जैसे आपका जो भी कंप्रहेंसिव इनकम है वो हम एलोकेट करते हैं पेरेंट और एनसीआई में। इवन if deficit balance हम एलोकेट करते हैं तो हमने वही एलोकेट किया, भले डेफिसिट हो फिर भी हमने एलोकेट किया। और आपका जो पेरेंट का ओनरशिप इंटरेस्ट में चेंज होता है ना, जिससे लॉस ऑफ कंट्रोल नहीं होता है, उसका अकाउंटिंग हम कैसे करते थे ind as 110 में मैंने पढ़ा है कि मान लो मेरा पहले 80% स्टेक था, अब मेरा 70% स्टेक हो गया क्योंकि 10% मैंने बेच डाला, पर लॉस ऑफ कंट्रोल तो हुआ नहीं है। तो जो 10% स्टेक हम बेचते उसका कॉरेस्पॉन्डिंग इफेक्ट हम क्या करते, अदर इक्विटी में दिखाते, पीएनएल में नहीं दिखाते। ये 110 का ज्ञान है। तो वो सारी चीजें जो आप अप्लाई करोगे बाद में करोगे, यानी इसको अगर सही तरीके से समझना है तो आपको इतना ही समझना है। ये देखो यहाँ पर लिखा हुआ भी है, अगर आप बिजनेस कॉम्बिनेशन रेट्रोस्पेक्टिवली रीस्टेट करोगे तो 110 भी रेट्रोस्पेक्टिवली करना है। अगर आप बिजनेस कॉम्बिनेशन रेट्रोस्पेक्टिवली नहीं करोगे तो 110 भी रेट्रोस्पेक्टिवली नहीं होगा, क्योंकि एनसीआई 110 का पार्ट है। तो अब आपको एनसीआई में ये समझ में आ गया अच्छी तरीके से, जी हमें ये समझ में आ गया सर, ये बात है कि अगर आपका बिजनेस कॉम्बिनेशन रीस्टेट नहीं हुआ है तो प्रीवियस गैप कैरिंग अमाउंट उठाएंगे। तो ऐसे सिचुएशन में तो एएस के हिसाब से तो एनसीआई कभी नेगेटिव होगा नहीं, डेट ऑफ ट्रांजिशन में एनसीआई कभी भी नेगेटिव नहीं हो सकता। हाँ बाद में हो सकता है, बाद में नुकसान हुआ तो बाद में हो सकता है, लेकिन अगर बिजनेस कॉम्बिनेशन रीस्टेटमेंट होगा तो एनसीआई भी आपका रीस्टेट होगा ऑटोमेटिकली, और एनसीआई भी बैक डेट से रीस्टेट करेंगे ind as के हिसाब से, तो बैक डेट से आपका एनसीआई क्या पता नेगेटिव हो जाए, और वो नेगेटिव होगा तो date of transition to Ind AS में वो नेगेटिव दिखेगा, बात खत्म। तो ये चीज भी मैंने आपको समझा दिया थ्योरेटिकली थोड़ा बहुत था, पर इतना ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं, इतना ज़्यादा डीप घुसो मत, समझ में आया तो ठीक, नहीं समझ में आया तो ठीक, कोई बात नहीं है, टेंशन की कोई बात नहीं है, इससे रिलेटेड कोई ज़्यादा क्वेश्चन है भी नहीं, आने वाले भी नहीं है। पर मैंने जनरल ज्ञान के हिसाब से मैंने आपको ज्ञान दे दिया है, क्योंकि इसके लिए जरूरी आपका बिजनेस कॉम्बिनेशन, कॉन्सोलिडेशन वगैरह स्ट्रांग होना, तभी आपको ये सब चीज़ें समझ में आएगी। चलो, तो हमने कंसेप्ट ऑल टुगेदर ऑलमोस्ट सारे हमने कर लिए। अब मैं आपको कुछ कुछ क्वेश्चंस कराऊंगा। मेनली सबसे पहले मेरा टारगेट ये है कि जो बड़े बड़े क्वेश्चंस है वो सारे आपको मैं करा दूं, और बड़े क्वेश्चंस 5 क्वेश्चंस बड़े थे जिसमें इलस्ट्रेशन 15 तो मैंने करवाई दिया। अभी मेरा टारगेट क्या पता है, क्वेश्चन नंबर 16, जिसका बहुत सारा पार्ट्स हमने ऑलरेडी डिस्कस कर लिया, तो अब हमें ज़्यादा समय नहीं लगेगा। क्वेश्चन नंबर 16 आपको मैं कराऊंगा, क्वेश्चन नंबर 17 भी मैं आपको करवाऊंगा सौर्या लिमिटेड का। ये सारी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन एग्जाम में पूछे जा सकते हैं। तो अभी मेरा टारगेट है क्वेश्चन नंबर 16, 17 आपको कराने का। इसके बाद मेरा टारगेट है और क्वेश्चन नंबर 5 टी वाई के का, ये अच्छा क्वेश्चन है। क्वेश्चन नंबर 6, ये 4 क्वेश्चन अभी हम टारगेट करते हैं। चलो चलिए मैं आपको अभी इलस्ट्रेशन 16 और 17 ये दोनों इलस्ट्रेशन कराऊंगा। और मैं आपको बता दूं दोनों क्वेश्चन एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है। 12 से 16 नंबर का क्वेश्चन पूछा जा सकता है क्योंकि दोनों बड़े क्वेश्चन हैं और दोनों अभी जैसे बहुत सारे कंसोलिडेशन बिजनेस कॉम्बिनेशन के क्वेश्चन पूछ ले, क्या पता अब यहाँ से एक बड़ा क्वेश्चन पूछ ले। तो ये दोनों क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, हमें जरूर से कर लेना चाहिए। चलिए वन बाई वन डिस्कस करते हैं। सबसे पहले इलस्ट्रेशन 16 करवाता हूँ आपको मैं। H limited has the following assets and liabilities asset 31 March 2001 prepared in accordance with previous GAAP, यानी पुराने एएस के हिसाब से प्रिपेयर किया गया 31 मार्च 2001 को आप देख सकते हो, पूरा बैलेंस शीट दिया हुआ है। फिर आगे आपसे क्या कहा गया, द फॉलोइंग गैप डिफरेंसेस, जो गैप का डिफरेंसेस है Ind as के हिसाब से, were identified by the company on first time adoption of Ind AS with effect from 1 April 2001। यानी हम 1 अप्रैल 2001 मान लीजिए आपका ट्रांजिशन डेट है और 31 मार्च 2001 का आपको बैलेंस शीट दिया हुआ है, तो यही आपका ट्रांजिशन डेट का बैलेंस शीट है। समझ लीजिए आपको इस एएस का बैलेंस शीट को कन्वर्ट करना होगा into opening Ind AS balance sheet, तो इसमें आपको एडजस्टमेंट करना होगा। तो इन्होंने बोल दिया हमें कि गैप डिफरेंसेस फॉलोइंग है, फॉलोइंग गैप डिफरेंसेस देखिए, यानी कहने का मतलब ये जो पॉइंट्स नीचे दिए हुए हमें बहुत सारे है ना, अब 4-5 पॉइंट जो दिए हुए यही गैप डिफरेंसेस है, तो हम एज्यूम कर लेंगे बाकी सारे सब कुछ परफेक्ट है, एएस और Ind as के हिसाब से सेम ही है, जो डिफरेंसेस नीचे दिया हुआ उसी को तो कंसीडर करेंगे और एक्स्ट्रा से हम कहाँ से लेके आएंगे डेटा, तो जितना डेटा दिया हुआ उतना हम डिफरेंसेस मानेंगे, बाकी एज इट इज वैसा का वैसा छोड़ देंगे। चलिए तो एक एक करके पहले मैं आपको पॉइंट समझा दूंगा क्योंकि मैंने सारा कंसेप्ट आपको सिखाया हुआ है, तो एक एक करके पूरा पॉइंट समझाने में मुझे कोई परेशानी नहीं होगी। Point number 1, property plant and equipment comprises land. Land यानी लैंड एंड बिल्डिंग आपका इन्वेस्टमेंट प्रॉपर्टी भी हो सकता है। Land held for capital appreciation purpose costing rupees four lakh fifty thousand. तो लैंड को आपने कैपिटल एप्रिसिएशन पर्पस के लिए रखा हुआ, तो ये इन्वेस्टमेंट प्रॉपर्टी है। और एएस में तो इन्वेस्टमेंट प्रॉपर्टी अलग से दिखाया नहीं जाता था, पर Ind as में इन्वेस्टमेंट प्रॉपर्टी को हम अलग से दिखाते हैं और इसे बोल भी दिया गया कि इन्वेस्टमेंट प्रॉपर्टी आपको क्लासीफाई करना पड़ेगा। अब आगे देखो, तो ये आपका जो वन थ्री फोर फाइव, चलो मैं मिटा के लिख रहा हूँ, one three four five double zero triple zero है ना, इसके अंदर फोर लाख फिफ्टी थाउजेंड जो है वो इन्वेस्टमेंट प्रॉपर्टी है और बाकी वन करोड़ थर्टी लाख जो होगा वो आपका पीपीई होगा, है ना। तो one three four five zero triple zero में वन करोड़ थर्टी लाख पीपीई है और four lakh fifty thousand investment property होगा। अब हमें नहीं पता, अभी हम आगे देखेंगे कि पीपीई को क्या क्लासीफाई करना, क्योंकि पीपीई के लिए हमने बहुत सारा तरीका देखा था। प्रीवियस गैप कैरिंग अमाउंट भी ले सकते हो आप पीपीई के मामले में, आप फेयर वैल्यू को भी डीम कॉस्ट मान सकते हो या रेट्रोस्पेक्टिव रीस्टेटमेंट कर सकते हो। तो हम देखेंगे पीपीई और इन्वेस्टमेंट, लेकिन ध्यान रहे इन्वेस्टमेंट प्रॉपर्टी के मामले में आप फेयर वैल्यू नहीं ले सकते, ये आपको ध्यान में रखना है। चलिए आगे हम देखते हैं क्वेश्चन ने क्या बोला। इस पॉइंट में क्वेश्चन ने बताया हमें, the management intends to adopt deemed cost exemption for using the previous GAAP carrying value as deemed cost as at the date of transition for PP and investment property. यानी दोनों पीपी और इन्वेस्टमेंट प्रॉपर्टी के लिए प्रीवियस गैप कैरिंग अमाउंट ही रखना चाहते हैं और चलेगा तब। तो आप क्या करोगे, जब आप अपना ओपनिंग Ind as बैलेंस शीट बनाओगे तो PP previous GAAP carrying amount one crore thirty lakh दिखाओगे और इन्वेस्टमेंट प्रॉपर्टी फोर लाख फिफ्टी थाउजेंड का दिखाओगे। मतलब मेजरमेंट वैल्यू वही रहेगा प्रीवियस गैप, बस हाँ क्लासिफिकेशन हम अलग अलग से करेंगे पीपी और इन्वेस्टमेंट प्रॉपर्टी को। यानी पीपी हम अलग से दिखाएंगे बैलेंस शीट में, इन्वेस्टमेंट प्रॉपर्टी हम अलग से दिखाएंगे। वन करोड़ थर्टी लाख का पीपी, फोर लाख फिफ्टी थाउजेंड का इन्वेस्टमेंट प्रॉपर्टी। चलिए तो ये पॉइंट हमारा अच्छे से क्लियर हो गया। अब देखिए यहाँ पर एक और पॉइंट दिया हुआ है, exchange differences of rupees one lakh were capitalised to depreciable PP on which accumulated depreciation of rupees forty thousand was recognised. यानी क्या किया आपने, जो हमने पढ़ा था ना पैरा फोर्टी सिक्स, फोर्टी सिक्स ए का जो एक्सचेंज लॉस आता है वो हम क्या करते हैं, वो अगर मान लीजिए किसी एसेट से रिलेटेड हमने foreign currency long term loan लिया है हमने, तो आप पैरा फोर्टी सिक्स, फोर्टी सिक्स ए के तहत जो एक्सचेंज लॉस है आप उसे कैपिटलाइज कर सकते हो प्रॉपर्टी प्लांट एंड इक्विपमेंट में। तो वैसे इसको कैपिटलाइज कर दिया गया, लेकिन मैंने आपको सिखाया था कि आप क्या करोगे, जो आपका पीपीई का वैल्यू आप उसी को कंसीडर करोगे, उसमें प्रीवियस गैप लगाओ, फेयर वैल्यू लगाओ, वो जो भी करना वो करोगे। अब जबकि एक्स्ट्रा से एफसीएमआई टीडीए तो बनाया हुआ है नहीं, तो एक्स्ट्रा से कोई ट्रीटमेंट की आवश्यकता नहीं पड़ेगी, इसी वजह से इस लाइन का कोई इंपॉर्टेंस नहीं रह जाता है, क्योंकि ये पीपी के अंदर ऑलरेडी हमने ऐड कर दिया है और पीपी का तो ट्रीटमेंट हम अलग से करते ही हैं, तो पीपी का हम ट्रीटमेंट कर देंगे, तो इस लाइन का कोई महत्व नहीं रह जाता है। चलिए तो ये पॉइंट मैंने पूरा का पूरा आपको समझा दिया।
अब पॉइंट नंबर टू की बात करते हैं। Company had made an investment in S limited subsidiary of H limited for rupees forty eight lakh that carried a fair value rupees sixty eight lakh as at the transition date. Company intends to recognize the investment at its fair value. Fair value में दिखाना चाहता है as at the date of transition. तो मैंने आपको समझाया था इन्वेस्टमेंट इन सब्सिडरी हो, जॉइंट वेंचर हो, एसोसिएट हो, वहां पर आप क्या करोगे, सेपरेट फाइनेंशियल स्टेटमेंट बनाते समय आप क्या करोगे, या तो उसे मेजर करोगे cost as per Ind AS 27, और या फिर आप फेयर वैल्यू को या प्रीवियस गैप कैरिंग अमाउंट को भी डीम्ड कॉस्ट मान सकते हो। ये मैंने ऑलरेडी आपको कंसेप्ट पढ़ाते समय मैंने करवाया था। ये देखिए, Investment in subsidiaries, joint venture और एसोसिएट्स के मामले में Ind as 7 की रिक्वायरमेंट रहती है, आप कॉस्ट दिखाओ या फिर Ind as 109 के हिसाब से F B T P L, F B T O C I दिखाओ। अब Ind as 101 आपको परमिट क्या करता है, आप cost as per Ind as 27 जो आप डिटरमाइन करोगे उसमें दिखा दो, या फेयर वैल्यू में दिखा दो, या प्रीवियस गैप कैरिंग अमाउंट में दिखा दो। इनका कहना है कि ये फेयर वैल्यू में दिखाना चाहते हैं, तो कहीं ना कहीं आगे चल के ये एफ बी टी पी या एफ बी टी ओ से अकाउंटिंग करेंगे, Ind as 109 करेंगे, क्योंकि ये कॉस्ट को तो डीम कॉस्ट नहीं मान रहे, ये फेयर वैल्यू को डीम कॉस्ट मानना चाह रहे, तो कहीं ना कहीं आगे जाके ये Ind as 109 के हिसाब से अकाउंटिंग करना चाहते हैं, है ना, जो हमने Ind as 27 में पढ़ा है Ind as 109 के हिसाब से अकाउंटिंग करना, तो ये फेयर वैल्यू में दिखाना चाहते हैं, बोल ही दिया इन्होंने फेयर वैल्यू। तो हम क्या करेंगे, 48 लाख की जगह 68 लाख में मेजर करेंगे। 48 लाख की जगह हम कितने में दिखाएंगे इसको, 68 लाख में दिखाएंगे। और ये मैं आपको बता दूं ये फाइनेंशियल एसेट होगा। क्यों? क्योंकि हम मान रहे हैं कि हम इसमें जैसे investment in subsidiary separate financial statement में कॉस्ट या फिर Ind as 109 fair value तो Ind as 109 में लगता है, तो इसे हम फाइनेंशियल एसेट मानेंगे। हाँ, इन्वेस्टमेंट है तो मानेंगे, लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट है तो इसे नॉन करंट इन्वेस्टमेंट हम दिखा देंगे। तो नॉन करंट इन्वेस्टमेंट में हम फाइनेंशियल एसेट दिखा देंगे। पर आपको मैं बता दूं ICAI ने गलती करा, ICAI ने इसे करंट एसेट के अंदर दिखाया, जो कि मुझे समझ में नहीं आया क्यों दिखाया। मैंने पूरा क्वेश्चन देख लिया, मुझे तो समझ में नहीं आया। मेरे हिसाब से नॉन करंट के अंदर जाना चाहिए, पर ICAI ने करंट एसेट के अंदर इसे दिखाया गया। ठीक है, तो चलो बाकी, बाकी सब कुछ ठीक है, बस क्लासिफिकेशन में प्रॉब्लम है। आप 48 लाख की जगह 68 लाख दिखाओगे। अब मेरी बात सुनो, अगर इन्वेस्टमेंट को 48 लाख की जगह 68 लाख पे दिखाओगे तो 20 लाख से इन्वेस्टमेंट बढ़ेगा, उसका कॉरेस्पॉन्डिंग इफेक्ट कहाँ जाएगा, रिटेन अर्निंग में जाएगा। तो मैं साइड में रिटेन अर्निंग का हिसाब रखता हूँ। रिटेन अर्निंग में क्या होगा, आपका इन्वेस्टमेंट जो है वो 20 लाख से बढ़ेगा, तो उसका कॉरेस्पॉन्डिंग इफेक्ट रिटेन अर्निंग में जाने वाला है। चलिए, तो ये पॉइंट भी मैंने आपको करवा दिया। फिर पॉइंट नंबर 3 आपको याद होगा, वेट डेफरल लोन मैंने आपको एकदम अच्छे से पढ़ाया था। यहां पर ये क्या कर रहे हैं, ये बोल रहे हैं कि जबकि रिक्वायर्ड इंफॉर्मेशन ऑब्टेनेबल है, ये रेट्रोस्पेक्टिव ट्रीटमेंट करना चाहते हैं, तो रेट्रोस्पेक्टिवली ट्रीटमेंट करोगे। पर इसमें खुशी की बात क्या थी कि आप 1 अप्रैल।
अब फर्स्ट अप्रैल 2001 को ओपनिंग इंडेक्स बैलेंस शीट बना रहे हो और ये जो वेट डेफरल लोन है, ये गवर्नमेंट लोन हमने जो लिया है ये थर्टी फर्स्ट मार्च को लिया है। तो अगर आप रेट्रोस्पेक्टिव एडजस्टमेंट करते हो तो इन्होंने बता भी दिया कि लोन जो है, लोन का फेयर वैल्यू इतना है तो बाकी का बचा हुआ गवर्नमेंट ग्रांट है। तो यहाँ पर आपका जो गवर्नमेंट लोन है, ये मैंने आपको पहले करवाया है, है ना, जब गवर्नमेंट लोन का कंसेप्ट पढ़ाया था। गवर्नमेंट लोन है three seven two five five two eight, तो आपका गवर्नमेंट ग्रांट क्या होगा, बाकी का बचा हुआ three seven two five five two eight minus sixty lakh, double two seven double four seven two. और मैंने जब आपको कंसेप्ट पढ़ाया था तो मैंने आपको ये भी समझाया था कि इसके अंदर वन फिफ्थ का हिस्सा जो है वो करंट लाइबिलिटी में जाएगा, बाकी फोर फिफ्थ का हिस्सा नॉन करंट लाइबिलिटी में जाएगा, ये मैंने आपको सिखाया था। पर आपको बता दूं आईसी ने अपने सॉल्यूशन में उसको उस तरीके से नहीं रखा, पूरा का पूरा एंटायर गवर्नमेंट ग्रांट को नॉन करंट मान लिया। पर इंडस ट्वेंटी में हमने पढ़ा था वो सारा चीज। तो चलो ठीक है, इतना डीप नहीं जाना, आईसी भी इतना डीप नहीं जा रहा है, आप पूरा का पूरा गवर्नमेंट ग्रांट को नॉन करंट लाइबिलिटी मान लेना। सेम वैसे पूरा का पूरा गवर्नमेंट लोन को भी नॉन करंट लाइबिलिटी मान लेना। पर मेरी बात सुनो, जो लोन होते हैं वो फाइनेंशियल इंस्ट्रूमेंट होते हैं, तो ये गवर्नमेंट लोन हमारे हमारे लिए क्या होगा, फाइनेंशियल लाइबिलिटी के अंदर आएगा। ये ध्यान से सुनना आप, नॉन करंट के अंदर फाइनेंशियल लाइबिलिटी के अंदर ये हमारा गवर्नमेंट लोन आने वाला है, पर गवर्नमेंट ग्रांट आपका फाइनेंशियल आइटम नहीं होता है। तो ये गवर्नमेंट ग्रांट जो ये आपका non current liability other non current liability के अंदर चला जाएगा, बस बात खत्म यहाँ पर हमारा, है ना। तो ये भी पॉइंट मैंने आपको समझा दिया, बस यहाँ पर ये ध्यान में रखना कि गवर्नमेंट लोन जो है वो कहाँ जाएगा, फाइनेंशियल लाइबिलिटी के अंदर जाएगा, पूरा का पूरा नॉन करंट के अंदर फाइनेंशियल लाइबिलिटी के अंदर जाएगा। मैं आपको दिखा भी देता हूँ, ये देखो नॉन करंट लाइबिलिटी के अंदर फाइनेंशियल लाइबिलिटी का जो आप हेड बनाओगे उसमें लोन जाएगा, गवर्नमेंट लोन। लेकिन गवर्नमेंट ग्रांट आप अलग से दिखाओगे, ये बाहर है, ये फाइनेंशियल लाइबिलिटी का हिस्सा नहीं, ये अलग से बाहर है, है ना। आप अलग से डेफर्ड गवर्नमेंट ग्रांट ग्रांट आप दिखा दोगे। और इन्होंने देखो अलग अलग फिगर पूरा ही दिखाया, नॉन करंट करंट अलग से सेपरेट नहीं किया इन्होंने। तो चलिए ये पॉइंट तो ऐसे भी मैंने पहले भी आपको करवा दिया था, फिर भी मैंने रिपीट करके करवा दिया। क्यूमुलेटिव ट्रांसलेशन, अच्छा sorry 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 ESOP reserve, ESOP reserve भी आपको याद होगा मैंने करवा दिया था। ईसॉप रिजर्व के अंदर क्या था, ट्वेंटी थाउजेंड का रिजर्व था, जिसमें इन्होंने हमें बोला कि ट्वेल्व थाउजेंड जो रिजर्व है ये आपका वेस्टेड हो चुका है और बाकी का एट थाउजेंड जो है ये नॉन वेस्टेड है। ठीक है, हमने पढ़ा था कि वेस्टेड के मामले में हम इंडस 102 तभी अप्लाई करते जब रिक्वायर्ड इंफॉर्मेशन, सॉरी जो जब उसका फेयर वैल्यू जो है वो एट द टाइम जब आपने ग्रांट किया था उस टाइम में पब्लिकली डिस्क्लोज किया गया था, तब हम इंडस 102 लगाते हैं, अदरवाइज इसमें आवश्यकता नहीं है। और इन्होंने भी क्वेश्चन में बता दिया कि ये इंडस 102 अप्लाई नहीं करना चाहते वेस्टेड वाले में, तो 12,000 को तो 12,000 ही हम रहने देंगे, प्रीवियस गैप फिगर ही रहने देंगे।
लेकिन जो नॉन वेस्टेड है उसमें आपको फेयर वैल्यू लेना पड़ेगा। Ind as 102 लगाओगे और Ind as 102 में फेयर वैल्यू का कंसेप्ट है। मैं ज्यादा भी डीप नहीं जाऊंगा क्योंकि इसके रिगार्डिंग मैंने ऑलरेडी पूरा कंसेप्ट समझाते समय ये पॉइंट का भी पूरा डिस्कशन किया था हमने, आपको याद होगा मैंने पूरा लिखा के इसका बारे में पूरा खोल के हमने डिस्कशन करा था। ये देखो, ये पूरा डिस्कशन मैंने आप लोग को कराया था, 21,000 मैंने निकाला था, पूरा आपको बताया था इसका इफेक्ट क्या होगा। तो अब मैं और ज़्यादा डिटेल नहीं बताने वाला। तो अब 9,000 यहाँ पर हम फेयर वैल्यू में इसको दिखाएंगे, तो कुल मिला के दोनों का मिला के हमें 21,000 में दिखाना है, जबकि पहले से 20,000 दिख रहा है। तो आपका पहले जो 20,000 दिख रहा है अब आप 21,000 का दिखाओगे, है ना। इसॉप रिजर्व जो है, अब ये देख लीजिए, आप ये 21,000 का दिखाओगे जबकि पहले 20,000 का दिख रहा था। तो 1,000 आपका क्या होगा, रिजर्व अगर 1,000 से बढ़ेगा तो रिटेन अर्निंग को 1,000 से गिराना पड़ेगा। तो आपका इसॉप रिजर्व के चलते 1,000 से आपका रिटेन अर्निंग गिरेगा क्योंकि आप रिजर्व को बढ़ा रहे हो, है ना। तो रिटेन अर्निंग में अभी तक ये दो इफेक्ट मैंने कर लिया। फिर आगे नेक्स्ट हमारा था क्यूमुलेटिव ट्रांसलेशन डिफरेंस, जहां पर इन्होंने खुद बोला कि इसे रिसेट करना चाहते जीरो में। तो जो क्यूमुलेटिव ट्रांसलेशन डिफरेंस 1 लाख का, आप इसको पूरा जीरो बनाना चाहते हो, तो इसका कॉरेस्पॉन्डिंग इफेक्ट कहाँ जाएगा, रिटेन अर्निंग में जाएगा। मैंने इसका एंट्री में मारा हुआ है FCTR to retain earning. तो 1 लाख का रिटेन अर्निंग में आप क्या कर दोगे, क्रेडिट कर दोगे, क्योंकि एफसीटीआर क्रेडिट था वो जीरो हो जाएगा, है ना। उसकी जगह पे 1 लाख आप रिटेन अर्निंग में ट्रांसफर कर दोगे, तो ये 1 लाख आपका एफसीटीआर वाला आ गया यहाँ पर, क्योंकि एफसीटीआर को अब आप जीरो कर दोगे। तो बस ये रहा, बचा क्या, और तो कुछ पॉइंट बचा नहीं। पूछा हमसे ट्रांजिशन डेट का इंटरेस्ट बैलेंस शीट बनाओ, हम बना लेंगे, कोई टेंशन वाली बात है नहीं। और हमें पता भी चल गया कि रिटेन अर्निंग में आपका इफेक्ट कितना आने वाला है, 20,99,000 का इफेक्ट आने वाला है। मतलब रिटेन अर्निंग इतना से बढ़ेगा। उसके कारण तीन कारण है, इन्वेस्टमेंट आप 20 लाख से बढ़ा रहे हो तो रिटेन अर्निंग भी 20 लाख से बढ़ेगा, इसॉप आप 1000 से रिजर्व बढ़ा रहे हो तो रिटेन अर्निंग गिरेगा, और एफसीटीआर आप गिरा रहे हो तो आपका रिटेन अर्निंग बढ़ेगा। एफसीटीआर को आप खत्म कर रहे हो, जीरो कर रहे हो, तो आपका 20,99,000 से इफेक्ट आएगा रिटेन अर्निंग में। पहले से आपका रिटेन अर्निंग कितना है, 2,99,000 पहले से रिटेन अर्निंग में, इसमें 20,99,000 और आप एड ऑन कर दोगे, है ना। और ये क्यूमुलेटिव ट्रांसलेशन डिफरेंस ये रिसेट होके जीरो हो जाएगा। इसॉप रिजर्व 20,000 की जगह 21,000 हो जाएगा। ये ना इसॉप रिजर्व हमारा 20,000 की जगह, अच्छा ये रिजर्व यहाँ पर हम मत कीजिए, इंडिविजुअली हम करते, रुक जाओ। ये देखो, ये तो पूरा रिजर्व दिया हुआ है, गलती हो गई मेरे से। ये पूरा का पूरा आपका रिजर्व दिया हुआ है, cumulative translation difference, ESOP reserve, retain earning. तो हम क्या करें, मेरी बात सुनो, हमने 48 लाख की जगह 68 लाख किया तो 20 लाख आपका रिटेन अर्निंग में बढ़ जाएगा, ठीक है, ये इफेक्ट के कारण। अब हम इस 1 लाख को जीरो कर रहे हैं, जिसके चलते 1 लाख और आपका बढ़ जाएगा यहाँ पर, और इस 20,000 को हम 21,000 कर रहे हैं, जिसके चलते 1000 यहाँ पर कम हो जाएगा। तो आपका जो 1,79,000 है पहले से रिटेन अर्निंग, उसमें 20 लाख और 1 लाख 21 लाख ऐड होगा।
और हजार माइनस हो जाएगा, यानी twenty two lakh seventy eight thousand आएगा आपका रिटेन अर्निंग। आप सीधा भी कर सकते थे, वन लाख सेवेंटी नाइन थाउजेंड का रिटेन अर्निंग है plus twenty lakh ninety nine thousand भी अगर आप करते ये वाला फिगर तो भी आपका twenty two lakh seventy eight thousand आ जाता। ये देखिए twenty two lakh seventy eight thousand आपका आ चुका है यहाँ पर। कहाँ गया, कहाँ गया, ये रहा twenty two lakh seventy eight thousand आपका आ चुका है। तो अब मेरा ये फिगर जितना मैंने सारा निकाला सब परफेक्ट है, कोई दिक्कत नहीं यहाँ पर। देखो हम क्या करेंगे, पीपी दिखाएंगे वन करोड़ थर्टी लाख का, इन्वेस्टमेंट प्रॉपर्टी दिखाएंगे फोर लाख फिफ्टी थाउजेंड का। मैं आपको मैच भी करवाते जाता हूँ यहाँ पर, फिर मैं आपको बना के दिखाऊंगा, टेंशन ना लो। ये देखो one thirty four fifty, inventory देखो वैसा का वैसा ही रहेगा, एट लाख का एट लाख ही रहेगा। पहले का प्रीवियस गैप में एट लाख है तो Ind as में भी एट लाख का एट लाख रहेगा, क्योंकि कोई इन्फॉर्मेशन नहीं तो हम एज्यूम करें सेम ही रहेगा, आपको कोई चेंजेस नहीं है। इन्वेस्टमेंट जो फोर्टी एट लाख का था अब सिक्सटी एट लाख का हो जा रहा है, क्योंकि ट्वेंटी लाख से हम बढ़ा दे रहे हैं। ये मैंने ट्रीटमेंट सिखा दिया। ट्रेड रिसीवेबल्स में कुछ नहीं कहा गया तो हम सेम मान ले रहे हैं, कैश भी हम सेम मान ले रहे, कुछ नहीं कहा गया। Other current assets advances for purchase of inventory कुछ नहीं कहा गया, हम सेम मान ले रहे है ना, बात खत्म। शेयर कैपिटल भी कुछ नहीं कहा गया, हम सेम मान ले रहे। क्यूमुलेटिव ट्रांसलेशन डिफरेंस वन लाख का था, जिसमें वन लाख आपका हम पूरा रिसेट कर रहे जीरो में, वन लाख माइनस करें तो जीरो आ गया। ईसॉप रिजर्व ट्वेंटी थाउजेंड का था, वन थाउजेंड से हमने बढ़ाया था तो ट्वेंटी ट्वेंटी वन थाउजेंड हो गया हमारा। और ये रिटेन अर्निंग तो मैंने twenty two lakh seventy eight thousand आपको दिखाई दिया गया था। अब टोटल इक्विटी आपका अपने आप ही आ जाएगा, बात खत्म यहाँ पर। फिर इसके अलावा अब फाइनेंशियल लाइबिलिटी में डेफरल लोन की हम बात करें तो वेट डेफरल लोन जो आपका three seven two five five two eight दिखेगा, बाकी गवर्नमेंट ग्रांट आपका दिखेगा क्योंकि अब रेट्रोस्पेक्टिव रीस्टेटमेंट कर रहे हो। ट्रेड पेबल में कुछ नहीं बोला गया, सेम है। शॉर्ट टर्म बोरिंग कुछ नहीं बोला गया, सेम है। प्रोविजन कुछ नहीं बोला गया, सेम है। टोटल लाइबिलिटी आपका आ जाएगा, बस बात खत्म। तो जो जो इफेक्ट होने थे वो इफेक्ट हमने करा हुई है ऑलरेडी। ये देखो पीपीई साढ़े चार लाख से कम होकर इन्वेस्टमेंट प्रॉपर्टी में चला गया, इन्वेस्टमेंट इन एस लिमिटेड को ट्वेंटी लाख से बढ़ाया हमने, ये तो टोटल ही, इसका कोई काम नहीं है, ठीक है। और क्यूमुलेटिव ट्रांसलेशन डिफरेंस वन लाख से गिरा दिया, ईसॉप रिजर्व वन थाउजेंड से बढ़ाया, रिटेन अर्निंग ट्वेंटी लाख नाइनटी नाइन थाउजेंड से बढ़ा दिया, बात खत्म। ये तो टोटल इक्विटी है। फिर डेफरल लोन हमने सिक्सटी लाख की जगह इतना का लोन दिखाया, ग्रांट हमने बाकी का दिखा दिया, और बाकी तो सब सेम ही है। तो जो मैंने ट्रीटमेंट करना था वो सारा ट्रीटमेंट मैंने आपको करवाई दिया ऑलरेडी यहाँ पर, एक एक ट्रीटमेंट। तो वही ट्रीटमेंट का इफेक्ट इस बैलेंस शीट में दिखाना और Ind as के हिसाब से, यानी डिवीजन टू ऑफ शेड्यूल थ्री के हिसाब से बैलेंस शीट बनाना। अब हम क्या करेंगे, बैलेंस शीट बनाएंगे। तो बैलेंस शीट मैंने बना के रखा आप लोगों के लिए, पूरा वैसे नहीं बना, मैंने नामकरण कर रखा हुआ है। ये नामकरण शेड्यूल थ्री डिवीजन टू ऑफ शेड्यूल थ्री के हिसाब से हम जो बनाते हैं वही नामकरण है। मैं फिर भी चाहूंगा एक बार मैं आपको गो थ्रू करवा दूं तब, ताकि आपको दिमाग आसान हो जाए आपका। देखो डिवीजन टू ऑफ शेड्यूल थ्री के हिसाब से जब हम बैलेंस शीट बनाते हैं तो हम क्या करते हैं, हम पहले एसेट्स दिखाते हैं फिर इक्विटी एंड लायबिलिटीज दिखाते हैं, और जो टोटल एसेट्स होगा और एक साइड में इक्विटी एंड लायबिलिटी होगा वो बराबर होना चाहिए। तो एसेट्स के अंदर दो हिस्से होते हैं, एक नॉन करंट एसेट होगा, एक करंट एसेट होगा। एसेट के अंदर कितने हिस्से? दो हिस्से, नॉन करंट और करंट। और इक्विटी एंड लायबिलिटी के अंदर देखा जाए तो तीन हिस्से हैं, एक तो इक्विटी का हो जाएगा और दो हिस्सा होगा, एक नॉन करंट लायबिलिटी, एक करंट लायबिलिटी। यानी एसेट में भी non current assets, current assets, liability में भी non current liability, current liability, और बाकी जो इक्विटी है वो रह गई। तो यहाँ पर वही हुआ। अब नॉन करंट एसेट्स के अंदर हम क्या क्या दिखा देंगे, जैसे पहले पीपीई दिखा दिया, इंटेंजिबल एसेट्स दिखा दिया, इन्वेस्टमेंट प्रॉपर्टी तो इन्वेस्टमेंट प्रॉपर्टी दिखा देंगे, कैपिटल वर्किंग प्रोग्रेस है तो ये सारी चीजें हम दिखा देंगे, गुडविल है तो गुडविल दिखा देंगे। फिर हम एक फाइनेंशियल एसेट का हेड बनाते हैं, इसके अंदर जितने नॉन करंट वाले फाइनेंशियल आइटम है वो सारे आ जाते हैं। जैसे नॉन करंट इन्वेस्टमेंट हुआ, लोन्स हुआ, non current, other financial asset हुआ नॉन करंट का। तो जो क्योंकि नॉन करंट के हेड के अंदर फाइनेंशियल एसेट है तो जितने नॉन करंट वाले फाइनेंशियल आइटम है वो यहाँ पर आ जाएंगे। फिर कोई नॉन फाइनेंशियल आइटम है तो वो अदर नॉन करंट एसेट के अंदर चला जाएगा, जो कि नॉन करंट है पर फाइनेंशियल आइटम नहीं है, तो वो अदर नॉन करंट एसेट्स में चला जाएगा। फिर बाकी करंट एसेट्स का भी वही क्लासिफिकेशन होगा। ध्यान रहे करंट एसेट में सबसे पहले हम इन्वेंट्री दिखाते हैं, ये थोड़ा सा आपको याद करना पड़ेगा, फॉर्मेट अच्छा रहेगा आपके लिए। करंट एसेट में पहले आप इन्वेंट्री दिखाओगे, फिर फाइनेंशियल एसेट का हेड बनाओगे, उसके अंदर जितने करंट फाइनेंशियल आइटम है वो आ जाएंगे, जैसे investment, trade receivables, cash and cash equivalent, other financial asset, ये आ गया। फिर लास्ट में अदर करंट एसेट्स हम अलग से दिखा देंगे, ये फाइनेंशियल आइटम का हिस्सा नहीं है, अलग से दिखा देंगे। तो देखो ना क्या किया मैंने, नॉन करंट में PPE, intangible assets, investment property, capital working progress, ये सारा दिखा दिया। फिर जितने नॉन करंट फाइनेंशियल एसेट है वो दिखा देंगे, फिर बचा हुआ अदर नॉन करंट एसेट दिखा देंगे। करंट एसेट में पहले इन्वेंट्री दिखा देंगे, फिर जितने करंट वाले फाइनेंशियल आइटम है वो दिखा देंगे, फिर अदर करंट एसेट दिखा देंगे। बस इतना ही करना, बात खत्म है ना, अपने आप ही याद हो जाएगा आपका। थोड़ा सा प्रैक्टिस करना, एक दो बार क्वेश्चन प्रैक्टिस कर लेना, अपने आप बैठ जाएगा पूरा। फिर इक्विटी एंड लायबिलिटी में सबसे पहले इक्विटी दिखाएंगे। इक्विटी में दो चीज रहता है यूजुअली, शेयर कैपिटल और अदर इक्विटी। कंसोलिडेशन बनाओगे तो आगे जाके एक इक्विटी के अंदर ही थर्ड लाइन में सेपरेट लाइन आइटम में non current, sorry non controlling interest भी आ जाता है। तो शेयर कैपिटल अदर इक्विटी हमने दिखा दिया। फिर हम नॉन करंट लायबिलिटी दिखाएंगे, करंट लायबिलिटी दिखाएंगे। तो नॉन करंट लायबिलिटी में आप क्या करोगे, पहले जो नॉन करंट फाइनेंशियल आइटम है, फाइनेंशियल लायबिलिटी का हेड बनाना, उसके अंदर जितने नॉन करंट फाइनेंशियल आइटम है दिखा देना। फिर प्रोविजन अलग से दिखाओगे, डेफर्ड टैक्स एसेट या डेफर्ड टैक्स लायबिलिटी नेट पे अलग से दिखता है आपका। करंट लायबिलिटी में भी वही, पहले फाइनेंशियल आइटम सारा दिखा दो, फिर अदर करंट लायबिलिटी दिखा दो और प्रोविजन है प्रोविजन दिखा दो। और यहाँ पर भी एक चीज मैं चाहूँ तो लिख सकता हूँ, यहाँ पर भी हम चाहें तो अदर नॉन करंट लायबिलिटी कोई है वो भी लास्ट में अलग से आ जाएगा, अदर नॉन करंट लायबिलिटी। तो ये, ये फॉर्मेट में आपको करना है। अब यहाँ पर एक और क्वेश्चन जो अभी मैं इलस्ट्रेशन 16 पहले करा रहा हूँ, अगर कुछ कुछ चीजें है ही नहीं वहां पर तो ठीक है, वो आइटम आप नहीं लिखने से भी चलेगा आपका। तो हम इसी फॉर्मेट में बनाएंगे। चलिए अब हम बनाते हैं। यहाँ पर देखो मैंने कहा पीपीई आपका नॉन करंट के अंदर जाएगा, है ना, और इन्वेस्टमेंट प्रॉपर्टी भी नॉन करंट के अंदर जाएगा, मैंने लिख भी लिया ऑलरेडी। देखो पीपीई 1 करोड़ 30 लाख, इन्वेस्टमेंट प्रॉपर्टी 4,50,000 मैंने लिख भी लिया यहाँ पर। फिर अब आगे देखते हैं आगे क्या है। आगे आप देखो इन्वेस्टमेंट इन एस लिमिटेड है, ये आपका फाइनेंशियल एसेट के अंदर आएगा लेकिन ये नॉन करंट के अंदर आएगा, पर मैं दुखी हूं क्योंकि आईसीए ने इसे करंट में डाला है, तो मैं भी आईसीए के हिसाब से करंट में डाल रहा हूं, पर मेरा मानना ये नॉन करंट में आना चाहिए, आपका फाइनेंशियल एसेट के अंदर ही आएगा क्योंकि Ind as 109 के हिसाब से जो सेपरेट फाइनेंशियल स्टेटमेंट में हम दिखा रहे हैं, फेयर वैल्यू में दिखा रहे हैं, इसलिए फाइनेंशियल एसेट के अंदर आएगा 68 लाख। पर मैं मजबूरन इसको करंट एसेट के अंदर देखो फाइनेंशियल एसेट में मैं इन्वेस्टमेंट दिखा रहा हूँ 68 लाख का, ठीक है। पर ध्यान रहे ये मेरे हिसाब से, ये pratik jagati के हिसाब से नॉन करंट होना चाहिए, नॉन करंट के अंदर आना चाहिए था, ठीक है। ये मैंने दिखा दिया इन्वेस्टमेंट्स। अब trade receivables, trade receivables obviously बात है कहाँ जाएगा, फाइनेंशियल एसेट्स के अंदर जाएगा। करंट, करंट वाला करंट के अंदर फाइनेंशियल एसेट्स के अंदर जाएगा ट्रेड रिसीवेबल्स 2 लाख का। तो देखो करंट कहाँ है, पहले बनाई लो, करंट के अंदर ट्रेड रिसीवेबल्स ये रहा 2 लाख का यहाँ पर आ जाएगा। करंट आपको अपने आप ही पता चलेगा, देखने से पता चलेगा कौन सा कहाँ जाना चाहिए। इन्वेंट्री अलग से करंट के अंदर जाता है, advances for purchase of inventory, ये देखो ये फाइनेंशियल एसेट नहीं है, नॉट ए फाइनेंशियल आइटम, ये कोई फाइनेंशियल एसेट नहीं, ये अदर करंट एसेट्स के अंदर आप दिखा दो, इन्वेंट्री करंट होता है तो अदर करंट एसेट्स के अंदर 50 लाख आ जाएगा आपका, ये अदर करंट एसेट्स के अंदर 50 लाख आ जाएगा लास्ट में, ठीक है। ये मैंने दिखा दिया यहाँ पर। तो बस ये थोड़ा सजाने में मेहनत है, इसलिए प्रैक्टिस करना पड़ेगा। इन्वेंट्री 8 लाख का, कैश 49,000 का है, तो इन्वेंट्री तो आपका करंट में 8 लाख का आ ही जाएगा और कैश आपका 49,000 का कैश भी आ गया आपका यहाँ पर। ये सारा चीज़ मैंने दिखा दिया यहाँ पर, देखो सारा खत्म, एसेट्स का सारा काम खत्म। अब आगे नीचे लाइबिलिटीज आ जा रहा है, वेट डेफरल लोन। तो वेट डेफरल लोन में हमने 60 लाख का दो टुकड़ा किया था, है ना, 60 लाख का। इसमें से मैंने आपको बताया था ऑलरेडी, कहाँ गया, इसमें से मैंने आपको बताया था लोन आपका 3725528 फाइनेंशियल लाइबिलिटी में आएगा, नॉन करंट फाइनेंशियल लाइबिलिटी में, नॉन करंट फाइनेंशियल लाइबिलिटी में 3725528 आ जाएगा। बाकी गवर्नमेंट ग्रांट अलग से आएगा 2274472, ठीक है। तो मैंने ये 60 लाख का भी ब्रेकअप दिखा दिया, है ना, ये सारे तो मैंने दिखाई दिए, ये सारे दिखा दिए, ये इसका भी ब्रेकअप दिखा दिया। क्रेडिटर्स 30 लाख का 30 लाख से हम दिखाएंगे, अब क्रेडिटर्स नहीं बोलते, इसे हम ट्रेड पेबल्स बोलते हैं आज तक, आज, आजकल। तो करंट लाइबिलिटी में होता है ट्रेड पेबल्स, 30 लाख मैंने दिखा दिया। तो देखो मैं इनका जो बैलेंस शीट है वही डाटा डाल रहा हूँ। शॉर्ट टर्म बोरिंग जो 8 लाख है ये भी वैसा का वैसा रहेगा, 12 लाख प्रोविजन भी वैसा का वैसा रहेगा। तो शॉर्ट टर्म बोरिंग तो करंट में आएगा 8 लाख और प्रोविजन भी 12 लाख वैसा का वैसा ही हो जाएगा यहाँ पर आपका। तो 8 लाख 12 लाख भी मैंने डाल दिया यहाँ पर। फिर टोटल लाइबिलिटी से इसका काम खत्म। शेयर कैपिटल दिया हुआ 1 करोड़ 30 लाख।
देखो शेयर कैपिटल वन करोड़ थर्टी लाख दिया हुआ है हमें, है ना। अब अदर इक्विटी के अंदर अगर हम बात करें तो ट्रांसलेशन डिफरेंस को हमने बना दिया जीरो। इसॉप रिजर्व ट्वेंटी थाउजेंड था, उसमें वन थाउजेंड बढ़ाया था हमने, इसको हम ट्वेंटी वन थाउजेंड दिखाएंगे। और रिटेन अर्निंग्स पहले कितना था, देखो रिटेन अर्निंग्स हमारा पहले था one seventy nine, one lakh seventy nine thousand था, लेकिन हमने ट्वेंटी लाख से ये वाला बढ़ाया था, ये पहले फोर्टी एट लाख था, इसमें हमने ट्वेंटी लाख बढ़ाया तो ये ट्वेंटी लाख ऐड होगा, माइनस इसॉप रिजर्व हज़ार माइनस हो जाएगा, और प्लस हमारे एक और चीज़ होगा, क्या एक और चीज़ था, हाँ, जो क्यूमुलेटिव ट्रांसलेशन डिफरेंस को हमने जीरो बनाया ना, एक लाख का था, इसमें से एक लाख माइनस करके इसको जीरो बनाया तो ये एक लाख यहाँ पर ऐड हो जाएगा। तो आपका twenty one lakh twenty lakh ninety nine thousand, twenty two lakh seventy eight thousand ये वाला फिगर आपका आ जाएगा यहाँ पर, है ना। तो बाकी देखो, बाकी एज इट इज लिए, यहाँ पर भी मैं लिख लेता हूँ one three four five zero triple zero था, इसमें से फोर लाख फिफ्टी थाउजेंड हमने माइनस किया और इन्वेस्टमेंट प्रॉपर्टी में हमने फोर लाख फिफ्टी थाउजेंड दिखा दिया, है ना, ये हमने किया यहाँ पर। फिर इन्वेंट्रीज आपका एज इट इज़ रखा, ये मैंने दिखा दिया कैसे किया। Trade receivables as it is है, कैश एज इट इज़ रखा, ये भी एज इट इज़ रखा हमने, शेयर कैपिटल भी एज इट इज़ रखा, अदर इक्विटी का तो मैंने सारा हिसाब दे दिया आपको यहाँ पर, एंड बाकी यहाँ पर हो गया। तो सारा चीज़ हमारा हो चुका है और कुछ बचा भी नहीं मेरे ख्याल से। हाँ देखो कुछ बचा नहीं है, आपका सारा आइटम हो गया। ये तो टोटल है, टोटल इक्विटी थोड़े ना आएगा, टोटल इक्विटी एंड लाइबिलिटी नहीं आएगा आपका, ये टोटल लाइबिलिटीज ये सब नहीं आएंगे। तो अब आप देखोगे तो आपका मैच करेगा डेफिनेटली, इक्विटी एंड लाइबिलिटी आप देख लीजिए आपका मैच करेगा। आप चाहो तो मैं आपके लिए कर देता हूँ, one three four five zero triple zero plus seventy six lakh seventy eight lakh one twenty eight lakh forty nine thousand two sixty two triple nine. और इधर अगर हम देखें तो इधर क्या है वन थर्टी लाख और इधर सिक्सटी लाख दोनों मिला के तो वन नाइन्टी लाख हो जाएगा, वन नाइन्टी लाख और one ninety eight lakh two twenty eight lakh two forty lakh हो गया, टू फोर्टी लाख और इधर two sixty two lakh seventy eight thousand eighteen two sixty two lakh ninety nine thousand ऐसे ही आ गया, बिना कैलकुलेटर के कर लिया है तो मैंने।
डन। तो ये पूरा क्वेश्चन मैंने आपको करवा दी, एकदम सिंपल है, टेंशन की कोई बात नहीं। एक बार चलो रिवाइज करवा देता हूँ आपको मैं। करना क्या, देखो आपको परेशानी किस में आएगी पता है, अगर परेशानी आएगी तो फॉर्मेट बनाने में, फॉर्मेट बनाने में परेशानी आएगी, अदरवाइज कोई परेशानी है ही नहीं आपकी यहाँ पर। अगर आपको मैं सच्चाई बताऊं तो यहाँ पर कोई पहले आप बैलेंस शीट को ठीक कर लो, फिर फॉर्मेट बना लेना। आपको पता है क्या करना चाहिए एग्जाम के लिए, पहले बैलेंस शीट जो पुराना दिया उसको ठीक कर लो। इसका आपको ट्रीटमेंट पता है, 130 लाख जाएगा पीपी और 4,50,000 जाएगा इन्वेस्टमेंट प्रॉपर्टी, और ये 48 लाख की जगह आप 68 लाख दिखाओगे और इसका कॉरेस्पॉन्डिंग 20 लाख आप यहाँ पर बढ़ा दोगे, डबल डबल इफेक्ट दिखा के करते जाओ आप यहाँ पर। ये कर लिया, उसके बाद ट्रेड रिसीवेबल्स हूबहू जाएगा, ये भी हूबहू जाएगा, इन्वेंट्री भी वैसा का वैसा ही जाएगा, कैश भी वैसा का, ये तो टोटल एसेट, इसको हटाओ, ठीक है। वेट डेफरल लोन का दो हिस्सा होगा, एक आपका जाएगा, दो हिस्सा है ना इसका, 3725528 जो कि फाइनेंशियल एसेट के अंदर जाएगा, है ना, लोन में, और आपका एक और फिगर है गवर्नमेंट ग्रांट 2274472, ये आपका अदर नॉन करंट एसेट के अंदर जाएगा, other non current liability, sorry financial asset नहीं लाइबिलिटी है, लोन लाइबिलिटी हमारा, गलती से एसेट लिख दिया मैंने। ये फाइनेंशियल लाइबिलिटी जाएगा और ये अदर नॉन करंट लाइबिलिटी में जाएगा। तो इसका दो हिस्सा हमने कर दिया। फिर क्रेडिटर ट्रेड पेबल्स के नाम पे वैसा वैसा जाएगा, शॉर्ट टर्म बोरिंग वैसा का वैसा, प्रोविजन वैसा का वैसा जाएगा, टोटल लाइबिलिटी हटाओ कोई काम नहीं है, शेयर कैपिटल वैसा का वैसा जाएगा, रिजर्व में जैसे ये 1 लाख पूरा का पूरा कट जाएगा, ये जीरो हो जाएगा और 1 लाख आप यहाँ पर ऐड कर दोगे, और 20,000 ये भी कट के 21,000 दिखाया जाएगा, यानी 1000 आपको माइनस करना पड़ेगा। तो इससे अपने आप ही ये वाला फिगर आ जाएगा। ये तो टोटल है, कट गया, ये भी कट गया, टोटल है। तो देखो मैंने ठीक कर ही दिया। अब इसी ठीक किया हुआ फिगर को आपको बस प्रेजेंट करना है फॉर्मेट डिवीजन 2 ऑफ शेड्यूल 3, और वो डिवीजन 2 के हिसाब से थोड़ा सा तो आपको याद रखना पड़ेगा। मैंने आपको बताया था एसेट्स में पहले नॉन करंट फिर करंट। नॉन करंट में पहले क्या करोगे, पीपी दिखाना, अभी याद हो जाएगा, पीपी दिखाना, इंटेंजिबल एसेट्स दिखाना, इन्वेस्टमेंट प्रॉपर्टी दिखाना, कैपिटल वर्क इन प्रोग्रेस दिखाना, गुडविल है तो गुडविल दिखाना, ये सारा चीज दिखा दिया। उसके बाद नॉन करंट एसेट्स में, नॉन करंट एसेट्स में पहले फाइनेंशियल एसेट्स जितने आइटम है वो सारे दिखा देंगे हेड बना के, और फिर नीचे अदर नॉन करंट एसेट्स दिखा देंगे। फिर स्टार्ट होंगे करंट एसेट्स। करंट एसेट्स में पहले इन्वेंट्री दिखाना, फिर फाइनेंशियल एसेट्स के जितने आइटम है वो सारा दिखा देना, फिर उसके बाद में अदर करंट एसेट्स, बस बात खत्म, ये कर दिया हमने। अब आगे इक्विटी एंड लायबिलिटी, इक्विटी में शेयर कैपिटल, अदर इक्विटी, अगर नॉन कंट्रोलिंग इंटरेस्ट हुआ तो नॉन कंट्रोलिंग इंटरेस्ट, फिर नॉन करंट लायबिलिटी का हेड बनाओगे उसमें फाइनेंशियल लायबिलिटी का सारा आइटम दिखा देना, फिर अदर नॉन करंट लायबिलिटी, फिर वैसे करंट लायबिलिटी का हेड बनाओगे उसमें फाइनेंशियल लायबिलिटी का सारा हेड दिखा देना, हेड दिखा के सारा आइटम दिखा देना, फिर बाकी का अदर करंट लायबिलिटी, बस बात खत्म। इतना ही तो करना आपको। प्रोविजन अलग से दिखाना, प्रोविजन दिखा के फिर अदर करंट लायबिलिटी दिखा देना। दोनों जगह में जो प्रोविजन रहेगा लॉन्ग टर्म प्रोविजन या शॉर्ट टर्म प्रोविजन भी आ जाएगा, और फिर लास्ट में अदर करंट लायबिलिटी दिखा देना। तो खत्म किस्सा, इसी फॉर्मेट से बनाना। और ये क्वेश्चन मैंने इतने अच्छे से समझा दिया, अब मुझे नहीं लगता है अब आपको बस जरूरत है इस क्वेश्चन को प्रैक्टिस करने की। वंस ये क्वेश्चन आप प्रैक्टिस कर लोगे, ये क्वेश्चन आपको बिल्कुल भी परेशान नहीं करेगा।
अब इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन में हम प्रोसीड मुझे लगता है हम आराम से कर सकते हैं। मैं आपको बता दूं एग्जाम में आपको क्या करना है। आप चाहो तो एग्जाम में आईसीए का प्रेजेंटेशन रख सकते हो। देखो आईसीए ने क्या किया, पहले प्रीवियस गैप के सारे फिगर डाले, फिर जो एडजस्टमेंट हुआ वो दिखाया और फिर इंडेक्स का फिगर दिखाया। मैंने डायरेक्टली किया, डायरेक्टली में भी फुल मार्क्स मिलना चाहिए। आपको लगता है कि नहीं सर हम आईसीए के हिसाब से जाएंगे तो ठीक है, आपको कुछ नहीं करना, पहले प्रीवियस तीन कॉलम बनाना, पहले प्रीवियस गैप का फिगर डालना, जो एडजस्टमेंट होना है जहां जहां पर वो करना। मैंने एडजस्टमेंट लिखा है यहाँ पर, जहां पर जो है ये देखो मैंने एडजस्टमेंट लिखा है सारा, ठीक है। आप तीन कॉलम बना के भी सॉल्यूशन कर सकते हो, बात एक ही है आपका, आप ऐसे कर सकते हो। और इसके अलावा इन्होंने क्या किया, इन्होंने वर्किंग नोट्स दिखाया, पीपीई के बारे में ज्ञान लिख दिया कि क्या बोला है क्या किया है, इन्वेस्टमेंट इन सब्सिडरी का जो ज्ञान है हमने Ind as 103 क्या कहता है उस हिसाब से फाइनेंशियल इंस्ट्रूमेंट्स का, इसॉप का, क्यूमुलेटिव ट्रांसलेशन डिफरेंस सबका ज्ञान लिखा और इन्होंने रिटेन अर्निंग की वर्किंग भी बताया। देखो 20 लाख इंक्रीज हुआ, 1000 डिक्रीज हुआ, 120 लाख 99,000 का इंक्रीज इन रिटेन अर्निंग हुआ, ये इफेक्ट भी इन्होंने दिखाया। तो आप चाहो तो ये टाइम टेकिंग प्रोसेस है, है ना, इसके बिना भी पूरा बैलेंस शीट बनता है, पर आपको फिर भी अगर आपको लगता है कि आपको ये सारी चीजें करनी चाहिए तो आपका कॉल आप कर सकते हो, बाकी डिपेंड करेगा टाइम कितना बचता है एग्जाम में आपका। तो आप ऐसे वर्किंग चाहो तो एक एक लाइन में भी करके दिखा देना, अगर टाइम बचता है तो सभी के लिए एक वर्किंग थोड़ा थोड़ा दिखा देना, बोल देना कुछ नहीं। पीपी के मामले में प्रीवियस गैप ले रहे हैं तो हमने प्रीवियस गैप के हिसाब से ये फिगर ले लिया, इन्वेस्टमेंट इन सब्सिडरी में फेयर वैल्यू ले रहे हैं इसलिए हमने 68 लाख ले लिया, फाइनेंशियल इंस्ट्रूमेंट लोन के मामले में रेट्रोस्पेक्टिव रीस्टेटमेंट हो रहा है इसलिए लोन इतना पकड़ा और गवर्नमेंट ग्रांट इतना पकड़ा, चाहो तो उसका वर्किंग जो बनाया वो दिखा देना। इसॉप के मामले में बोल देना वेस्टेड में प्रीवियस गैप लिया है क्योंकि Ind as 102 अप्लाई नहीं कर रहे हैं, और आपका जो नॉन वेस्टेड उसमें फेयर वैल्यू लगा के 21,000 टोटल हुआ और 1000 का फर्क रिटेन अर्निंग से एडजस्ट करेंगे। क्यूमुलेटिव ट्रांसलेशन डिफरेंस 1 लाख का था उसको रिसेट करके जीरो बना दिया, कॉरेस्पॉन्डिंग इफेक्ट रिटेन अर्निंग में दिखाएंगे। ऐसे करके हिंदी मतलब प्लेन इंग्लिश में, प्लेन इंग्लिश के अंदर आप एक दो लाइन लिख देना, बात खत्म। इतना तो दिमाग आपके अंदर है, इतने भी गधे नहीं हो आप, CA final के स्टूडेंट हो, इतना तो दिमाग हो गई, तो वो दिमाग लगा के करना ना आराम से हो जाएगा। That is question number 16 done. Illustration 16 मैंने पूरा बता दिया कि कैसे आपको करना है, आराम से कर लोगे। थोड़ा सा खुद पे कॉन्फिडेंस रखो, खुद पे विश्वास रखो। कितने बच्चे खुद पे विश्वास नहीं रखते, टोटली डिपेंडेंट हो जाते टीचर पे, तो उनकी दिक्कत आती है। आप खुद पे भरोसा रखो, आप अच्छा ही लिख के आओगे, अच्छा करके आओगे आप। अब चलिए हम इलस्ट्रेशन 17 में प्रोसीड करते हैं। इलस्ट्रेशन 17 भी बिल्कुल टफ नहीं है, आराम से हो जाएगा। क्वेश्चन थोड़ा बड़ा है बट टफ नहीं है, आराम से हो जाएगा। स्टार्ट करते हैं illustration 17। Soria Limited is in the company is the company having its registered and corporate office at New Delhi. 60% of Soria's Limited shares are held by Government of India. अच्छा जी, 60% कौन हेल्ड करता है? Government of India. And rest By other investors. This is the first time that Soria Limited would be applying Ind AS for the preparation of its financial statements for the current year 2019-20 के लिए, यानी 2019-20 करंट ईयर है, 2018-19 प्रीवियस ईयर हो जाएगा, तो फर्स्ट अप्रैल 2018 को हमें बनाना पड़ेगा ओपनिंग इंडेक्स बैलेंस शीट। आप देखिए थर्टी फर्स्ट मार्च 2018 का दिया, उसका नेक्स्ट डे होता है फर्स्ट अप्रैल 2018, यानी इसकी मदद से इसी थर्टी फर्स्ट मार्च 2018 के बैलेंस शीट, जो ये प्रीवियस गैप का बैलेंस शीट है, इसको हम एडजस्ट करके इंडेक्स बैलेंस शीट बना देंगे, बस बात खत्म। तो देखिए यहाँ पर ये जो प्रीवियस गैप के हिसाब से फॉर्मेट में बनाया गया पूरा का पूरा बैलेंस शीट, एक बार मैं रब कर देता हूँ। ये चीज़ें मैंने कुछ कुछ आपको कंसेप्ट समझा समझाते समय कराया था, मैं फिर से डिस्कस कर लूँगा, कोई टेंशन वाली बात नहीं है। चलो तो यहाँ पर आप देखिए पूरा बैलेंस शीट हमें दिया हुआ है अच्छे से, है ना, पूरा का पूरा बैलेंस शीट दिया हुआ, फिर एडिशनल इन्फॉर्मेशन में बता दिया एंड आगे भी कुछ कुछ डेटा दिया हुआ है। ये मैंने कुछ कुछ पार्ट आप लोग को करवाया भी था कंसेप्ट समझाते समय, तो ये सारा चीज़ हम गो थ्रू कर लेते हैं फटाफट से, पूरा क्वेश्चन मैं आपको समझा देता हूँ अच्छे से, है ना। ट्रीटमेंट समझ जाओगे तो बनाने में बिल्कुल परेशानी नहीं आएगी। देखिए एडिशनल इन्फॉर्मेशन में क्या बोला मैं, सबसे पहले other current liabilities include rupees three lakh nineteen thousand liabilities to be paid in cash such as expense payable, salary payable etcetera and sixty thousand are statutory government dues. तो टोटल मिला के दोनों मिला के कितना हो गया, फोर लाख फिफ्टी थाउजेंड हो गया, जो अदर करंट लाइबिलिटीज में दिख रहा होगा आपको। ये रहा अदर करंट लाइबिलिटीज का फोर लाख फिफ्टी थाउजेंड आपको दिख रहा है, है ना। इसमें इन्होंने क्या बोला मैं, इन्होंने बोला कि थ्री लाख नाइन्टी थाउजेंड तो लाइबिलिटी जो कि आपको कैश में पे करना है। हमने याद होगा फाइनेंशियल इंस्ट्रूमेंट्स में पढ़ा था कि जो ऑब्लिगेशन जो हमारा सेटल्ड होगा कैश में वो आपका फाइनेंशियल लाइबिलिटी होता है, ठीक है। तो ये आपका ऑब्लिगेशन है to be payable in cash in the form of cash, तो ये फाइनेंशियल लाइबिलिटी है। बाकी स्टेट्यूटरी गवर्नमेंट ड्यू हमने पढ़ा था फाइनेंशियल इंस्ट्रूमेंट में, स्टेट्यूटरी गवर्नमेंट ड्यू कभी भी फाइनेंशियल लाइबिलिटी नहीं होता। तो ये आपका सिक्सटी थाउजेंड जो है, यानी थ्री लाख नाइन्टी थाउजेंड तो अदर फाइनेंशियल लाइबिलिटी हो जाएगा, ठीक है, और सिक्सटी थाउजेंड आपका अदर स्टेट्यूटरी गवर्नमेंट ड्यूज है, ये आपका अदर करंट, क्योंकि करंट के अंदर ही तो है ना, ये आपका अदर करंट लाइबिलिटी हो जाएगा सिक्सटी थाउजेंड। यानी ये जो फोर लाख फिफ्टी थाउजेंड है इसके अंदर बाइफर्केशन है, अदर फाइनेंशियल लाइबिलिटी थ्री लाख नाइन्टी थाउजेंड और अदर करंट लाइबिलिटी आपका रहेगा सिक्सटी थाउजेंड का। तो ये मैंने पूरा ट्रीटमेंट आपको बता दिया, ये ब्रेकअप बता दिया शेड्यूल थ्री के हिसाब से, डिवीजन टू ऑफ शेड्यूल थ्री मैं आपको यहाँ पर दिखा भी देता हूँ। करंट लाइबिलिटी ये देखो, करंट लाइबिलिटी में देखिए आप, इन्होंने अदर फाइनेंशियल लाइबिलिटी थ्री लाख नाइन्टी थाउजेंड दिखाया, अदर करंट लाइबिलिटी सिक्सटी थाउजेंड दिखा दिया इन्होंने, बात खत्म। तो ये दोनों मैंने एक बार आपको समझा दिया अच्छे से।
फिर इसके बाद next point, long term loans and advances include rupees forty thousand loan and the remaining amount consist of advance to staff. तो स्टाफ को जो एडवांस दिया गया इसमें हम ये थॉट रखते हैं कि ये लोन ही है, स्टाफ को हमने लोन ही दिया है, जो हमें पैसा in the form of cash ही मिलेंगे। अगर ऐसा होगा तो लोन टू स्टाफ भी हम क्या मान सकते हैं, उसे फाइनेंशियल इंस्ट्रूमेंट मान सकते हैं, फाइनेंशियल एसेट मान सकते हैं। तो यहाँ पर आप देखिए इसको आईसी ने क्या किया, दोनों को इन्होंने फाइनेंशियल इंस्ट्रूमेंट ही माना है। तो लोन जो हमने दिया ये लोन भी फाइनेंशियल एसेट है हमारे लिए, लोन्स एंड एडवांसेस है, मतलब मतलब हमने दिया है ये, ठीक है, और बाकी स्टाफ को एडवांस दिया है। तो फोर्टी थाउजेंड और वन लाख टेन थाउजेंड ये दोनों का दोनों फाइनेंशियल एसेट के अंदर आ जाएगा। तो देखिए वन लाख फिफ्टी थाउजेंड कहाँ दिया हुआ, ये देखिए long term loans and advances दिया हुआ है वन लाख फिफ्टी थाउजेंड, इसमें दोनों का दोनों फाइनेंशियल एसेट के अंदर आएगा, ठीक है। और हम मानते हैं कि लॉन्गर पीरियड के लिए कर दिया तो नॉन करंट एसेट के अंदर आएगा, फाइनेंशियल एसेट के अंदर दिखाएंगे हम। लोन कितने का है, फोर्टी थाउजेंड का लोन है, और आपका एडवांस टू स्टाफ आपका वन लाख टेन थाउजेंड का है ना। बाकी इसमें कुछ चेंज अगर होगा तो बात की बात है, वो बाद में देखेंगे। ये देखिए फाइनेंशियल एसेट के हेड के अंदर ही इन्होंने दिखाया लोन फोर्टी थाउजेंड का, अदर फाइनेंशियल एसेट 1,10,000। ये लोन भी आपका इधर लिखना चाहिए था, इसके जस्ट पैरेलल में लिखना चाहिए था, इन्वेस्टमेंट भी पैरेलल में आता है इन तीनों, ठीक है। तो ये दोनों फाइनेंशियल एसेट इन्होंने माना, डन। तो ये एडवांस टू स्टाफ को इन्होंने क्या माना, अदर फाइनेंशियल एसेट माना है। अदर फाइनेंशियल एसेट के अंदर वन लाख टेन थाउजेंड दिखा दिया गया। चलो तो ये पॉइंट भी हो गया, ये तो बस बाइफर्केशन का था। आगे other non current assets rupees two lakh consist of capital advance to supplier. Capital advance to supplier मतलब सप्लायर को कुछ हम मशीन वगैरह बनाने के लिए दे रहे हैं तो बदले में हमने पैसा एडवांस में दिया है, तो अब सप्लायर हमें पैसे नहीं देगा, वो हमें मशीन वगैरह बना के देगा कैपिटल एडवांस से। देखिए आप, तो कैपिटल देगा और बदले में वो एडवांस लेते रहे तो वो हमारे बिहाफ में मैन्युफैक्चर कर रहा है। तो ये फाइनेंशियल आइटम नहीं है, नॉट ए फाइनेंशियल आइटम, ये फाइनेंशियल एसेट नहीं है। तो ये अदर नॉन करंट के एसेट के अंदर जाएगा टू लाख रुपीज़। किसमें? अदर नॉन करंट एसेट में ही जाएगा टू लाख रुपीज़। तो आप देख लेना अदर नॉन करंट एसेट के अंदर ही इन्होंने दिखा के रखा हुआ, ये देखिए अदर नॉन करंट एसेट्स में टू लाख रुपीज़ दिखा के रखा हुआ इन्होंने। डन। तो ये पॉइंट भी मैंने करवा दिया। फिर next point, other current assets include rupees three lakh fifty thousand current assets receivable in cash and prepaid expenses fifty thousand. मेरी बात सुनो, जो प्रीपेड एक्सपेंसेस है वो कभी भी फाइनेंशियल आइटम नहीं होते, तो फाइनेंशियल इंस्ट्रूमेंट में नहीं आएगा वो। तो वो क्या आएगा, प्रीपेड एक्सपेंस को आप अदर करंट एसेट्स के अंदर ही दिखाओगे फिफ्टी थाउजेंड रुपीज।
जो प्रीपेड एक्सपेंस है वो एकदम लास्ट में जाएगा, फाइनेंशियल आइटम में नहीं जाएगा। लेकिन थ्री लाख फिफ्टी थाउजेंड तो आपको रिसीवेबल होने वाला कैश में, तो ये अदर फाइनेंशियल एसेट के अंदर दिखाओगे आप, पैसे मिलेंगे तो ये फाइनेंशियल आइटम है, तो अदर फाइनेंशियल एसेट्स में थ्री लाख फिफ्टी थाउजेंड, बाकी fifty thousand other current assets में। और ये करंट का ही तो हिस्सा है, करंट का हिस्सा है, तो करंट एसेट के अंदर देखो, करंट एसेट के अंदर आपका एक तो जाएगा अदर फाइनेंशियल एसेट में थ्री लाख फिफ्टी थाउजेंड, और अदर करंट एसेट्स अलग से, फाइनेंशियल एसेट के अंदर नहीं होगा ये, अलग से फिफ्टी थाउजेंड मैं अभी आपको प्रेजेंट कर दूंगा, जब मैं बनाऊंगा तो मैं प्रेजेंट कर दूंगा, जब हम बैलेंस शीट अपने हिसाब से बनाएंगे तो हम प्रेजेंट कर लेंगे। चलो तो ये पॉइंट भी हमने कर लिया। फिर next, short term provision include dividend payable of rupees two lakh. The dividend payable had been as a result of board meeting wherein the declaration of dividend for financial year 2017-18 was made. However, it is subject to approval of shareholder in the annual general meeting. तो देखो एनुअल जनरल मीटिंग में ये अप्रूव हुआ ही नहीं अभी तक, बोर्ड ने अप्रूव किया है तो बोर्ड का अप्रूव किया हुआ थोड़े ना माना चाहिए, नहीं, right to receive dividend share holder का एस्टैब्लिश नहीं हुआ यहाँ पर। ये एएस में दिखाया जाता था प्रपोज डिविडेंड के नाम का लाइबिलिटी, यहाँ पर Ind as में नहीं दिखाया जाएगा। तो अगर आपने दिखा के रखा हुआ है शॉर्ट टर्म प्रोविजन में टू लाख, आप इसे नहीं दिखा सकते, आपको इसे डी रिकॉग्नाइज, यानी शॉर्ट टर्म प्रोविजन ट्वेल्व लाख का है ना, आप टेन लाख का ही दिखाओगे, टू लाख का आप डी रिकॉग्नाइज करोगे, टू लाख का आप क्या करोगे, डी रिकॉग्नाइज करोगे यहाँ पर आप, ठीक है, समझ में आ गया। बाकी अदर करंट एसेट्स का ब्रेकअप भी दिखा देता हूँ, यहाँ पर लिख ही लेता हूँ, ज़्यादा अच्छा रहेगा। फोर लाख का था ना, ये रहा। इस अदर करंट एसेट्स में अदर फाइनेंशियल एसेट में थ्री लाख फिफ्टी थाउजेंड जाएगा और अदर करंट एसेट्स में फिफ्टी थाउजेंड जाएगा। ये कुछ नहीं, जो मैंने पहले से लिख रखा हुआ है वही मैं लिख रहा हूँ वापस से रिपीट करके। और आपका ये जो अदर नॉन करंट एसेट्स, ये आपका वही का वही रहेगा, ये मैंने लिख दिया था ना, ये अदर नॉन करंट एसेट्स ही रहेगा वही का वही, टू लाख रुपीज़। ये दोनों पॉइंट कर दिया हमने। लोन्स एंड एडवांसेस जो था हमारा, ये भी मैं देख लेता हूँ, ये मैंने कर ही दिया, लिख दिया यहाँ पर। चलो ये पॉइंट हो गया। अदर करंट लाइबिलिटी का भी पॉइंट मैंने लिख दिया था, चलो ठीक है। एंड ये शॉर्ट टर्म प्रोविजन भी हटा दिया। तो ये सारे पॉइंट हमने डिस्कस कर लिया, ऊपर ठीक भी कर लिया। अब आगे देखते हैं। Chief Financial Officer of Soria Limited has also presented the following information against corresponding relevant items in the balance sheet. देखिए क्वेश्चन थोड़ा बड़ा है तो इसमें आपको थोड़ा सा हम भी टाइम देंगे, अभी आपको भी थोड़ा सा प्रैक्टिस करना है, अदरवाइज एग्जाम में प्रॉब्लम आएगी। इन्होंने बोला कि एक प्रॉपर्टी प्लांट एंड इक्विपमेंट है जिसके अंदर एक क्लास ऑफ एसेट कंसिस्ट करता है, दैट इज ऑफिस बिल्डिंग, जिसका कैरिंग अमाउंट टेन लाख है, लेकिन आप उसे पंद्रह लाख में फेयर वैल्यू में दिखाना चाहते हो, तो ठीक है, पीपी को फेयर वैल्यू में भी दिखाया जा सकता है, प्रीवियस गैप में भी दिखाया जा सकता है, क्योंकि आप रिवैल्यूएशन मॉडल फॉलो कर रहे हो। और बाकी जो बचा हुआ उसके लिए मान लेंगे प्रीवियस गैप, ये तो मैंने करवाया था कंसेप्ट समझाते समय, तो वही देखो यहाँ पर ट्वेंटी लाख का पीपीई आपका, ये देखिए ट्वेंटी लाख का पीपीई ना आपका ये रहा, जिसको हम क्या बोलेंगे, हम टेन लाख का जो पीपीई है इसको हम फिफ्टीन लाख में दिखाएंगे।
फेयर वैल्यू में, बाकी मान के चलते प्रीवियस गैप में दिखाया जा रहा है। तो ये आपका ट्वेंटी लाख की जगह पीपी कितना का दिखाया जाएगा, ये ट्वेंटी फाइव लाख का दिखाया जाएगा। ट्वेंटी लाख की जगह पीपीएम ट्वेंटी फाइव लाख का दिखाएंगे। चलो, तो जिसके चलते आपका फाइव लाख रिटेन अर्निंग में ऐड होगा, इंक्रीज होगा, फाइव लाख रिटेन अर्निंग में इंक्रीज होगा। और यहां पर भी आपका टू लाख रिटेन अर्निंग में इंक्रीज होगा। क्यों होगा? क्योंकि आप लाइबिलिटी डिविडेंड पेबल को दो लाख से कम कर रहे हो, तो आपका रिटेन अर्निंग में इंक्रीज होगा। बाकी तो हमने सिर्फ एडजस्टमेंट किया है, मतलब क्लासिफिकेशन किया, बाकी मेजरमेंट में कोई चेंज नहीं आया। यानी मेजरमेंट में यहाँ पर चेंज आया, मेजरमेंट में यहाँ पर चेंज आया, बाकी क्लासिफिकेशन में चेंज हुआ था बस। अब आगे the fair value of intangible assets आपका टू लाख फिफ्टी थाउजेंड है, लेकिन मैनेजमेंट रिलेक्टेंट है टू इनकॉर्पोरेट फेयर वैल्यू, यानी मैनेजमेंट फेयर वैल्यू नहीं दिखाना चाहता, तो इंटेंजिबल एसेट्स वही का वही रहेगा आपका जो है, टू लाख का टू लाख ही रहेगा आपका, ठीक है। प्रीवियस गैप लगाना चाह रही, तो वही का वही रहेगा आपका यहाँ पर, इसमें कोई डाउट नहीं है। अब आगे देखो पॉइंट नंबर सी में क्या लिखा हुआ है, Soria limited had acquired eighty percent shares in a company. एक सोरिया लिमिटेड है जो एट्टी परसेंट शेयर्स कंपनी में इसने एक्वायर किया है। Excel private limited few years ago there, अच्छा सोरिया लिमिटेड जो ये कंपनी है इसकी कोई एक सब्सिडरी भी है, क्योंकि सोरिया लिमिटेड का है तुम बैलेंस शीट देख रहे हैं। सोरिया लिमिटेड जो है इसने एक्सेल प्राइवेट लिमिटेड में एट्टी परसेंट शेयर्स एक्वायर किया था कुछ साल पहले, और सोरिया लिमिटेड ने रिकॉग्नाइज किया goodwill as per accounting standard by accounting the excess of consideration paid over the net assets acquired at the date of acquisition. Fair value exercise was not done at the time of acquisition. तो फेयर वैल्यू एक्सरसाइज नहीं किया गया। तो मैंने आपको पढ़ाया था ना बिजनेस कॉम्बिनेशन, तो बिजनेस कॉम्बिनेशन का मामला है, हम मान के चलते कि रीस्टेटमेंट नहीं हुआ यहाँ पर, क्योंकि रीस्टेटमेंट का कोई डेटा भी नहीं दिया हुआ है, हम मान के चलते बिजनेस कॉम्बिनेशन में कोई रीस्टेटमेंट नहीं हुआ है, यानी जो सब्सिडरी का प्रीवियस गैप कैरिंग अमाउंट है, है ना, उनके बैलेंस शीट में वही सारा उठाया हुआ मान लेंगे, तो उसके हिसाब से जो उनका गुडविल है वो भी ऑटोमेटिकली वही होने वाला है। तो यहाँ पर अगर आपका कुछ गुडविल दिया हुआ है क्या बुक्स में ही देखिए वन लाख का गुडविल है, तो ये हम व-, वही का वही रख लेंगे, वन लाख का गुडविल वही का वही रख लेंगे। मतलब अगर हम उनका प्री-, कोई रीस्टेटमेंट करी नहीं बिजनेस कॉम्बिनेशन का, तो उनका जो प्रीवियस गैप कैरिंग अमाउंट है मान के चले सारा का सारा वही ले रहे हैं। एनसीआईपी फिर वही होगा, डेफर्ड टैक्स भी वही होगा, गुडविल भी वही होगा, सारा चीज सेम ही रहेगा, कुछ चेंज ही नहीं आएगा आपके यहाँ पर। तो गुडविल भी वही का वही रहने वाला है। और यहाँ पर आंसर में भी इन्होंने गुडविल के बारे में लिखा है, वही लिखा है। देखिए Ind AS 103 mandatorily requires measuring the asset, assets and liabilities of the acquiree at its fair value as on the date of acquisition. However, a first-time adopter may elect not to apply the provision of Ind AS 103. First time adopter चाहे तो Ind AS 103 नहीं लगाएगा, exemption ले सकता है with retrospective effect that occur prior to the date of transition to Ind AS. Hence, the company can continue, ये लाइन इंपॉर्टेंट है, to carry the goodwill in its books of account as per the previous GAAP. यानी ये रेट्रोस्पेक्टिव रीस्टेटमेंट ना करे तो goodwill previous GAAP carrying amount में ले लेगा। तो जो गुडविल एटी थाउजेंड है वही का वही गुडविल ही हम रख देंगे, हम कोई बदलाव नहीं करेंगे यहाँ पर, है ना। तो वही का वही गुडविल रहेगा सेम प्रीवियस गैप।
डन। तो ये वाला पॉइंट भी मैंने करवा दिया। Next point number D, trade receivables include an amount of rupees 20,000 as provision for doubtful debts measured in accordance with previous GAAP. यानी प्रीवियस गैप के हिसाब से, ओल्ड अकाउंटिंग स्टैंडर्ड्स के हिसाब से आपने 20,000 का प्रोविजन फॉर डाउटफुल डेट्स बनाया। यानी जो आपको पैसे मिलने हैं ना ट्रेड रिसीवेबल्स के, आपको लगता है 20,000 रुपीज आपको नहीं मिलेंगे, डूब सकते, तो उसका प्रोविजन आपने बनाया। Now as per latest estimate, latest देखो अभी का लेटेस्ट एस्टीमेट से using hindsights the provision need to be revise to rupees 25,000। तो जो आपका 20,000 रुपीज प्रोविजन आपने बनाया, अब लेटेस्ट एस्टीमेट के हिसाब से आपको प्रोविजन 25,000 का बनाना चाहिए। तो अब आपका क्वेश्चन आएगा कि सर आपने एस्टीमेट पढ़ा है, एस्टीमेट के हिसाब से हमें चेंज करना चाहिए। मेरी बात सुनो, मैंने आपको क्या पढ़ाया था उससे पहले मैं आपको समझाना चाहता हूँ वर्ड। ये देखो हिंडसाइट्स का मतलब क्या पता है? हिंडसाइट्स का मतलब ये होता है कि कुछ घटना घटित हो गया उसके बाद हमें पता चला, लेटेस्ट अंडरस्टैंडिंग हमें मिला, यानी जिस चीज़ के बेसिस में हमने प्रोविजन बनाया वो प्रोग्रेस कर गया आगे और इन्फॉर्मेशन आ गया, है ना, और उसके बाद हमें लेटेस्ट एस्टीमेट से आइडिया मिला कि 25,000 का प्रोविजन बनना चाहिए। बट आपको मैं रिमाइंड दिला दूँ, मैंने जब आपको एस्टीमेट्स पढ़ाया था तो मैंने आपको बोला था कि जब आप Ind as के हिसाब से अगर आप एस्टीमेट बनाओगे भी तो उसमें जो कंडीशन है ना वो रिफ्लेक्ट करोगे रेलेवेंट डेट का, जिस रेलेवेंट डेट में आपने प्रोविजन बनाया था उस रेलेवेंट डेट का कंसीडर देखोगे। अब आगे जाके मान लो नया आपको इन्फॉर्मेशन मिल गया, उसके बेसिस में आप एस्टीमेट्स को चेंज नहीं कर सकते, क्योंकि यहाँ पर आप देखो ये लेटेस्ट एस्टीमेट है, लेटेस्ट एस्टीमेट है, अब इसको कंसीडर नहीं कर सकते। अगर मान लीजिए, क्योंकि आज हम कहाँ बैठे हैं, आज तो हम फाइनेंशियल ईयर देखा जाए तो हम, मैंने आपको पढ़ाया था हम 2019-20 में बैठे हैं, 2019-20 में हम बैठे हैं, और हम तो बैक डेट का 1 अप्रैल 2018 का हम बना रहे हैं ओपनिंग इंटरेस्ट बैलेंस शीट। तो 2019-20 में हमें कोई डेटा मिला है, उसके बेसिस में 2018 का 1 अप्रैल का हम नहीं काम कर सकते। हमें उस रेलेवेंट डेट का ही कंडीशन को देखते हुए प्रोविजन बनाना चाहिए, एस्टीमेट्स करना चाहिए, वो मैंने आपको सिखाया है। तो ये देखो ये लेटेस्ट एस्टीमेट जो वर्ड है, है ना, ये आपको आइडिया देगा और हिंडसाइट्स भी आपको आइडिया देगा। ये आपको कहना चाहता है कि आपको, अ, नया इन्फॉर्मेशन मिला, नया एस्टीमेट आपका हुआ जिसके चलते 25,000 हो रहा है। हाँ, अगर यहाँ पर ऐसा लिखा हुआ रहता कि रेलेवेंट डेट का कंडीशन के हिसाब से 25,000 होना था, तब बात अलग है। तो यहाँ पर हम क्या करेंगे, हम 20,000 का प्रोविजन को ही कंसीडर करेंगे, 25,000 को हम कंसीडर नहीं कर सकते यहाँ पर। चलिए यहाँ पर नीचे पॉइंट लिखा हुआ भी होगा इसके मैटर में, देखो ट्रेड रिसीवेबल्स का नोट 6 लिखा हुआ है यहाँ पर।
यहाँ पर साफ लिखा हुआ है, the entity shall not reflect new information in its opening Ind AS balance sheet unless estimates needs adjustment for any difference in accounting policy or there is objective evidence that the estimates were in error. तो यहाँ पर एरर वाली कोई बात बोला नहीं, यहाँ पर ये भी नहीं बोला कि कंसिस्टेंट विद Ind AS नहीं है, तो मानेंगे प्रॉपर है आपका वो Ind AS के हिसाब से 20,000 है। अब लेटेस्ट एस्टीमेट का डेटा नहीं ले सकते यहाँ पर, वही चीज यहाँ पर लिखा हुआ है। तो आपको ये ध्यान में रखना, यहाँ पर एग्जाम में कंफ्यूज मत हो जाना, 20,000 ही लेना है, 25,000 गलती से भी मत ले लेना यहाँ पर आप। चलो फिर इसके बाद पॉइंट नंबर ई हम डिस्कस करते हैं। Company had given a loan of rupees 1 lakh to an entity for the term of 10 years 6 year ago. यानी कंपनी ने लोन दिया है एंटिटी को 10 साल के लिए, 6 साल पहले, आज लोन नहीं दिया, 6 साल पहले लोन दिया था। Transaction cost were incurred separately for this loan. The loan carries an interest rate of 7%. The principal amount is to be repaid in equal installment over the period of 10 years at the year end. Interest is also payable at the each year end. The fair value of the loan, देखो लोन का फेयर वैल्यू दिया हुआ है as on the date of transaction is rupees 50,000 as against the carrying amount of loan which at present is 40,000। यानी आज के प्रेजेंट में आपका कैरिंग अमाउंट ऑफ लोन कितना है, 40,000 है, जबकि इसका फेयर वैल्यू ऑफ लोन कितना है, 50,000 का है। अब मेरी बात सुनो, हमने पढ़ा था फाइनेंशियल इंस्ट्रूमेंट, मैंने आपको पढ़ाया था measurement of financial assets and financial liability. वहां पर मैंने आपको ये समझाया था कि अगर आपके लिए प्रैक्टिकली पॉसिबल है, है ना, बैकडेट में बैकडेट का इन्फॉर्मेशन अगर आपके पास है तो आप क्या करो, आप रेट्रोस्पेक्टिव रीस्टेटमेंट करो, है ना। बैकडेट में जाके आप उसका फेयर वैल्यू फाइनेंशियल इंस्ट्रूमेंट निकालो, फिर वहां से एमोटाइज वगैरह करते हुए आज का वैल्यू में पहुंचो। अगर आपके लिए इम्प्रैक्टिकेबल है तो फेयर वैल्यू को आप ले लो, क्या करो, फेयर वैल्यू को आप ले लो यहाँ पर। तो यहाँ पर अब देखिए आगे क्या लिखा हुआ है, हाउएवर Ind as 101 मैंडेट करता है कि आप रिकॉग्नाइज करो इंटरेस्ट इनकम को as per effective interest method after the adjustment of transaction cost. यानी मैंने आपको पूरा पढ़ाया हुआ है कि हम फाइनेंशियल इंस्ट्रूमेंट्स के मामले में वही करते हैं, जैसे हम Ind as 101 लगाते हैं तो वहां पर हम वही तो करते हैं, effective interest rate transaction cost वगैरह जैसे यहाँ पर इनकर हुआ है आपका, है ना, आप क्या करते हो इफेक्टिव इंटरेस्ट रेट वगैरह निकाल के बैक डेट में जाकर रेट्रोस्पेक्टिव रीस्टेटमेंट करते हो। और अगर प्रैक्टिकेबल नहीं है तो आप फेयर वैल्यू भी ले सकते हो। आगे बढ़ते हैं। Management says it is tedious task in the given case to apply effective interest rate changes with retrospective effect and hence is reluctant to apply the same retrospectively in its first time adoption. यानी ये रिलक्टेंट है, यानी ये अडॉप्ट नहीं करना चाहता है रेट्रोस्पेक्टिवली, तो ठीक है भाई फेयर वैल्यू ले लो फिर। अगर ये रिलक्टेंट, अगर ये रेट्रोस्पेक्टिव रीस्टेटमेंट करना नहीं चाहते फेयर वैल्यू ले सकते हैं। तो 40,000 का जो आपका लोन है कैरिंग अमाउंट ऑफ लोन, आप उसे 50,000 फेयर वैल्यू में दिखा दो, बात खत्म, और 10,000 कॉरेस्पॉन्डिंग इफेक्ट रिटेन अर्निंग में दिखा दोगे। तो यहां पर रिटेन अर्निंग जो है आपका ये 10,000 से आपका लोन जैसे कि आपका बढ़ रहा है, कंपनी ने लोन दिया है यहाँ पर फाइनेंशियल एसेट, आप 40,000 की जगह 50,000 दिखाओगे। कहाँ पर है मैं देख लेता हूँ आपके बैलेंस शीट के अंदर, नहीं दिख रहा मुझे।
यस, लोन आपका, अच्छा वो जो लोन का हमने ब्रेकअप रखा था ना, ये रहा इसी के अंदर जो फोर्टी थाउजेंड का लोन का कैरिंग अमाउंट है ना, ये long term loans and advances का जो हमने ब्रेकअप किया था, फोर्टी थाउजेंड लोन आपने दिया है और रिमेनिंग स्टाफ को एडवांस है, तो यही फोर्टी थाउजेंड जो लोन है आप इसको कितने में दिखाओगे, फिफ्टी थाउजेंड में दिखाओगे। फोर्टी थाउजेंड की जगह आप इसे फिफ्टी थाउजेंड में दिखाओगे, ठीक है। लोन्स एंड एडवांसेस के अंदर मिल गया हमें यहाँ पर, और टेन थाउजेंड रिटेन अर्निंग में क्या होगा, ऐड हो जाएगा, क्योंकि एसेट बढ़ा है तो टेन थाउजेंड आपका बढ़ जाएगा यहाँ पर, बात खत्म। तो ये पॉइंट भी हमारा क्लियर हो चुका है। अब नेक्स्ट पॉइंट पे देखते हैं, point number F, in the long term borrowings rupees four lakh fifty thousand of component is use towards the state government. अच्छा, ये गवर्नमेंट से आपको मिला है, यानी गवर्नमेंट लोन है ये। क्या है ये? गवर्नमेंट लोन का भी मैंने कंसेप्ट आपको पढ़ाया था। गवर्नमेंट लोन में दो चीज आप कर सकते हो। अगर आपके लिए इंफॉर्मेशन ऑब्टेनेबल है जब गवर्नमेंट ने आपको लोन दिया था, तो आप रेट्रोस्पेक्टिव रीस्टेटमेंट करते हुए बैक डेट में जाइए और वहां पर आप देखिए कि गवर्नमेंट लोन कितने का, गवर्नमेंट ग्रांट कितने का, आपको सेपरेट करना होता है। कब? अगर गवर्नमेंट ने मान लीजिए आपको लोन दिया बिलो मार्केट रेट पे, क्या ऐसा हुआ है क्या? हाँ देखो फोर परसेंट इंटरेस्ट आपको देना है गवर्नमेंट को, लेकिन मार्केट का रेट है एट परसेंट, यहाँ पर फर्क आ रहा है, है ना। तो गवर्नमेंट ने आपको बिलो मार्केट रेट पे आपको लोन दिया है, तो यहाँ पर आपके पास दो उपाय है। एक तो आप क्या करोगे, बैक डेट में जाओ और वहां से सेग्रीगेट करो लोन कितना अमाउंट का है, गवर्नमेंट ग्रांट कितने का है, और फिर बाद में वापस से ओपनिंग इंडेक्स बैलेंस शीट वाला दिन आप एमोटाइज करते हुए उस दिन का वैल्यू आप पता करो। दूसरा उपाय ये है, आप क्या करो, जो आपका कैरिंग अमाउंट ऑफ लोन है उसी को आप आज लोन मान लो और आगे इफेक्टिव इंटरेस्ट रेट निकालो यहाँ पर, है ना। ये मैंने सिखाया था, दोनों चीज मैंने आपको सिखाया था, आपको याद दिला देता हूं मैं। गवर्नमेंट लोन एकदम स्टार्टिंग में मैंने आपको पढ़ाया था। ये देखिए गवर्नमेंट लोन जब मैंने आपको पढ़ाया था, दो एग्जांपल कराया था। एक तो मैंने कहा था कि जैसे carrying amount of loan one crore है तो वन करोड़ ही आप अपने बैलेंस शीट में दिखाओगे। गवर्नमेंट लोन जो है ना इक्विटी लायबिलिटी वन करोड़ ही दिखाओगे और इफेक्टिव इंटरेस्ट रेट आप कैलकुलेट करोगे और अकॉर्डिंगली आप करोगे। अगर आपको लगता है कि फ्यूचर में भी वन करोड़ देना है तो इफेक्टिव इंटरेस्ट रेट निकालने की आवश्यकता नहीं है, लेकिन अगर आप रेट्रोस्पेक्टिव रीस्टेटमेंट करोगे तो ऐसा सिचुएशन में आप सेग्रीगेशन कर सकते हो, वो भी मैंने पूरा सिखाया था। तो यहाँ पर आप देखिए, यहाँ पर क्वेश्चन क्या बोल रहे हैं, आगे देखते हैं। यहाँ पर the fair market value of the loan stands at rupees four lakh twenty thousand on the relevant date. Fair government loan के मामले में फेयर वैल्यू का कोई काम ही नहीं है। गवर्नमेंट लोन के मामले में दो चीजें कर सकते हैं, रेट्रोस्पेक्टिव रीस्टेटमेंट, उसके लिए प्रॉपर डेटा है नहीं, इन्फॉर्मेशन ऑब्टेनेबल है या नहीं पता भी नहीं हमें, तो हम रेट्रोस्पेक्टिव रीस्टेटमेंट नहीं करेंगे। हम क्या करेंगे, जितना फोर लाख फिफ्टी थाउजेंड का गवर्नमेंट लोन है as it is government loan वही दिखा देंगे कैरिंग अमाउंट, और ई I R निकालना पड़ा तो ई I R निकालेंगे हम, है ना। पर आगे का कोई इन्फॉर्मेशन दिया नहीं और आगे का हमें अकाउंटिंग करना भी नहीं, तो ई I R को इग्नोर करो। आप सीधा फोर लाख फिफ्टी थाउजेंड ही गवर्नमेंट लोन दिखाओगे, लॉन्ग टर्म बोरिंग्स में सीधा वही का वही रहेगा फोर लाख फिफ्टी थाउजेंड। तो अब देखिए जो बोरोइंग्स है पूरा सेम टू सेम फोर लाख फिफ्टी थाउजेंड ही आपका आ चुका है।
है ना। गवर्नमेंट लोन के मामले में भी मैंने सिखाया था अच्छे से, वो ये सारा चीज़ जो मैंने सिखाया वही सारा चीज़ है, कुछ नया चीज़ यहाँ पर नहीं है, इसलिए कंसेप्ट ध्यान में रहेगा तो अपने आप ये सारा चीज़ कर लोगे आप। फिर point number G, under previous GAAP the mutual fund were measured at cost और market value whichever is lower. Mutual fund यानी इन्वेस्टमेंट, ये फाइनेंशियल एसेट ही हो गया हमारा, और पहले ए एस थर्टीन लगता था, ए एस थर्टीन के हिसाब से कॉस्ट और market value whichever is lower में दिखाते थे। Under Ind AS the company is designated this investment at F B T P L. तो Ind as के हिसाब से तो फाइनेंशियल इंस्ट्रूमेंट हमने पढ़ा है, या तो रेट्रोस्पेक्टिव रीस्टेटमेंट करो फाइनेंशियल आइटम में, फाइनेंशियल एसेट्स या फाइनेंशियल लायबिलिटी में, और अगर इम्प्रैक्टिकेबल है तो फेयर वैल्यू ले लो, और फेयर वैल्यू उन्होंने टू लाख थर्टी थाउजेंड दिया हुआ है, तो टू लाख की जगह हम टू लाख थर्टी थाउजेंड ले लेंगे और थर्टी थाउजेंड का इंक्रीमेंट का इफेक्ट रिटेन अर्निंग में दिखा देंगे। तो आप टू लाख नहीं दिखाओगे, जो आपका इन्वेस्टमेंट है ना म्यूचुअल फंड, ये टू लाख नहीं दिखाओगे, आप टू लाख थर्टी थाउजेंड दिखाओगे। आ गया ये इन्वेस्टमेंट्स के अंदर आपका जो भी रहेगा तो वो थर्टी थाउजेंड आप ऐड कर दोगे, ठीक है। तो जो इन्वेस्टमेंट आपका है यहाँ पर कहाँ गया, ये देखो, ये इन्वेस्टमेंट जो अठारह लाख का है ना, इसी के अंदर म्यूचुअल फंड इंक्लूडेड है, इंक्लूड्स म्यूचुअल फंड, ठीक है। और हम क्या करेंगे, एटीन लाख तो हमारा ही टू लाख की जगह टू लाख थर्टी थाउजेंड कर रहे हैं, तो थर्टी थाउजेंड ये इंक्रीमेंट हो जाएगा और इसका कॉरेस्पॉन्डिंग थर्टी थाउजेंड जो इफेक्ट है वो कहाँ चला जाएगा, वो रिटेन अर्निंग में भी चला जाएगा। तो चलिए ये वाला पॉइंट भी हमने म्यूचुअल फंड वाला कर लिया। अब आगे इन्होंने बोला इग्नोर करिए, अब डेफर्ड टैक्स का सेपरेट कैलकुलेशन इग्नोर कीजिए और अब मान के चलिए कि नेट डेफर्ड टैक्स इनकम जो है, नेट डेफर्ड टैक्स इनकम लिखा है यहाँ पर, है ना, इनकम मतलब डीटीए की बात कर रहे हैं, डीटीए जो है पचास हज़ार ले लो, सीधा बात खत्म। तो डीटीए हमें क्या करना है, हमें फिफ्टी थाउजेंड का डीटीए ले लेना है, बस बात खत्म। तो ये हम डीटीए फिफ्टी थाउजेंड का हम ले लेंगे। तो यहाँ पर अब मैं क्या करूँगा, जो सारा एडजस्टमेंट हमने किया है वो सारा वहाँ पर अपने बैलेंस शीट में ठीक कर लेंगे। देखो पीपी वाला तो मैंने यहाँ पर ठीक कर ही लिया था, यस मुझे याद है पीपी वाला मैंने ठीक कर लिया था। उसके बाद आपका इंटेंजिबल एसेट्स भी हमने वही का वही हमें लेना है यहाँ पर, है ना। और फिर बाद में आपका गुडविल जो था वो भी मैंने बोला वही सेम टू सेम रहने वाला है। ट्रेड रिसीवेबल्स में कोई एडजस्टमेंट हम करेंगे नहीं यहाँ पर। फोर्टी थाउजेंड का मैं फिफ्टी थाउजेंड लेना, ये भी इफेक्ट मैंने डाल दिया था यहाँ पर, तो ये भी सारा इफेक्ट आपका आ चुका है। फिर लॉन्ग टर्म बोरिंग्स तो वही का वही लेना, मेरे को चेंज करना नहीं है। और टू लाख थर्टी थाउजेंड का भी इफेक्ट मैंने यहाँ पर डाल ही दिया था, तो ये आपका एटीन लाख की जगह एटीन लाख थर्टी थाउजेंड होगा। तो हमारा बैलेंस शीट तो नया तैयार है, है ना। और रिटेन अर्निंग में भी जो इफेक्ट आएगा वो सीधा हम दिखा देंगे, टू लाख, फाइव लाख, सेवन लाख, है ना, सेवन लाख, उसके बाद इधर टेन थाउजेंड आपका और आ रहा है, सेवन लाख टेन थाउजेंड, और इधर थर्टी थाउजेंड, सेवन लाख फोर्टी थाउजेंड का इफेक्ट आने वाला है। इसके अलावा ये डेफर्ड टैक्स की वजह से भी कोई इफेक्ट आएगा तो आएगा, अदरवाइज सेवन लाख फोर्टी थाउजेंड तो मुझे दिख रहा है रिटेन अर्निंग में इफेक्ट आएगा ही, है ना। और डेफर्ड टैक्स लाइबिलिटी आपका थ्री लाख फिफ्टी थाउजेंड दिख रहा है, डेफर्ड टैक्स एसेट भी है क्या आपका, नहीं है, तो चलो वो भी हम देख लेंगे एंड में क्या होना है। चलिए हम पहले बैलेंस शीट बनाते हैं तब। इलस्ट्रेशन सेवनटीन।
चलिए तो फिर हम पहले क्या करेंगे, जैसे मैंने आपको बताया था कि मैंने आपको फॉर्मेट ऑलरेडी समझा दिया था कि किस तरीके से फॉर्मेट में आपको बनाना है। पहले हम एसेट्स का ही डेटा डालेंगे, नॉन करंट एसेट्स और करंट एसेट्स का। तो यहाँ पर भी हम क्या करेंगे, बैलेंस शीट के अंदर हम पहले एसेट साइड का सारा हिसाब कर लेंगे। तो एसेट साइड के अंदर देखिए property plant and equipment 25 lakh का है, इंटेंजिबल एसेट्स 2 लाख का है और गुडविल 1 लाख का आपको दिखाना है। तो देखिए प्रॉपर्टी प्लांट एंड इक्विपमेंट हम 25 लाख का दिखा देंगे, इंटेंजिबल एसेट्स 1 लाख का हम दिखा देंगे, सॉरी 2 लाख का, इंटेंजिबल एसेट्स 2 लाख का हम ये 2 लाख का दिखा देंगे, गुडविल 1 लाख का हम दिखा देंगे, ठीक है। तो वो एडजस्टमेंट करा हुआ रहेगा ना आपका क्वेश्चन में, तो आपको परेशानी नहीं होगी। फिर देखिए नॉन करंट इन्वेस्टमेंट आपका कितने का है, 5 लाख का आपका नॉन करंट इन्वेस्टमेंट है, और जो म्यूचुअल फंड का एडजस्टमेंट हुआ था वो करंट इन्वेस्टमेंट में हुआ था। तो नॉन करंट इन्वेस्टमेंट का ऐसा और कोई एडजस्टमेंट है नहीं, तो पूरा का पूरा नॉन करंट इन्वेस्टमेंट वही का वही रहेगा। यानी कितने का रहेगा नॉन करंट इन्वेस्टमेंट आपका 5 लाख रहेगा, और ये किसके अंदर जाएगा, फाइनेंशियल एसेट के अंदर जाएगा, फाइनेंशियल एसेट के अंदर जाएगा, क्योंकि नॉन करंट एसेट्स लिखा हुआ ही है। फाइनेंशियल एसेट्स के अंदर हम इन्वेस्टमेंट दिखा देंगे। कितने का दिखाना है हमें इन्वेस्टमेंट, 5 लाख का दिखाना है। और इसमें कोई एडजस्टमेंट था भी नहीं, पर फिर भी मैं तसल्ली के लिए एक बार ऐसे का सोल्यूशन देख लेता हूँ, पर मैं श्योर हूँ, हाँ ये 5 लाख सही है आपका, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। फिर इसके बाद आगे प्रोसीड करते हैं हम, ये सारा कर लिया। अब देखिए long term loans and advances में मैंने ब्रेकअप बताया था, मैंने कहा था कि नॉन करंट एसेट्स के अंदर ही जाएगा long term loans and advances. Financial asset के अंदर लोन हम 40,000 का नहीं 50,000 का दिखाएंगे, 10,000 का इफेक्ट देना था तो 50,000 का हम दिखा देंगे। और अदर फाइनेंशियल एसेट, ये भी लाइबिलिटी नहीं है, गलती से लाइबिलिटी लिख दिया था उस टाइम पे, माफ़ करना, ये अदर फाइनेंशियल एसेट है क्योंकि हमने दिया है एडवांस टू स्टाफ ना। अदर फाइनेंशियल एसेट्स हम 1,10,000 का दिखा देंगे, 50,000 और 1,10,000 दोनों फाइनेंशियल एसेट्स का हिस्सा होगा। ये देखिए यहाँ पर 40,000 की जगह, ये 40,000 की जगह हम कितना दिखा रहे हैं, 50,000 दिखा रहे हैं, 10,000 बढ़ा के दिखा रहे हैं, और बाकी 1,10,000 का अदर फाइनेंशियल एसेट्स हमने दिखा दिया। डन। तो ये 50,000 भी दिखा दिया, 1,10,000 भी दिखा दिया। अब अदर नॉन करंट एसेट्स आपका 2 लाख का है, तो वो अदर नॉन करंट एसेट्स ही रहेगा, क्योंकि इसका डिस्क्रिप्शन दिया हुआ है कि कैपिटल एडवांसेस है, ये फाइनेंशियल एसेट नहीं होते हैं, तो ये अदर नॉन करंट एसेट्स जो 2 लाख का वो वही का वही वैसा का वैसा ही रहेगा। ये मैंने 2 लाख दिखा दिया। देखो एक बार आप बैलेंस शीट बना लोगे फिर आपको ये परेशानी नहीं आएगी बिल्कुल भी। फिर अब बचा क्या, अब आगे हमारा आ जाता है करंट एसेट का हिस्सा। करंट एसेट्स के अंदर देखो इन्वेस्टमेंट जो है वो 18,30,000 है, और ये जाएगा किसमें, फाइनेंशियल एसेट के अंदर। पहले हम इन्वेंट्री दिखाते हैं करंट एसेट्स में, कितना 12,50,000 का इन्वेंट्री है, ये हम पहले दिखाएंगे।
फिर फाइनेंशियल एसेट्स के अंदर हेड के अंदर हम इन्वेस्टमेंट दिखाएंगे। 18 लाख प्लस 30,000 का जो म्यूचुअल फंड का इंक्रीमेंट हुआ था, 18 लाख 30,000। ट्रेड रिसीवेबल्स 9 लाख है, 18 लाख 30,000। ट्रेड रिसीवेबल्स आपका 9 लाख है। कैश एंड कैश इक्विवेलेंट आपका 10 लाख दिया हुआ है। इसके अलावा अदर करंट एसेट्स में भी देखो मैंने पहले ही ब्रेकअप करके लिख दिया था। अदर फाइनेंशियल एसेट्स में 3,50,000 आएगा, बाकी 50,000 आपका जो प्रीपेड एक्सपेंस था, तो ये फाइनेंशियल एसेट नहीं है, ये अदर करंट एसेट्स में जाएगा। 3,50,000 अदर फाइनेंशियल एसेट्स में जाएगा और बाकी 50,000 अदर करंट एसेट्स के अंदर जाएगा। तो देखो मैंने एसेट्स का सारा सल्टा दिया, सब कुछ मैंने एसेट्स का सारा काम खत्म कर दिया। अब हमें करना है इक्विटी एंड लाइबिलिटी। तो शेयर कैपिटल सबसे पहले हम देखते हैं, शेयर कैपिटल की बात सुनो तो यहाँ पर आप देखो शेयर कैपिटल कितना है। अब हमें इधर आ जाएंगे शेयर होल्डर फंड में, शेयर कैपिटल 10 लाख का, 10 लाख का शेयर कैपिटल हमने दिखा दिया। अदर इक्विटी भी हम दिखा देंगे। तो अदर इक्विटी में देखो एक तो 7,40,000 बढ़ेगा, मैंने आपको बताया था। अगर आप बोलोगे तो इंडिविजुअल भी हम लिख सकते हैं। 2 लाख आपका डिविडेंड पेएबल अब आपका हट जा रहा है, है ना। 5 लाख से प्रॉपर्टी प्लांट एंड इक्विपमेंट को बढ़ाया था, तो 2 लाख प्लस 5 लाख हम करेंगे। अदर इक्विटी का बैलेंस कितना है यहाँ पर रिजर्व एंड सरप्लस में देख लो, यहाँ पर ही चाहो तो कर लेंगे हम। एक काम करता हूँ, इसको एक बार नीचे करता हूँ। यहाँ पर रिजर्व एंड सरप्लस में पहले से बैलेंस है 25 लाख का, इसमें हम प्लस क्या क्या करेंगे, 2 लाख आपका डिविडेंड पेएबल जो हम रिमूव करें, डी रिकॉग्नाइज करें, तो उससे आपका रिटेन आपका रिटेन अर्निंग में बढ़ेगा। हम एक साथ अदर इक्विटी में डायरेक्ट दिखा देंगे रिटेन अर्निंग का जो भी फिगर है। प्लस 5 लाख से पीपी बढ़ रहा है हमारा, ये भी 5 लाख रिटेन अर्निंग को बढ़ाएगा। इसके अलावा आप देखिए 10,000 से हमने लोन को, जो लोन्स एंड एडवांसेस था, है ना, वो 40,000 की जगह 50,000 हमने दिखाया था ना, हमने लोन दिया था, तो 10,000 से हमारा और बढ़ जाएगा, एसेट बढ़ रहा है 10,000 से हमारा। इसके अलावा, हाँ, इसके अलावा आपका जो म्यूचुअल फंड है उसमें 30,000 से बढ़ रहे हैं। और इसके अलावा एक और चीज़ आपका, एक और चीज़ मैं आपको बता रहा हूँ क्या हुआ था। देखिए क्वेश्चन है नीचे लास्ट में लिखा हुआ था ना मैं कि आपका डेफर टैक्स एडजस्टमेंट करने की वजह से नेट डेफर टैक्स में इनकम हुआ 50,000 का on account of Ind AS transition adjustment. तो जो भी Ind as का ट्रांजिशन एडजस्टमेंट किया जिससे आपका 50,000 का बढ़त हुआ, इनकम हुआ, तो जिसे मैंने कहा इनकम मतलब आप डीटीए बनाओगे। अब हम देख लेते हैं बैलेंस शीट में डीटीए या डीटीएल है पहले से। देखो बैलेंस शीट में पहले से डीटीएल है, ये मैं हटा रहा हूँ, ये देखो बैलेंस शीट में पहले से डीटीएल है 3,50,000 का।
ठीक है। अब देखो डीटीए पचास हजार का क्रिएट होना चाहिए on account of Ind as transition adjustment के चलते डीटीए पचास हजार का क्रिएट होना चाहिए। तो डीटीएल में हम मैंने हम तो नेट दिखाते हैं, डीटीए डीटीएल अलग अलग दिखाते नहीं है, तो डीटीएल में डीटीए को माइनस करना होगा, तो फिफ्टी थाउजेंड यहाँ पर माइनस करेंगे क्योंकि हमारा कमाई हुआ है, फायदा हुआ है, तो लाइबिलिटी थ्री लाख फिफ्टी थाउजेंड की जगह कितना दिखेगा, थ्री लाख दिखेगा, है ना। और पचास हज़ार का फायदा हुआ तो पचास हज़ार का फायदा रिटर्न अर्निंग में जाए क्योंकि लाइबिलिटी पचास हज़ार से गिरा नेट पे और पचास हज़ार का फायदा हो गया। तो अब हम दिखा सकते हैं कितना, seven lakh ninety thousand twenty five lakh, यानी ट्वेंटी फाइव और सेवन लाख नाइन्टी थाउजेंड कितना आएगा, thirty two lakh ninety thousand आएगा। और मैं देख लेता हूँ अदर इक्विटी thirty two lakh ninety thousand ही होना चाहिए, पर फिर भी मैं एक बार चेक कर लेता हूँ। परफेक्ट, ये देखो सेवन लाख नाइन्टी थाउजेंड आएगा, मैंने कहा था ना, वही हुआ यहाँ पर। तो ट्वेंटी फाइव लाख हमारा पहले से था और इंक्रीमेंट सेवन लाख नाइन्टी थाउजेंड हुआ, जो कि मैंने दिखा भी दिया कैसे हुआ, और जिसके चलते ये thirty two lakh ninety thousand हो जाएगा हमारा ये। फिर आपका आगे हम देखते हैं, ये सारा करने के बाद क्वेश्चन में आ जाओ, आगे हम देखते हैं। तो देखिए मैंने आपको अभी तक यहाँ पर एसेट्स तो मैंने सल्टा दिया, शेयर कैपिटल सल्टा दिया हमने, अदर इक्विटी पे सल्टा दिया। अब देखिए लॉन्ग टर्म बोरोइंग जो है, ये बोरोइंग फाइनेंशियल एसेट के अंदर ही तो जाएगा, फोर लाख फिफ्टी थाउजेंड का वैसा का वैसा ही है। प्रोविजन थ्री लाख फिफ्टी थाउजेंड का, ये भी लॉन्ग वाला ही है, फोर लाख फिफ्टी थाउजेंड। देखिए बोरोइंग्स फाइनेंशियल लाइबिलिटी के अंदर चला जाएगा फोर लाख फिफ्टी थाउजेंड, और प्रोविजन हम अलग से दिखाते थ्री लाख फिफ्टी थाउजेंड, ये फाइनेंशियल लाइबिलिटी का हिस्सा नहीं है। डेफर टैक्स लाइबिलिटी देखो थ्री लाख फिफ्टी थाउजेंड था, इसमें से पचास हज़ार माइनस कर दिया हमारा ट्रांजिशन एडजस्टमेंट से जो इनकम हुआ था, तो ये थ्री लाख का आ जाएगा। और बाकी का अदर नॉन करंट लाइबिलिटी भी कुछ है क्या, देखो ये आ गया हमारा फोर फिफ्टी, थ्री फिफ्टी आ गया, ये भी आ गया। अदर नॉन करंट लाइबिलिटी कुछ है नहीं तो उसको हटाओ। अब सीधा हम करंट लाइबिलिटी में देखते हैं। करंट लाइबिलिटी में आपका क्या है, ट्रेड पेबल्स ट्वेंटी टू लाख का है। ट्रेड पेबल्स कितने का है, ट्वेंटी टू लाख का है ट्रेड पेबल्स, ठीक है, ये मैंने डाल दिया ट्रेड पेबल्स, आ गया ये रहा। और अदर करंट लाइबिलिटी में देखो मैंने ब्रेकअप दिखाया, अदर फाइनेंशियल लाइबिलिटी थ्री लाख ninety thousand होगा, अदर करंट लाइबिलिटी सिक्सटी थाउजेंड होगा। अदर फाइनेंशियल एसेट गलती से लिख दिया था, ये अदर लाइबिलिटी का हिस्सा है, तो अदर फाइनेंशियल लाइबिलिटी थ्री लाख ninety thousand होगा। और अदर करंट लाइबिलिटी कितना है, ये मैंने पहले से लिख रखा था क्योंकि हमने पहले एडजस्टमेंट कर लिया था, सिक्सटी थाउजेंड यहाँ पर होगा। और प्रोविजन जो आपका था पहले का बना हुआ, कितना था प्रोविजन पहले का बना हुआ, ये ट्वेल्व लाख का प्रोविजन बना हुआ था शॉर्ट टर्म प्रोविजन, बट इस ट्वेल्व लाख में से टू लाख हम माइनस कर देंगे जो डिविडेंड पेएबल को हमने डी रिकॉग्नाइज किया था, तो ये हमारा अब टेन लाख का दिखेगा। बस बात खत्म। तो आप आराम से जब आप, आप ट्रीटमेंट का एडजस्टमेंट कर दोगे अपने क्वेश्चन में, फिर आप जब बनाओगे तो आराम से बनेगा ये, इसमें कोई घबराने वाली बात नहीं। बस हाँ, आपको थोड़ा सा फॉर्मेटिंग में आपको दिमाग लगाना पड़ेगा, फॉर्मेटिंग आपका प्रॉपर होना चाहिए, उसके लिए आपको थोड़ी सी प्रैक्टिस करनी पड़ेगी। और अगर बाई चांस गलती से फॉर्मेटिंग में कुछ उन्नीस बीस हो जाए तो इतना फर्क नहीं होगा, ऐसा नहीं कि पूरा नंबर काट देंगे, दो चार दो तीन नंबर काटेंगे, बाकी दस बारह नंबर मिलेगा आपको।
तो आप उतना भी स्ट्रेस मत लेना, अगर आपको फॉर्मेटिंग में आगे पीछे हो रहा है कोई बात नहीं, बाकी जितना हो पा रहा है आप प्रॉपर तरीके से कर देना। तो यहाँ पर आई थिंक अब मुझे कुछ ऐड करने की जरूरत नहीं, पर फिर भी मैं कर देता हूँ। Twenty five to twenty seven, twenty eight lakh, thirty three lakh, thirty five lakh, thirty six lakh sixty thousand, है ना, thirty, forty eight lakh, forty nine lakh ten thousand हो गया, fifty nine sixty seven lakh forty thousand हो गया, sixty seven forty, seventy six forty, eighty six forty हो गया, eighty six ninety, eighty nine ninety, ninety lakh forty thousand हो रहा है। देख लेते हैं एक बार, यही होना चाहिए यहाँ पर भी आंसर में भी। ये देखो नाइन्टी लाख फोर्टी थाउजेंड हो रहा है हमारा, और उधर भी ऑब्वियस सी बात है वही होगा, फिर भी कर लेते हैं। Thirty two forty two lakh ninety thousand और forty six forty seven lakh forty thousand, forty seven ninety, fifty lakh ninety thousand, fifty three lakh ninety thousand, sixty seventy five lakh ninety thousand, eighty five lakh ninety thousand, eighty six fifty, eighty nine fifty, है ना, और नाइन्टी फोर्टी हो रहा है, नाइन्टी फोर्टी परफेक्ट। चलो मैच हो गया हमारा। कैलकुलेटर में ज़्यादा समय लगता, ऑरली कर लिया तो टाइम नहीं लगा। तो देखो इस तरीके से हमारा पूरा बैलेंस शीट यहाँ पर बन गया है। तो आपको करना क्या, देखो आपको एक तो फॉर्मेट दिमाग में रखना है, और दूसरी चीज जो मैंने क्या किया यहाँ पर, जो जो रेस्पेक्टिव एडजस्टमेंट है वो मैंने यहाँ पर करते गया, मैं जहाँ जहाँ पर जो एडजस्टमेंट करना है तो उस क्वेश्चन की मदद से फिर मैंने उतार दिया। आपको भी इस तरीके से करना, आपको बिल्कुल भी परेशानी नहीं आएगी। आप बोलोगे तो दो मिनट लूंगा, क्वेश्चन बड़ा है, हैवी है, रिवाइज करा देता हूँ। देखो यहाँ पर थ्री लाख नाइन्टी थाउजेंड का करंट लाइबिलिटी कैश में देना है, तो मैंने कहा ये फाइनेंशियल लाइबिलिटी का हिस्सा होगा, बाकी sixty thousand other current liability का हिस्सा होगा। फिर long term loans and advances है, मतलब नॉन करंट का पार्ट है क्योंकि लॉन्ग टर्म है, तो इसमें फोर्टी थाउजेंड का लोन है, ये फाइनेंशियल एसेट में जाएगा क्योंकि आपने एडवांसेस दिए है, तो ये फाइनेंशियल एसेट के अंदर जाएगा फोर्टी थाउजेंड, और बाकी one lakh ten thousand other financial asset के अंदर चला जाएगा, दोनों फाइनेंशियल एसेट के हिस्सा है ये। अब फोर्टी थाउजेंड को फिफ्टी थाउजेंड दिखाओगे क्योंकि फेयर वैल्यू अप्रोच आप लगा रहे हो, जो कि नीचे आगे लिखा हुआ है। फिर other non current assets two lakh का ये वही का वही रहेगा। अदर करंट एसेट्स के अंदर थ्री लाख फिफ्टी थाउजेंड का current asset receivable in cash है, तो ये आपका फाइनेंशियल एसेट होगा। और प्रीपेड एक्सपेंस फिफ्टी थाउजेंड का जो ये आपका अदर करंट एसेट्स होगा, फाइनेंशियल एसेट नहीं होगा, है ना। और ये अदर फाइनेंशियल एसेट्स में हमने ब्रेकअप दिखाया। टू लाख प्रोविजन हमें डी रिकॉग्नाइज करना है, मैंने डी रिकॉग्नाइज कर दिया, ट्वेल्व लाख से टेन लाख बना दिया। Property plant and equipment ten lakh का फिफ्टीन लाख है, टोटल ट्वेंटी लाख है तो ट्वेंटी फाइव लाख हो गया। इंटेंजिबल एसेट्स को कैरिंग अमाउंट में दिखाना चाहते हैं तो दिखाओ, कोई प्रॉब्लम नहीं है। अब जबकि रीस्टेटमेंट नहीं हो रहा बिजनेस कॉम्बिनेशन का, तो गुडविल आप प्रीवियस गैप में दिखा दोगे। ट्रेड रिसीवेबल्स में लेटेस्ट एस्टिमेट को कंसीडर नहीं किया जाएगा, तो ट्वेंटी थाउजेंड का ट्वेंटी थाउजेंड ही प्रोविजन रहेगा। फिर यहाँ पर जैसे मैंने कहा था ना फोर्टी थाउजेंड को फिफ्टी थाउजेंड दिखाना है, है ना, जो आपका long term loans and advances में जो आपने लोन दिया था फोर्टी थाउजेंड, आप उसे फेयर वैल्यू में फोर्टी की जगह फिफ्टी थाउजेंड दिखा रहे हो, चलेगा। गवर्नमेंट लोन में हम रेट्रोस्पेक्टिव रीस्टेटमेंट नहीं करेंगे, तो जो आपका प्रीवियस गैप कैरिंग अमाउंट है वही दिखा के इफेक्टिव इंटरेस्ट निकालते हैं, तो वही का वही हमने दिखा दिया यहाँ पर। म्यूचुअल फंड जो टू लाख का था टू लाख थर्टी थाउजेंड हो गया, तो थर्टी थाउजेंड का इंक्रीमेंट हुआ और हमने टू लाख थर्टी थाउजेंड में दिखा दिया क्योंकि हम फेयर वैल्यू अप्रोच लगा रहे।
फिर डेफर्ड टैक्स इनकम हुआ फिफ्टी थाउजेंड का, तो डेफर्ड टैक्स एसेट फिफ्टी थाउजेंड का क्रिएट हुआ। डीटीएल थ्री फिफ्टी का था तो फिफ्टी थाउजेंड माइनस करके थ्री लाख का हमने डीटीएल बना दिया नेट करके। हमें पता भी चल गया यहाँ थर्टी थाउजेंड का फायदा, टेन थाउजेंड, फोर्टी थाउजेंड का फायदा इधर हो गया। इसके अलावा फाइव लाख और इधर टू लाख, सेवन लाख फोर्टी थाउजेंड का फायदा इधर हो गया। और भी कुछ था क्या, रुक जाओ, सेवन लाख इधर फायदा, सेवन लाख थर्टी थाउजेंड और टेन सेवन लाख फोर्टी थाउजेंड इधर फायदा, और ये फिफ्टी थाउजेंड मिला के सेवन लाख नाइन्टी थाउजेंड का फायदा है, जो कि हमने रिटेन अर्निंग में अदर इक्विटी में हमने ऐड कर दिया, बस बात खत्म। तो वही इन्होंने क्या किया, पहले प्रीवियस गैप का वैल्यू लिखा है, ट्रांजिशनल एडजस्टमेंट करके फिर बैलेंस शीट का डेटा दिखा। आप भी चाहो तो इस तरीके से प्रेजेंट कर सकते हो, मैंने ऐसे प्रेजेंट नहीं किया, आप चाहो तो ऐसे कर सकते हो। और बाकी वर्किंग नोट आप चाहो तो दिखा देना रिटेन अर्निंग का बैलेंस का। पहले से बैलेंस ट्वेंटी फाइव लाख का था, जो जो एडजस्टमेंट हुआ उसका वर्किंग, ये वाला वर्किंग आप दिखाई देना एग्जाम में पॉसिबल होगा आपके लिए। तो इतना ट्रांजिशनल एडजस्टमेंट नहीं लिखना, लोन नॉर्मल एक एक वर्ड लिखने से भी चलेगा, म्यूचुअल फंड, डीटीएल, प्रोविजन का जो चेंज हुआ डिविडेंड वाला, ऐसे करके अब ये वाला एटलीस्ट जरूर से आप दिखा दीजिएगा। और बाकी एक एक बात मैं आपको बता देना चाहता हूँ, यहाँ पर क्वेश्चन देखो क्या पूछ रहे हैं। फर्स्ट पार्ट में तो इन्होंने बैलेंस शीट पूछा, सेकंड पार्ट में इन्होंने क्या पूछा, नेसेसरी एक्सप्लेनेशन भी दो। तो जब क्वेश्चन मांग रहा है, हालांकि नहीं मांगना ज़्यादा अच्छा था, पर फिर भी क्वेश्चन अगर मांग रहा है तो नेसेसरी एक्सप्लेनेशन आपको देना पड़ेगा। आप एक एक लाइन में दे दीजिएगा। जैसे वही मैंने कहा था ना पिछले वाले क्वेश्चन में, पीपीई के बारे में थोड़ा सा ज्ञान लिख देना कि ये लोग एक क्लास में फेयर वैल्यू लगा रहे, एक क्लास में प्रीवियस गैप ले रहे, तो वो ज्ञान लिख दिया। गुडविल में भी हम लिख देंगे कि कंपनी यहाँ पर प्रीवियस गैप ले सकती है क्योंकि ind as 103 का रीस्टेटमेंट नहीं किया जा रहा है। फिर इंटेंजिबल एसेट्स में भी हम लिख देंगे कि क्या क्या इन्होंने लिखा है कि क्या क्या अप्रोच लगाया जा सकता है, पर वो रिलेक्टेंट है और वो प्रीवियस गैप ही ले रहा है। और लोन के मामले में भी आप ये लिख दोगे, मतलब अपना सारा का ज्ञान आपको लिख देना जितना आपके लिए पॉसिबल हो उतना एग्जाम में थोड़ा थोड़ा एक एक लाइन में ज्ञान लिख देना। डिविडेंड के मामले में भी ज्ञान लिख देना, आपको पता है डिविडेंड आपका प्रपोज डिविडेंड है इसलिए हम इसे राइट ऑफ कर रहे हैं। तो ये थोड़ा सा नोट्स लिख के आ जाना तो आपको नंबर मिल जाएंगे फिर थोड़ा सा, है ना। एक एक लाइन में लिख दोगे तो चलेगा, इतना बड़ा बड़ा लिखने की कोई आवश्यकता नहीं जितना बड़ा बड़ा दिया हुआ है एक एक लाइन में। पर मेनली जरूरी है आपका बैलेंस शीट अच्छे से मैच होना चाहिए, तो उसके लिए आप प्रैक्टिस कीजिएगा। मैंने अपना बेस्ट कोशिश किया कि मैं आपको क्वेश्चन अच्छे से ईजी बना दूं, बाकी आपको थोड़ा सा प्रैक्टिस करना है। चलो तो ये क्वेश्चन भी हमारा डन हुआ। अब इतना कुछ हैवी नहीं बचा। अब यहाँ पर हमें करना है दो क्वेश्चन, मुझे मेनली क्वेश्चन नंबर फाइव मुझे कराना है और क्वेश्चन नंबर सिक्स मुझे कराना है। पहले छोटा क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर सिक्स, ये पहले करवा देता हूँ आपको मैं, उसके बाद फिर क्वेश्चन नंबर फाइव करा दूंगा। दोनों छोटा है, ज़्यादा बड़ा दोनों नहीं है। स्टार्ट करते हैं question number six. Mathur India Private Limited has to present its first financials under Ind AS for the year ended thirty first March two thousand three. और ट्रांजिशन डेट हमें बता दिया फर्स्ट अप्रैल टू थाउजेंड वन का है ट्रांजिशन डेट हमारा, क्योंकि year ended thirty first March two thousand three का first annual Ind AS financial statement होगा, यानी टू थाउजेंड टू थ्री आपका करंट ईयर हो गया, टू थाउजेंड वन टू आपका प्रीवियस ईयर हो गया, तो फर्स्ट अप्रैल टू थाउजेंड वन आपका ट्रांजिशन डेट टू Ind AS हो जाएगा, जिस दिन ओपनिंग Ind as balance sheet बनेगा। अब क्वेश्चन ने बता दिया following adjustments were made upon transition to Ind AS, क्या क्या एडजस्टमेंट होगा।
कंपनी ने ऑप्ट किया है कि वो फेयर वैल्यू करेगा लैंड पे on the date of transition. तो लैंड हम मान लेते हैं बिजनेस यूज के लिए और वो फेयर वैल्यू लगाना चाहते हैं, क्योंकि अगर लैंड आपका इन्वेस्टमेंट प्रॉपर्टी होगा तो फेयर वैल्यू नहीं लगा सकते। अब क्वेश्चन ने बोला है कि कंपनी ऑप्ट कर रहा है फेयर वैल्यू, तो मतलब ठीक है फेयर वैल्यू ऑप्ट कर रहा है, और ये लैंड हम मान के चलते बिजनेस पर्पस के लिए है ना, प्रॉपर्टी प्लांट एंड इक्विपमेंट है, और बता दिया fair value of the land कितना है, 10 करोड़ का है, जबकि एग्जिस्टिंग गैप के हिसाब से इसका 4.5 करोड़ का वैल्यू है। तो अभी हम 4.5 करोड़ का आपका एग्जिस्टिंग गैप में दिख रहा है, हम 10 करोड़ में दिखाना चाहते हैं, तो हम बढ़ाएंगे कितना से, तो इंक्रीज इन पीपीई कितना होगा, 5.5 करोड़ से इंक्रीज इन पीपीई होगा with a corresponding adjustment to retain earning. यानी इसका एंट्री क्या होगा, पीपीई टू रिटेन अर्निंग होगा। रिटेन अर्निंग भी हमारा कितने से बढ़ जाएगा, 5.5 करोड़ से हमारा रिटेन अर्निंग बढ़ जाएगा, और हम पीपीई को दिखाएंगे कितना में, 10 करोड़ में दिखा देंगे। चलिए नेक्स्ट वाला point, company has recognised a provision for proposed dividend. Propose dividend का प्रोविजन बनाया है 60 लाख का, और रिलेटेड डिविडेंड डिस्ट्रीब्यूशन टैक्स भी बनाया 18 लाख का, यानी 78 लाख का इन्होंने लाइबिलिटी खड़ा किया, डिविडेंड 60 लाख का और 18 लाख का डिविडेंड डिस्ट्रीब्यूशन टैक्स। लेकिन आपको पता है ये आपका प्रपोज डिविडेंड जो है ये Ind as के हिसाब से अलाउड नहीं है, क्योंकि ये डिक्लेयर नहीं हुआ अभी तक एजीएम में, और इन्होंने लिखा भी है it was written back as an opening balance sheet. तो यहाँ पर इसे हम रिटर्न बैक करना पड़ेगा हमें, तो हम क्या करेंगे, हम यहाँ पर जो प्रपोज डिविडेंड और डिविडेंड डिस्ट्रीब्यूशन टैक्स हमने क्रिएट किया इसको हम रिवर्स करेंगे, और इसके चलते आपका रिटेन अर्निंग जो है वो क्या होगा, 0.78 करोड़ से आपका बढ़ जाएगा। कैसे, 0.6 करोड़ आपका ये प्रपोज डिविडेंड हो गया, 0.18 करोड़ आपका डिविडेंड डिस्ट्रीब्यूशन टैक्स हो गया, दोनों मिला के 0.78 करोड़ होता है, 78 लाख यानी 0.78 करोड़ हो गया आपका। तो आपका क्या होगा, डिविडेंड जो आपने लाइबिलिटी खड़ा किया वो आप डेबिट कर दोगे, डिविडेंड डिस्ट्रीब्यूशन टैक्स का लाइबिलिटी खड़ा किया वो भी आप डेबिट कर दोगे, और रिटेन अर्निंग को आप क्रेडिट कर दोगे 0.78 करोड़ से। आगे, the company fair values its investment in equity shares. तो आपका इक्विटी शेयर्स में इन्वेस्टमेंट है मतलब ये फाइनेंशियल एसेट है। फाइनेंशियल एसेट्स में दो चीजें हो सकती है, या तो आप रेट्रोस्पेक्टिव रीस्टेटमेंट करो और या फिर आप फेयर वैल्यू दिखा सकते हो। तो फेयर वैल्यू यहाँ पर ये दिखाना चाहता है, और फेयर वैल्यू दिखाने के चलते इंक्रीज हो रहा है आपका 75 लाख से। फेयर वैल्यूएशन करने के चलते आपका वैल्यू कितना से इंक्रीज हो रहा है, 75 लाख से, तो आपका रिटेन अर्निंग भी 75 लाख से बढ़ जाएगा, यानी 0.75 करोड़ से रिटेन अर्निंग बढ़ जाएगा आपका। तो हमने देखा कि रिटेन अर्निंग कितना कितना से बढ़ रहा है, ये तीन हमने देखा अभी तक। आगे कंपनी का इक्विटी शेयर कैपिटल 80 करोड़ का है, रिडीमेबल प्रेफरेंस शेयर्स कैपिटल 25 करोड़ का है।
ये दो चीज़ें यहाँ पर। तो आप देखो पहले के ज़माने में redeemable preference shares, old AS की अगर मैं बात करूँ तो वहाँ पर रिडीमेबल प्रेफरेंस शेयर्स को इक्विटी माना जाता था, पर आज की डेट में Ind as में अगर प्रेफरेंस शेयर्स रिडीमेबल है, वो रिडीम होंगे, मतलब उसका फीचर्स तो लाइबिलिटी वाला हुआ। तो आज के ज़माने में Ind as के हिसाब से ये फाइनेंशियल लाइबिलिटी है, लेकिन पहले एएस प्रीवियस गैप के हिसाब से इसे इक्विटी माना जाता था, है ना। प्रेफरेंस शेयर्स मतलब इक्विटी कहते थे हम, पर अब ऐसा नहीं है, अब हमें उसका फीचर देखना होता है। आगे, the reserve and surplus on first April 2001 before transition to Ind AS. Ind AS में ट्रांजिशन करने से पहले आपका रिजर्व एंड सरप्लस 95 करोड़ का था, जो कि रिप्रेजेंट करता है 40 करोड़ का जनरल रिजर्व, 5 करोड़ का कैपिटल रिजर्व और बैलेंस आपका रिटेन अर्निंग है। तो बैलेंस कितना होगा, टोटल 95 करोड़ का रिजर्व एंड सरप्लस है, उसमें से 40 करोड़ जनरल रिजर्व है, 5 करोड़ कैपिटल रिजर्व है, तो बचा हुआ 50 करोड़ रिटेन अर्निंग होगा। बचा हुआ 50 करोड़ आपका क्या होगा, रिटेन अर्निंग होगा। अब देखो आगे क्या लिखा हुआ है, the company identified that the preference shares were in the nature of financial liability. तो मैंने पहले ही बता दिया था ये फाइनेंशियल लायबिलिटी होगा। अब ये हमसे क्या पूछना चाह रहे हैं, what is the balance of total equity. ये लाइन काट देने, गलती से आ गया, एज पर एएस जो यहाँ पर लिखा हुआ है ना, ये गलती से आ गया था हमारे क्वेश्चन बैंक में, ये लाइन काट दीजिएगा आप, एज पर एएस जो लिखा हुआ है, ठीक है। What is the balance of total equity, यानी टोटल इक्विटी मतलब इक्विटी एंड अदर इक्विटी, यानी शेयर कैपिटल और अदर इक्विटी मिला के, as on first April 2001 after transition to Ind AS. Ind AS में ट्रांजिशन करने के बाद आपका टोटल इक्विटी का बैलेंस कितना रहेगा, तो हम कैसे बताएंगे इसको। मैं एक काम करता हूँ, एक बार मैं रफ में यहाँ पर बता दूँ। देखो शेयर कैपिटल क्या इक्विटी है, जी हाँ, शेयर कैपिटल कितने का है, कहाँ गया शेयर कैपिटल आपका 80 करोड़ का, तो ये आपका इक्विटी होगा। या फिर हम चाहे तो सीधा वहाँ पर हम प्रेजेंट कर सकते हैं, हमारे मेन सॉल्यूशन में हम कर देते हैं calculation of total equity. Share capital आपका 80 करोड़ है, ठीक है। हमें अब अदर इक्विटी भी निकालना है। अदर इक्विटी के अंदर क्या क्या चीज़ है आप देखो, क्वेश्चन है मैं बताया। देखो क्या redeemable preference shares Ind AS के हिसाब से इक्विटी का हिस्सा होगा, नहीं होगा, ये फाइनेंशियल लाइबिलिटी है, तो इसको मत लेना गलती से, सिर्फ शेयर कैपिटल लेना, रिडीमेबल प्रेफरेंस शेयर्स नहीं ले सकता, अब इक्विटी का हिस्सा नहीं है ये। आगे रिजर्व एंड सरप्लस में बता दिया इन्होंने कि जनरल रिजर्व 40 करोड़ का, कैपिटल रिजर्व 5 करोड़ का है। जनरल रिजर्व 40 करोड़ का है, कैपिटल रिजर्व जो है ये आपका 5 करोड़ का है, और बाकी का बचा हुआ रिटेन अर्निंग मैंने आपको बताया था अभी 50 करोड़ का रिटेन अर्निंग है, है ना, तभी तो टोटल 95 करोड़ हुआ। मैंने लिख भी दिया था रिटेन अर्निंग 50 करोड़ का। अब ये सब इंक्रीमेंट होने के चलते भी तो रिटेन अर्निंग बढ़ेगा, क्योंकि 5.5 करोड़ आपका लैंड का वैल्यू बढ़ रहा है, इंक्रीज इन लैंड, ये भी तो रिटेन अर्निंग को बढ़ा के देगा। चलो मैं यहाँ पर इसको अंदर लिखता हूँ, मैं रिटेन अर्निंग बढ़ जाएगा इंक्रीज इन लैंड के चलते आपका।
है ना, कितना से बढ़ेगा, 5.5 करोड़ से बढ़ेगा। उसके अलावा रिवर्सल ऑफ प्रपोज डिविडेंड में रिवर्सल हुआ 0.78 करोड़ का, उससे भी रिटेन अर्निंग बढ़ेगा आपका। इसके अलावा एक और चीज़ हुआ था आपका, क्या हुआ था, investment, increase in investment value, वो भी रिटेन अर्निंग को बढ़ाएगा 0.75 करोड़ से। तो आपका रिटेन अर्निंग कितना का हो रहा है, ये तीनों मिला के, चारों मिला के 55.5 प्लस 0.78 प्लस 0.75, यानी 57.03 से रिटेन अर्निंग आपका आ रहा है। तो ये हमारा जनरल रिजर्व है, ये कैपिटल रिजर्व है, अल्टीमेटली ये हमारा रिटेन अर्निंग है। हम चाहे तो यहाँ पर ऐसे भी लिख सकते हैं टोटल रिटेन। तो आपका अदर इक्विटी कितना का होगा, ये तीनों मिला के 67, 77, 87, 97, 102.03 और ये 80 करोड़, मतलब इन तीनों को मैंने टोटल कर दिया, 102.03 आ रहा है और इधर 80 करोड़ आपका शेयर कैपिटल है, यानी शेयर कैपिटल 80 करोड़ है, अदर इक्विटी आपका जो है वो 102.03 करोड़ है। तो टोटल कितना हो गया, देयरफॉर टोटल इक्विटी कितना हो गया, 202.03 सीआर का टोटल इक्विटी हो गया। तो हमने बैलेंस ऑफ टोटल इक्विटी हमसे पूछा, हमने बता दिया। अच्छा कुछ गड़बड़ किया क्या? हाँ गलत गलती कर दिया ना, कैलकुलेशन मिस्टेक है। 102 प्लस 80 तो 182 होगा, 182.03 करोड़ आपका हो। 102 प्लस 80 करोगे तो 182.03 आएगा। परफेक्ट, हमने एकदम अच्छे से कर लिया। इसके अलावा हमसे एक और चीज़ पूछ रहा क्वेश्चन, तो reconciliation of total equity as per AS and as per Ind AS आपको रिकंसिलिएशन करके देना है। तो आप देखो सबसे पहले total equity as per AS क्या है, हमें पहले अब रिकंसिलिएशन करेंगे। Total equity as per AS की अगर मैं बात करूँ, एएस के हिसाब से क्या था, एएस के हिसाब से शेयर कैपिटल था, रिजर्व एंड सरप्लस था और प्रेफरेंस शेयर कैपिटल भी था, क्योंकि प्रेफरेंस को भी इक्विटी माना गया है एज पर एएस और रिजर्व एंड सरप्लस। 80 करोड़ का शेयर कैपिटल था और आपका प्रेफरेंस शेयर्स 25 करोड़ का था।
और रिजर्व एंड सरप्लस कितने का था? 95 का था क्या टोटल? ये रहा रिजर्व एंड सरप्लस टोटल 95 का था तीनों मिला के। तो आपका total equity as per AS अगर मैं बोलूँ प्रीवियस गैप के हिसाब से तीनों मिला दे तो कितना हो रहा है? 200 करोड़ का हो रहा है। तो अब रिकंसिलेशन कैसे करें? मतलब ये एज पर Ind as तो टोटल इक्विटी ये है, एज पर Ind as हमारा टोटल इक्विटी ये है, पर as per AS total equity ये, तो दोनों का रिकंसिलेशन बताएंगे हम। कैसे बताएंगे? हम रिकंसिलेशन करने के लिए हम ये बोलेंगे इसमें से हम लेस कर देंगे प्रेफरेंस शेयर, क्योंकि प्रेफरेंस शेयर्स को हमने इक्विटी का हिस्सा नहीं माना, तो 25 करोड़ को हम लेस कर देंगे। फिर हम बोलेंगे ऐड करके हम दिखाएंगे कि एएस में हमने जो इंक्रीमेंट है वो सारा चीज नहीं लिया था, है ना, इंक्रीज इन लैंड नहीं लिया था हमने, लैंड का वैल्यू एएस में नहीं लिया था, है ना, रिवर्सल ऑफ प्रपोज डिविडेंड ये भी ऐड करना है हमें। ये सारा एडजस्टमेंट जो हमने किया वो मैं कर रहा हूँ, मतलब दोनों में फ़र्क क्या है। देखो एएस में हमने प्रेफरेंस शेयर्स को इक्विटी माना, Ind as में नहीं मानेंगे, माइनस कर दिया। एएस में हमने लैंड वैल्यू जो रखा था उसमें चेंजेस आ रहा है, प्रपोज डिविडेंड में चेंजेस आ रहा है, इन्वेस्टमेंट में इंक्रीमेंट आ रहा है, तो वो सारा चीज़ हम ऐड कर देंगे जो हम एएस में नहीं ले रहे थे Ind as में हम ले रहे हैं। 5.5 करोड़ है ना, 0.78 करोड़, 0.75 करोड़, ये सारा करके देखो 100% आपका आ जाएगा क्या, 182.03 आना चाहिए। तो देखो 200 करोड़ आपका था एएस के हिसाब से, उसमें से माइनस ट्वेंटी फाइव कर दो, प्लस फिर आप करोगे 5.5, प्लस आप करोगे 5.5, प्लस आप करोगे 0.78, प्लस आप करोगे 0.75, आपका 182.03 आ गया। हो गया रिकंसिलेशन। तो आप देखो रिकंसिलेशन मैंने किया, मैंने कहा एएस के हिसाब से 200 है, उसमें कुछ कुछ एडजस्टमेंट किया 182.03 हो गया, और एडजस्टमेंट कुछ नहीं किया, मैंने ये बोला कि देखो एएस में ये था, Ind as के हिसाब से क्या हो रहा है, जो एडजस्टमेंट था नेसेसरी मैंने कर दिया। मैंने बोला कि प्रेफरेंस शेयर कैपिटल एएस में लिया गया था, Ind as में नहीं लिया जाएगा, माइनस कर दिया। ये सारे इंक्रीमेंट जो Ind as में चेंज कहा, यानी फर्स्ट टाइम एडॉप्ट जो हम Ind as करें जिसकी वजह से ये इंक्रीमेंट हो रहे हैं रिटेन अर्निंग में, जिसके चलते आपका इक्विटी बढ़ रहा है यहाँ पर, है ना। तो ये बढ़ने के बाद आपका ये आ गया, तो हमारा हो गया रिकंसिलेशन भी मैंने करके दिखा दिया। अब आईसीए का वे में भी करोगे, आईसीए ने भी ऐसे ही किया, आप देख सकते हो उन्होंने पहले 200 निकाला एज पर एएस और एडजस्टमेंट करके दिखा दिया मैं, और आपका ultimately equity as per Ind AS बता दिया इन्होंने।
देखो क्वेश्चन ये एकदम सिंपल था, कुछ दम नहीं था इस क्वेश्चन में, बिल्कुल सिंपल क्वेश्चन था। आई होप आप आराम से कर लोगे। टी वाई के पर सिक्स था ना ये, बिल्कुल दम नहीं था, आप आराम से संभाल लोगे इस क्वेश्चन को, कुछ नहीं था खास दम इस क्वेश्चन में, ठीक है। तो अब हम करेंगे एक और लास्ट क्वेश्चन है, बड़ा क्वेश्चन एक ही बचा अब हमारा, बाकी सारे क्वेश्चन हमने कर लिए। अब हमें करना है टी वाई के का question number five. Question number five start करते हैं। X Y Z private limited, X Y Z private limited is a company registered under the Companies Act 2013 following accounting standards notified under Companies Accounting Standards rules. The company has decided to voluntarily adopt Ind AS with effect from 1st April 2002. मतलब 2002-3 इनका एनुअल फाइनेंशियल स्टेटमेंट होगा, 2001-2 इनका प्रीवियस ईयर होगा और उसका first day first April 2001 will be the what opening Ind AS, यानी date of transition to Ind AS ही होगा, जिस दिन हम ओपनिंग इंड एएस बैलेंस शीट बनाएंगे। कंपनी का देखो यहाँ पर एक होनली ओन सब्सिडरी है और एक जॉइंट वेंचर भी है which are into manufacturing of automobile spare parts. Consolidated financial statement हमें दिया हुआ है कंपनी का अंडर इंडियन गैप एएस के हिसाब से दिया हुआ है हमें थर्टी फर्स्ट मार्च 2001 और थर्टी फर्स्ट मार्च 2002 का दिया हुआ है। और हमें एडिशनल इन्फॉर्मेशन दिया हुआ है, हमें बोला गया क्या फर्स्ट अप्रैल 2001 को आपको ओपनिंग बैलेंस शीट बनाना है। तो मेरी बात सुनो, आप फर्स्ट अप्रैल 2001 को जब बनाओगे तो ये वाला डेटा से बनाओगे कि ये वाला डेटा से? ऑब्वियसली बात है थर्टी फर्स्ट मार्च 2001 का नेक्स्ट डे तो फर्स्ट अप्रैल है, तो यानी ओपनिंग इंडेक्स बैलेंस शीट हमारा इस डेटा से बनेगा, इस डेटा का कोई काम नहीं है, इस डेटा का हमारा कोई काम नहीं है, है ना। हमारा बनेगा किससे? थर्टी फर्स्ट मार्च 2001 का जो एएस है उसी को हम मॉडिफाई करके ओपनिंग इंडेक्स बैलेंस शीट बना देंगे। तो ये तो कॉन्सोलिडेटेड फाइनेंशियल स्टेटमेंट है, ध्यान रखना सेपरेट नहीं, कॉन्सोलिडेटेड फाइनेंशियल स्टेटमेंट है, तो जरूर इसमें गुडविल वगैरह भी होगा। देखो गुडविल भी है, सब्सिडरी जॉइंट वेंचर से उत्पन्न हुआ हुआ गुडविल कितना 1507 है हमारा। आगे देखते हैं एडिशनल इन्फॉर्मेशन में क्या दिया हुआ है। Company is entered into a joint arrangement by acquiring 50% of the equity shares of ABC private limited. यानी ये जो कंपनी का बैलेंस शीट दिया हुआ है इसका जॉइंट वेंचर भी है, इसने क्या किया 50% इक्विटी शेयर्स एबीसी लिमिटेड का होल्ड करके रखा हुआ है। Presently the same has been accounted as per the proportionate consolidation method. मैंने कहा ना एएस के हिसाब से इन्होंने क्या किया, प्रोपोर्शनेट कंसोलिडेशन किया है। मैंने इसका एक क्वेश्चन भी करवाया था आपको कंसेप्ट में, मुझे याद है मैंने करवाया था आप लोगों को, देख लेता हूँ कहाँ करवाया था, बट मुझे पक्का यकीन है मैंने करवाया था आप लोगों को।
कहाँ गया, नहीं करवाया था क्या? करवाया था हमने, ये रहा, ये, ये तो रहा प्रोपोर्शनेट कंसोलिडेशन से इक्विटी मेथड। मैंने कहा था ना कि प्रीवियस गैप के हिसाब से इंडिपेंडेंटली इनका आइटम सारा दिखाया गया था, बट जब हम ओपनिंग इंडेक्स बैलेंस शीट बनाएंगे तो सिंगल वैल्यू दिखाएंगे, investment in joint venture single value दिखा के उसका इंपेयरमेंट टेस्टिंग करना है तो वो भी हम करेंगे। तो वैसे यहाँ पर एएस के हिसाब से इन्होंने क्या किया, प्रोपोर्शनेट कंसोलिडेशन मेथड लगाया एएस के हिसाब से, और इन्होंने बता भी दिया proportionate share of assets and liabilities of ABC private limited included in the consolidated financial statement, यानी जो इस सीएफएस के अंदर इंक्लूड किया गया प्रोपोर्शनेटली सबका वैल्यू दे दिया जो जॉइंट वेंचर का एसेट्स एंड लाइबिलिटीज का हिस्सा था। बट Ind As में हम ऐसे नहीं दिखाते, Ind As में हम सीधा इन्वेस्टमेंट इन जॉइंट वेंचर एक सिंगल वैल्यू दिखाते हैं। तो हमें करना क्या होगा, हमें ये सारा तो आइटम लेना ही होगा इंक्लूडिंग गुडविल भी, गुडविल का भी हमें प्रोपोर्शनेट लेना होगा। तो चैलेंज यहाँ पर बस एक ही चैलेंज है छोटा सा, वो चैलेंज क्या पता है कि आपका जो गुडविल यहाँ पर इन्होंने टोटल दिया हुआ है 1507, इसमें से आपको पता करना है कि जॉइंट वेंचर का कितना गुडविल है। बस यही चैलेंज है और कोई चैलेंज नहीं है आपका। यहाँ पर बाकी सारा एसेट्स दिया हुआ है और वो करके हम क्या करेंगे, यानी हमें अल्टीमेटली क्या करना है, ये सारे वैल्यू जो है इसमें से हम निकाल देंगे, ये सारे वैल्यू हम इसमें से निकाल देंगे और निकाल के फिर मॉडिफाइड हम बैलेंस शीट बना लेंगे। तो सबसे पहले तो हम एक काम करते हैं, हम एक बार सीधा कंसोलिडेटेड बैलेंस शीट ही बनाते हैं हम यहाँ पर इसकी मदद से, और उसमें से हम वैल्यू को क्या करेंगे माइनस करते जाएंगे, वो हमारे लिए ज़्यादा अच्छा रहेगा। तो चलो मैंने बैलेंस शीट का एक फॉर्मेट तो बना के रखा आप लोगों के लिए, फॉर्मेट आपको ऑलरेडी शेड्यूल 3 का पता है और वो मैंने आप लोगों के लिए बना के रखा क्योंकि वहाँ पर हम ज़्यादा टाइम लॉस क्यों करें। ये देखो ये रहा हमारा फॉर्मेट। तो यहाँ पर हम क्या करेंगे, वन बाई वन हमारा पहले एसेट्स की बात करते हैं। तो एसेट्स देखो यहाँ से शुरू होता है, प्रॉपर्टी प्लांट एंड इक्विपमेंट कितना है, ट्रिपल टू डबल एट है। तो मैं ये सारे फिगर अंदर लिखूंगा यहाँ पर, ट्रिपल टू डबल एट हमारे फिगर हो गया ये प्रॉपर्टी प्लांट एंड इक्विपमेंट का। फिर इसके बाद आपका इन्वेस्टमेंट प्रॉपर्टी है 5245, गुडविल है 1507, 1507 का गुडविल है हमारा, ये हमने दिखा दिया। एंड उसके बाद long term loans and advances, ये किसके अंदर आता है, फाइनेंशियल एसेट के अंदर आएगा ये, है ना। Long term loans and advances obviously बात है फाइनेंशियल एसेट के अंदर आएगा 6350। तो देखिए मैंने फाइनेंशियल एसेट्स के अंदर दिखा दिया long term loans and advances 6350 हमने दिखा दिया। अब इसके अलावा ये एक बार मैंने लिख के छोड़ा है इन्वेस्टमेंट इन जॉइंट वेंचर भी तो हम दिखाएंगे, जो हम अल्टीमेटली सारे प्रोपोर्शनेट मेथड से जो हम एक सिंगल वैल्यू दिखाएंगे वो इन्वेस्टमेंट इन जॉइंट वेंचर हम दिखाएंगे, हमने लिख के छोड़ दिया एक बार के लिए, लास्ट में दिखाएंगे। फिर अब देखो आगे क्या है, आगे आपका करंट एसेट्स के अंदर ट्रेड रिसीवेबल्स हैं, ये भी फाइनेंशियल एसेट के अंदर जाएगा, इन्वेस्टमेंट भी फाइनेंशियल एसेट्स के अंदर जाएगा, अदर करंट एसेट्स भी फाइनेंशियल एसेट के अंदर जाएगा। 1818 का ट्रेड रिसीवेबल्स है, तो ये देखो 1818 का ट्रेड रिसीवेबल्स है, इन्वेस्टमेंट्स भी मैंने कहा फाइनेंशियल एसेट्स के अंदर ही जाएगा, 3763 का इन्वेस्टमेंट है।
ये रहा हमारा। और अदर करंट एसेट्स हमारा कितने का, 104 का अदर करंट एसेट्स है। तो देखिए मैंने एसेट्स के सारे वैल्यू मैंने डाल दिए यहाँ पर। अब आगे हम इक्विटी एंड लाइबिलिटी की बात करते हैं, तो ये सारे वैल्यू तो हमने डाल दिए। अब अगर ये सारे देख लो, ये डाल दिया, डाल दिया, डाल दिया, डाल दिया, सारा डाल दिया मैंने वैल्यूज ही सारे। अब इक्विटी एंड लाइबिलिटी डिस्कस कर लेते हैं। इक्विटी एंड लाइबिलिटी में देखिए शेयर कैपिटल 7953 है, 16597 का रिजर्व एंड सरप्लस है जो अदर इक्विटी में जाएगा। शेयर कैपिटल 7953 है और 16597, ऐसे करने से ईजी रहेगा समझाने में भी। 16597 आपका। फिर हम नॉन करंट लाइबिलिटी दिखाएंगे, इक्विटी दिखा दिया, शेयर कैपिटल अदर इक्विटी। अब नॉन करंट लाइबिलिटी के अंदर क्या क्या देखो, long term borrowings financial asset के अंदर आता है, प्रोविजन अलग से दिखाया जाता है, अदर लॉन्ग टर्म लाइबिलिटी भी अलग से दिखाया जाएगा। तो फाइनेंशियल एसेट नहीं, गलती से बोल दिया financial liability. Long term borrowings 1000 का आएगा फाइनेंशियल लाइबिलिटी के अंदर, देखो 1000 का आ गया। फिर प्रोविजन और अदर नॉन करंट लाइबिलिटी हम दिखा देंगे 691 5904, ये मैंने दिखा दिया। अब इसके बाद बचा क्या, करंट लाइबिलिटी। तो करंट लाइबिलिटी के अंदर क्या होगा, सबसे पहले फाइनेंशियल एसेट के अंदर ट्रेड पेबल दिखाएंगे, फिर शॉर्ट टर्म प्रोविजन अलग से दिखाएंगे, दो ही तो फिगर है, 8455 475, 8455 फाइनेंशियल लाइबिलिटी के अंदर ट्रेड पेबल चला गया और प्रोविजन हम अलग से दिखा देंगे कितने का, 475 का। तो देखो मैंने पूरा बैलेंस शीट उतार दिया, मैंने पूरा मैंने बैलेंस शीट उतार दिया, ये तो टोटल है। तो ये बैलेंस शीट जो था ना आपका 31 मार्च का एएस का बैलेंस शीट, ये मैंने पूरा उतार दिया। अब प्रॉब्लम क्या है, अब प्रॉब्लम है कि ये सारे आइटम जो है उसके अंदर डले हुए, जिसको इंडिपेंडेंटली हम ये सारे आइटम नहीं दिखा सकते, तो हमें ये सारे आइटम वहां से निकाल के अलग से दिखाना होगा। 1200 का पीपीएम निकालेंगे, ठीक है, पीपीए 1200 का हम माइनस करेंगे और अलग से हम इन्वेस्टमेंट इन जॉइंट वेंचर में हम अलग से दिखाएंगे। एक बार मैं 1200 यहाँ पर ऐसे लिख दे रहा हूँ क्योंकि इंडिविजुअली नहीं दिखा के एक सिंगल वैल्यू हम दिखाएंगे। पीपी निकाल दिया मैंने। फिर 405 का long term loans and advances है, ये भी मैंने 405 यहाँ से माइनस करके निकाल दिया और यहाँ पर मैं दिखाऊंगा। फिर 280 का trade receivables other current assets 50 का, 280 का ट्रेड रिसीवेबल्स यहाँ से निकाल दिया, ये भी यहाँ पर दिखाऊंगा, है ना। और उसके बाद क्या है, 50 का अदर करंट एसेट्स है, अदर करंट एसेट्स भी 50 माइनस हो जाएगा, ये भी यहाँ पर आ जाएगा आपका। तो एसेट सारे हमने निकाल के इन्वेस्टमेंट में हम दिखा देंगे, ये हमने दिखा दिया। इसके बाद अब और क्या है, इसके बाद अब और दो चीज़ें, trade payable short term provision 75 35, ये लाइबिलिटी है, ट्रेड पेबल्स 75 का है, लाइबिलिटी यहाँ पर कम हो जाएगा, लाइबिलिटी कम हो जाएगा।
तो लाइबिलिटी कम होगा तो इन्वेस्टमेंट को भी कम करना पड़ेगा, थर्टी फाइव का शॉर्ट टर्म प्रोविजन भी कम होगा, तो ये यहाँ पर भी माइनस होगा लाइबिलिटी में और यहाँ पर भी कम होगा क्योंकि लाइबिलिटी है, लाइबिलिटी वहाँ से निकाल के यहाँ डालेंगे तो लाइबिलिटी डालेंगे तो नेट एसेट्स तो कम हो गई। तो इन्वेस्टमेंट इन जॉइंट वेंचर में हम ये सारा डेटा दिखा देंगे, है ना। साथ ही साथ हमें एक चीज और इसमें प्लस करना है, that is what goodwill, proportionate goodwill जो है वो भी हमें प्लस करना है। अब हमें नहीं पता इसमें से हमें कुछ माइनस करना पड़ेगा, क्या माइनस करना मुझे नहीं पता, यही एक क्वेश्चन मार्क है, क्या करना मुझे नहीं पता, बाकी सब कुछ हमारा हो चुका है। मतलब अगर मैं ये निकाल लूँ कि गुडविल, क्योंकि मैं क्या करूंगा इन्वेस्टमेंट इन जॉइंट वेंचर में जो दिखाऊंगा मैं वो सारा फिगर के साथ इंक्लूडिंग गुडविल भी तो दिखाऊंगा, तो नेट एसेट्स जो जो एसेट्स का हिस्सा है वो तो मैं इन्वेस्टमेंट इन जॉइंट वेंचर दिखाई दूंगा, प्लस गुडविल भी तो दिखाऊंगा। अब गुडविल मुझे पता नहीं क्या है, है ना, तो गुडविल जितना होगा उतना यहाँ से माइनस होगा। तो यही काम है। बाकी में देखा जाए तो क्लोज अभी कर सकता हूं मैं, देखो triple two double eight minus बारह सौ, बाकी मैं क्लोज करके यहाँ पर two one zero double eight लिख सकता हूँ मैं। ये फाइव टू फोर सेवन ही रहेगा, इसमें कोई हिस्सा है नहीं, यहाँ पर कुछ आने वाला नहीं पता। इसका क्या आएगा six three five zero minus four zero five, five nine four five ये वाला आएगा, ठीक है। अगर गुडविल दिया हुआ रहता तो टेंशन की बात ही नहीं थी। थ्री सेवन सिक्स थ्री, एक तो ये क्वेश्चन मार्क है गुडविल का, और गुडविल की वजह से ये भी क्वेश्चन मार्क आ गया, यानी अल्टीमेटली अब मुझे गुडविल का ही प्रोपोर्शन निकालना है। यहाँ पर अगर मैं करूँ फिफ्टीन हंड्रेड ट्वेंटी थर्टी एट होगा, फिर ये फिफ्टी फोर होगा, ये आएगा सेवन नाइन फाइव थ्री आएगा, ये वन सिक्स फाइव नाइन सेवन ही आएगा, ये थाउजेंड होगा, सिक्स नाइन्टी वन होगा, फाइव नाइन जीरो फोर होगा, ये एट थ्री सेवन फाइव होगा, सॉरी एट थ्री एट जीरो होगा, और ये आएगा फोर हंड्रेड फोर्टी। तो देखो ये सारा यही फिगर आने वाले, eight three eight zero four hundred forty, सब कुछ परफेक्ट है। Five nine zero four six ninety one thousand seven nine five three one six five nine seven सही है, three seven six three one five three eight fifty four एकदम परफेक्ट है, five nine four five two one zero eight five two four four seven एकदम सब कुछ सही चल रहा है हमारा। अच्छा फाइव टू फोर फाइव था क्या इन्वेस्टमेंट प्रॉपर्टी, मैंने गलती से लिख दिया था फाइव टू फोर सेवन, हाँ जी फाइव टू फोर फाइव था, मैंने गलती से फाइव टू फोर सेवन लिखा था, ये फाइव टू फोर फाइव था। तो सारा फिगर हमारा हो चुका है। मतलब अगर ये गुडविल हमें बता देते तो टेंशन की कोई बात नहीं थी, है ना। गुडविल हमें बता दे, यार बता दो यार गुडविल क्या है, कोई टेंशन की बात ही नहीं थी, हम कुछ नहीं करेंगे। हम क्या करते, पीपीई से फिगर निकाल लिया, लॉन्ग टर्म लोन से एडवांसेस से फिगर निकाल लिया, देखो ये वाला है ना, ट्रेड रिसीवेबल से निकाल लिया, अदर करेंट एसेट से निकाल लिया, और ट्रेड पेबल्स और प्रोविजन से निकाल लिया और ये निकाल के हमने डाल दिया यहाँ पर, सारा डाल दिया। अब बस हमें गुडविल निकाल के डालना, हमें नहीं पता क्या कैसे करना है। तो यहाँ पर हम पता है, यहाँ पर जबकि ये पूरा फुल्ली एक्सेप्टेबल नहीं, पर Ind as अलाउ करता है आपको कि अगर आप गुडविल नहीं निकाल पाते तो प्रोपोर्शनेटली आप क्या करो, गुडविल निकालो। यहाँ पर प्रोपोर्शन, एसेट्स के प्रोपोर्शन में आप गुडविल निकालो। तो हम क्या करेंगे पता है, हम ये मान के चलेंगे, देखो मेरी बात, इन्वेस्टमेंट प्रॉपर्टी में जॉइंट वेंचर का कोई हाथ नहीं था, गुडविल सॉरी बाकी जो भी आइटम्स जिसमें कोई एडजस्टमेंट नहीं किया उसमें देखा जाए तो जॉइंट वेंचर का कोई हाथ नहीं है। तो हम ये बोलेंगे कि कौन से कौन से एसेट्स के कॉरेस्पॉन्डिंग में जॉइंट वेंचर का हाथ है। तो आप ये देखो, पीपी में लिखता हूँ, पीपी हो गया आपका, फिर क्या है, long term loans and advances. हम प्रोपोर्शन कैसे करेंगे वो मैं बताने की कोशिश कर रहा हूँ आपको मैं। Trade receivables, other current assets और फिर ट्रेड पेबल्स और प्रोविजन है। यानी मेरा कहने का मतलब ये है, हम सिर्फ वही रेलेवेंट एसेट लेंगे जिसमें आपका ज्वाइंट वेंचर का हक था, पोर्शन था ज्वाइंट वेंचर का, ताकि हम कंपैरिजन बेहतर कर सके। तो हमने कहा कि देखो पीपी के अंदर टोटल था ट्रिपल टू डबल एट, जिसमें आपका ज्वाइंट वेंचर का हक था बारह सौ का, वो मैंने अलग यहां पर लिख दिया। लोन्स एंड एडवांसेस के अंदर सिक्स थ्री फाइव जीरो था, जिसमें आपका कितना था, फोर जीरो फाइव जो है वो ज्वाइंट वेंचर का था। फिर अगर मैं ट्रेड रिसीवेबल्स बात करूं, one eight one eight two eighty, one eight one eight total था, जिसमें से टू एट्टी ज्वाइंट वेंचर का था। अदर करंट एसेट्स में आपका आ गया वन जीरो फोर में से फिफ्टी था, है ना। यानी मैं कहना चाहता हूं ये टोटल सीएफएस का वैल्यू है ये, और ये ज्वाइंट वेंचर का वैल्यू है। Out of CFS joint venture का कितना वैल्यू है। Trade payables total eight four double five है, ठीक है, जिसमें इनका सेवेंटी फाइव है, ये ब्रैकेट में रहेगा क्योंकि लाइबिलिटी है। और फोर सेवेंटी फाइव का प्रोविज़न है जिसके अंदर आपका थर्टी फाइव का प्रोविज़न इनका है। अब गुडविल भी हमें पता है टोटल का, तो हमें गुडविल भी पता है। गुडविल टोटल कितना है देखा जाए तो वन फाइव जीरो सेवन का टोटल गुडविल है, तो ये वन फाइव जीरो सेवन का हमने गुडविल बोला। हम वही रेलेवेंट एसेट ले रहे हैं जिसमें जॉइंट वेंचर का हक है, ताकि हम वन टू वन कंपैरिजन कर सकें। तो ये तरीके से आपको एग्जाम में करना, आपको वही वही आइटम लेना है यहाँ पर जो आइटम में जॉइंट वेंचर का भी हिस्सा है। तो वो सारे आइटम मैंने यहाँ पर ले लिए और मैंने साथ में गुडविल यहाँ पर ऐड कर दिया वन फाइव जीरो सेवन, क्योंकि गुडविल भी नेट एसेट्स का हिस्सा होता है, है ना। और यहाँ पर क्या गुडविल लेना, यही तो मेरे लिए चैलेंज है, मुझे ये तो पता करना है कि जॉइंट वेंचर का क्या गुडविल होगा। तो ये मैंने एक बार क्वेश्चन मार्क दिया। अब मैं करूंगा दोनों को टोटल।
दोनों को टोटल में करूंगा यहाँ पर। तो यहाँ पर आप देखो इसका टोटल करने पर कितना आ रहा है, ट्रिपल टू डबल एट का एसेट है, सिक्स थ्री फाइव जीरो का एसेट है, वन एट वन एट का एसेट है, वन जीरो फोर का एसेट है, माइनस फोर सेवेंटी फाइव का लाइबिलिटी है, माइनस आपका एट फोर डबल फाइव का लाइबिलिटी है और प्लस वन फाइव जीरो सेवन का एक गुडविल का एसेट्स है। तो ये टू थ्री वन थ्री सेवन है यहाँ पर, है ना, टू थ्री वन थ्री सेवन आपका यहाँ पर है। और अगर मैं यहाँ पर करूँ, गुडविल को छोड़ के अगर मैं करूँ तो मेरा कितना टोटल आ रहा है, गुडविल को छोड़ के करे तो कितना आ रहा है, twelve hundred plus four zero five plus two eighty plus fifty minus seventy five minus thirty five आपका आ रहा है इधर। ग्यारह वन एट टू फाइव गुडविल को छोड़ दे तो आपका वन एट टू फाइव आ रहा है। तो हम ये जानना चाहते हैं अगर टू थ्री वन थ्री सेवन के लिए वन फाइव जीरो सेवन का गुडविल है तो आपका वन एट टू फाइव के लिए कितना का इसका गुडविल होगा, हम ये जानना चाहते हैं। तो उसके लिए हम क्या करेंगे, इसका गुडविल निकालने के लिए हमारे पास देखो ये टोटल वैल्यू है, ये सारा टोटल है जिसके अंदर ये ज्वाइंट वेंचर का भी हिस्सा है। तो हम ये कहना चाहते हैं कि अगर टू थ्री वन थ्री सेवन के एसेट में वन फाइव जीरो सेवन का गुडविल है, है ना, टू थ्री वन थ्री सेवन के एसेट में अगर वन फाइव जीरो सेवन का गुडविल है तो ऐसे सिचुएशन में वन एट टू फाइव के एसेट में कितने का गुडविल होगा आपको ये निकालना। उसके लिए हम बोल देंगे कि ठीक है अगर टू थ्री वन थ्री सेवन में वन फाइव जीरो सेवन का गुडविल है तो वन एट टू फाइव में कितने का होगा, हम कैसे निकालेंगे, कैसे निकालेंगे, इसके लिए हम ऐसे निकालेंगे। तो वन के एसेट में क्या होगा, one five zero seven by two three one three seven का गुडविल होगा। जैसे बाकी मैं इंटरपोलेशन वगैरह भी ऐसे करता था ना मैं, तो फिर वन एट टू फाइव के एसेट में कितना होगा, one five zero seven divide by two three one three seven two five होगा। ये कितना आ रहा है, double one eight point eight six यानी डबल वन नाइन का आपका गुडविल आ रहा है। पर हाँ, आपको मैं एक बात बता देता हूँ, ये मेरे हिसाब से ये पार्शियली इनकरेक्ट है, पर आईसीए के हिसाब से उपाय नहीं है। एक तो ये तरीका ही सही नहीं, आप पहले डिटरमाइन कर लो कि क्या गुडविल उसका रियल में था और वही गुडविल आपको लेना चाहिए, तरीका कहीं ना कहीं वैलिड नहीं है। पर आईसीए ने अपने सॉल्यूशन में ये तरीका करा है तो मैं मजबूर हूँ, मैं वैसे ही करवा रहा हूँ आपको मैं। और दूसरी चीज़ मुझे ये एक्सेप्टेबल नहीं होगा, यहाँ पर भी आप जो टोटल वैल्यू लोगे आफ्टर गुडविल वाला आपको वैल्यू लेना चाहिए, ये वाला वैल्यू को टोटल नहीं मान सकते। तो यहाँ पर ये क्यूमुलेटिव वाला एडजस्टमेंट का फर्क है, पर उपाय नहीं है, हम यहाँ पर मजबूर हैं, हम ऐसे ही निकालेंगे। तो यहाँ पर ये तो एक रफ तरीका हो गया, लॉन्ग कट तरीका। हम यहाँ पर शॉर्टकट में ही लिखेंगे goodwill allocated to joint venture कितना होगा। तो उसके लिए हम ये कहेंगे कि अगर आपका टू थ्री वन थ्री सेवन में वन फाइव जीरो सेवन का गुडविल एलोकेट हो रहा है तो वन एट टू फाइव में कितना होगा आपका, हम ये कहेंगे वन फाइव जीरो सेवन आपका इंटू हम ऐसे लिख सकते हैं 1507 एलोकेट किया 423137 के लिए, तो आपका 1825 में कितना होगा, बस आपका इससे आ जाएगा अपने आप ही, डिवाइडेड 23137 825, ये 118.86 यानी 119 आपका आ रहा है। तो गुडविल हम इस तरीके से प्रोपोर्शनेटली 119 निकाल लेंगे और यही 119 का गुडविल मैं क्या करूँगा, यहाँ से मैं माइनस करूँगा 119 और यहाँ पर मैं प्लस कर दूँगा, तो यहाँ पर आपका अल्टीमेटली क्या आ जाएगा, 1507 माइनस 119 हो जाएगा, 1388 हो गया ये, और इधर प्लस 119 कर दिया तो आपका ये भी आ जाएगा। ऑब्वियस सी बात है 1825 बाकी का फिगर ही प्लस 119 कर देंगे, 1944 आपका आ जाएगा फिगर। बस बात खत्म, हमने क्वेश्चन को सिलटा दिया यहाँ पर। बस इतना ही आपको करना था और कुछ भी नहीं करना आपको यहाँ पर। मैं आपको दिखा देता हूँ आंसर जो हमारा परफेक्ट है या नहीं है। 2108 54245, 1388 5945, बाकी तो मिलाया हुआ ही है, 19443763, एकदम परफेक्ट है। तो पूरा मैंने आपको यहाँ पर शॉर्टकट वे में कम टाइम में मैंने आपको ये सॉल्यूशन करा। आप इस तरीके से करोगे एग्जाम में 10 मिनट में आप कर लोगे यहाँ पर। तो आपको मैं फिर से रिवाइज करा देता हूँ आपको करना क्या है। पहले आप बैलेंस शीट बना के हूबहू डेटा डाल दीजिए, सारा जो डेटा डालना है हूबहू सारा का सारा आप डेटा डाल दीजिए, बात खत्म। फिर आप क्या कीजिए, जो जो जगह में जॉइंट वेंचर का हिस्सा है वो आप माइनस करते जाइए, वो माइनस कर दिया, 6 पार्ट था, 6 का 6 माइनस किया और इन्वेस्टमेंट इन जॉइंट वेंचर में दिखा दिया। अब बचा गुडविल का एलोकेशन, तो गुडविल हमें कुछ यहाँ से माइनस करना है और कुछ यहाँ पर दिखाना है, तो वो कैसे निकालें? तो उसके लिए मैंने ये कहा कि आप क्या करो, जो जो रेलेवेंट एसेट्स है जिसमें जॉइंट वेंचर का भी एलोकेशन है वो रेलेवेंट एसेट्स का टोटल ले लो और इधर जॉइंट वेंचर में भी ले लो। अब गुडविल तो टोटल में तो पूरा इतना है, टोटल के लिए तो गुडविल इतना है 1507, तो वो डिटरमाइन कर लो कि 23137 के लिए अगर गुडविल इतना है आपका तो बाकी 1825 के लिए कितना गुडविल होगा उस बेसिस में आप निकालो। पर आपको पता है बेहतर प्रेजेंटेशन कब होता है, जब हम इसके इस वन, 1507 के बिना जो टोटल एसेट है उसका अगर हम निकालते तो थोड़ा सा देख लेते तब कितना फर्क आता। मतलब मेरा कहना है कि गुडविल जो है ये बाद में करते हैं, पहले हम टोटल लेते हैं यहाँ पर, तो आपका कितना आता है पता है, 23137 माइनस 1507 या तो 21630। तो मेरे हिसाब से बेहतर प्रेजेंटेशन क्या होता है, हम गुडविल कैसे निकालते हैं, हम कहते हैं कि 21630 के एसेट में 1507 का गुडविल है, है ना, तो देयरफॉर 1825 के गुडविल में कितना होगा।
तो 127 आता समथिंग आपका, ये आपका सही आंसर होता गुडविल का 127। पर चलो खैर उपाय नहीं है, हम यहाँ पर आईसी के हिसाब से जा रहे हैं और वो करोगे तो काट दिया जाएगा, तो क्या मतलब है। तो प्रॉपर मैथ्स उनका नहीं है, पर फिर भी मैंने दिखा दिया, इस वैल्यू से निकालना था पर इस वैल्यू का यूज़ किया जा रहा है जो मुझे थोड़ा सा एक्सेप्टेबल नहीं लगा। आपको लगता है तो अच्छी बात है, आप वैसे कर लीजिएगा, पर समझ में आ रहा है, मतलब ये ऐसे ही करना है, करना तो ऐसे ही, पर वो एक्सेप्टेबल नहीं है। तो यहाँ पर इसके बेसिस में देखो मैंने एक तो ये तरीके से भी 190 निकाला, दूसरा मैंने एक सिंपल तरीका रखा है और ये सिंपल वे में एग्जाम में लिखना, ये रफ में आप कर सकते हो अगर आपको कंफ्यूजन रहे। आप बस इतना सोचना 2 3 1 3 7 के एसेट में इतना गुडविल है तो 1 के एसेट में कितना गुडविल होगा, तो 1825 के एसेट में कितना गुडविल होगा, आपका निकल के आ जाएगा। तो यहाँ पर आपने गुडविल अल्टीमेटली निकाल लिया, कितना निकाला 119, ये कैसे निकाला 1507 में 23137 के एसेट में इतना है तो 1825 में कितना है ना। आपने इस तरीके से निकाल लेना, ये 119 आया और वही 119 आप क्या करोगे, बैठा दोगे, यहाँ ऐड कर दिया है ना, और यहाँ माइनस कर दिया। यही तो है, कुछ मेहनत तो है नहीं यहाँ पर, मेहनत कुछ नहीं है, सिंपल क्वेश्चन है, ठीक है, एकदम सिंपल क्वेश्चन है, आप आराम से कर लोगे। और आईसी का अगर मैं दिखाऊं तो आईसी ने देखो बहुत लंबा सॉल्यूशन रखा, मैं रिकमेंड नहीं करूंगा आप ऐसा लंबा सॉल्यूशन आप करो। आईसी का सॉल्यूशन आप गो थ्रू कर सकते हो, इन्होंने लंबा किया और यहाँ पर हर जगह में ये प्रीवियस गैप लिख के इंडेक्स एडजस्टमेंट करके दिखा रहे, आप चाहो तो ऐसा एडजस्टमेंट दिखा सकते हो। तो चलिए ये क्वेश्चन भी मैंने आपको कंप्लीट करवा दिया, तो सारे बड़े क्वेश्चन हमने कंप्लीट कर लिए यहाँ पर। तो मैंने देख लिया कुछ अब मेजर कोई क्वेश्चन बचा नहीं है, थ्योरी के कुछ कुछ क्वेश्चन है वो नहीं कराने से भी चलते हैं। आप ज-, आप फिर भी मैं आपको सजेशन दूंगा, आप जस्ट एक बार, ज़्यादा नहीं, थोड़े बहुत चार पांच क्वेश्चन बचे होंगे थ्योरी के, सारे बड़े बड़े प्रैक्टिकल क्वेश्चन तो मेन मेन करा ही दिए मैंने। कुछ थ्योरी का क्वेश्चन बचा हुआ आप जस्ट गो थ्रू कर लीजिएगा, आपको समझ में आ जाएगा, क्योंकि कंसेप्ट के अंदर वो सारी चीज़ें कवर्ड है। एंड इसके बावजूद भी कोई दिक्कत आती है तो कमेंट कर लीजिएगा। चलो thank you so much everyone.